आपको हंसी आ रहा है, हैं? ये क्या हो गया, स्टार्ट हो गया क्या? मेरे को दिखाई तो दे नहीं रहा कुछ। ओ हो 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 हो, अब दिखाई देना स्टार्ट हुआ है। क्या भाई साहब आवाज आ रही है मेरी? बोलो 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 बोलो। अरे इसका लिखने वाला पेन कहाँ है? ये रहा, ये ऐसे, हाँ खाली पेज है, खाली पेज कहाँ गया? एक मिनट, मुझे लगता है शायद गलत पीपीटी चली गई है। आपने, मैं आपको पीपीटी भेज रहा हूँ दूसरी, अब दूसरी पीपीटी लगाइए। मैं नाम भूल गया। सेंड। पीपीटी मैंने सेम भेजी, आपने दूसरी लगा दी शायद। ये है देखो, ये नहीं है। चलो भैया तब तक आप लोगों से बात कर लेते। ओए मेरी आवाज़ आ रही है क्या? नहीं आ रही आवाज़ मेरी? आपको मैंने भेजा भी कुछ। ओके ठीक है, एक मिनट रुको भाई, वन मिनट। स्क्रीन ब्लैंक आ रही है, ओहो ये तो बहुत गलत बात है। एक मिनट वेट करो।
भाई कौन है? क्या हुआ? फोन करो। हो गया भाई साहब चालू। Hello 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 hello. मैं तो दिख ही नहीं रहा। हाँ, मेरी क्रिसमस, गुड इवनिंग, क्या हालचाल? इसको बंद करते हैं। हेलो, हाँ बेटा सब याद है, सब याद है। Hello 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 hello, good evening good evening good evening good evening. Hmm, PPT family present, बहुत ही बढ़िया, पीपीटी वाले आ गए। पहली बार मैंने पीपीटी बनाई थी, साली वो चली नहीं इसमें। मुझे लग रहा है मेरे नसीब में पीपीटी है ही नहीं। मेरे को जिंदगी भर हमेशा जो है <laughs> वाइट बोर्ड पे या फिर जो क्या, क्या बोलते हैं उसको, पेन कॉपी पे लिख के पढ़ाना पड़ेगा। ठीक, तुमने वहां से कुनक लगा दी। इतने सारे क्वेश्चन मैंने एक तरीके से अरेंज किए थे पीपीटी को लेके कि ले भाई साहब चली ही नहीं भाई साहब वहां पर। ओके, अब जरा एक बार चीजें थोड़ी सी क्लियर कर लेते हैं। क्या मेरी आवाज बिल्कुल क्लियर आ रही है सब लोगों को? अब तुम्हारा यस और नो जो है बिल्कुल ऐसे ही चलेगा जिसकी आपको आदत है। जैसे कि अगर मैं पूछूंगा यस तो आप लोग जवाब दोगे लाल लाल दिल से। अगर मेरी आवाज आ रही है तो यस कहने के बजाय लाल लाल दिल टाइप करो सारे लोग।
हाँ, जय बात, जय बात। इस लाल लाल दिल को आप सारे लोग जो हैं अपने कंट्रोल सी में तैयार रखें, क्योंकि आज इसकी बहुत ज्यादा जरूरत पड़ेगी। क्लियर है? तो आज हम लोग इमोजी पे बात करेंगे, हमेशा इमोजी से ही कम्युनिकेशन करेंगे ज्यादातर। मैं कभी आपसे पूछूंगा यस, कोई सवाल मैंने आपसे पूछा, आपका जवाब होगा यस, तो आप उसको जवाब दीजिएगा रेड रेड से। समझ में आ गया? अगर मैं आपसे पूछूंगा समझ में आ गया, तो भाई साहब लाल लाल दिल। ठीक, अगर मैंने कभी बोला हाँ गुलाबो गुलाबो भी चल जाएगा बेटा, कोई बात नहीं, ठीक है, गुलाबो भी चल जाएगा, ठीक। और अगर मैंने सपोज कभी जरूरत पड़ी थंब अप की, तो आप जो है वही थंब अप, वही जो कॉमन ऑनलाइन क्लासेस में यूज होते हैं, thumb up, emoji, red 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 red, वही सारी चीजें हम लोग यहां पर इस्तेमाल करेंगे। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में मजा आया था सर, बहुत बढ़िया बेटा, आज तो और मजा आने वाला है, क्योंकि आज का जो लेक्चर है, मैं सही बात बताऊं तो ऐसा लेक्चर है जिसको तू एक तरह से बोल सकता है कि one of the most weightage lecture, जिसका नाम है केटीजी और thermodynamics. ठीक, बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही समझ रहा है तू, मतलब हमेशा इससे क्वेश्चंस निकल के आते हैं, आते ही आते हैं गारंटेड, कभी कभी दो, कभी कभी तीन तीन सवाल भी आ जाते हैं, चाहे वो jee mains, jee mains में हो, चाहे वो JEE Advanced में हो। तो आज का जो मेरा लेक्चर रहेगा वो मैं proper JEE Mains plus JEE Advanced को लेके ओरिएंटेड रखूंगा। क्लियर है? मैं ऐसे नहीं रखूंगा कि भाई साहब मैं केवल jee mains का फॉर्मूला फॉर्मूला भाई सवाल करा के निकल जाऊं। आज का लेक्चर जिन बच्चों ने till the last, till the last, क्योंकि मैंने लास्ट क्लास में जो देखा था, या जितनी भी manzil सीरीज चल रही है वहां पे जो भी मैं देखा, हम लोगों ने ऑब्जर्व किया, वो यही है कि धीरे धीरे जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ता चला जाता है, बच्चे गिव अप करते चले जाते हैं। तो भाई साहब मैं यही बोलूंगा कि लास्ट तक जो टिका रहेगा उसकी गारंटी है कि jee mains में और JEE Advanced में जो क्वेश्चंस आएंगे वो डेफिनेटली वो क्वेश्चन सॉल्व करके आ जाएगा। समझ में आ रही है? तो इसलिए लास्ट तक बेटा टिके रहना है, मुझे मेरे हिसाब से पढ़ाने देना है। ठीक, सीक्वेंस मेरा थोड़ा सा अजीबो गरीब है, मैं पहले ही बताता हूं, आपके लिए अजीबो गरीब है, मेरे लिए परफेक्ट है। ठीक, आपको जो आदत है अभी तक पढ़ने की, जो पीपीटी से पढ़ना, डेफिनेशन देखना, वो पढ़ना, वो उस तरह की चीजें, सॉरी मुझसे होता नहीं है, मैं हमेशा ब्लैंक व्हाइट पे पढ़ाने वाला आदमी हूँ, एक व्हाइट बोर्ड पे पढ़ाने वाला आदमी, पेन कॉपी खुले हाथ एकदम। ठीक, तो मैं उसी तरीके से जैसे मैं अपनी नेचुरल रोल में पढ़ाता हूं, मैं उसी तरीके से चैप्टर समाप्त कराऊंगा। जिसको जमे वो रहे, जिसको ना जमे वो चला जाए। क्लियर है? मैं फिर से बोल देता हूं, जिसको ये चीज जमे, जिसको समझ में आ रहा हो, वो यहां पर क्लास में मौजूद रहे और यहां पर इमोजी दिल के साथ खेलते रहे। और जिसको समझ में, सपोज एग्जाम्पल के तौर पे ये चीजें कम समझ में आती है, किसी को लग रहा है कि सर हमें तो पीपीटी दो, हमें तो प्रॉपर डेफिनेशन सामने लिखी होनी चाहिए, हमें तो बढ़िया बढ़िया एक तरीके से रंग बिरंगे खूबसूरत डायग्राम बने चाहिए, तो कोई बच्चा अगर इस तरीके से पढ़ने पर भरोसा करता है तो बेटा मैं इस टाइप का टीचर नहीं हूं, तो वो जा सकता है यहां से बिंदास जाए। या सपोज किसी बच्चों को ऐसा लगता है कि सर हमें तो बस उन्हीं सर से पढ़ना है, तो वो भी यहां से <coughs> बिंदास बेफिक्र होके जा सकते हैं। क्लियर है?
हाँ, बाकी सर तो बोलते हैं कि आओ आओ क्लास अटेंड करो, क्लास अटेंड करो। नहीं, मैं बोल रहा हूं कि जाओ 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 जाओ। मैं जाता हूं इस क्लास में केवल वही लोग रहे जिनका टारगेट jee mains और JEE Advanced है, जो पढ़ने वाले बच्चे हैं। सीधी बात है, क्लियर है? जिनको पढ़ना है, जिनको जिनको जिन्होंने जो अब सीरियस हो गए हैं कि सर jee mains का पेपर फोड़ना है, चाहे वो वन हो, चाहे वो फोर हो, चाहे वो JEE Advanced हो, जिनका ये टारगेट है, जिन्होंने सोचा कि यार अपनी लाइफ का हम तीन घंटे या चार घंटे अब दे रहे हैं यूट्यूब में यहाँ पर सर से पढ़ने के लिए, तो बेटा यूं ही तो वेस्ट नहीं कर सकते कि भाई साहब अपने तीन घंटे चार घंटे ऐसे दे दें। तो हमको पढ़ना है। जो जो सर यहाँ पर पिछले सात आठ साल में सर ने सीखा है, आठ साल में नौ साल में अपने एक्सपीरियंस से, और सर वो एक्सपीरियंस हमारे साथ यहाँ पे शेयर करेंगे, जिससे हमारे सवाल बनेंगे, हमें क्वेश्चंस को किस तरीके से टैकल करना है वो हम सीखेंगे, बेसिक बेसिक कंसेप्ट हम लोग क्लियर करेंगे, जो भी फॉर्मूलेज वगैरह उनको याद करने की Tricks हम लोग देखेंगे। जिन लोगों की ऐसी सोच है they are most welcome, बाकी लोग जा सकते हो। क्लियर है भाई साहब? बाकी लोग जा सकते हो। और लेकिन बाकी लोग यहाँ पे स्पैमिंग मत करना, वरना जो यहाँ पे लोग मौजूद है वो तुम्हें ऐसा पकड़ के धोएंगे, आज मुझे पता है, ऐसा पकड़ के धोएंगे कि दोबारा स्पैमिंग करना भूल जाओगे, ठीक। और हाँ, ये मैं बोल रहा हूं, जो बच्चे यहाँ पे सिंसियर तरीके से पढ़ने आए हैं कि बेटा आज जितने स्पैमर्स मिले ना सालों, कूट कूट के धो धो के कूटना सालों को आज तो तुमको, ठीक है। सुना है कि ये not only in my class, वो सब जगह जाके इस तरह का इशू, इस तरह का माहौल क्रिएट करते हैं कि ताकि जो पढ़ने वाले बच्चे हैं उनको डिस्टर्बेंस होता है, जो पढ़ाने वाले सर हैं उनको भी डिस्टर्बेंस होता है। तो इन that case जो अच्छे लोग हैं, अब उनका फर्ज है कि भाई साहब उनको पकड़ पकड़ के धो धो के उनको ऐसा कूटे भाई साहब, ऑनलाइन में ही कुटाई कर दे कि दोबारा स्पैमिंग करने से पहले वो पांच बार के दस बार सोचें कि भाई साहब पंगा लिया तो किससे लिया था। It's not me, it's you. Clear है? हाँ भाई साहब, ओके। बेसिक से ही पढ़ाऊंगा बेटा, बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करूंगा। हाँ चलो भाई साहब, उतार देते हैं जैकेट, शुरू करते हैं लेक्चर। अब एक काम करना सब लोग, ठीक, नोट्स तैयार रखें बिल्कुल, और बढ़िया से जो है अपनी कॉपी रजिस्टर सिंसियर तरीके से जो है अपने बिल्कुल तैयार रखें, पेन कॉपी तैयार रखें, लाल पेन नीला पेन जितने पेन ले सकते हो, ठीक है, क्योंकि उसमें आज के बाद ये नहीं होना चाहिए कि बैठ के आप लोग तमाशा देख रहे हो। आपका दिमाग, आपकी उंगलियां बिल्कुल बढ़िया मस्त तरीके से चलनी चाहिए। एक वक्त ऐसा होगा जब मैं पढ़ा रहा हूं, आप उसको चुपचाप देखोगे, चुपचाप ध्यान से सुनोगे। एक वक्त ऐसा होगा जब आप लिख रहे होगे, मैं आपको लिखने का भी मौका दूंगा, क्वेश्चन को लिखने का भी मौका दूंगा। मैं चाहता हूं कि ये बिल्कुल ऑफलाइन क्लास की तरह रहे, जैसा ऑफलाइन क्लास में चलता है, बच्चा बैठता है, बच्चा पढ़ता है और बच्चा सिंसियर तरीके से क्लास अटेंड करता है, चीजें सीखता है, चीजें अप्लाई करता है। मेरा टारगेट ये है, जिनके लिए जो लोग बच्चे ऐसा चाहते हैं वो यहां पर टिके रहें, और जो इस तरह की चीज नहीं चाहते हैं they can go. और आप बार बार बोल रहे हो जाओ जाओ जाओ, ठीक, यस यार, मैं चाहता हूं कि भले मैं पचास बच्चों को पढ़ाऊं, सीधी बात है, ठीक, पचास बच्चों को भले ही मैं पढ़ाऊं, लेकिन वो पचास बच्चे पढ़ने वाले होने चाहिए, ठीक। एट लास्ट ये निकल के कि वो पचास के पचास ये बात बोलेंगे सर मजा आ गया आज के लेक्चर में, ठीक है भाई साहब, चलो ड्यूरेशन का मुझे नहीं पता है कितना ड्यूरेशन पे जाएगा। और हाँ, बाकी जितने अच्छे लोग हैं, पढ़ने वाले लोग हैं बेटा, बिल्कुल अगर आप कंप्यूटर बैठे हो तो बिल्कुल तैयार रखें टप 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 टाइप करने के लिए, कंट्रोल बी कंट्रोल बी, क्योंकि आज मुझे आपकी जरूरत पड़ेगी, आज मुझे आपके इमोजीज की, हार्ट की, इन सब की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि बेटा जब तक टू वे कम्युनिकेशन में मुझे नहीं पता चलेगा कि तू कितना समझ पा रहा है कितना नहीं समझ पा रहा है, सारी चीजें वेस्ट है। क्लियर है? तो चलो स्टार्ट करते हैं भाई साहब thermodynamics. आ जाओ, यह ब्लैंक पेपर स्टार्ट हो गया है। सबसे पहले मैं हल्का सा केटीजी के बारे में बात कर लेता हूं, काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस। बात तो नहीं करना चाहिए ज्यादा, क्योंकि आप जो है ये केमिस्ट्री में पढ़ते हो, केमिस्ट्री में शायद बहुत अच्छा खासा टाइम आप इसको इन्वेस्ट करते हो काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस में। यहां पे हम लोग फिजिक्स में हम लोग काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस एक सेपरेट चैप्टर नहीं बोलते हैं, हम ये बोलते हैं कि केटीजी और thermodynamics हमारा एक चैप्टर है, जिसमें आपने पढ़े होंगे, कुछ अजम्पशंस पढ़े होंगे। वो सारे अजम्पशन में मैं ऐसे बोल के निकल जाता हूं क्योंकि वो अजम्पशंस इतने काम के नहीं है, कभी उसमें सवाल वाल आते नहीं है। हम लोगों ने पढ़ा था कि भाई साहब जितने भी गैस मॉलिक्यूल्स है, सबसे पहली बात कि बहुत सारे छह सात अजम्पशन पढ़े थे, मैं एक एक करके सारे अजम्पशन एक बार बोल के निकल जाता हूं कि सर जो भी गैस मॉलिक्यूल्स है उनके बीच के जितने भी आपस में कोलिजन होंगे हम वो उनको इलास्टिक मानेंगे। ठीक, सपोज एक बॉक्स है, बॉक्स के अंदर गैस भरी पड़ी है, तो जाहिर सी बात है कि गैस के जो मॉलिक्यूल्स है वो आपस में टकरा रहे होंगे, तो जितने भी कोलिजन हो रही होंगे, जितने भी टकराव हो रहे होंगे, वो सारे के सारे कोलिजन जितने भी होंगे वो इलास्टिक कोलिजन होंगे, ऐसा हमने बाय डिफॉल्ट माना है। तो कितने तरह के कोलिजन हो रहे होंगे? मैं बोलूंगा यार एक तरह का तो कोलिजन हो रहा होता है कि भाई साहब जो गैस मॉलिक्यूल्स के बीच में हो। एक कोलिजन ऐसा भी होगा कि बॉल आई और फटाक से दीवार से टकराई, बॉल मतलब वो छोटा सा मॉलिक्यूल गया और दीवार से टकराया, इसका मतलब दीवार के साथ टकराने वाला भी जो कोलिजन होगा वो भी मैं इलास्टिक ही मानूंगा। और आप लोगों ने सेंटर ऑफ मास से बात पढ़ी, ये, ये वाली बात पढ़ी होगी कि यार एक छोटी सी बॉल अगर आगे बी वेलोसिटी के साथ जाती है और दीवार के साथ इलास्टिक कोलिजन होता है मेरे भाई, तो वो जब पीछे लौट के आती है तो उसकी वेलोसिटी भी वी हो जाती है और उसका जो चेंज इन मोमेंटम होता है वो तेरा हो जाता है टू एम बी। ठीक, एमबी जीरो मोमेंटम नहीं होता है, चेंज इन मोमेंटम होता है टू एमबी। ये बातें जितने लोगों को समझ में आई पुरानी सेंटर ऑफ मास से रिलेट करके, फटाक से हार्ट वाला दिल मारो यहां पर जल्दी से, हल्का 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 हल्का, बहुत ज्यादा लाइट नहीं, बहुत लाइट मोड से चलना है यहां पर, ज्यादा इसको स्ट्रेस नहीं देना है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, ठीक है भाई साहब। तो ऐसा क्या एक मॉलिक्यूल होगा क्या केवल? मैं ऐसा बोलूं यार कि गैस के अंदर क्या केवल एक पीला वाला मॉलिक्यूल होगा क्या? ऐसे तो बहुत सारे मॉलिक्यूल्स होंगे। तो इसका मतलब बहुत सारे मॉलिक्यूल जा रहे हैं, दीवार से टकरा रहे हैं, लौट के आ रहे हैं, फिर दूसरी दीवार से टकरा रहे हैं, फिर लौट के आ रहे हैं, और आपस में भी टकरा रहे हैं। इसका मतलब समझ जा ये मोशन कितना रैंडम है हर एक मॉलिक्यूल का। तो इसलिए हमने बोला कि सबसे पहले पहली बात जो एजम्पशन में ये थी कि all the particles are moving in the random direction. ठीक, मैं पॉइंट्स आपको लिखा दूंगा, टेंशन ना ले, पहले मैं सारा एक्सप्लेन कर देता हूं कि all the particles are moving in the random direction. और दूसरी चीज कि सारे के सारे जो कोलिजन है वो सारे के सारे कोलिजन कैसे हैं भाई साहब, इलास्टिक कोलिजन है। अब इसमें से बात यहां पर आई, अच्छा एक चीज और कि सर यहां पे जो जी का इफेक्ट होता है ना, ग्रेविटी का इफेक्ट मैं मान के चलता हूं कि भाई साहब ग्रेविटी जीरो है।
ठीक, क्योंकि सोच अगर ग्रेविटी का इफेक्ट होता तो सब पे नीचे एमजी फोर्स लग रहा होता, और जब सब पे नीचे एमजी फोर्स लग रहा होता तो सब नीचे आके थोड़ी देर के बाद जमीन पे बैठ जाते सारे मॉलिक्यूल्स। तो ऐसा तो होता नहीं है भाई साहब। तो इसका मतलब जी के इफेक्ट को मैं क्या करता हूं भाई साहब, यहाँ पे नेग्लेक्ट करता हूं। और एक दूसरी बात और ये है कि उनके आपस का कोई भी इंटरेक्शन अगर जो होगा उसको मैं नेग्लेक्ट कर देता हूं। आप समझ में आ रही है? कोई भी इंटरेक्शन आपस के, आपस के बीच में जो भी इंटरेक्शन हो, कोई भी इंटरेक्शन होगा, मैं मान के चलता हूं there is no any interaction between them. इसका मतलब समझ तू मेरी बात लॉजिकली समझ, अगर मैंने कोई भी इंटरेक्शन नहीं माना, ठीक, ग्रेविटी मैंने मानी नहीं है, तो इसका मतलब जब कोई इंटरेक्शन ही नहीं है तो इसका मतलब यहां पोटेंशियल एनर्जी के बारे में बात करना गंदी बात, गंदी बात, ठीक। तो मैं ये बोल सकता, सर, सर क्यों ऐसा कह रहे हो, पोटेंशियल एनर्जी के बारे में बात करना गंदी बात। देख, पोटेंशियल एनर्जी का टर्म कब आया था? पोटेंशियल एनर्जी का टर्म तब आया था जब दो पार्टिकल इंटरेक्ट करते थे, जैसे पॉजिटिव चार्ज निगेटिव चार्ज से इंटरेक्ट करता था, ठीक। तो हमने बोला था कि दो चार्ज है क्यू वन क्यू टू, तो आर डिस्टेंस दूरी पर रखे हुए, तो पोटेंशियल एनर्जी होती थी K Q one Q two by R. जैसे मास है ग्रेविटी में इफेक्ट में इंटरेक्ट करता था तो एच आई टू पर उसकी पोटेंशियल एनर्जी हम लोग एमजीएच बोल दिया करते थे, अगर जमीन पे जीरो माना करते थे। तो जब यहां साला इंटरेक्शन ही नहीं है तो इसका मतलब यहां पर पोटेंशियल एनर्जी के बारे में बात करना गंदी बात, या बोल देते हैं कि sir potential energy assume to be zero, इसका मतलब जो भी टोटल एनर्जी होगी इन द फॉर्म ऑफ यहां पर काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी। कोई अगर बात करे ना, बता भैया इस सिस्टम के अंदर कितनी एनर्जी है, समझना मेरी बात को, बाद में फॉर्मूला देखेंगे हम लोग कि सर इस सिस्टम के अंदर कितनी एनर्जी है, तो इसका मतलब जो भी एनर्जी होगी that will be in the form of kinetic energy, क्योंकि पोटेंशियल एनर्जी वाला टर्म यहां पे क्या हो जाता है भाई साहब, जीरो हो जाता है। मुझे उम्मीद है चीजें शायद आपको समझ में आ गई होंगी। तो ये बेसिकली यहां पर कहानी है। अब आते हैं दूसरे केस पे, जो पहला केस स्टार्ट किया था मैंने, क्या कि सर एक बॉल गई वी वेलोसिटी के साथ टकराई, दीवार से टकरा के फटाक से वापस आई, ठीक। बॉल कहते हैं, ये छोटा सा मॉलिक्यूल कहते हैं, अगर वो टकराएगा दीवार से वापस आया तो उसमें चेंज इन मोमेंटम कितना हो गया, टू एम बी, और ये काम लगातार हो रहा है, ठीक। तो अगर लगातार ये काम हो रहा है तो इसका मतलब मैं क्या ये नहीं बोल सकता कि एक बंदा गया और आया, उसका चेंज इन मोमेंटम टू एमबी है, तो इसका मतलब उस पर इंपल्स लगा होगा दीवार से जिसकी वैल्यू होगी टू एमबी। तो दीवार ने अगर मॉलिक्यूल पर इंपल्स लगाया तो क्या मॉलिक्यूल भी दीवार पर इंपल्स लगाया होगा एक तरीके से, ठीक। इसका मतलब कहीं ना कहीं फोर्स के बारे में बात हो रही है, इसका मतलब दीवार ने एक अच्छा खासा फोर्स लगाया होगा पार्टिकल्स पे, तभी उसका मोमेंटम चेंज हुआ है। इसका मतलब पार्टिकल ने भी दीवार पे फोर्स लगाया होगा, और ऐसा एक पार्टिकल नहीं है, ऐसे बहुत सारे पार्टिकल्स होंगे जिन्होंने पूरी की पूरी दीवार पे फोर्स लगाया है। और पूरी की पूरी दीवार का मतलब I am talking about the whole area, इसका मतलब आपने एक अच्छा खासा, अच्छा खासा फोर्स को किसी एरिया पे लगा दिया, तो वहां मैं बोलूंगा कि भाई साहब अगर कोई फोर्स को आप ए एरिया पे लगाते हो तो मैं ऐसा बोल सकता हूं कि फोर्स पर यूनिट एरिया से नया टर्म डिफाइंड हो जाता है जिसका नाम है प्रेशर। बात समझ में आ रही है? अगर ये बात समझ में आई किस तरीके से मैंने ऐसे प्रेशर का टर्म उठाया है, तो सब लोग यहां पर heart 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 भेजे जल्दी से।
फटाक से। बहुत ही बढ़िया, शाबाश, बहुत ही बढ़िया। जो बात करते थे ना प्रेशर बाय द गैस कितना होगा, ठीक। तो आज का हम लोग केमिस्ट्री नहीं पढ़ रहे हैं बेटा, हम लोग फिजिक्स पढ़ रहे हैं। तुझे समझना पड़ेगा किस तरीके चैप्टर्स में उठा रहा हूं, ठीक है, तेरे को समझना पड़ेगा किस तरह से चैप्टर्स में उठा रहा हूं। तो यहां से तो एक बात समझ कि अभी मैंने एक काम किया, थोड़ी सी बात कर ली मैंने प्रेशर की, ठीक। ये प्रेशर कौन सा था? सब प्रेशर बाय द गैस। तो अगर गैस का प्रेशर है, ठीक, और मैं पिस्टन विस्टन लगा दूं तो जाहिर सी बात है फिर मैं बात कर दूंगा फोर्स की भी। ऑब्वियसली यार हम लोग ऐसा थोड़ी ना कि रट्टा मार रहे हैं, हम तो बिल्कुल लॉजिकल पढ़ रहे हैं। हम तो बोलेंगे भैया फिजिक्स पूरा खुला ब्रह्मांड है पूरा, ठीक है। thermodynamics तो ये मत समझ कि thermodynamics में तो ये मत समझना कि सर फॉर्मूला फॉर्मूला बताएंगे हम उसको रट्टा मार लेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक। तो ये समझ, अगर आप प्रेशर बाय द गैस के बारे में बात कर रहे हो तो दैट मीन जाहिर सी बात है प्रेशर बाय द गैस, तो इसका मतलब कोई ना कोई अगर तूने पिस्टन लगा दिया तो उस पर फोर्स भी लगेगा, और बेटा फोर्स भी लगेगा तो इसका वर्क डन भी आएगा। बिल्कुल सही बात है, हम फोर्स का वर्क डन निकालते ही थे वर्क पावर एनर्जी में, तो इसका मतलब समझ जा कि इसका मतलब जो हमारी वर्क एनर्जी थ्योरम थी साला वो भी यहां पे घुसेड़ देंगे हम, यहां पर वर्क एनर्जी थ्योरम का भी रिवीजन करेंगे। तो जब फोर्स आ गया तो जाहिर सी बात है उसका वर्क डन भी आ जाएगा। तो आपको पता होगा कि आप बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व किया करते थे जिसमें हम लोग पूछा करते थे what is the work done by gas, clear है? ठीक है सर। और थोड़ी देर पहले हम लोगों ने यह भी बात करी क्या कि सर देखो इसका मतलब सिस्टम के पास जो भी एनर्जी होगी in the form of kinetic energy होगी, तो यहां पर उसके बारे में बात करेंगे, उसको हम बोल देते हैं इंटरनल एनर्जी। बात समझ में आ रही है? क्या बोलते थे भाई साहब उसको हम लोग? इंटरनल एनर्जी। और इंटरनल एनर्जी को यहां रिप्रेजेंट करते हैं किससे? यू से। तो बोलते हैं भाई साहब व्हाट इज इंटरनल एनर्जी, और इसका टोटल एनर्जी जो भी है ना सिस्टम की, हम उसको इंटरनल एनर्जी यहां पे बोल के निकल जाएंगे। तो जिन पैरामीटर्स के साथ हमको खेलना है पहले मैं वो बता देता हूं तेरे को यहां पर, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। सीक्वेंस हमारा ये रहेगा बेटा। हाँ ये बात अच्छी रही कि मैं आपको सीक्वेंस के बारे में बताऊं सारी चीजें, ठीक। सीक्वेंस हमारा ये रहेगा, ध्यान से देखना। सबसे पहले तो हम लोग बेसिक चीजें देख लेंगे, जैसे वीआरएमएस क्या होता है, एवरेज वेलोसिटी, एवरेज स्पीड, इस टाइप की चीजें। ये आपका पार्ट रहेगा किसका, किसका, केटीजी thermodynamics. अब मुझे इसमें थोड़ी सी हेल्प चाहिए होगी आपकी केमिस्ट्री की। अभी जैसे हम लोगों ने बात की प्रेशर की, तो इसका मतलब फिर अपन देखेंगे work done by the gas, ठीक है भाई साहब। वर्क डन बाय गैस देखेंगे, उसके लिए मजेदार तरीके से पूरे लॉजिकल तरीके से पढ़ेंगे। कोई फॉर्मूला मैं ऐसे नहीं कि तुझे बोल दूं ये रट्टा मार ले, रटेंगे, याद भी करेंगे फॉर्मूला, लेकिन उससे पहले प्रॉपर उसकी फील लेंगे हम लोग आज के लेक्चर में। फिर जब वर्क डन बाय गैस वाला टर्म आएगा तो फिर हम पढ़ेंगे एक बार चेंज इन इंटरनल एनर्जी या इंटरनल एनर्जी, क्या होता है इंटरनल एनर्जी, क्या होता है भैया चेंज इन इंटरनल एनर्जी, इसके बारे में बात करेंगे। और इन सबके साथ खेलने के लिए बेटा मेरे को चाहिए कि तू पीवी बराबर एनआरटी में बिल्कुल एक्सपर्ट रहे।
ठीक, जो आप लोग पढ़ते थे आइडियल गैस इक्वेशन, पी बराबर एनआरटी, पी क्या होता है, वी क्या होता है, एन क्या होता है, आर क्या होता है, टी होता है। मेरे कहने का मतलब बस केवल इतना नहीं, मेरे नजरिए से जो हमको आईआईटी के सिलेबस के हिसाब से मुझे चाहिए एक्सपर्टीज आपके अंदर, मुझे पहले उसको आपको उसके लिए तैयार करना है। और जब ये चीज हो जाएगा तो फिर मैं आपको तैयार करूंगा ग्राफ के लिए। तो दूसरा काम ये रहेगा मेरा, तीसरा काम ये रहेगा मेरा। तो ग्राफ मतलब thermodynamics के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ग्राफ। अगर तू JEE Advanced के क्वेश्चंस उठा के देखेगा तो 40% क्वेश्चन तुझे ग्राफ के मिलेंगे, इनफैक्ट 40 टू 50%। ठीक, 40 टू 50% क्वेश्चन तुझे यहां पे ग्राफ के मिलेंगे। इसलिए ग्राफ में एक्सपर्ट होना बहुत जरूरी है बेटा। उस एक्सपर्टीज के लिए हम लोग आज खूब सारे भर भर के सवाल करेंगे, और जब तू इसके लिए तैयार हो जाएगा फिर मैं चौथा पॉइंट इसके बाद बात करूंगा, और फिर अपन बात करेंगे भाई साहब डेल्टा क्यू के बारे में और फर्स्ट लॉ के बारे में कि भाई साहब क्या कहता था फर्स्ट लॉ। डेल्टा क्यू मतलब हीट, हीट गिवन या हीट टेकन, ऊष्मा कि ऊष्मा जा रही है या ऊष्मा आ रही है, गर्माहट जा रही है, गर्माहट आ रही है। और फिर अपन बात करेंगे अच्छे तरीके से फसलों के ऊपर कि कितनी ऊष्मा देने पर किस प्रोसेस में कितना वर्क डन हो सकता है, कितनी ऊष्मा देने पर या कितनी एनर्जी देने पर उसका कितना पार्ट जो है आपका जो टेम्परेचर राइज करने में चला गया, कितना पार्ट कहां चला गया, इसके बारे में मस्त मस्त सवाल भर भर के करेंगे। इसी दौरान हमारा थोड़ा सा हेलो बोलेंगे कुछ हम लोग मोलर स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी आप लोगों ने देखा होगा, हल्का फुल्का याद होगा, उनके साथ गेम खेलेंगे। और फिर इनको करके भैया मजा तो तब आएगा जब मैं इनको मिक्स करके क्वेश्चन कराऊंगा। बात समझ में आ रही है? जब मिक्स करके क्वेश्चन कराएंगे, इसमें JEE Advanced के सवाल भी करेंगे, क्लास में ही करेंगे, और ये आपका मेरे हिसाब से JEE Advanced complete हो जाएगा। और फिर अपन सातवें पे चलेंगे कार्नोट और रेफ्रिजरेटर। बात समझ में आ रही है? ये आपके jee mains के चैप्टर्स हैं, इनसे भी सवाल आते हैं भर भर के। तो लास्ट में मैं चलूंगा कार्नोट पे और jee mains चैप्टर पे। I hope आपको मेरा सीक्वेंस समझ में आ गया होगा। ये बताना बहुत जरूरी है सीक्वेंस। अगर ये चीज समझ में आ गई आपको कि सर आप ये सीक्वेंस फॉलो करेंगे, ये मेरी गारंटी है, ये मेरी गारंटी है कि अगर आपने सिंसियर तरीके से जैसा मैं चाहता हूं वैसा आपने लेक्चर अटेंड कर लिया, तो चाहे सवाल JEE Mains का हो या चाहे JEE Advanced का हो, 90% तक क्वेश्चंस आप खुद से करके ले जाओगे। 90% तक। समझ में आ रही है? और अगर ये बात समझ में आ गई है तो सब लोग एक बार जरा हार्ट से एक बार जरा इमोजी देके मुझे समझा दो कि हाँ सर समझ में आ गई आपका किस तरीके से आप सीक्वेंस को चलाओगे। ओके, अब मैं थोड़े से आपके डाउट उठा लेता हूं। सबसे पहला कि सर केमिस्ट्री के thermodynamics में दिक्कत है, कोई बच्चा बोला था, तो मैं बोलूंगा देख बेटा केमिस्ट्री वाले thermodynamics को केमिस्ट्री में रहने दे, फिजिक्स में मिक्स मत कर। समझ में आ रही बात? मुझे मेरे हिसाब से पढ़ाने दे, ठीक। तू ये समझ कि हम लोग फिजिक्स का चैप्टर पढ़ रहे हैं, ठीक। हाँ ये बात सच है कि तू मेरे जब लेक्चर अटेंड कर लेगा टिल द लास्ट, तुझे डेफिनेटली बहुत अच्छी हेल्प मिल जाएगी केमिस्ट्री के लिए भी, ठीक, अच्छी खासी हेल्प तुझे मिल जाएगी, ये इस बात की गारंटी है। लेकिन अपने दिमाग से भी ये निकाल दे, तू ये समझ कि हम तो भैया जो सर पढ़ा रहे हैं हम तो वो पढ़ेंगे। क्लियर है भाई साहब? ठीक है, ओके। और इसके अलावा सर एक शायरी, बेटा शायरी वारी बीच बीच में चलेंगी, मैं यहाँ पर कायदे में <laughs> चैप्टर खत्म कराने आया हूँ, बीच में जब भी कभी थोड़ा सा आ, आ, होगा सेचुरेशन होगा शायरी तब आ जाएगी, अभी नहीं, अभी तो चैप्टर स्टार्ट ही हुआ है, स्टार्ट भी नहीं हुआ है। कैलोरीमेट नहीं बेटा, कैलोरीमेट्री बाद में कराया जाएगा, अभी के लिए तो मैं यहाँ पर आ, आ, जो है thermodynamics पढ़ाने के लिए आया हूँ। और एक चीज और मैं तुम्हें बता दूं यार, देखो ये बात सच है, इसमें कोई आ, इसमें कोई बुरी बात भी नहीं है कि कुछ लोगों को चाहिए कि हमें उन्हीं सर से पढ़ना है, ठीक है, कुछ लोगों को चाहिए कि हमें ए सर से पढ़ना है, कुछ लोगों को चाहिए कि बी सर से पढ़ना है, कुछ लोगों को चाहिए कि सी सर से पढ़ना है, कुछ लोगों को चाहिए कि डी सर से पढ़ना है। और इसमें आप गलत नहीं हो, मैं आपको गलत नहीं बोल रहा हूं, ठीक है। अगर आप चाहते हो अपने पर्टिकुलर सर से पढ़ना तो इट्स नॉट रॉन्ग, बिल्कुल सही बात, अच्छी बात है, क्योंकि आप पढ़ना चाह रहे हो, आप मटर गश्ती करना नहीं चाह रहे हो। लेकिन एक लॉजिकली बात तेरे को यह भी समझनी पड़ेगी बेटा कि जितने भी यहाँ पे सर हैं वो खाली नहीं है, ठीक है। सब लोग अपने अपने बैचेस ले रहे हैं, सब लोग अपने अपने बैचेस। मैं यहाँ पे कम से कम चार बैच तो पांच बैच, चार से पांच बैच तो मैं ही ले रहा हूँ, ठीक, ऑफलाइन ऑनलाइन मिला के, ठीक। बिल्कुल इसी तरीके से बाकी सर लोग भी अपने अपने बैचेस ले रहे हैं। तो इट इज नॉट पॉसिबल कि एक ही सर, एक ही सर पूरी सीरीज करा दें, दैट इज नॉट पॉसिबल. बात समझ में आ रही है? तेरे को बात समझनी पड़ेगी, क्योंकि सर के ऊपर, इनफैक्ट मेरे ऊपर भी और भी रेस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, उनके आ, उनके और भी बैचेस हैं, जिन बच्चों की रेस्पॉन्सिबिलिटी उन लोगों ने उठाई है, जिन बच्चों की रेस्पॉन्सिबिलिटी मैंने उठाई है, तो वो उनका उनका भी तो सिलेबस है ना, उनको भी तो पढ़ाना है ना सर को, उनका सिलेबस भी तो ऑन टाइम लेके जाना है ना, कंप्लीट कराना है। तो इसलिए इट इज नॉट पॉसिबल कि पूरी सीरीज को एक ही सर कराएं, ऐसा पॉसिबल नहीं है। इसलिए पूरी सीरीज को दो सॉरी तीन या चार सर में हम लोगों ने डिवाइड किया है, और बारी बारी से बारी बारी से जो सर जिस दिन फ्री होते हैं उस हिसाब से वो लोग क्लास आपकी आके manzil की क्लास ले लेते हैं। आई होप शायद आपको पहली और आखिरी बार में समझ में आ जाना चाहिए। अब इसमें अगर आपको सपोज उन सर से पढ़ना है तो आप पढ़ो, और नहीं पढ़ना है तो आप जाओ। बात समझ में आ रहा है? नहीं पढ़ना तो आप जाओ एकदम, इसमें कोई इसमें कोई ऐसा नहीं है, बुरे मानने वाली बात नहीं है, लेकिन वहां बैठ के स्पैमिंग मत करो। बात समझ में आ रही है? अगर आप वहां बैठ के स्पैमिंग करोगे तो फिर वो प्रॉब्लमेटिक है, फिर वो दिक्कत वाली बात है, ठीक। फिर आप बेसिकली पढ़ने वाले बच्चे को डिस्टर्ब कर रहे हो, फिर वो पढ़ने वाले बच्चे तुम्हें धोएंगे तब ये जैसे आज धोएंगे, ठीक। चलो अब एक काम करते हैं, बेसिकली स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आता हूं इस पे, हेडिंग डालो जल्दी से, केटीजी एंड thermodynamics. पहला पॉइंट लिखो एजम्पशन। मैं बोलता जा रहा हूं, सब लोग जितने नोट्स वाले हैं फटाक से लिखते जाओ। एजम्पशन, शॉर्ट में एजम्पशन लिखते जाओ। पहला एजम्पशन।
बहुत ही बढ़िया। एक एक बच्चे ने बहुत अच्छी बात बोली है, उसका नाम मैं मिस कर गया, सॉरी यार। उसने बोला है सर हमें तो पढ़ने से मतलब है, ठीक है, चाहे कोई भी सर आए। बहुत ही अच्छी बात बोली है, ये स्पिरिट चाहिए, पढ़ाओ सर डेफिनेटली। लिखो जल्दी से अजम्पशन। पहला point, all molecules moves in random direction. लिखो जल्दी से जल्दी से जल्दी से, all molecules moves in random direction. दूसरा जल्दी से, all the collisions are elastic. फटाक से लिखो, all the collisions are elastic. लिखो बेटा, बैठ के देखोगे तो नहीं हो पाएगा, बैठ के देखोगे तो निकल जाएगा, तो ये लगेगा समझ में आए, लेकिन सवाल नहीं बनेंगे, लेकिन आपको पड़ेगा। दूसरा, all the collision are elastic. तीसरा, effect of gravity is neglected, effect of gravity is neglected. सब आएगा, degree of freedom, degree of freedom सब आएगा, सब आएगा। आज पूरी ऑफलाइन की फील होगी बेटा। ऑनलाइन जिनको ऑनलाइन चाहिए वो जा सकते हैं, जिनको ऑफलाइन चैप्टर को मस्त तरीके से पढ़ना है वो टिके रहे और टाइप करते रहे यहां पर, ठीक। देखो अगला, effect of gravity is neglected. अगला point, interaction between the molecule is neglected, interaction between molecule is neglected. Hence potential energy के बारे में बात करना गंदी बात। लिख ले, ऐसी लिख ले, हेंस पोटेंशियल एनर्जी के बारे में बात करना गंदी बात। लिख लिया? अगला पॉइंट लिख ले, मतलब सिस्टम के पास जितनी भी एनर्जी होगी in the form of kinetic energy होगी। लिख, सिस्टम के पास जितनी भी एनर्जी होगी वो इन द फॉर्म ऑफ, वो in the form of kinetic energy होगी। अब इसके बाद बेटा दो तीन फॉर्मूले आते हैं काम के, जिनका डेरिवेशन बिल्कुल काम का नहीं है, वो डेरिवेशन मैं हटा रहा हूं, बस सीधा फॉर्मूला बता रहा हूं। सबसे पहला एक होता है वीआरएमएस, जो होता है under root three R T by capital N. Clear है सर? वीआरएमएस का मतलब क्या है, मैं मतलब समझा देता हूं। वीआरएमएस का मतलब है हर बंदे की वेलोसिटी के मैग्नीट्यूड को तूने स्क्वायर कर दिया, ठीक, स्क्वायर करके ऐड कर दिया, ठीक, और उसका मीन निकाल के अंडर रूट ले लिया। मैं फिर से बताता हूं, वीआरएमएस को बोलते हैं रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी। मैं एक बार समझाने की कोशिश करता हूं, इसका मतलब क्या है, आर मतलब रूट, मीन स्क्वायर, मीन का मतलब मीन लेना है, स्क्वायर का मतलब आपको बेसिकली हर बंदे का स्क्वायर किया और आपने उसका मीन ले लिया। That means तू लिख सकता है सर ये बेसिकली है रूट मीन स्क्वायर। सपोज एक बंदे की वेलोसिटी v1 थी तो v1 square, दूसरे बंदे की वेलोसिटी v2 थी तो v2 square, plus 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 जितने टर्म थे, सपोज n बंदे थे और तूने उसको डिवाइड कर दिया नंबर ऑफ टर्न n से।
इसको हम लोग बोलते हैं वीआरएमएस। इसका फॉर्मूला तेरे को याद रखना है, वो होता है under root three R T by M. I hope बात समझ में आ गई होगी। उसके बाद उसी तरह एक होती है तेरी मोस्ट प्रोबेबल स्पीड, जिसका रिजल्ट निकल के आता है under root two R T by M. मुझे उम्मीद है यहां पर केमिस्ट्री में जो आर पढ़ते हो ये वही आर है, टी इज द टेम्परेचर, जिसको आपको यहां पे केल्विन में रखना है, M is the molecular mass, इसके बारे में सब आपको पता है। ठीक सर, मोस्ट प्रोबेबल स्पीड क्या है? मोस्ट प्रोबेबल स्पीड का मतलब है कि वो कौन सी स्पीड है, वो कौन सी स्पीड है जो ज्यादा से ज्यादा बंदे अपने पास रखे हुए हैं। बात समझ में आ रही है? मतलब एक ऐसी स्पीड तो होगी ना जो ज्यादा से ज्यादा मॉलिक्यूल्स अपने पास रखे हुए होंगे, उसको हम लोग क्या बोल देंगे भाई साहब? Most probable speed. जल्दी से इसको नोट कर ले फटाक से। ठीक, उसी तरह एक होता है, अच्छा एक सवाल का जवाब देना, अगर ये बात समझ में आई तो मुझे बताओ एवरेज वेलोसिटी क्या होती है। सब लोग टाइप करो अगर तुम्हें फॉर्मूले याद है तो। एवरेज वेलोसिटी का फॉर्मूला पढ़ा होगा तुमने कुछ। सर आर क्या है? बेटा अगर तुझे आर नहीं पता क्या है तो बहुत दिक्कत वाली बात है। आर केमिस्ट्री वाला आर पच्चीस बटे तीन वैल्यू होती है इसकी। मैं मैग्नीट्यूड लिख देता हूं, याद रखने का तरीका, आर होता है पच्चीस बटा तीन, यूनिट यूनिट केमिस्ट्री में देखते हो आप लोग इसको। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। एक बच्चे ने आंसर दिया है सर एवरेज वेलोसिटी बराबर हो जाएगा eight upon pi R T by M. हाँ या ना? काफी बच्चे कह रहे हैं ये वाला आंसर मैंने नहीं दिया है, काफी बच्चों ने दिया है। <laughs> जिन बच्चों ने ये आंसर दिया एक बार जरा हार्ट बना, एक बार जरा हार्ट बना दो जरा सारे लोग जिन बच्चों ने आंसर दिया है। जल्दी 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 जल्दी। है, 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 लग रहा है निपट गए काफी लोग। तो याद रखना बेटा ये यहां पे जो है ये गलत है, क्योंकि एवरेज वेलोसिटी जो होती है वो होती है भाई साहब जीरो। ये जो होती है ना वो एवरेज स्पीड होती है under root eight by pi R T by M. इनके डेरिवेशंस हमारे काम के नहीं है, याद रखना मेरी बात, इनके डेरिवेशंस हमारे काम के नहीं है, लेकिन ये फॉर्मूलाज बहुत इंपॉर्टेंट है। सवाल इसमें देख कैसे आता है, सवाल देख कैसे आएगा। इनफैक्ट JEE Advanced ने भी सवाल पूछे कई बार, ठीक, क्या कि सर टेम्परेचर को मैंने चार गुना कर दिया, ये ले भाई साहब टेम्परेचर चार गुना कर दिया, अब बताओ क्या होगा। बोलेगा भैया बता दे भैया वीआरएमएस के साथ क्या होगा। तो तू बोलेगा टेम्परेचर अगर आप चार गुना कर दोगे तो ये चार गुना होने का मतलब ये हो गया कि सर जो बीआरएमएस हो जाएगा वो तुम्हारा टू टाइम्स ऑफ हो जाएगा। ठीक, पूछेगा सर एवरेज स्पीड कितने टाइम्स हो जाएगी, तो बोलेगा सर दुगनी हो जाएगी। तो बोलेगा सर बी मोस्ट प्रोबेबल कितना हो जाएगा, तो बोलेगा सर दुगना हो जाएगा। टेम्परेचर पे कैसे डिपेंडेंसी आ रही है, कैसे डिपेंडेंसी आ रही है, अंडर रूट टाइम्स आ रही है। क्लियर है? क्लियर है? जल्दी बोलो, क्लियर है तो भैया हार्ट बना दो जल्दी से फटाक से यहां पर।
हो गया? अगर हो गया तो एक छोटा सवाल करके दिखा फटाक से। मैं तुझसे कहना चाह रहा हूं कि भाई साहब सपोज इनिशियल टेम्परेचर मैंने दे दिया एग्जाम्पल के तौर पे 20 डिग्री सेल्सियस, और जो थी वी आर एम एस की जो वैल्यू थी वो थी सपोज वी नॉट। तो मैं जानना चाहता हूं कि अगर टेम्परेचर को बढ़ा के मैंने सपोज इसको <laughs> कर दिया 80 डिग्री सेल्सियस, तो जल्दी से बता दो कि वी आर एम एस कितना हो जाएगा। फटाक से टाइप करके एकदम। टेम्परेचर को मैंने 4 गुना कर दिया है तो वी आर एम एस कितना टाइम्स हो जाएगा, जल्दी से। हाँ हाँ हाँ, बहुत ही बढ़िया, अरे शाबाश, मजा ही आ गया भाई साहब। लोगों ने पेलना शुरू कर दिया है। उन्होंने बोला सर टेम्परेचर अगर आपसे यहाँ पे जो यहाँ पे अगर 4 गुना कर दोगे तो जाहिर सी बात है वीआरएमएस हो जाएगा डबल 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 डबल। बहुत ही बढ़िया, शानदार बच्चे बैठे हुए हैं। गधेड़ो, थोड़ी देर पहले बोला था जो टेम्परेचर होता है वो किसमें होता है, वो केल्विन में होता है। इसका मतलब फंस गया तो यहां पर ये सीएम फंस गया यहां पर, ठीक है, क्योंकि टेम्परेचर वहां किसमें होता था, टेम्परेचर होता था मेरे भाई वहां पर किसमें, केल्विन में होता था, और मैंने यहां पर डिग्री सेल्सियस में दे दिया है। तू बोलेगा सर देखो मैं ये लिख सकता हूं बी आर एम एस जो भी होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है अंडर रूट टी के। तो ये बात तो सही है सर। इसका मतलब वी आर एम एस वन बटे वी आर एम एस टू बराबर हो जाएगा under root T one by under root T two, जहां टी वन तुझे लिखना पड़ेगा दो सौ तिहत्तर प्लस बीस और टी टू तेरे को लिखना पड़ेगा दो सौ तिहत्तर प्लस अस्सी बराबर वी नॉट बटे वी डैश। बोलो भाई साहब, जितने लोगों को समझ में आ गया हो जल्दी से टाइप करके बताओ। एक लोंडा है हर्षित, पकड़ के कूटो साले को उसको, जो भी हर्षित है पेलो उसको यहीं पर, पेलो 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 पेलो। जितने स्पैमर्स आए पकड़ पकड़ के कूटो, बचना नहीं चाहिए कोई भी स्पैमर्स यहां पर। बिल्कुल जो भी स्पैमर्स आएगा उसको ऐसा कूटो कि साला जिंदगी में कभी कहीं किसी भी तरह की जो है स्पैमिंग ना कर पाए। मारो सालों को पकड़ के, जूता निकाल के मारो उसको। I hope तुम्हें चीजें यहां पे समझ में आ गई होंगी। ठीक है भाई साहब, अगर ये बात समझ में आ गई है तो एक बार सब लोग जरा एक बार हार्ट के साथ बता दो ताकि मैं आगे बढ़ सकूं यहां पर जल्दी से। मैं एक बार फिर से एक्सप्लेन कर देता हूं। सर यहां पे जो टी होता है ना, ये टी केल्विन में होता है। तो अगर कभी आपको ये डिग्री सेल्सियस में दे दिया हो तो मेक श्योर कि आप इसको केल्विन में कन्वर्ट कर लें, वरना छोटा सा सिंपल सवाल होगा, सो जो होने वाला सवाल होगा और आप उस सवाल को निपटा दोगे।
क्लियर भाई साहब? चलो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद जो है, अब चलते हैं हम लोग अगले पार्ट की तरफ। नेक्स्ट पार्ट जो है वो है, मैं चाहता हूं कि तुझे भाई साहब पीबी बराबर एनआरटी के हिसाब से जो फिजिक्स में हमारी रिक्वायरमेंट है, मैं तुझे पहले उसके साथ जरा थोड़ा सा गेम खिला दूं और उसके साथ साथ थोड़ा ग्राफ के साथ भी हम लोग गेम खेल लें। मुझे उम्मीद है यहाँ पे बेसिक बेसिक बातें पता होगी। पी होता है प्रेशर, वी होता है वॉल्यूम, एन होता है नंबर ऑफ मोल्स, आर होता है गैस कांस्टेंट और टी होता है आपका टेम्परेचर इन केल्विन। क्लियर है भाई साहब? नेक्स्ट, अब इसके बाद अब जैसे क्वेश्चन, अ, मुझे जो जिन चीजों की आवश्यकता है पहले मैं वो आपको बता देता हूं। सपोज मैं ऐसा बोलूं यार कि कोई एक प्र-, अ, कोई सपोज कोई एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें बोल रहा हूं कि भाई जो टेम्परेचर है वो सपोज केबी स्क्वायर टाइम्स है। सवाल मैंने ऐसे स्टाइल मार के बोल दिया यार जो टेम्परेचर ऑफ द गैस है ना, कोई एक ऐसी प्रोसेस है बराबर केबी स्क्वायर टाइम्स है, तो आप मुझे बता दो कि अगर मैं वॉल्यूम को डबल करूं, ठीक है, मैं वॉल्यूम को डबल करूं तो किसके साथ क्या होगा। तो पहले इस तरह की छोटी-छोटी जो, अ, क्वेश्चंस आते हैं मैं पहले एक बार उनके लिए आपको प्रिपेयर कर देता हूं। ध्यान से देखो, तू बोलेगा कि सर देखो अगर आप वॉल्यूम को डबल करोगे, यहां बोल दिया मैंने के इज ए कांस्टेंट, तो वॉल्यूम को दुगना करने का मतलब है सर टेम्परेचर हो जाएगा चार गुना। बात समझ में आ रही है? टेम्परेचर कितना गुना हो जाएगा भाई साहब? चार गुना। मैं बोलूं चलिए ये सब तो ठीक है, तू मुझे ये बता दे वॉल्यूम हो गया टेम्परेचर हो गया, तू मुझे बता दे प्रेशर के साथ क्या खेल होना है, ठीक, ये बता दे प्रेशर के साथ क्या खेल होना है। तू बोलेगा कि सर देखो पीबी बराबर एनआरटी, आपने इसमें तो कोई चेंज नहीं किया, चेक करके बताओ जो वॉल्यूम था ये तो हो गया डबल, टू बी टाइम्स हो गया, ठीक, और जो टेम्परेचर और, और जो टेम्परेचर था वो चार गुना हो गया, तो मैं यहां से लिख सकता हूं, ध्यान से देखना, सब प्रेशर बराबर हो जाएगा N R T by V. तो यहां से फोकस करके I hope तू शायद यहां पे देख पा रहा होगा कि सर टेम्परेचर को कर दिया चार गुना और वॉल्यूम को कर दिया दुगना, इसका मतलब प्रेशर हो जाएगा डबल। बात समझ में आ रही है? क्लियर है? बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। अगर ये चीज समझ में आ रही हो तो जल्दी से सब लोग टाइप करो, हार्ट की इमोजी देके भेजो जल्दी से फटाक से। सर आप ये क्यों करा रहे हो सर, है ये छोटी सी चीज तो हमें आती है। नहीं, मैं हल्का सा ट्रेलर दिखा रहा हूं तेरे को, बाद में हम पढ़ेंगे वर्क डन बाय गैस। बात समझ में आ रही है? जैसे मैं यहां से बोलूं वॉल्यूम बढ़ रहा है, तो वॉल्यूम अगर बढ़ता है तो एक्सपेंशन होता है, तो वर्क डन बाय गैस होता है पॉजिटिव, ठीक। तो मैं तुझे वहां पर सीना ठोक के बोल पाऊंगा कि भैया देख तू यहां पे निकाल सकता है कि वर्क डन बाय गैस क्या हो जाएगा, पॉजिटिव। टेम्परेचर हो गया चार गुना। हम लोग बाद में पढ़ेंगे जो डेल्टा यू जिसको इंटरनल एनर्जी बोलते हैं वो केवल और केवल टेम्परेचर पर डिपेंड करती है, और टेम्परेचर अगर बढ़ जाएगा तो डेल्टा यू भी तेरा हो जाएगा पॉजिटिव। और फर्स्ट लो तेरे को पता है कि डेल्टा क्यू बराबर delta U plus delta W होता है। यहां से तू बता सकता है कि सर ये भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव, इसका मतलब डेल्टा क्यू भी पॉजिटिव, और डेल्टा क्यू पॉजिटिव हो गया, इसका मतलब सिस्टम को ऊष्मा मिल रही है, गर्माहट मिल रही है। समझ मेरी बात? तो मैं मुझे तुझे लेके जाना है वहां तक, वहां तक ले, ले, वहां तक ले जाने के लिए इन छोटे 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 रास्ते से होके गुजरना पड़ेगा।
अभी जो मैंने बोला कुछ लोगों को समझ में आया होगा, कुछ लोगों को समझ में नहीं आया होगा। जिनको समझ में नहीं आया पैनिक बिल्कुल नहीं हो, पेशेंस रखो। जिस डायरेक्शन में मैं तेरे को लेके चल रहा हूं तो चुपचाप उस डायरेक्शन में चलता रहे, ठीक, चुपचाप उस डायरेक्शन में चलता रहे। एक पल ऐसा जरूर आएगा, इन सब चीजों की आवश्यकता पड़ेगी और फिर हम लोग बड़े बड़े अच्छे अच्छे सवाल वहां पे फोड़ेंगे। क्लियर है? चलो भाई साहब नेक्स्ट आगे चलते हैं। सर बेसिक से बेसिक से पढ़ा रहा हूं दोस्त। दूसरा क्वेश्चन, एक काम करो दूसरा सवाल आप करके दिखाओ। मैं अगर ऐसा बोलूं थोड़ी देर के लिए कि सर पीबी स्क्वायर बराबर कांस्टेंट है, ठीक है, पीबी स्क्वायर बराबर क्या है, कांस्टेंट है, और मैं ऐसा कह दूं कि यार जो वॉल्यूम था ना, वॉल्यूम को कर दिया मैंने सपोर्ट डबल, जल्दी से बताओ प्रेशर के साथ क्या होगा। सारे लोग, प्रेशर क्या होगा और टेम्परेचर क्या होगा, जल्दी से फटाक से जल्दी। प्रेशर कांस्टेंट नहीं होगा भाई, सन्नी सन्नी जायसवाल कह रहे कांस्टेंट होगा, बहुत ही बढ़िया। प्रेशर कितना हो जाएगा भाई साहब? तो बोलेगा सर प्रेशर हो जाएगा एक बटे चार टाइम्स हो जाएगा। कैसे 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 कैसे? बोले सर देखो प्रेशर जो भी आना है यहां पर, ये हमें समझ में आ गई है, PB square equal to constant है, that mean pressure is inversely proportional to one upon, या pressure is proportional to one upon V square. ये गेम तेरे को खेलना पड़ेगा कि वी को दुगना कर दिया तो प्रेशर क्या हो गया तेरा यहां पर वन बाई फोर हो गया है। मैं जो जो लिख रहा हूं उसको नोट करते रहना, पीपीटी बैच वालों, जितने भी मेरे ऑफलाइन वाले अगर कोई यहां पर आए हुए हैं, सब लोग यहां पर नोट्स बनाते रहना, पहले बता रहा हूं, बाद में टाइम नहीं मिलेगा तुमको, ठीक ठीक है सर। तो सर टेम्परेचर के साथ क्या करें, टेम्परेचर के साथ, ठीक, जाहिर सी बात है मैं एक बहुत ही बड़ा अच्छी बात तेरे को यहां पे बताने वाला हूं, ध्यान से सुनना उसको, ध्यान से सुनना। सर पीबी बराबर एनआरटी होता है, मैंने बोला ठीक है भाई साहब पी बराबर एनआरटी होता है, तो सर पीबी का जो प्रोडक्ट है वो directly proportional to the temperature है, ठीक। तो इसका मतलब अगर पीबी का प्रोडक्ट मान के चल, पीबी का प्रोडक्ट अगर दुगना हो गया, ठीक, तो इसका मतलब टेम्परेचर दुगना हो जाएगा। पीबी का प्रोडक्ट अगर चार गुना हो गया तो इसका मतलब टेम्परेचर चार गुना हो जाएगा। ये चीज तेरे को एक समझ में आनी चाहिए और ये चीज तुझे अप्लाई करना आना चाहिए कि पीबी का प्रोडक्ट डबल हुआ तो टेम्परेचर डबल हो जाएगा, पीबी का प्रोडक्ट दस गुना हो गया तो टेम्परेचर दस गुना हो जाएगा, पीबी का प्रोडक्ट आधा हो गया तो टेम्परेचर आधा हो जाएगा। जल्दी से खुपचा बना और लिख हथियार नंबर वन, लिख हथियार नंबर वन, पीबी का प्रोडक्ट जितने टाइम्स हो जाएगा टेम्परेचर भी उतने टाइम्स हो जाएगा। लिख जल्दी से, लिख ले लिख ले लिख ले लिख ले। पीबी का प्रोडक्ट जितने टाइम्स हो जाएगा टेम्परेचर भी उतने टाइम्स हो जाएगा। समझना मेरी बात को, ये बहुत काम की चीज बता रहा हूं, थोड़ी देर में काम आएगी और thermodynamics बेटा बहुत ज्यादा काम आती है। तो भैया चलते हैं पीछे की तरफ। तो तू ये बता यहां पे पीबी का प्रोडक्ट यह कितने टाइम्स हो गया? सर ये दो गुणा हाफ, आधा हो गया, इसका मतलब टेम्परेचर भी कितना हो जाएगा भाई साहब, आधा हो जाएगा।
क्लियर है? ओके क्लियर है? चलो चलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन नंबर तीन, जल्दी से। तीसरा कुछ भी रैंडम ले ले। मैंने बोला सपोज एग्जांपल को टी वी स्क्वायर बराबर कांस्टेंट, ठीक है भाई साहब, टी वी स्क्वायर बराबर कांस्टेंट मैंने दे दिया सपोज एग्जांपल के तौर पे। मैंने बोला यार प्रेशर को कर दिया मैंने डबल। ये सवाल मेरे को कराने दे, उसके बाद तुम लोग देखना, इस बेस पे सवाल तीन चार सवाल मैं तेरे को दूंगा, ठीक। कि सर टीवी स्क्वायर बराबर कांस्टेंट है, ऐसी प्रोसेस है। मैंने बोला प्रेशर को डबल कर दिया तो साला यहां से तो समझ में नहीं आ रहा कि गेम कैसे खेले, ठीक। मैंने पूछा प्रेशर को मैंने डबल कर दिया तो बता दो वॉल्यूम के साथ क्या होगा, ठीक। तो इन that case आपको थोड़ा देखना पड़ेगा कि सर टीबी स्क्वायर बराबर कांस्टेंट, आप प्रेशर के साथ खेल रहे हो और आपको किसके साथ खेलना है, वॉल्यूम के। आपको प्रेशर वॉल्यूम के साथ खेलना है, तो इसका मतलब कंसेप्ट ये होना चाहिए कि जो रास्ते में टांग अड़ाए उसको भगाओ। जैसा स्पैमर्स रास्ते में टांग अड़ाते हैं उनको भगाओ, बिल्कुल उसी प्रकार तो देख हमारी इक्वेशन में वॉल्यूम तो है, हमारी इक्वेशन में वॉल्यूम तो है, लेकिन प्रेशर मिसिंग है और लफड़ा कर रहा है टेम्परेचर। तो फटाक से अप्लाई करो कि सर पीबी बराबर एनआरटी में मेरे को टेम्परेचर को भगाना है और किसी तरह प्रेशर वॉल्यूम लेके आना है, तो टेम्परेचर बराबर हो जाएगा पीबी बटे एनआर। और मेरे भाई अगर मैं इस पीबी बटे एनआर को उठा के यहां पुट कर देता हूं तो देखिए इक्वेशन आ जाएगी पीबी बटे N into R into V square बराबर कांस्टेंट। अब क्योंकि नंबर ऑफ मोल्स और आर तो तेरे कांस्टेंट ही है, ये भाई साहब उधर चला गया, तो इसका मतलब पीबीक्यू बराबर हो जाएगा क्या, कांस्टेंट। मुझे लगता है बढ़िया सा गेम तेरा यहां पे बनके तैयार हो गया कि प्रेशर को तू कितना भी कर दे, क्या कर दे, यहां से सॉल्व होकर क्वेश्चन सॉल्व कर लेगा। मैं काम करता हूं इस डबल को ना एट टाइम्स कर देता हूं ताकि कैलकुलेशन आसान रहे। ये ले भाई साहब, ठीक। तो अब देख यहां से क्वेश्चन क्या मिली कि सर पीबीक्यू बराबर आ गया आपका कांस्टेंट। अब अगर मैं ऐसा बोलूं कि सर इसको आपने कर दिया है एट टाइम्स, ठीक है, आठ गुना कर दिया है और उसको मुझे कांस्टेंट रखना है, इसका मतलब जो वॉल्यूम है, वॉल्यूम तेरा क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा। क्यों हाफ हो जाएगा? क्योंकि तुझे पता है एक बटे दो का जो क्यू होता है वो एक बटे आठ होता है, आठ इंटू आठ बराबर वन। बेसिकली चीजें मैनेज हो जाएंगी। I hope तुझे समझ में आ रही होगी मैं क्या कहना चाह रहा हूं। क्लियर है? अगर समझ में आ रही है तो जल्दी से इसके सवाल का थोड़ा सा कैलकुलेशन थोड़ा सा हार्ड हो गया, जल्दी से हार्ड, हार्ड वाला मैसेज जल्दी फटाक से भेजो जिन लोगों को समझ में आ गई है। Hard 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 hard, जल्दी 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 जल्दी, बहुत ही बढ़िया, शाबाश। तो मैं यहां पर बोलूंगा फिर से यहां से गेम खेल लेते हैं कि सर देखो इस सवाल में आपने प्रेशर को कितने टाइम्स कर दिया, सर एट टाइम्स कर दिया, तो पता चला जो वॉल्यूम है वो हमारा हाफ हो गया है। तो मैं अगर पूछूं कि भैया तू मुझे टेम्परेचर के साथ बता क्या होगा, तो बोलेगा सर टेम्परेचर के साथ बताने के लिए ये हमें यहां से साफ पता चल रहा है कि जो पीबी का प्रोडक्ट था, जल्दी से बोलो यहां पर पीबी का product eight P into V by two कितना हो गया, पीबी का प्रोडक्ट आठ गुना हाफ, चार गुना हो गया, that means जो टेम्परेचर होगा वो तेरा फोर टी हो जाएगा। खत्म सवाल।
हथियार नंबर वन बहुत काम का है बेटा, सच बता रहा हूं मैं, बहुत काम का हथियार है। इसके लिए आगे तू देखेगा बड़े बड़े सवाल जितने होंगे इस हथियार से ऐसे चुटकियों में सॉल्व हो जाएंगे, मजे आ जाएगा तू। क्या सब पीवी का प्रोडक्ट जितने टाइम्स हो जाएगा वो हमारा टेम्परेचर उतने टाइम्स हो जाएगा, खत्म कहानी। क्लियर है? तो मैं इस पे दो तीन सवाल करूं क्या? दो तीन सवाल दूं तुम लोगों को एक बार करने के लिए, जल्दी बोलो। यस सर, ठीक है, आजा, एक क्वेश्चन करो फटाक से, आ जाओ भैया। Next question, next question, next question. Suppose मैं बोल लेता हूं क्या लिख, पीछे क्या, किसके साथ खेला था? टीबी। इस बार खेले थे प्रेशर के साथ। प्रेशर इंटू वॉल्यूम की पावर माइनस टू बराबर कांस्टेंट। क्लियर है? ठीक है सर। मैंने बोला टेम्परेचर को सपोज मैंने कर दिया डबल, ठीक, टेम्परेचर को डबल कर दिया तो बता दो वॉल्यूम के साथ क्या, जल्दी से करो फटाक से, जल्दी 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 जल्दी। ब्रश यूज करिए यार, ब्रश जेम्स बॉन्ड बेटा, ब्रश से यार मुझसे लिखा नहीं जाता अच्छे से, ठीक है। जेम्स बॉन्ड तेरी बात मैंने पढ़ी लेकिन मुझसे लिखा नहीं जाता है, मैं इससे ज्यादा बेटर लिख पाता हूं, ठीक है। जल्दी खेलो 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 जल्दी। अभी अच्छा, अगर वॉल्यूम बता दिया तो चलो प्रेशर भी बताओ उसी बात पे, जल्दी से। बीच बीच में बेटा मुझे ना थोड़ा सा इसकी जरूरत पड़ती रहेगी, विक्स वगैरह की, थोड़ा एडजस्ट करके चलना अगर आवाज़ कुछ ऐसा हो तो। तुम ये मत समझना मास्टर देखो कैसा है, हैं, खा रहा है क्लास के बीच में। <laughs> स्पैमर्स, आज स्पैमर्स नहीं दिखाई दे रहा कोई, है? पीपीटी वालों जल्दी से हाथ टाइप करना एक बार, मैं देखूं तो कितने लोग आए हुए हो। हाँ अच्छा, विद्यापीठ से भी आए हैं, ओहो बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया बेटा। इस बात की गारंटी है जितने लोग आएंगे, आए हैं इस टाइम पे, उनका जबरदस्त फायदा होगा, इस बात की गारंटी है। मुझे पता है कि आप सब लोग मुझसे, जितने काफ़ी लोग ऐसे हैं जो मुझसे बहुत प्यार करते हैं, मुझे कंटिन्यूसली मैसेज भेज रहे थे कि सर आप एक वन शॉट आप ले लो इसका thermodynamics का, तो मैंने इसीलिए जो है आ, मौका मिला बेसिकली आज का, तो मैंने उसको ठीक है आप लोगों के लिए रेडी कर लिया। लेकिन इस बात की गारंटी है बेटा, फायदा तुमको डेफिनेटली होगा, सारे सवाल तुमसे बनेंगे आज की क्लास में। तीन से चार घंटे का मैं टारगेट लेके आया हूँ, ठीक है। वो तीन चार घंटे में तो जबरदस्त तेरे को अपने अंदर जो है डिफरेंस देखने के लिए मिलेगा। सारे जितने PYQs होंगे सारे हम ही के ही निपटाएंगे, टेंशन ना ले बिल्कुल भी। क्लियर है?
हाँ चलो चल भैया देख, ध्यान से देख। सर ये सवाल सर हमको करना है सर, देखो अब दिक्कत ये है सर कि सर इसमें आप टेम्परेचर को डबल करो, टेम्परेचर साला गायब है। तो एक काम करते हैं सर, पीवी बराबर एनआरटी से पहले टेम्परेचर को लेके आते हैं। आप क्या जानना चाह रहे हो? वॉल्यूम। लफड़ा कौन कर रहा है? प्रेशर। तो इसका मतलब यह है कि प्रेशर बराबर हो जाएगा एनआरटी बाई वी। प्रेशर की वैल्यू अगर मैं यहां रख दूं तो यह हो जाएगा NRT by V into V की पावर माइनस टू बराबर हो जाएगा मेरे भाई constant. NR is a constant, तो यह निकल के आ गया टीबी की पावर माइनस थ्री बराबर कांस्टेंट। That means यहां से temperature is directly proportional to VQ आ जाएगा। ये उधर जाएगा तो टेम्परेचर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या आ जाएगा भाई साहब? वीक्यू हो जाएगा। क्लियर है? थोड़ी सी मैथ्स यहां पे खराब हो गई है, लेकिन कोई बात नहीं, I hope यहां पे तुम समझ जाओगे कि टेम्परेचर को दुगना कर दिया, इसका मतलब जो वॉल्यूम है ना, वॉल्यूम टेम्परेचर की पावर वन बाई थ्री हो जाएगा। चेक करके देख लो सब लोग यहां पर। तो अगर आपने टेम्परेचर को कर दिया डबल, ठीक, तो जाहिर सी बात है टेम्परेचर को डबल करोगे तो जो वॉल्यूम पहले वी था, वो जो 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 वॉल्यूम पहले वी था वो हो जाएगा टू की पावर वन बाई थ्री। बहुत ही बढ़िया, शाबाश। अब बच्चों ने सही किया है, शुरू में बच्चों ने जल्दबाजी में गलती में आंसर गलत दे दिया था। ये कितने लोगों का आंसर आ रहा है? जिन लोगों का आंसर आ रहा है जल्दी से एक बार यहां पर हाथ टाइप करो। तू ये सोच, सवाल के साथ खेलना कैसे है, जो लफड़ा कर रहा है उसको भगाओ, बात समझ में आ रही है? जो लफड़ा कर रहा है उसको भगाओ और जो आपको जो है, जो हमको चाहिए उसको वापस लेके आओ। काफी बच्चों ने सवाल गलत किया था, तो मैं एक क्वेश्चन और दे रहा हूं। ये सवाल अब आप लोग प्लीज सब लोग सही करके आना, सब लोग सही करना, ठीक है। मैंने बोला यार टीबी स्क्वायर बराबर, टीबी स्क्वायर दे दिया था क्या? चलो कुछ और ले लेते हैं, इस बार ले लेते हैं भाई साहब पी वी क्यू बराबर कांस्टेंट, ठीक है। वॉल्यूम को कर दिया मैंने हाफ, टेम्परेचर के साथ क्या करो, ये सवाल सबका सही होना चाहिए यार, जल्दी से। तो मैंने भी अभी विक्स खाई है, दीपक कुमार, अरे बेटा बहुत ही बढ़िया, ज्यादा विक्स मत खाना, बहुत साइड इफेक्ट है, मैं जानता हूं उसको, उसके साइड इफेक्ट को। खेलो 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 खेलो, सवाल के साथ खेलो। टेम्परेचर के साथ क्या होगा? बहुत ही बढ़िया, फोर टाइम्स पीपीटी बैच, बहुत ही बढ़िया, फोर टाइम्स, शाबाश, बहुत बढ़िया बेटा, जुड़ा रहे जुड़ा रहे जुड़ा रहे जुड़ा रहे जुड़ा रहे, क्रिस्टल क्लियर, शाबाश, बहुत ही अच्छा। देख चाहे तो तू ये गेम खेल दे कि सर देखो, कुछ लोग हो सकता है ऐसे करें, सर हमें जो है ना वॉल्यूम और टेम्परेचर के साथ खेलना है, तो प्रेशर की जगह लिख दे सीधा NRT by V into V square बराबर कांस्टेंट।
मैंने कहा ठीक है। अब सर ये एक बी से बी गया तो टीबी बराबर आ गया कांस्टेंट, सॉरी क्यू था ना यहां पर, ये क्यू, ठीक, बी क्यू, तो सर टीबी स्क्वायर बराबर आ गया कांस्टेंट। एक मिनट होल्ड करो, सॉरी, तुम में से तो कोई फोन नहीं कर रहा ना? हाँ ठीक, आगे बढ़ते हैं। तो सर यहां पे वॉल्यूम को कर दिया आपने आधा, वॉल्यूम को आधा कर दिया तो ये वाला टर्म वन बाई फोर हो जाएगा, ठीक। तो इसका मतलब जो टेम्परेचर है वो तुम्हारा फोर टाइम्स हो। बात समझ में आ रही है? मैं बस यहां से इस आर्टिकल से निकल रहा हूं, अभी भी किसी की समझ में ना आया हो तो बेटा तू यहां से ऐसे खेल लिया कर कि सर देखो टीबी स्क्वायर कांस्टेंट है तो टी इंटू जो वॉल्यूम है, वॉल्यूम को हमने आधा कर दिया, आधा आधा, तो ये वाला जो टर्म था बी स्क्वायर वाला जो टर्म था, तो यहीं से समझ ले एक बार कि सर ये वाला जो टर्म था इसको मैंने आधा कर दिया तो आधे का स्क्वायर, ये पूरा टर्म तुम्हारा वन बाई फोर हो गया, तो टेम्परेचर को चार गुना करना पड़ेगा ताकि ओवरऑल चीज क्या हो जाए भाई साहब, कांस्टेंट हो जाए। अच्छा, कुछ बच्चे इसको ऐसे भी कर सकते हैं क्या कि सर देखो आप यहां से एक बात करो, वॉल्यूम को आधा करने का मतलब है, वॉल्यूम को आधा करने का मतलब है कि सर प्रेशर को एट टाइम्स करना, ठीक। क्यों सर, यहां से वॉल्यूम आधा हो जाएगा तो वन बाई एट हो जाएगा, तो प्रेशर को आठ गुना करोगे तब ये सारी कहानी होगी। मैंने कहा ठीक है भाई साहब। तो सर पीबी का प्रोडक्ट देखो सर, वॉल्यूम तो तुम्हारा हो गया आधा और प्रेशर हो गया आठ गुना, तो दोनों को मल्टीप्लाई करो। पहले पीवी का प्रोडक्ट अगर पीवी था तो अब पीवी का प्रोडक्ट चार गुना हो जाएगा, दैट मींस टेम्परेचर जो होगा वो तुम्हारा चार गुना। खत्म सब। बोलो बोलो, मौज कर दी सर? नहीं बेटा मौज अभी थोड़ी ना करिए, मौज तो अभी होगी। सबसे पहले तुम लोग स्पैमर्स को संभालो, बाकी मेरे ऊपर छोड़ दो। क्लियर है? चलो आई होप कि अब लोग जो है आप पीवी इक्वल टू एनआरटी के साथ खेल सकते हो। अब पता है इसमें देख, अब देख सवाल देख, मुझे पूरी उम्मीद है अब तो तुम लोग सवाल कर लोगे। क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन ये है, ध्यान से देखना, देख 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 देख, इसमें यहां पे क्वेश्चन लिख देता हूं, देख यहां पे क्वेश्चन लिख रहा हूं मैं, सब लोग उसका जवाब देना, ठीक है। अबे आजा, ये इफ पीवीक्यू बराबर कांस्टेंट, सेम सवाल दे दिया, on decreasing volume by half, ठीक, समझ गया होगा मैं क्या कहना चाह रहा हूं कि वॉल्यूम को मैंने जो है डिक्रीज करके आधा कर दिया, VRMS will be. अब बोलो क्या आंसर होगा, अब बोलो क्या आंसर होगा। मतलब सवाल यहां का नहीं है, मैंने बोला सेम केस में वॉल्यूम को आधा कर दिया तो बता वीआरएमएस के साथ क्या होगा, फटाक से वीआरएमएस के साथ क्या होगा, जल्दी बोल, जल्दी से, जल्दी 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 जल्दी। वीआरएमएस सेम होगा, है टू टाइम्स हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया, शाबाश। तो समझ तू मेरी बात को, क्यों अभी तूने चेक करा कि सर जो टेम्परेचर था वो हमारा चार गुना हो गया, इसका मतलब जो वीआरएमएस था वो अंडर रूट टी के प्रोपोर्शनल है, तो वो टू टाइम्स हो जाएगा। Not only the VRMS, बात समझ में आ रही है, वीआरएमएस भी मोस्ट प्रोबेबल और एवरेज स्पीड, ये सारी की सारी जो है एक तरीके से कितनी हो जाएंगी यहां पर, टू टाइम्स हो जाएंगी। क्या बात समझ में आई? चीजों को लिंक करना है हम लोगों को, चीजों को क्या करना है भाई साहब, हमको लिंक करना है। सबसे पहले एक बात, अच्छा वीआरएमएस तो तुझे पता है ना क्या है, हर बंदे की स्पीड का स्क्वायर कर दिया, ठीक, और हर बंदे की स्पीड का स्क्वायर करके उसको ऐड कर दिया, उसका मीन निकाल के अंडर रूट ले लिया। जो सॉल्व करके आया था कितना, under root three R T by M. बोलो चमक गया या नहीं चमका, जल्दी से बोलो। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। चलो अब अपन चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। जो मैंने बोला था कि फिर हम खेलेंगे किसके साथ, graph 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 graph. कहां गया भाई साहब, वो मिटा दिया क्या मैंने? अरे मिटा दिया, लग रहा है, लग रहा है, लग रहा है, लग रहा है, लग रहा है। कहां गया वो जिसमें सारी चीजें लिखी थी मैंने? गया, ये रहा, ये रहा। तो भैया बेसिक वाला पार्ट खत्म हुआ, बीआरएमएस खत्म हुआ, पीवी इक्वल टू एनआरटी खत्म हुआ। अब अपन चलते हैं बेसिकली ग्राफ पे, और ग्राफ पे तो मैं सही बात बता रहा हूं, मजा आने वाला है। मुझे दो तीन सवाल मुझे कराने दे अपने हिसाब से, तीन चार सवाल मैं कराऊंगा, उसको ध्यान से देखना किस तरीके से मैं उसको प्रोसेस कर रहा हूं, और फिर उसके बाद फिर अपन जो है मैं तुझे चार पांच सवाल दूंगा, फिर अपन वहां से देखेंगे। जैसे क्वेश्चन नंबर वन, मैंने बोला सर ये रहा प्रेशर, ये रहा वॉल्यूम, और ग्राफ मैंने एरो बना दिया ऐसा। मैंने कहा अब बताओ क्या होगा। ठीक, सबसे पहले मेरे को तेरे को सिखाना है ग्राफ को पढ़ना, ग्राफ को पढ़ते कैसे हैं। बिल्कुल मैं बेसिक से स्टार्ट करूंगा बेटा, बेसिक से धीरे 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 लेवल में बढ़ाता चला जाऊंगा। ये देख के कोई भी बोल देगा कि सर प्रेशर कांस्टेंट है, लेकिन मुझे ये नहीं जानना है कि प्रेशर कांस्टेंट है। मैं चाहता हूं तू खेल सवाल के साथ, not only the pressure, volume हो, टेम्परेचर हो, वीआरएमएस हो, we most probable हो, सबके साथ तू खेल। बाद में internal energy, change in internal energy, work done by the gas, heat given, मैं चाहता हूं इन सबके साथ हमको खेलना है। इसलिए उसका जो बेसिक आधार है वो यही है जो सवाल मैं तेरे को यहां अभी धीरे धीरे कराऊंगा, इसे ध्यान से सुनना। तो यहां से जाहिर सी बात है तू बोलेगा कि सर प्रेशर क्या है? सर कांस्टेंट है। मैंने बोला ठीक है भाई प्रेशर कांस्टेंट है। वॉल्यूम क्या है? सर आगे जाने पे वॉल्यूम जो हो रहा है वो इंक्रीज हो रहा है। इसको शॉर्ट में लिख लेता हूं, वॉल्यूम क्या हो रहा है भाई साहब? सर वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है, और सबसे ऊपर लिख लेना तू पीवी बराबर एनआरटी। तो तू यहां से देख के बोल सकता है कि सर प्रेशर तो कांस्टेंट है लेकिन वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है, इसका मतलब जो टेम्परेचर है वो टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है।
बात समझ में आ रही है? टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है मतलब इसकी फील ले, ठीक, कि इसका मतलब समझ, overall temperature is increasing, volume increase हो रहा है, इसकी फील ले। सर इसकी कैसे फील ली? मैंने कहा वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है, इसका मतलब गैस एक्सपेंड कर रही है, समझ मेरी बात, ठीक। गैस क्या, इस वॉल्यूम इंक्रीज का मतलब क्या हो गया भाई साहब कि गैस क्या कर रही है, एक तरीके से एक्सपेंड कर रही है, और गैस एक्सपेंड कर रही है तो समझ जा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं, किस डायरेक्शन में लेके जाना चाह रहा हूं, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं। सर ये बात तो यहां से समझ में आ गई, और थोड़ा सा खेलते हैं सवाल। सपोज क्वेश्चन नंबर दो, मैंने बोला इस बार सर इधर है प्रेशर, इधर है वॉल्यूम, और मैंने सपोज वॉल्यूम या टेम्परेचर ले ले, इधर टेम्परेचर, और मैंने बोला कि ऐसे ग्राफ है। मैंने कहा अब बता क्या हो रहा होगा। तुम बोलोगे कि सर देखो यहां पर टेम्परेचर कांस्टेंट है, प्रेशर बढ़ रहा है, इसको क्रैक करना सीख सवाल को। टेम्परेचर is constant, इसका मतलब बी आर एम एस same होगा, इसका मतलब बी मोस्ट प्रोबेबल सेम होगा, इसका मतलब एवरेज स्पीड सेम होगी, ठीक। अच्छा, और ऊपर जाने पे यहां पे प्रेशर क्या हो रहा है, एक तरीके से बढ़ता चला जा रहा है। अच्छा सब पीवी बराबर एनआरटी से अगर मैं ऐसा बोलूं कि टेम्परेचर कांस्टेंट है और टेम्परेचर कांस्टेंट हो है लेकिन प्रेशर बढ़ रहा है, इसका मतलब वॉल्यूम कम हो रहा है और जो गैस है मेरे भाई वो गैस कंप्रेस हो रही है। समझ मेरी बात को, और हमारी बात मतलब कुछ ऐसा हो रहा होगा कि पिस्टन होगा, एक डब्बा होगा, बॉक्स होगा, और पिस्टन से तू ना एक तरीके से वॉल्यूम कम कर रहा है, उसको जो दबा रहा है एक तरीके से, ताकि वॉल्यूम ऑफ द गैस कम होती चली जा रही है, इसलिए वो वहां पे क्या हो रहा है, कंप्रेस हो रही है। I hope तू समझ रहा होगा। अब ये सब मत देख, बॉल स्लो चॉल <laughs> बॉयल स्लो चार्ल्स लॉ है, ये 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 रटना नहीं है बेटा, इन ये सब मत ढूंढ, तू समझ मेरी बात, ये सब तू केमिस्ट्री में ढूंढना, ठीक है। इसको बोलते हैं बॉयल्स लॉ, इसको बोलते हैं चार्ल्स लॉ, इसको बोलते हैं भला नहीं, पढ़ने का तरीका बदलना पड़ेगा तेरे को अभी थोड़ा सा। बात समझ में आ रही है? ऐसे तो बोल ही दोगे आप लोग क्या कि सर देखो टेम्परेचर कांस्टेंट है तो इस प्रोसेस को बोलते हैं हम लोग आइसोथर्मल। सर यहां पर प्रेशर जो है ना सर प्रेशर कांस्टेंट है तो इसको बोलते हैं आइसोबारिक। समझ में आ रही है मैं क्या कहना चाह रहा हूं? प्लीज यहां पर ये बॉयल्स लॉ, चार्ल्स लॉ और ये फलाना तीसरा जो तेरा फेवरेट लॉ था उसमें टाइम वेस्ट मत कर अभी, फिजिक्स में वो काम का बिल्कुल नहीं है, लेकिन तू चाहता ही है तो ठीक है, मैं लिख देता हूं, एक ट्रिक लिख देता हूं। बीटीसी पढ़ने गए विदेश, नोट कर ले भैया, ठीक है भाई साहब, बीटीसी पढ़ने गए विदेश, इसको बोलते थे बॉयल्स लॉ, टेम्परेचर कांस्टेंट, ठीक, चार्ल्स लॉ प्रेशर कांस्टेंट, और ये तेरा फेवरेट लॉ ठीक, इसमें वॉल्यूम कांस्टेंट। तेरे को चाहिए तो याद कर ले, लेकिन फिजिक्स के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। मैं वहां फिर से रिपीट कर देता हूं, बीटीसी पढ़ने गए विदेश, ठीक, ये अच्छी बात नहीं है वैसे फिजिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इस तरह से ट्रिक में याद करना, ये तो मैं इसको तुझे <laughs> याद करवा रहा हूँ, रटवा रहा हूँ तेरे को मैं, लेकिन ठीक है फिजिक्स में काम का नहीं है। फिजिक्स में कभी तुझे सामने नहीं, फिजिक्स में कभी तुझसे कोई नहीं बोलेगा कि define the Boyle's law, IIT में कभी नहीं बोलेगा, ठीक। वो खेल खेलेगा पूरा, वो जानना चाहेगा कि तुझे work done by the gas, तुझे internal energy, change in internal energy, heat given to the system, heat supply to the system, क्या तुझे इन चीजों के साथ खेलना आता है या नहीं आता, वो तुझसे ये पूछेगा। समझ मेरी बात को, तू लिखना चाहे तो तू लिख लेता है, लिख ले भाई, तू लिख ले जल्दी से। कह रहा हूँ सर, सर ये कौन, ये, ये, सर ये कौन सा लो है, तेरा फेवरेट लो, तुझे पता है कौन सा है, बस उसमें यू लिखना, ए मत लिखना, ठीक है ना। नोट कर ले, चल कर ले, कर ले इसको नोट कर ले तू जल्दी से। हम्म, स्पैमर लो, एक मिनट, इसका नाम ही रख देते हैं ना, तेरा फेवरेट लो नहीं, स्पैमर का फेवरेट लो। सर इसका मतलब आप स्पैमर्स को क्या कहना चाहते हो, है? <laughs> हम्म, ये देख के कन्याएं बड़ी खुश हो रही होंगी, है? टेंशन ना लो कन्याओं, तुम्हारे लिए भी एक लॉ है, उसकी बारी बाद में आएगी तब बात करेंगे, अभी नहीं, ठीक है। चल भाई साहब ये सब छोड़, मैं स्पेलिंग लिख ही देता हूं, ठीक है। क्या होता था बे? है तो खुद लिख, मैं नहीं लिख रहा उसको मैं, ठीक है। चल लौट के वापस आते हैं। तो बेसिकली मैं तुझे, मैं अब आप जो है ये बात मैंने तुम्हें इसलिए बताई क्योंकि आप रिपीटेडली ये बात लिख रहे थे, ठीक, कि ये वाला law, Boyle's law, Charles law, please उसको थोड़ी देर के लिए हटा दे, हटा दे, ठीक है। तू खेल वेरिएबल्स के साथ, तू प्रेशर के साथ खेल, तू वॉल्यूम के साथ खेल, ठीक, तू टेम्परेचर के साथ खेल, ठीक। और, और करते हैं, आजा क्वेश्चन नंबर तीन, ध्यान से देख। इस बार मैंने इसको स्टार डाल देता हूं, मैंने बोला भाई ये प्रेशर, ये टेम्परेचर, और मैंने बना दिया ऐसे, टिंग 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 टिंग, इस टाइप का। मैंने कहा आओ इसके साथ खेलते हैं, ये क्या होगा। तो बोलेगा सर देखो यहां से एक बात की तो फील आ रही है, क्या कि सर जो प्रेशर है ना, प्रेशर तो सर इंक्रीज कर। मैंने कहा हाँ यार बात सही है, बिल्कुल प्रेशर इंक्रीज कर रहा है। सर जो टेम्परेचर है ना, सर टेम्परेचर भी इंक्रीज कर रहा है। ठीक है यार ये बात भी तेरी सही है, टेम्परेचर भी इंक्रीज कर रहा है। क्यों? क्योंकि इसका मतलब है कि एक्स कोऑर्डिनेट भी बढ़ रहा है और वाई कोऑर्डिनेट भी बढ़ रहा है। मैथमेटिक्स इतनी तेरे को आती है, ठीक, स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन है, मैंने कहा कोई दिक्कत वाली बात नहीं। लेकिन सर जो है ना इसका स्लोप जो है, ये स्ट्रेट लाइन है, स्लोप इसका कांस्टेंट है।
मैंने कहा ये बात भी सही है सर, मतलब मैंने कहा सर ये जो है ना y equal to M x की शक्ल सूरत वाली लाइन है, y equal to M x एक ऐसी स्ट्रेट लाइन होती है जो कि पास करती है ओरिजिन से, ठीक। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये कुछ ऐसी जा रही है कि प्रेशर बराबर something constant into T type. तो ध्यान से दे, PV equal to NRT अगर मैं लगाऊं, PV equal to NRT, तो प्रेशर बराबर NR by V into T के फॉर्म में अगर मैं लिख दूं तो बिल्कुल परफेक्ट यही इक्वेशन निकल के आ गई, जहां एनआर बाई we क्या है तेरा कांस्टेंट, इसका मतलब यहां पर वॉल्यूम क्या है मेरे भाई, कांस्टेंट। बात समझ में आ रही है? ये चीज तुझे बाद में बहुत जरूरत पड़ेगी कि इसमें अगर प्रेशर वर्सेस टाइम में, समझ मेरी बात, अगर प्रेशर वर्सेस टाइम का जो स्ट्रेट लाइन है, इसका ग्राफ अगर स्ट्रेट लाइन है पासिंग थ्रू ओरिजिन, तो इसका मतलब तू यहां पर बोल सकता है कि यहां पर क्या हो जाएगा, वॉल्यूम क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा। समझ में आ रहा है तो जल्दी से हार्ट वाला इमेज भेजो सारे लोग फटाक से। धीरे धीरे ना, मैं सही बात बता रहा हूं, धीरे धीरे सुरूर चढ़ता चला जाएगा। अब देख thermodynamics का मेरे हिसाब से चल तू फिर देख क्या मजा आने वाला है, जल्दी से। ओके, अच्छा कोई जरूरी थोड़ा ऐसा ही दे रखा हो, ऐसा भी दिया हो सकता है, कह दे भैया इधर है वॉल्यूम और इधर है टेम्परेचर, ठीक, और एरो बना दे भैया ऐसे, ये ले भाई साहब इस टाइप से। अब तुझसे पूछो, मैंने कहा अब बताना क्या होगा, तुम बोलोगे सर देखो सर यहां से साफ साफ पता चल रहा है प्रेशर भी इंक्रीज कर रहा है, sorry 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 sir यहां पे क्या कर रहा है, क्या हो रहा है सर, सर वॉल्यूम भी इंक्रीज कर रहा है ये, और सर टेम्परेचर भी इंक्रीज कर रहा है। अच्छा लेकिन ये एंगल थीटा कांस्टेंट है, तो अगर मैं ये चीज लगाऊं PV equal to N R T, मुझे वॉल्यूम और टेम्परेचर के साथ खेलना है, तो वॉल्यूम बराबर N R by P into T, check करके बता दे ये Y बराबर एम एक्स की शक्ल सूरत बन गई। That means M होता था स्लोप, स्ट्रेट लाइन का स्लोप कांस्टेंट होता है, इसका मतलब N R by P is constant, तो तू बोल सकता है कि सर यहां पे जो प्रेशर होगा वो क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा। इन शॉर्ट इसी को हम लोग क्या बोला करते थे, आइसोबारिक प्रोसेस। बोलो भाई साहब। Sir dotted line means, dotted line से कोई मतलब नहीं, ऐसी बना दिया मेरे, मेरा मन कर रहा है मैंने बना दिया, खत्म। तुझे मन कर रहा है तू जोड़ दे, बस तू ध्यान रखना इस बात का कि उसको ऐसी जगह भी मत ले जाना कि जो पॉसिबल ही नहीं है, ठीक। तू कहेगा कि सर मैं तो उसको ऐसे बनाऊंगा, सर लो कर लो क्या करना है, मैं तो उसको ना ऐसे लेके जाऊंगा ऐसे, तो यार ये गलत हो जाएगा क्योंकि वॉल्यूम निगेटिव का सेंस क्या है, समझ गया हूं मैं क्या कहना चाह रहा हूं। थोड़ा मैथ्स भी, थोड़ा दिमाग भी लगाना है हमको, क्या निगेटिव वॉल्यूम एग्जिस्ट करेगा क्या? ऑब्वियसली नहीं करेगा। क्लियर है? I hope तुम लोग यहां पर थोड़ा थोड़ा बेसिक के साथ खेलना सीख गए हो। अब थोड़ा सा मैं लेवल राइज करता हूं क्वेश्चन नंबर पांच पे। ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, ये है प्रेशर, ये है वॉल्यूम। सपोज मैंने ग्राफ बना दिया कुछ ऐसा, बी नॉट. इस सवाल में तो मजा ही आ जाएगा, तुम्हारी सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। इसको मैंने बोल दिया सेवन बी नॉट, ठीक है, और इसको क्या बोले बे, एट पी नॉट, जो मेरा मन करे, ठीक। एरो बना दिया मैंने ऐसा, ए बी सी डी। चल भाई साहब अब आएगा मजा इसमें, स्टार्ट करें, ठीक है भाई साहब। Sir I am from PPT batch, एक शॉर्ट रोटेशन का भी ले लीजिएगा प्लीज, आंसर जरूर देना। बेटा मैं फिर से बता देता हूं कि ये डिसीजन मेरा नहीं होता है, ये मैनेजमेंट का डिसीजन होता है और मैनेजमेंट के हिसाब से जो सर फ्री होते हैं जिस टाइम पे उस हिसाब से ये डिसाइड किया जाता है। सब लोग मिलके इसका डिसीजन लेते हैं कि अब ये सर पढ़ाएंगे, अब ये सर पढ़ाएंगे। अगर मेरे सामने आएगा रोटेशन का वन शॉट तो मैं डेफिनेटली ले लूंगा, और अगर कोई दूसरा <laughs> चैप्टर आएगा तो मैं दूसरा चैप्टर ले लूंगा, लेकिन मैं इस चीज़ की गारंटी नहीं ले सकता क्योंकि मेरे पास और काफ़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। मेरा बैच अभी जो प्रयास 2.0 चल रहा है, मुझे पहले उनका सिलेबस बहुत अच्छे से कंप्लीट करवाना है, उसी के साथ साथ जो है मेरी ऑफलाइन क्लासेस भी चल रही हैं काफ़ी, उनका भी सिलेबस एक रेस्पेक्टिव मोड पे लेके जाना है। तो इसलिए जो है ये गारंटी नहीं ले सकता मैं कि, अ, रोटेशन का मैं ही कराऊं या, लेकिन हाँ इस बात की गारंटी है कि manzil सीरीज में आपको करवाया जरूर जाएगा, चाहे मैं करवाऊं, चाहे राजवंत सर करवाएं, चाहे एमएसटी सर करवाएं, या चाहे कोई चौथे सर करवाएं, करवाया जरूर जाएगा। अच्छा भाई साहब इसका मजा लेते हैं। अब तू बता, ध्यान से देख, अब आएगा मजा। कौन सा पहन ले, सफेद वाला, ध्यान से देख। सर अगर मैं जा रहा हूं ए से लेके बी, ठीक, तरीका समझ। सर ए से लेके बी जाने पे आप देख रहे हो कि वॉल्यूम क्या होता चला जा रहा है, बढ़ता चला जा रहा है। सर मैंने कहा ठीक है भाई साहब, सर वॉल्यूम तो बढ़ रहा है लेकिन प्रेशर तेरा क्या है यहां पर, कांस्टेंट है। मैंने कहा ठीक है भाई साहब। तू बोलेगा सर पीबी बराबर अगर अपन एनआरटी लगाएं, ठीक, तो साफ साफ दिख रहा है प्रेशर कांस्टेंट वॉल्यूम बढ़ना, इसका मतलब जो टेम्परेचर है वो बढ़ता चला जाएगा। मैंने बोला करेक्ट, टेम्परेचर बढ़ता चला जाएगा। बिल्कुल उसी प्रकार मैं नहीं चाहता कि मैं टाइप, टाइप कर ही देता हूं, मैं बोलूं अगर मैं बी से लेके सी तक का गेम खेलूं तो बी से लेके सी तक चेक कर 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 चेक कर, वॉल्यूम है तेरा कांस्टेंट, ठीक, वॉल्यूम है तेरा कांस्टेंट, प्रेशर क्या होता चला जा रहा है, बढ़ता चला जा रहा है। फिर से लगा यहां पर वॉल्यूम कांस्टेंट, प्रेशर बढ़ना, इसका मतलब टेम्परेचर बढ़ना, इसका मतलब टेम्परेचर क्या है भाई साहब, बढ़ना। और टेम्परेचर, और इसी तरीके से अगर मैं बात करूं सी से लेके ए और डी से लेके ए, मुझे उम्मीद है कि तू बड़ी आसानी के साथ ऐसे सारी चीजें बता देगा कि क्या हो रहा है। बी से लेके सी तक वॉल्यूम कांस्टेंट है, इसका मतलब इसी प्रोसेस को याद कर, वॉल्यूम अगर कांस्टेंट होता था तो हम लोग बोला करते थे आइसोचोरी प्रोसेस।
क्लियर है, मैं उसको आइसोछोरी प्रोसेस बोल देता हूं, ठीक है, क्योंकि छोरियों को बहुत केयर होती है अपने वॉल्यूम बढ़ने और घटने को लेके, ठीक, उनको चाहती है कि उनका वॉल्यूम बढ़े ना, वॉल्यूम घटा रहे, कम रहे, ठीक। तो वॉल्यूम अगर कांस्टेंट है उस प्रेशर, उस प्रोसेस को हम लोग क्या बोल दिया करते हैं, आइसोछोरी प्रोसेस। सर को अंग्रेजी नहीं आती, आइसोकोरिक प्रोसेस को आइसोछोरी बोल रहे हैं, बताइए। है? हाँ, एक बोला आइसोक्रोमेटिक, डेढ़ सौ, अबे डेढ़ सौ किलोग्राम वाला यहां भी आ गया क्या? है? आ, यहां भी आ गया लग रहा है वो डेढ़ सौ वाला, टाइप किया था उसने अभी डेढ़ सौ के जी, डेढ़ सौ के जी वाला जो है ना, इसको मैंने शाप दे रखा है, ठीक है, कि तेरी जो भी गर्लफ्रेंड होगी ना साले, उसका, उसका वजन डेढ़ सौ किलो होगा, ठीक है, दम निकल जाएगा तेरा पहली डेट में ही, ठीक है। यहाँ पर आ गया ये, ठीक है, बड़ी अच्छी बात है भाई साहब। हाँ, डेढ़ सौ रुपये नहीं देगा वो, उसको, उसको, उसको शाप मिला हुआ है मेरी तरफ से, ठीक है, लेकिन लाइफ लॉन्ग का शाप नहीं लिखा हुआ है उसको। मैंने बस ये बोला तेरी पह, पहली जो गर्लफ्रेंड होगी उसका वजन डेढ़ सौ किलो होगा। बेचारे का उस दिन बर्थडे था, जन्मदिन था, तो मुझसे कह रहा था कि सर प्लीज़ कुछ जन्मदिन पे कुछ बोल दो, ठीक है, तो मैंने बोल दिया था कि तेरी जो है <laughs> हाँ, कि तेरी खुशियाँ कभी कभी कम ना हो और तेरी आंखें कभी नम ना हो, और जब मिले तुझे ऐसी गर्लफ्रेंड जिसका वजन डेढ़ सौ किलो से कम ना हो। उस दिन के बाद से उसको शाप मिल गया है कि डेढ़ सौ किलो का जो है उसकी गर्लफ्रेंड होने वाली है। चलो कोई बात नहीं, ठीक, I hope ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। हाँ, जिस जिसको बर्थडे की विश चाहिए पूछ ले, ले लेना मुझसे भाई साहब, ऐसी ही मिलेगी। चलो आगे बढ़ते हैं, ध्यान से देख, अब आएगा इसके बाद असली मजा, ध्यान से देख। इतनी देर से जो अपन मेहनत कर रहे हैं अब उसका फायदा लेते हैं। सर क्या फायदा सर? मैंने कहा सुन, ध्यान से सुन, मैं बोलूं कि यहां पे टेम्परेचर अगर टी नॉट है, if temperature at A is T naught, ठीक, then what will be temperature at B, what will be temperature at C, what will be temperature at D. क्या निकाल सकते हो दस सेकंड के अंदर? जल्दी से बोलो। हम्म, निकाल दस सेकंड के अंदर। सत्यम वर्मा कह रहा है पांच सौ किलोग्राम का रिकॉर्ड बनाऊंगा मैं, पांच सौ किलोग्राम का रिकॉर्ड बनागा, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ में जाएगा क्या तू? है? चलो बहुत ही बढ़िया, ध्यान से देख। तो अभी तक जो चीज हम लोगों ने अप्लाई करी, मैं वो बात कर रहा हूं कि सर ध्यान से देख, देख यहां पीबी का प्रोडक्ट कितना है, तब pressure is P naught, volume is V naught, PB का product is P naught V naught. मैंने कहा ठीक है, मैंने कहा यहां बात कर सर, यहां प्रेशर है पी नॉट, वॉल्यूम है सेवन we not, तो प्रेशर और वॉल्यूम पीबी का प्रोडक्ट हो गया seven P naught V naught, मतलब पीबी का प्रोडक्ट सात गुना हो गया, इसका मतलब टेम्परेचर भी तेरा सात गुना हो जाएगा। हथियार नंबर एक खोपचे में लिखा रखा है, चेक करके देख ले।
बात समझ में आ रही है? तो ये अभी लिखाया था कि पीवी का प्रोडक्ट जितने टाइम्स हो जाता है टेम्परेचर भी उतने टाइम्स हो जाता है। बिल्कुल उसी प्रकार अगर मैं बात कर रहा हूं सी पर, तो सी पे चेक करके बता, सब प्रेशर है आठ, एट पी नॉट, वॉल्यूम है सेवन पी नॉट, इसका मतलब पीवी का प्रोडक्ट है सात अट्ठे छप्पन, फिफ्टी सिक्स, तो इसका मतलब टेम्परेचर यहां पर हो जाएगा फिफ्टी सिक्स। बिल्कुल उसी प्रकार मैं अगर बात कर रहा हूं भाई साहब यहां की, तो यहां पर चेक करके देखें प्रेशर है एट पी नॉट, वॉल्यूम है we not, तो पीवी का प्रोडक्ट हो गया आठ गुना, इसका मतलब यहां पे टेम्परेचर हो जाएगा आठ। अगर ये बात समझ में आई और अच्छे से समझ में आई तो बेटा सबके हार्ट निकल के आने चाहिए यहां पर, क्योंकि ये बहुत काम देगी आगे जो हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करें। जल्दी से चाहे तो जो जिन लोगों ने खोपचा मिस कर दिया था, जो मैंने शुरू में लिखाया था, वो लोग फिर से लिख ले, खोपचा बनाए और लिखे कि पीबी का प्रोडक्ट जितना गुना हो जाएगा टेम्परेचर भी उतना ही गुना हो जाएगा। लिखो सब लोग, लिखो फटाक से, पीबी का प्रोडक्ट जितना गुना हो जाएगा टेम्परेचर भी उतना ही गुना हो जाएगा। खोपचा बनाओ जल्दी से लिख लो। मैं नहीं मानना तू खोपचे में लिख रहा है, यहां टाइप कर, यही टाइप कर एक बार जरा सब लोग यहां पे टाइप करो, पीबी का प्रोडक्ट जितना टाइम्स हो जाएगा टेम्परेचर उतना टाइम्स हो जाएगा। लिखो फटाक से, जल्दी से, फटाक से। हम्म, बाकी बैच के बच्चे पूछते ये पीपीटी क्या है भाई? <laughs> बेटा PPT is a family, PPT एक परिवार है जहां हम लड़ते हैं, एक दूसरे से प्यार करते हैं, एक बहुत ही प्रेशर वाला रास्ते को बहुत हंसी मजाक में अच्छे से हम लोग उसको चल के आगे गुजरते हैं। एक बहुत ही चैलेंजिंग फेस को क्रिएट, जो चैलेंजिंग फेस क्रिएट हो गया है उसको बहुत ही पॉजिटिविटी के साथ, हैप्पीनेस के साथ हम लोग मिलजुल के उस रास्ते पे चलते हैं। उसी रास्ते को पीपीटी बोलते हैं। <laughs> ये नाम ऐसे नहीं पड़ा है, इस नाम के पीछे एक कहानी है जो कहानी हम कभी फिर बाद में कभी सुनाएंगे। मुझे उम्मीद है कि शायद ये बात समझ में आ गई होगी। सर सी का, सर सी बता दो, सी पर देख ध्यान से सुन, एक बच्चे ने बोला सर सी बता दो, देख सी पर देख, सी पर प्रेशर कितना है? सब प्रेशर है आठ गुना, एट पी नॉट, ठीक, और सी पर वॉल्यूम कितना है? सेवन। तो सी पर अगर मैं तुझसे पीबी का प्रोडक्ट पूछूंगा तो eight P naught into seven V naught, PB का प्रोडक्ट कितना टाइम्स हो गया सर? छप्पन पी नॉट वी नॉट। मेरे कहने का मतलब यह है यहां P naught B naught T naught था, तो पीबी का प्रोडक्ट जब पी नॉट बी नॉट था तो टेम्परेचर टी नॉट था, यहां जब पीबी का प्रोडक्ट छप्पन हो गया है तो इसका मतलब टेम्परेचर भी 56 टाइम हो जाएगा, इसका मतलब 56 इंटू टी नॉट हो जाएगा। I hope समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया तो क्वेश्चन नंबर सिक्स आप लोग करो, सारे लोग।
करो जरा, प्रेशर, टेम्परेचर, टेम्परेचर नहीं वॉल्यूम लिख, क्योंकि मुझे पीबी का प्रोडक्ट सिखाना है। ऐसे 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 ऐसे, दो आठ, ठीक है, कुछ भी, अबे कुछ भी लिख सकते हैं यहाँ तो, क्या लिखे बता, तो मिटा देता हूं थोड़ा सा और ऊपर करते, ये ले भाई साहब, इसको मैंने बोल दिया सपोज आठ, तो मैं जानना चाहता हूं ये है पी, कि भैया यहां पे पी बता दो, ठीक है, पॉइंट्स लिख देता हूं, A B, if temperature at A बराबर हंड्रेड केल्विन, टेम्परेचर एट बी बताओ, टेम्परेचर एट सी बताओ, ठीक है, और प्रेशर एट सी बताओ। ओ जल्दी कर मैं सवाल को, जल्दी कर फटाक से, तब तक मैं थोड़ा सा टॉफी वॉफी खा लेता हूं। करो जल्दी सवाल, जल्दी करो फटाक से, जल्दी जल्दी। तो ये मत समझना कि सर आप ये छोटा सवाल करा रहे हो सर, ऐसा नहीं है बेटा, इन्हीं सवालों से ही जरा बड़े बड़े सवाल तोड़ने वाले हैं थोड़ी देर के बाद हम लोग। एक बार जरा वर्क डन बाय गैस, ठीक है, ये सारी चीज इंट्रोड्यूस होने दे तू एक बार, work done by gas introduce होने दे, प्रेशर और क्या कहते हैं delta U delta Q introduce होने दे, फिर देख क्या मजा आएगा, फिर देख। प्राउड टू बी पीपीटीएन है, बहुत ही बढ़िया। आंसर निकालो सब लोग फटाक से जल्दी। हम्म, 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 बहुत ही बढ़िया, शाबाश शाबाश शाबाश, छह सौ छह सौ चार सौ चार सौ चार सौ, बहुत ही बढ़िया। हाँ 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 हाँ, ये आज की क्लास की बहुत अच्छी बात यह है कि स्पैमर्स नहीं है क्लास में, सब लोग अच्छे से पढ़ रहे हैं, सब लोग जो आंसर आ रहा है वो टाइप कर रहे हैं। और सही बात बताऊं तो मुझे सच में दिल से बहुत खुशी हो रही है जब आप लोग ये आंसर टाइप कर रहे हो, सच में खुशी हो रही है। भले ही आप गलत करो मुझे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, गलत करोगे तो मैं यहाँ पे आपको ठीक करूंगा, ठीक है, गलती हम लोग फाइंड आउट करेंगे, उसको ठीक करेंगे, लेकिन अगर नहीं करोगे तो थोड़ा प्रॉब्लमेटिक है। और भाई पता है यार तेरा चौबीस जनवरी को बर्थडे है, तो मैं पहले से ही चलो हैप्पी बर्थडे टू यू, लोने का 24 जनवरी को बर्थडे है, वो टाइप कर रहा है तो मेरा 24 बर्थडे। <laughs> चलो भाई साहब, I hope question आपने ट्राई कर लिया होगा। ध्यान से देख, मैं बोलूं सर ये वाला एंगल थीटा, तो भैया ये वाला एंगल भी थीटा हो जाएगा, ठीक। इस चीज के लिए भी आपको तैयार रहना है, थोड़ी सी मैथमेटिक्स इस्तेमाल हो जाती है। या फिर तू ऐसे समझ, कैसे समझ सर? सर यहां से टेन थीटा अगर मैं निकालूं तो टेन थीटा कितना है, आठ बटे दो बराबर चार है सर, ठीक ठीक है सर। तो यहां से भी टेन थीटा कितना होना चाहिए सर, चार होना चाहिए। तो इसका मतलब यहां से यहां ये कितने टाइम्स हो गया भाई साहब, ये चार गुना हो गया, तो इसको भी चार गुना कर दे तो ये बत्तीस हो जाएगा। चेक करके देख ले, बत्तीस बटे, और नहीं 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 नहीं, ये गलती हो रही है भाई साहब, गलती हो रही है, आराम से आराम से आराम से, जल्दबाजी नहीं। देखो ध्यान से, टेन थीटा बराबर टेन थीटा बराबर टेन थीटा बराबर आठ बटे दो बराबर टेन थीटा बराबर ये वाली लेंथ बीसी अपॉन ए बी। अगर मैं बीसी के बारे में बात करूंगा तो ये हो जाएगा पी माइनस आठ बटे ए बी इज छह। देख रहा कितने आराम से कर रहा हूं मैं, कोई गलती ना हो, ठीक। तो ये आ गया चार बराबर पी माइनस आठ बटे छह, छह चौक चौबीस, पी बराबर बत्तीस। अबे बत्तीस ही आ गया यार, और बत्तीस आना भी चाहिए था यार, मैं क्यों ऐसा कर रहा हूं सर, क्यों बत्तीस आना चाहिए था? मैंने कहा यार देख, y बराबर mx की लाइन है, ठीक है। तू बोल सकता है कि सर अगर कोई question y equal to M x की लाइन हो, x को अगर मैं फोर टाइम्स कर देता हूं तो y भी तो चार टाइम्स हो जाएगा, जाहिर सी बात है। क्लियर है? ठीक है भाई साहब। y बराबर mx को मैंने कहा स्ट्रेट लाइन है ना, passing through the origin, correct. Sir अब खेलते हैं एक बार किसके साथ सर, खेलते हैं टेम्परेचर के साथ। मैंने कहा अब तू मुझे बता, इस जगह पर ध्यान से देखना, पीबी का प्रोडक्ट कितना है, आठ दूनी सोलह। मनी मन में करना तेरे को, पीबी का प्रोडक्ट एक पे कितना भाई साहब, ये पी है ये बी है, आठ दूनी सोलह, और यहां पर पीबी का प्रोडक्ट कितना हो गया, आठ अट्ठे चौसठ, सोलह से चौसठ हो गया, मतलब यहां टेम्परेचर का टी है तो यहां टेम्परेचर फोर्टी हो जाएगा, क्योंकि सोलह चौका चौसठ होता है। बात समझ में आ रही है? बिल्कुल उसी प्रकार अगर मैं यहां बात करूंगा तो जल्दी बता, यहां पे टेम्परेचर क्या, यहां पीबी का प्रोडक्ट कितना हो गया, बत्तीस गुणा आठ, बत्तीस गुणा आठ, बत्तीस गुणा आठ को मैं लिख देता हूं सोलह गुणा सोलह। इसका मतलब तू ये बोल सकता है कि सर यहां जो था पीबी का प्रोडक्ट सोलह था, तो यहां पीबी का प्रोडक्ट सोलह गुणा सोलह मतलब सोलह टाइम्स हो गया, that means ये हो जाएगा सोलह टी। इसका मतलब टेम्परेचर एट बी बराबर चार सौ और टेम्परेचर एट सी बराबर सोलह सौ। अगर मैंने कोई कैलकुलेशन मिस्टेक नहीं की है, आप लोगों का आंसर मैच कर गया है, प्लीज एक थंब अप शो करें, क्योंकि इसके बाद मौसम बिगड़ने वाला है। <laughs> मैच बहुत ही बढ़िया।
भाई साहब बेसिक बेसिक मैंने आपको, अच्छा चल एक बात और बताना, मजा आ गया, एक चीज और बताना, चल एक सवाल और याद आ गया, बताएगा? आजा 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 आजा, अच्छा हुआ याद आ गया। देख ये P है, ये B है, एक लाइन ऐसे ड्रॉ कर दी है मैंने, ठीक है, ये लाइन नीचे, ये लाइन नीचे, ये है V not, ये है टू we not, ये है P not, ठीक है, और ये है टू पी नॉट, ये पॉइंट है A, ये पॉइंट है B, और ये गया एरो ऐसे। मेरा प्रश्न ये है कि इफ टेम्परेचर एट ए बराबर 100, then temperature of B will be, जल्दी बताओ कितना होगा और प्रोसेस कौन सी होगी, जल्दी से बेटा। क्लास में अगर मजा आ रहा हो तो जरूर टाइप कीजिएगा कि मजा आ रहा है, क्योंकि वो चीज कहीं ना कहीं मुझे भी मोटिवेशन देगी और अच्छे अच्छे सवाल कराने की, क्योंकि मेरे को नहीं पता कि तू कहां तक मेरे साथ टिके रह सकता है, कहां तक तू मेरे साथ जुड़े रह सकता है, कहां तक तू जो है मेंटली तौर पर, ठीक है, टिके रह सकता हूं, मेरे को नहीं पता भाई। मजा आ गया, मजा आ रहा है, ओके फुल मजा, बहुत ही बढ़िया। पेमर्स नहीं आ रहे आज? हाँ, एक लड़का बोला सर इस पेमर्स को आप क्या बोलोगे? मैं कहा क्या बोलूंगा भाई, खुश रहे और क्या है, जहां भी है तो खुश रहे, ठीक है। हाँ सुना ना वो, तो खुश रहे सदा ये दुआ है मेरी, तेरी गर्लफ्रेंड बन जाए भाभी तेरी। <laughs> अजय ठाकुर बेटा मैसेज देखा मैंने, अजय ठाकुर तेरी डीपी मुझे इतनी प्यारी लगती है दोस्त, मैं क्या बताऊं। हाँ इस डीपी को मत बदलना, इस डीपी से एक बहुत ही पॉजिटिव एनर्जी मिलती है, एक जो है बहुत अच्छा लगता है जब भी कभी इस डीपी को देखो। कभी-कभी अगर आपके दिमाग में स्ट्रेस होता है 100% तो डीपी देख के ऑब्वियसली काफ़ी हद तक वो स्ट्रेस खत्म हो जाता है। तो मुझे हर जगह दिखता है इसलिए मैंने बोला तुझे। हम्म। हाँ हाँ अजय ठाकुर की डीपी कैसी है? <laughs> बहुत अच्छी डीपी बेटा। मैं सच आ, मैं कई बार इसको हर जगह देख लेता हूँ जहाँ भी ये मुझे दिखता है, इंस्टा पे, फेसबुक पे, यूट्यूब पे, ठीक है, सब जगह इसने सेम डीपी लगा रखी है, pw की ऐप पे, और ऐसा बहुत ही पॉजिटिविटी की फील आती है, मज़ा, दिल खुश हो जाता है। मन गया यार जैसा थोड़ी देर के लिए आप थोड़ी देर के सुकून में चले गए हो, समथिंग लाइक that. नाम मैंने ठीक ही लिया ना, अजय ठाकुर, कोई और तो नहीं था भाई?
हाँ। उसने श्री कृष्ण जी की डीपी लगा रखी है स्माइलिंग फेस। चलो तो भाई साहब शुरू करते हैं। यहां पे सर देखो, अगर मैं यहां बात करूं ए पर, तो sir P naught B naught का प्रोडक्ट अगर मैं देखूंगा तो यहां पीबी का प्रोडक्ट है two P naught B naught, तो ये अगर टेम्परेचर यहां पे टी नॉट है तो इत्तेफाक से चेक करके देख, यहां भी P naught two B naught, तो यहां पर पीबी का प्रोडक्ट तेरा कितना है भाई साहब, टी नॉट है। तो जाहिर सी बात है ए और बी पर पीबी का प्रोडक्ट सेम है। इसका मतलब यह है कि ए पे टेम्परेचर अगर टी नॉट होगा तो बी पर भी टेम्परेचर क्या हो जाएगा मेरे भाई, टी नॉट हो जाएगा। क्या बात समझ में आई? बात समझ में आई है? यस सर। और मैंने जो प्रेशर पूछा है कि भाई साहब ये बता दो प्रोसेस कौन सा होगा, ये बहुत अच्छी बात है कि मैक्सिमम बच्चों ने इसका आंसर दे दिया है और इसका आंसर दिया कि प्रोसेस हो जाएगा आइसोथर्मल। जल्दी से कॉपी को नोट करें, क्वेश्चन को नोट करें और आइसोथर्मल लिख के काट दे, क्योंकि ये प्रोसेस जो है आइसोथर्मल नहीं है। बात समझ में आ रही है सर? फिर से प्लीज देख भाई, ए पर पीबी का प्रोडक्ट कितना है, पी नॉट बी नॉट, ठीक है सर भाई साहब, ए, ए पर पीबी का product P naught B naught, नहीं नहीं sorry two P naught B naught है ना। मैं अगर यहां देखूंगा ए पर तो तू क्या बोलेगा, टू पी नॉट वी नॉट, ठीक। बी पर तू पूछेगा प्रेशर कितना है, पी नॉट और वॉल्यूम कितना है, टू वी नॉट। तो ए पर भी टू पी मतलब two P naught V naught है, बी पर भी two P naught V naught है, दोनों जगह पे प्रेशर का जो प्रोडक्ट है वो सॉरी पीबी का जो प्रोडक्ट है वो सेम है, और पीबी का प्रोडक्ट मेरे भाई अगर सेम है तो मैं ये बोल सकता हूं कि temperature will be same, temperature will be equal. अब इसके बाद बात यह है कि सर ये तो ठीक है, समझ में आ गई कि टेम्परेचर एट बी जो आया है वो आ, जो निकल के आया है वो इतना ही आया, टेम्परेचर एट बी बराबर टेम्परेचर एट ए आ गया और वो हंड्रेड केल्विन आ गया। ये बात तो सही है सर, ठीक, मगर ये ससुरा ये आइसोथर्मल का ही नहीं है। हम तो पढ़े थे कि आइसोथर्मल में टेम्परेचर कांस्टेंट होता है। मैंने कहा बिल्कुल करेक्ट बात है, आइसोथर्मल में टेम्परेचर कांस्टेंट होता है, लेकिन यहां टेम्परेचर कांस्टेंट कहां है? यहां तो बस इनिशियल टेम्परेचर फाइनल टेम्परेचर के बराबर है, टेम्परेचर कांस्टेंट थोड़ी ना है। टेम्परेचर कांस्टेंट का मतलब होता है कि हर जगह टेम्परेचर कांस्टेंट होना चाहिए, हर जगह टेम्परेचर सेम होना चाहिए। यहां पे तो शुरू में टेम्परेचर जितना है उतना बाद में है, बीच में तो कुछ और है ना, इसलिए ये आइसोथर्मल नहीं है। बात समझ आ रही है? आइसोथर्मल के लिए हर जगह पे हर जगह पे टेम्परेचर का सेम होना जरूरी है, हर जगह टेम्परेचर सेम होना चाहिए, तब हम उसको आइसोथर्मल बोलते हैं। यहां पे क्या है कि सर यहां पे कायदे में सर ये है कितना, सर यहां टेम्परेचर अगर टी नॉट है तो यहां भी टेम्परेचर टी नॉट होगा, ये बात करेक्ट है। लेकिन अगर मैं यहां मिडिल पॉइंट पे पूछूंगा, ठीक, बिल्कुल मिड पॉइंट पे, तो बिल्कुल मिड पॉइंट पे ये 1.5 पी नॉट और ये 1.5 वी नॉट आ जाएगा। इसका कोऑर्डिनेट अगर तू स्ट्रेट लाइन से निकालेगा तो, रुक जा एक मिनट, सही से लिख लेता हूं मैं, बिल्कुल मिड पॉइंट पर आ जाएगा 1.5 V naught comma 1.5 P naught.
ठीक, अब तू मुझे एक बात बता, यहां पीबी का प्रोडक्ट कितना है? सब सर पीबी का प्रोडक्ट आ जाएगा 1.5 पी नॉट इंटू 1.5 वी नॉट, जो कि 15 गुणा 15 होता है 225, तो ये हो जाएगा सर 2.25 पी नॉट वी नॉट। समझ रहा है मेरी बात? तो पीबी का प्रोडक्ट अलग अलग जगह पर अलग अलग है, तो टेम्परेचर अलग अलग है। इसका मतलब टेम्परेचर अलग अलग है तो that means कि यहां पर ये आइसोथर्मल नहीं है। तू ऐसे समझ, तेरे अकाउंट में पहली तारीख को भगवान करे कि 1 करोड़ रुपए हैं, कोई दिन ऐसा जरूर आए कि भगवान करे कि तेरे अकाउंट में 1 तारीख को 1 करोड़ रुपए हैं, तो 1 तारीख को 1 करोड़ रुपए हैं और 30 तारीख को भी 1 करोड़ रुपए हैं। तो इसका मतलब ये तो नहीं है ना कि हर रोज 1 करोड़ रुपए होंगे। ऐसा भी तो हो सकता है ना कि दूसरी तारीख को तूने उसमें 2 करोड़ और डाल दिए हो, तीसरी तारीख को 10 करोड़ और डाल दिए हो, पांचवी तारीख को कुछ निकाल लिया हो, 10वीं तारीख को कुछ और निकाल लिया हो, और फिर आखिरी में 30 तारीख को तूने फिर से 1 करोड़ जो है छोड़ के बाकी सारे रुपए निकाल लिए हो। ये भी तो हो सकता है ना एक तरीके से। तो मैं बोलूं हमेशा ही 1 करोड़ है तो वो तो नहीं हो पाएगा ना। यहां पर सेम चीज यहां पर है, इनिशियल टेम्परेचर जितना है फाइनल टेम्परेचर उतना है, लेकिन बीच में टेम्परेचर बदल रहा है, इसलिए यहां पर ये आइसोथर्मल नहीं है। तो कोई पूछेगा तो प्रोसेस कौन सा है, मैं बोलूंगा कद्दू। बोला कद्दू क्यों? मैंने कहा देख प्रेशर कांस्टेंट है, सर नहीं है, तो मैंने कहा आइसोबैरिक नहीं है। टेम्परेचर कांस्टेंट है, सर नहीं है, तो आइसोथर्मल भी नहीं है। वॉल्यूम कांस्टेंट है, तो वॉल्यूम भी कांस्टेंट नहीं है, तो मैंने कहा आइसोचोरी भी नहीं है। तो फिर एडियाबैटिक है, सर एडियाबैटिक भी नहीं है, अभी पढ़ा नहीं है, चलो आपने बोला नहीं है तो नहीं है। फिर फिर कौन सा है? मैंने कहा मैं बोला फिर एक एक बचता है, कौन सा? मैं कद्दू। ठीक है, जहां जहां मैथमेटिक्स साथ ना थे वहां बोल देते हैं कद्दू भाई साहब। I hope समझ में आया होगा। हम इसको पॉलीट्रोपिक प्रोसेस बोल सकते हैं, लेकिन वो सब बाद में देखेंगे, बोलेंगे या नहीं बोलेंगे। क्लियर है? ओके, क्या बात समझ में आ गई? अगर बात समझ में आ गई तो भाई साहब जल्दी से सब लोग हार्ट, एक, एक हार्ट बना के दे दो फटाक से जल्दी से सारे लोग। चलो अब चलते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। यहां तक मेरा टारगेट था बेटा कि मैं जो हूं 1 घंटा निकल जाना चाहिए, तो मुझे लग रहा है कि यहां हमारा 1.5 घंटा निकल गया, थोड़ा 30 मिनट हम लोग डिले चल रहे हैं, कोई बात नहीं। चलो अब हम चलते हैं भाई साहब वर्क डन बाई गैस पे। ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, ठीक। नेक्स्ट आर्टिकल है वर्क डन बाई गैस। मैं थोड़ी देर के लिए चाहता हूं तो थोड़ी दिमाग से निकाल दे thermodynamics को, तो बिल्कुल बेसिक फंडा लगा। मैं तुझे एक प्रश्न पूछूं, ये एक पिस्टन है, इसके अंदर गैस भरी पड़ी है, सॉरी डब्बा है, गैस भरी पड़ी है, ये एक पिस्टन। तूने बोला ठीक है सर पिस्टन है, ओके। मैंने कहा हाँ सर, यहां है हवा, हवा हवाई मतलब प्रेशर कितना भाई साहब, पी नॉट, ठीक है भाई साहब, बाहर हवा है, ठीक ठीक। तूने यहां पे लगा दिया सपोज अंदर एक हीटर, और जैसे तूने हीटर लगाया अब ये सपोज आगे की तरफ मूव किया होले होले, स्लोली स्लोली, ठीक, ओके सर, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब ये क्यों मूव किया इसको अपन पढ़ेंगे बाद में, ठीक है। फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics में देखेंगे हम लोग क्यों मूव किया, अभी के लिए बस देख भैया मूव कर गया, ठीक है। और जब ये मूव किया मेरे भाई, हौले हौले मूव करके मान के चल कि ये पहुंच गया यहां इस जगह, क्लियर है, ठीक है सर, ओके, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और सपोज ये आगे मूव कर गया, सपोज एल डिस्टेंस, कितना मूव कर गया भाई साहब ये एल डिस्टेंस, मैंने कहा ठीक है भाई साहब, और यहां हीटर लगा हुआ है, मैंने कहा ठीक है। अब बताओ क्या हुआ होगा, मैं बोलूं इसकी एफबीडी बना, इस हरे वाले की एफबीडी बना साले की, तू बोलेगा सर देखो एफबीडी का मतलब क्या, मैकेनिक्स लगा रहे हो क्या? मैंने कहा हाँ। मैंने कहा thermodynamics की मैकेनिक्स में लगाना चाहता हूं, thermodynamics की मैकेनिक्स, ठीक ठीक है सर, ओके, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। ओए क्या कर रहे हो? अच्छा सलीम सर बराबर वन अपॉन कॉस सी, अच्छा, अरे भाई साहब ओहो, मतलब जैसे जोक मैं मार रहा हूं धीरे धीरे तू भी इसी फॉर्म में आ रहा है, बहुत ही बढ़िया। सर ये लैग लैग आ रहा है क्या? सर कद्दू कौन सा प्रोसेस है? अबे कद्दू कद्दू है सर, आई लव यू तो बोल दो। <laughs> I love you all, yes, हाँ बिल्कुल। लैग आ रहा है क्या? है नो लैग, ठीक है भाई साहब, चलो आगे बढ़ते हैं। ठीक यार, तू एक काम कर, 25 मिनट, 20 मिनट, 25 नहीं 20 मिनट, 20 मिनट बहुत ही शांति से तू मेरी बात समझना मैं क्या उठाना चाह रहा हूं, ठीक है ठीक है। अब देख ध्यान से, अगर यहां पर सपोज हवा हवाई है, मैं तुझसे बोलूं भैया इस पिस्टन की एफबीडी बना, तो एफबीडी का मतलब होता था उस पर किसी बंदे की एफबीडी बनाते थे तो उस पर लगने वाले फोर्सेस दिखाते थे कि कौन कौन से फोर्सेस। अरे भैया बहुत बहुत शुक्रिया, मुंह में है बिक्स और चाय, बिक्स और चाय का कॉम्बिनेशन, ठीक है, बढ़िया चल रहा है, हम्म गरम गरम चाय, ठीक। तो मैं बोलूं भैया ये बता इसकी एफबीडी बनाओ, तो एफबीडी का मतलब होता था कि दुनिया भर के साले जितने फोर्सेस लगते थे वो फोर्सेस हम उस बॉडी पे दिखा दिया करते थे, ठीक। तो यहां इसके पेट में कौन भरी पड़ी है सर? यहां भरी पड़ी है गैस, ठीक। तो जाहिर सी बात है अगर गैस भरी पड़ी है तो यहां कुछ ना कुछ प्रेशर भी होगा जो उस तरफ आगे की तरफ लग रहा होगा, सॉरी प्रेशर भी होगा जिसकी वजह से फोर्स आगे की तरफ लग रहा होगा। मैंने कहा ठीक है यार, तो क्या मैं ऐसा बोलूं कि सर अगर आप इसकी एफबीडी बनाना चाहते हो तो इधर तो एक लगाया होगा फोर्स गैस ने, मैंने कहा बिल्कुल करेक्ट है। और सर यहां है हवा, तो बाहर एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा, तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर के कारण भी फोर्स लगा होगा, किधर सर? इस तरफ लगा होगा फोर्स by atmospheric pressure. ये तूने फ्लूइड मैकेनिक्स में इतना पढ़ा होगा बेटा कि कोई फोर्स अगर, अगर प्रेशर होता है तो उसकी वजह से जो है हम लोग फोर्स लगाते हैं। याद रखना प्रेशर कभी लगता नहीं है, ये थोड़ा सा गलत सेंटेंस है, कोई बोलेगा प्रेशर लगेगा, प्रेशर लगता नहीं है, प्रेशर होता है। और हमारी बात, प्रेशर होता है जिसकी वजह से फोर्स लगता है, ठीक है, ये बात याद रखना। मैं फिर से बोल देता हूं, प्रेशर कभी लगता नहीं है, ठीक है, प्रेशर होता है। प्रेशर is a point का फंक्शन, किसी पॉइंट पर प्रेशर होता है, ठीक, जिसकी वजह से फोर्स लगता है। जैसे कि टेम्परेचर लगता नहीं है कभी, लगती गर्मी है, ठीक, टेम्परेचर किसी पॉइंट पर होता है, टेम्परेचर ज्यादा होता है जिसकी वजह से हमें गर्मी लगती है। I hope तो समझ में आ रहा होगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं यहां पर, ठीक, ठीक है सर। तो एक बात बताओ सर, ये तो समझ में आ गया गैस ने भी फोर्स लगाया होगा और इसने भी फोर्स लगाया होगा। मैंने कहा ठीक है भाई साहब, तो ये बताओ गैस ने कितना फोर्स लगाया होगा? तो अगर इसका एरिया मैं ए कह दूं तो मैं ऐसा बोल दूं सर फोर्स जो लगा होगा गैस के द्वारा वो हो गया होगा pressure by the gas into area, ठीक। बिल्कुल उसी प्रकार इधर अगर हवा है तो हवा मतलब एटमॉस्फेरिक प्रेशर है पी नॉट, तो उसकी वजह से फोर्स लगा होगा पी नॉट इंटू एरिया। मैंने बोला करेक्ट है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक, ओके। तो मैं यहां से यहां तक, ध्यान से देखना, मैं यहां से यहां तक लगाना चाह रहा हूं वर्क एनर्जी थ्योरम, ठीक। आपने पढ़ा होगा वर्क एनर्जी थ्योरम में, वर्क एनर्जी थ्योरम में हम लोग बोलते थे work done by all the forces equal to change in kinetic energy. और यहां कितने फोर्स लग रहे हैं सर? यहां पर जो है एक लग रहा है गैस के द्वारा, एक लग रहा है एटमॉस्फेरिक के द्वारा। तो मैं लिख सकता हूं कि sir work done by the gas plus work done by atmospheric pressure, बात समझ में आ रही है, और कोई फोर्स नहीं लग रहा, equal to change in kinetic energy. That means मैं लिख सकता हूं गैस का वर्क डन, सर गैस का फोर्स कितना है सर, पीजी इंटू एरिया, ठीक है सर। और ठीक है भाई साहब, फोर्स इतना लग रहा है और आगे की तरफ क्योंकि ये होले होले मूव किया है, होले होले मूव करने का मतलब तू समझ जा बहुत आराम आराम से मूव कर रहा है, इस पे नेट फोर्स जीरो है, नेट फोर्स जीरो है का मतलब एक्सेलरेशन जीरो है, एक्सेलरेशन जीरो का मतलब है दाएं वाला फोर्स बराबर बाएं वाला फोर्स, इसका मतलब ये दोनों फोर्स आपस में क्या है, बराबर है। और ये वाला फोर्स जो है ये क्या है, कांस्टेंट है, that means ये फोर्स भी कांस्टेंट हो जाएगा क्योंकि एक्सेलरेशन जीरो है। और कांस्टेंट फोर्स का वर्क डन क्या होता है सर, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। तो तू लिख सकता है सर फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। मैंने बोला ठीक है भाई साहब, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, इक्वल टू, अच्छा मैं एटमॉस्फेरिक के द्वारा पूछूंगा तो क्या बोलेगा सर, एटमॉस्फेरिक के द्वारा सर अगर वर्क डन निकालना चाहते हो तो हम बोलेंगे कि सर एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा है पीछे की तरफ और इसका डिस्प्लेसमेंट आगे की तरफ, इसका मतलब मुझे लगाना पड़ेगा minus P naught into area is the force और डिस्प्लेसमेंट है L equal to change in kinetic energy. Change in kinetic energy का मतलब final kinetic energy minus initial kinetic energy, क्योंकि ये होले होले मूव कर रहा है तो change in kinetic energy is zero.
बोलो क्या बात समझ में आई? ये वर्क एनर्जी थ्योरम जो मैं तुम्हें लगवाया, क्या क्लियर हुआ तुम्हें? जल्दी बोलो। रिपीट नहीं हो पाएगा। सुपोरिया गोराई, एक बार बेटा अच्छे से ध्यान से देखना भाई साहब, ठीक। Feeling jealousy with Ajay Thakur, नहीं बेटा ऐसा, ऐसा नहीं सोचना है कभी, इस तरीके से नहीं सोचना है। क्लियर है? मैं फिर से बता रहा हूं, रिपीट करने का मौका नहीं है बेटा, वरना रात के बारह बज जाएंगे। मैं एक ही बार में बोलूंगा, मेरी एक एक लाइन में वजन मिलेगा तुझे, ठीक है ना। मैं ऐसी कोई फर्जी बात नहीं करूंगा, कोई फालतू बात नहीं करूंगा जो काम की नहीं है। मैं जितनी बात बोलूंगा एक एक लाइन बहुत काम की है, इसलिए ध्यान से सुनना पड़ेगा तेरे को, ठीक है। जितना मैंने बोला उसका पचास परसेंट भी समझ ले, तेरा काम हो जाएगा, उसकी टेंशन मत ले बिल्कुल भी, ठीक है। स्पैमर्स आ गए हैं क्या? मारो कूटो साला स्पैमर्स को। कूटने का तरीका, सब लोग हार्ट बनाओ, सब लोग हार्ट बनाओ। एमजी लगेगा, ग्रेविटी नेग्लेक्टेड, शुरू में ही बोल दिया था बेटा, अभी के लिए। सब लोग हार्ट बना दो भाई, स्पैमर्स को भगाओ। स्पैमर्स को भगाने का ये तरीका है, heart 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 heart, जल्दी से। ओके सर ठीक। सर मजा तो तब आए, मैं इसको मिटा रहा हूं, तो मजा कब आए? मैंने कहा मजा तब आए जब मैं ऐसा बोलूं, ओए तू नीचे चल, हाँ, कि सर इस तरफ हमने एक फोर्स और लगा दिया एफ नॉट कांस्टेंट, और यहां पर है हवा प्रेशर पी। अब आएगा मजा। बेसिकली thermodynamics तेरा यहां से स्टार्ट होता है, ध्यान से सुन, ठीक। thermodynamics तेरा कायदे में यहां से स्टार्ट होगा, मजेदार तरीके का, कि मैंने सपोज एक फोर्स लगा दिया इस तरफ, मैंने कहा अब बता क्या होगा। अब हो क्या रहा है, ये एक्सपेंड किया, एक्सपेंड किया, एक्सपेंड किया और यहां पहुंच गया होले होले। मैं लगाना चाह रहा हूं वर्क एनर्जी थ्योरम, तो जल्दी से बता दे, सब लोग टाइप करके बताओ इस पिस्टन पे कितने फोर्स लग रहे हैं, जल्दी से। सर एक ब्रेक प्लीज। बेटा ब्रेक नहीं, अभी नहीं, अब मजा आएगा ना बिड़ू, बेटा मजा तो अब आएगा ना, क्योंकि डेढ़ घंटे से मैं तुम्हारा बेसिक क्लियर कर रहा हूं। हाँ तीन फोर्सेस, बिल्कुल करेक्ट। कौन कौन से फोर्सेस, कौन कौन से फोर्सेस हैं? हाँ सर एक लग रहा कौन सा? सर एक लग रहा गैस के द्वारा, एक लग रहा हवा के द्वारा, और एक लग रहा किसके द्वारा? Sir external force F naught. तो क्या मैं ऐसा लिख दूं sir work done by gas plus work done by atmospheric pressure plus work done by F naught equal to change in kinetic energy. मैंने बोला ठीक है भाई साहब, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एफबीडी बनाओगे तो यहां पर एक फोर्स और दिखा दोगे इधर एफ नॉट, कोई तकलीफ? No sir. अब मैं तुझसे बोलूं कि सर इसमें अप्लाई करो, क्या मैं ऐसा लिख दूं work done by gas plus work done by atmospheric pressure, atmospheric pressure के द्वारा जो फोर्स लगा वो उधर लगा और इसका डिस्प्लेसमेंट आगे है, इसका मतलब इसका जो वर्क डन होगा वो हो जाएगा P naught into A force into displacement.
ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नेक्स्ट, अब मैं तुझसे पूछूं कि यार ये बता work done by F naught कितना होगा? सर एफ नॉट भी कांस्टेंट है और कांस्टेंट फोर्स का जो वर्क डन होता है सर वो कायदे में फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट होता है। फोर्स तो लगा पीछे की तरफ, डिस्प्लेसमेंट है आगे की तरफ, इसका मतलब ये हो जाएगा minus F naught into L equal to change in kinetic energy zero, क्योंकि सारा काम हो रहा है होले होले। तो क्या तूने बड़े ही प्यार से यहां पे वर्क डन बाई गैस निकाल लिया, P naught into A L plus F naught into L, हाँ या ना? अगर ये वर्क एनर्जी थ्योरम समझ में आई तो प्लीज सब लोग यहां पर एफ नॉट क्या है? F naught is an external force. हे मां, एफ नॉट क्या है? F naught is a external force जो मैंने यहां पे लगाया है। क्लियर है? समझ में आया हो तो भाई साहब जल्दी से हेमा आप भी जरूर टाइप करें। एफ नॉट यहां पर क्या है? एफ नॉट एक एक्सटर्नल फोर्स लगाया है। देख सुन मेरी बात, thermodynamics के मजे तू बेटा तभी ले पाएगा, ठीक है, जब मेरे हिसाब से चलेगा। चलता रहे तू, देख टेंशन ना ले, जिस चीज का तू इंतजार कर रहा है, कुछ लोग कह रहे हैं वर्क डन बाय गैस होता है पी डेल्टा we, ये तो पढ़ा ही नहीं रहे। अबे मैं तुझे पी, मैं तुझे इस लायक बना दूंगा, तू पी डेल्टा we खुद ही डिराइव कर लेगा। समझो मेरी बात। हाँ क्लियर है भाई साहब? ओके ठीक है सर, ओके। अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। सर ये बात तो समझ में आ गई सर। सर ये क्या था जो हम लोग बोलते थे sir integration of P, uh, integrate P delta V क्या था? मैंने कहा अब आते हैं उस पर, ध्यान से देखो। ये ले भाई साहब, ठीक सेम सिचुएशन को मैं यहां पे देख रहा हूं। मैंने बोला कि यार ध्यान से देखना कि सर ये मूव किया होले होले और होले होले मूव करके भैया ये पहुंच गया यहां पर। ठीक है सर, ओके, आपकी बात मान ली, यहां पहुंच गया। ठीक, मैंने कहा ठीक है। अब तू एक बात बता, यहां हीटर लगा हुआ है, हीटर क्यों लगा हुआ है बाद में एक्सप्लेन करेंगे। ठीक, मैं कहा तू सुन मेरी बात, तुम लोगों ने वर्क एनर्जी थ्योरम जब पढ़ी होगी, क्या तुम्हें एक बात का पता था कि जिस फोर्स का वर्क डन पूछते हैं हम उसी पे फोकस करते हैं, हम कभी ताड़ा ताड़ी नहीं करते। ठीक सर, ये बात क्या बोली आपने? मैंने कहा मैं ये कहना चाह रहा हूं कि मैं तुझे एक प्रश्न दूं, ठीक, एक मास है 10 किलोग्राम का, पीछे की तरफ इसका म्यू मैंने बोल दिया सपोज 0.4, पीछे फ्रिक्शन लगा सपोज 40 न्यूटन का, और मैं बोलूं कि यार ये आगे मूव किया है 10 metre, what is the work done by friction? आप बोलोगे सब फ्रिक्शन पीछे डिस्प्लेसमेंट आगे, माइनस दस सॉरी चालीस गुणा दस बराबर माइनस चार सौ।
ठीक सर, ये तो ठीक है, तो आता है। मैंने कहा तो क्या ये बात आपको पता है कि जब हम लोग वर्क डन निकालते हैं तो ताड़ाताड़ी नहीं करते, एनएसपी नहीं करते। एनएसपी का मतलब होता है ताड़ाताड़ी, नयन सुख प्राप्ति, जो अक्सर मॉल में की जाती है, ठीक है, अक्सर बहुत ही अच्छी अच्छी जगह की जाती है। तो वही काम हम लोग यहाँ पे नहीं करते हैं। हमें जिसका वर्क डन पूछा जाता है हम उस फोर्स पे फोकस करते हैं और देखते हैं कि भाई साहब जिस जगह वो फोर्स लगा है उसका पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन का डिस्प्लेसमेंट कितना है। सर एनएसपी क्या है ये तो नहीं पूछोगे ना, नयन सुख प्राप्ति बेटा, ठीक है। सर नोट क्या करना है बेटा, अभी रुका रहे, नोट क्या करना है वो मत, वो अभी थोड़ा होल्ड कर, अभी सुनता रहे सारी कहानी, ठीक ठीक है सर। तो मैंने कहा एक बात बता, अगर मैंने यहां पे तुझसे वर्क डन बाय फ्रिक्शन पूछा तो ये तो नहीं बोलेगा ना कि सर नीचे एमजी कितना लग रहा था, सर नॉर्मल कितना लग रहा था, या अगर मैं आगे एफ नॉट भी दे दूं तो तुम मुझसे ये नहीं पूछेगा कि सर एफ नॉट कितना है। अगर वर्क डन बाय फ्रिक्शन पूछे तो तू इतना ही आंसर, सेम आंसर देगा तू, मुझे इस बात से मतलब नहीं है वहां पर कि एफ नॉट कितना था। तो बिल्कुल उसी प्रकार मैं अगर तुझसे पूछूं यहां पर कि मुझे बताओ sir work done by gas कितना होगा, तो तुम बोलोगे सर एफ डॉट डीएस। मैंने बोला करेक्ट, ये तो होता ही है भाई साहब। सर ये वर्क डन टोटल है, छोटा सा है। बोलेगा सर ये छोटा सा वर्क डन है sir F dot DS, definition के हिसाब से ये आप लिखोगे डीडब्ल्यू। मैंने बोला ठीक है भाई साहब ओके। अब बताओ सर मुझे वर्क डन बताओ, वर्क डन बाई गैस कितना होगा नेट, तो तुम बोलोगे सर दोनों तरफ इंटीग्रेट कर दो, integration of F dot DS. Sir F क्या है? सर एफ है यहां पर क्या, एफ है force apply by the gas. क्या उसको मैं ये लिख सकता हूं sir pressure by the gas into area, और ये आ गया इनटू डीएस का इंटीग्रेशन। अब अगर मैं तुझसे पूछूं ये क्या है, ए इंटू डीएस। अगर इस डिस्टेंस को मैंने डीएस बोल दिया और पूरे एरिया को ए बोल दिया, तो क्या मैं ऐसा बोल दूं इस डब्बे का वॉल्यूम इतना चेंज हो गया जिसको अगर मैं डीबी बोल दूं तो तू बोलेगा कि sir work done by gas equal to हो जाएगा इंटीग्रेशन ऑफ पीडीबी। बोलो क्या बात समझ में आई? तो बेसिकली बात यह है जो तुझे याद रखनी है, नींद में भी कोई तुझसे पूछे कि sir work done by gas क्या होता है, ठीक सर ये होता है इंटीग्रेशन ऑफ पी डी। खत्म कहानी। अगर प्रेशर कांस्टेंट है तो प्रेशर बाहर निकल के आ जाएगा, और अगर प्रेशर कांस्टेंट नहीं है तो वहीं का वहीं रहेगा। ये बात कितने लोगों को समझ में आई है? सब लोग यहां पे जल्दी से स्टार्ट वो हार्ट बना के दिखाओ जल्दी से फटाक से, सब लोग मिनट से पहले, सब लोग सब लोग सब लोग सब लोग। सर jee main कैसे क्लियर करें बेटा? अभी सो जा आराम से और रात के बारह बजे उठना, ठीक है, तब तब हो जाएगा क्लियर।
ओके, बहुत ही बढ़िया, ओके नेक्स्ट। अब ध्यान से देख, क्या मैं यहां पर ऐसा बोल दूं, एक बात देखना, सारी चीज तुझे फील आई हो तो, सर गैस ने जो वर्क डन किया है, ठीक है, गैस ने जो फोर्स लगाया है वो क्या इधर लगाया है, हाँ या ना? अगर ये समझ में आया तो सब लोग हाथ दे, थंब अप दे, जल्दी जल्दी से, पटाख से, जल्दी से, जल्दी से। गैस ने, गैस ने, गैस ने यहां प्रेशर बाय द गैस, ये, ये इसके अंदर pressure by the gas, P gas है, तो इसने इस पे कितना फोर्स लगाया, इस तरफ लगाया होगा। सब जल्दी सब लोग थंब अप करें, ठीक है। अब मेरे एक सवाल का जवाब देना ध्यान से, एकदम बिल्कुल सीरियस मोड पे, सब लोग ध्यान से सुनना, सब लोग ध्यान से सुनना। क्या सर इस पिस्टन पे ना, ये पिस्टन है, गैस ने फोर्स लगाया इधर, अगर ये पिस्टन आगे मूव किया, अगर ये पिस्टन आगे मूव किया तो फोर्स भी आगे और डिस्प्लेसमेंट भी आगे, तो वर्क डन हो जाएगा पॉजिटिव। और अगर ये आगे मूव किया तो क्या वॉल्यूम इंक्रीज कर रहा है, हाँ या ना? ठीक, अगर ये इसको उठा के मैं आगे लेके चला जाऊंगा तो ये ओवरऑल वॉल्यूम क्या हो रहा है मेरे भाई, ओवरऑल वॉल्यूम तो इंक्रीज कर रहा है, तो ओवरऑल वॉल्यूम इंक्रीज कर रहा है तो क्या मैं ऐसा बोलूं कि work done by gas is always positive, work done by gas is always positive. बोल हाँ कि ना, जल्दी से सारे लोग। यस सर। क्यों सर? एक बात बताओ सर, वॉल्यूम एक तरीके से क्या हो रहा है, वॉल्यूम बढ़ रहा है ना, वॉल्यूम बढ़ रहा है तो सर ये आगे की तरफ जा रहा होगा ना। मैंने कहा हाँ आगे की तरफ जा रहा है, तो सर अगर ये आगे की तरफ जा रहा है, सर गैस ने फोर्स भी आगे की तरफ लगाया, ये गया भी आगे की तरफ, तो वर्क डन बाय गैस तो पॉजिटिव होगा। और वॉल्यूम बढ़ने का मतलब क्या होता है भाई साहब, एक्सपेंशन। इसका मतलब ये है कि जब भी कभी एक्सपेंशन होगा work done by gas will be always positive, हमेशा। वॉल्यूम बढ़ा मतलब work done by gas positive. बिल्कुल उसी प्रकार अगर मैं बोलूं इफ वॉल्यूम डिक्रीजेस, मतलब मैं इसी को उल्टा कंप्रेस कर दूं ऐसे, ठीक, तो मैं उसे अंदर कंप्रेस कर रहा हूं, वो साला फोर्स बाहर की तरफ लगा रहा है, फोर्स इधर लगा और डिस्प्लेसमेंट अंदर की तरफ हो गया साला। कौन सा फोर्स? गैस का। मैं वर्क डन बाय गैस पूछ रहा हूं तो फोर्स अप्लाई बाय गैस पे फोकस करेगा। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, मैं पूछ रहा हूं वर्क डन बाय गैस, तो तू बात करेगा वर्क डन बाय गैस का मतलब क्या हुआ कि सर गैस ने किधर फोर्स लगाया, सर इधर, मैंने क्या कर दिया उसको साले को और दबा दिया, तो और दबा दिया का मतलब मैंने वॉल्यूम को कम कर दिया, तो इसका मतलब फोर्स तो इधर लग रहा है गैस के द्वारा, लेकिन डिस्प्लेसमेंट अपोजिट डायरेक्शन में हो गया, तो इसका मतलब बोल दूंगा वॉल्यूम अगर गिरा तो work done by gas will be negative always. और वॉल्यूम गिरने का मतलब क्या होता है, कंप्रेशन।
बात समझ में आ रही है? तो यहां से हथियार नंबर दो निकल के आता है कि जब भी कभी वॉल्यूम बढ़ेगा वर्क डन बाय गैस हमेशा पॉजिटिव होगा, जब भी कभी वॉल्यूम घटेगा वर्क डन बाय गैस हमेशा हमेशा निगेटिव होगा। सर बहुत ही जबरदस्त, क्या बात समझ में आ रही है? और अब तू बात बोलेगा सर ये, सर ये change in kinetic energy zero क्यों हुई थी? कुछ कोई एक बच्चा है बार बार टाइप कर रहा है sir change in kinetic energy zero क्यों हुई थी पिछले सवाल में। ये होले होले का मतलब यही है, होले होले का मतलब ये है कि चेंज इन काइनेटिक एनर्जी क्या है, जीरो। मतलब अबे एक तू ऐसे समझ, दस सेंटीमीटर चलने में साला दस साल लगा दिए, ठीक है। अगर कोई चीज दस सेंटीमीटर चली है और उससे चलने में दस साल लग गए हैं तो तू खुद बता दे, क्या तू ये नहीं बोलेगा यार अप्रोक्सीमेटली रेस्ट पे ही तो है, क्वाजी स्टैटिक प्रोसेस केमिस्ट्री में पढ़ता होगा यार तू, ठीक। तो सर ये ऐसी बात होगी सर, बिल्कुल रुका हुआ ही तो है सर, दस सेंटीमीटर चलने में दस साल लगा दिए, मैं अभी देखूं रुका हुआ है, थोड़ी देर के बाद आया रुका हुआ है, दस साल तक अगर मैं खड़ा होकर देखता रहूंगा तो मुझे पता चलेगा दस सेंटीमीटर साला हिला है वहां से, ठीक। That means change in kinetic energy मुझे क्या बोलनी चाहिए, approximately equal to zero, means मुझे हमेशा रुका हुआ ही दिखाई देगा, वो हमेशा मुझे इसकी वेलोसिटी जीरो दिखाई देगी। बोलो क्या ये चीज समझ में आई, मैं क्या कहना चाह रहा हूं? अगर ये बात समझ में आई तो सब लोग हार्ट बनाएं और ये पेज को जल्दी से नोट कर लें, इस पेज को जल्दी से नोट कर लें सारे लोग। और खोपचे की बातें मैं यहां पे लिखूंगा, ब्रेक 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 कुछ नहीं चलेगा, हम लोग आपस में बात कर सकते हैं, बस हम लोग यहां पे बात कर सकते हैं, कोई <laughs> ब्रेक ब्रेक नहीं मिलेगा बेटा, ब्रेक का स्पेस नहीं है। जल्दी से जल्दी से मैं किनारा हो रहा हूं, इसको नोट करो। डिग्री ऑफ फ्रीडम बेटा सही वक्त पर आएगा, अभी नहीं। हम्म, लिखो, कोपचा बनाओ सर, नाइंटी परसेंट डाटा खत्म। अबे तो रिचार्ज कर ले, कर ले भाई कर ले। जल्दी से कोपचा बनाओ और लिखो, जब भी कभी, लिख जरा फटाक से सब लोग लिखो, जब भी कभी, जब भी कभी, जब भी कभी प्रेशर बढ़ेगा work done by gas will be, जब भी कभी, सॉरी, जब भी कभी वॉल्यूम बढ़ेगा, प्रेशर नहीं यार, जब भी कभी वॉल्यूम बढ़ेगा work done, work done by gas will be, जब भी कभी वॉल्यूम बढ़ेगा work done by gas will be हमेशा पॉजिटिव, हमेशा पॉजिटिव। जल्दी से स्पैमर्स आ रहे हैं बे, पेलो सालों को पेलना शुरू कर दो। ब्रेक नहीं मिलेगा बेटा, कोई ब्रेक नहीं रहेगा। मैगी, मैगी को ब्रेक चाहिए, magic break, no break. Spammers आ रहे हैं, कूटो कूटो सालों को पकड़ कूटो। हाँ बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, शाबाश। हाँ जब भी कभी वॉल्यूम बढ़ेगा work done by gas will be always positive, और जब भी कभी वॉल्यूम घटेगा, जब भी कभी वॉल्यूम घटेगा work done by gas will be always negative. लिख लो, work done by gas will be always negative. मतलब अब मैं बिना बोले लिखूंगा, आई होप तू समझ गया होगा। ये पता है ना टू की पावर समथिंग, ठीक है, वन से ज्यादा होती, नहीं तो खुद निकाल लेना अपने आप। अबे समझ रहा है पुराने जितने सवाल है ढूंढ ढूंढ के मार पकड़ पकड़ के उनको, ठीक है। जा जा तुझे वॉल्यूम बढ़ता हुआ दिखाई दे work done by gravity positive, और वॉल्यूम घटता हुआ दिखाई दे work done by gravity work done by gas negative. और ढूंढ और ढूंढ, कहां बेस दूसरे कहां ये रे, इसका मतलब इस प्रोसेस में work done by gas positive, ठीक। नेक्स्ट यहीं पे देख ले, अगर मैं बात करूं सपोज इस प्रोसेस में सर वॉल्यूम बढ़ रहा है, इसका मतलब work done by gas positive. Sir यहां पर वॉल्यूम कांस्टेंट है, इसका मतलब work done by gas zero. Sir यहां पर वॉल्यूम घट रहा है, इसका मतलब work done by gas negative. यहां पर वॉल्यूम कांस्टेंट है, इसका मतलब work done by gas zero. बोलो क्या बात समझ में आ रही है? क्या तुम्हें एक बात ये नजर आई कि सीक्वेंस हमने कहां से शुरू किया था, किस तरीके से यहां पर हम चीजों को कनेक्ट कर पा रहे हैं? जो लोग अभी तक बिल्कुल सिंसियर तरीके से साथ मेरे साथ जुड़े हुए होंगे उन्हें सच में मजा आ रहा होगा। धीरे धीरे मैं स्पीड अप करूंगा बेटा, बिल्कुल करूंगा, टेंशन ना ले। बोलो क्या बात समझ में आ रही है यहां पर? है? उसी तरह सारे सवाल हो जाएंगे यार। और ये देख ले तू, बता यहां पर चेक कर, ठीक, सपोज ये प्रेशर है, यहां, यहां से यहां चेक कर, यहां पे वर्क डन बाय गैस क्या हो जाएगा? पॉजिटिव।
ठीक, यहां पर सर ये वॉल्यूम कांस्टेंट है, इसका मतलब वर्क डन बाय गैस क्या हो जाएगा सर? जीरो। और यहां पर sir work done by gas क्या हो जाएगा सर? निगेटिव, क्योंकि वॉल्यूम कम होता चला जा रहा है। खेल सवाल के साथ। ठीक, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। उसी प्रकार मुझे उम्मीद है या, यहां भी चल इसके बारे में बात, यहां भी देख ले, चेक करके देख, वॉल्यूम बढ़ता ही चला जा रहा है, बढ़ता ही चला जा रहा है, बढ़ता ही चला जा रहा है, इसका मतलब work done by gas will be positive. आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, चलो इस पर लौट के आते हैं। तो I hope तुम्हें ये फॉर्मूला समझ में आया होगा कि sir work done by gas जो होता है वो क्या होता है। सर यहां पर निकल के आता है इंटीग्रेशन ऑफ पीडीवी। ठीक है सर, आपकी बात हम समझ गए, work done by gas is integration of P dV. Okay sir, अब चलते हैं इसके उसी पार्ट, इस वाले पार्ट पे जो मैंने क्वेश्चन थोड़ी देर पहले कराया था। ध्यान से देखना क्या था क्वेश्चन। सर ये था हीटर, ध्यान से देखना सर, यहां आपने बोला था एक पिस्टन था और इधर आपने फोर्स लगाया था एफ नॉट, ये था पी नॉट, यहां गैस भरी हुई थी, ये था पीजी। मैंने कहा ठीक है सर, ये जो था सपोज मूव किया होले होले, ले भाई साहब ये एल लेंथ मूव किया है और ये मूव किया है भाई साहब होले होले। अभी मैंने होले होले का मतलब समझा दिया है, तो प्लीज उसको दोबारा मुझे एक्सप्लेन करने पे मजबूर मत करना। काफी लोग ये कह रहे हैं सर होले होले का मतलब समझा दो। भैया होले होले का मतलब very very slowly, approximately tending to zero, change in kinetic energy is zero. ठीक है सर, अब अगर मैं तुझसे बोलूं कि यार ये होले होले मूव कर रहा है, सब लोग टाइप करके बोलना होले होले का मतलब क्या हो गया। क्या मैं ऐसा बोल दूं सर इसकी अगर आप एफबीडी बनाओगे पिस्टन की तो इसका मतलब इसका एक्सेलरेशन आप लिख दोगे जीरो, हां या ना? हां या ना बोलो जल्दी से। ब्रेक का स्पेस नहीं है बेटा, प्लीज प्लीज जिसको ब्रेक चाहिए वो जा सकता है, यहां पे टाइप ना करे। बात समझ में आ रही है? जिसको ब्रेक चाहिए वो जा सकता है, यहां पे टाइप ना करे। ठीक, यहां पे मैं, मैंने आपको शुरू में बोल दिया था, मुझे 50 बच्चे मिले, मैं 50 बच्चों को अच्छे से पढ़ाऊंगा, लेकिन अच्छे से पढ़ाऊंगा। ब्रेक मैं दूंगा लेकिन अभी नहीं, ठीक है, अभी नहीं, थोड़ी देर के बाद 15-20 मिनट, 20-25 मिनट के बाद ब्रेक दूंगा मैं। पहले तो ये वाला गेम खेल, मैं 15-20 मिनट का ब्रेक दे दूंगा, 10 मिनट का ब्रेक दे दूंगा, तो टेंशन ना ले, ठीक है। हाँ, स्पैमर्स आ रहे हैं, कूटना शुरू कर दो भाई साहब, कूटना शुरू कर दो जबरदस्त तरीके से, जबरदस्त तरीके से कूटना शुरू कर दो। हाँ, कोई बोले ब्रेक तो आप लोग बोलो नो ब्रेक। मैं बोल देता हूं अभी 8 बज रहे हैं, 8:30 या 8:20 के आसपास मैं डेफिनेटली आपको 10-5 मिनट का ब्रेक दे दूंगा। I agree, break मिलना चाहिए, ये बात सही है, मैं दूंगा डेफिनेटली, लेकिन वो 8:30 या 8:20 पे दूंगा। तब तक आप लोग कोई भी यहां पर इस तरह का मैसेज वगैरह नहीं डालोगे। क्लियर है? ठीक है, अब देख ध्यान से देख। तो सर ये बताओ, मैं चाहता हूं इस पिस्टन की एफबीडी बनाना, ठीक है सर। एफबीडी बनाओगे तो एक फोर्स तो लग रहा है एफ नॉट, ये एक्सटर्नल फोर्स है, बाहर है हवा, तो पी नॉट के कारण एक फोर्स और लगेगा पी नॉट इंटू ए।
ठीक, अंदर भरी पड़ी है गैस, तो इसकी वजह से बाहर फोर्स लगेगा पी गैस इंटू एरिया, क्योंकि ये होले होले मूव किया है, इसका मतलब इसका acceleration will be approximately tending to zero. तो मैं लिख सकता हूं कि दाएं वाला फोर्स बराबर बाएं वाला फोर्स। सर ये तो पढ़ा ही था सर, इक्विलिब्रियम वाली कंडीशन हम लोगों ने पढ़ी थी। मैंने कहा बिल्कुल सही बात है। तो बता दे प्रेशर बाय द गैस कितना आ गया sir? Pressure by the gas आ जाएगा, एरिया से डिफाइन करूं तो F naught by A plus P naught. ठीक, अब अगर मैं तुझसे पूछूं कि what will be the work done by gas, तो बोलेगा integration of pressure by the gas into dV. Pressure by the gas कितना है भाई साहब? सब प्रेशर बाय द गैस है F naught by A plus P naught into dV. और अगर मैं इसका इंटीग्रेशन करूं तो F naught by A plus P naught dV को तू लिख सकता है ए इंटू डी एक्स। अगर सपोज थोड़ा डी एक्स इसका आया होता और तूने इसको कहां से कहां तक ले गया, सपोज यहां से यहां तक ले गया, जीरो से लेके अगर मैं एल तक इंटीग्रेट कर दूं तो ध्यान से दे ये आ जाएगा F naught by A into A into D x का integration plus P naught into A into D x का इंटीग्रेशन जीरो से लेके एल तक। इन शॉर्ट ए ए गया, F naught into L plus P naught into A into L. मैं इसको रहा हूं मिटा क्योंकि इतना सॉल्व करना तेरे को आता है। सॉल्व करके आंसर निकल के आया वर्क डन बाई गैस इतना। और, और, और जो पढ़ने वाले बच्चे हैं मैं उन्हें अब कहना चाह रहा हूं, वर्क डन बाई गैस आया F naught into L plus P naught into A into L. See the difference. और अगर समझ में आ गया हो आपकी कि क्या जादूगरी वाला करामात हो गया है कि हमने पहले लिखा था वर्क एनर्जी थ्योरम और अब हम लोगों ने लगाया है एक तरीके से जो फॉर्मूला जो हमने रटा हुआ है, अगर तुम लोग वो देख पा रहे हो तो जरूर मुझे वहां पे हार्ट वाला साइन चाहिए कि यस सर हम आपकी बात समझ गए कि इंटीग्रेशन ऑफ पीडीबी करो या वर्क एनर्जी थ्योरम लगाओ, रिजल्ट इज सेम। और शायद ये बात आप समझ गए होंगे कि ये चीजें ऐरा गहरा नत्थु गहरा लोगों के लिए बिल्कुल नहीं है, ठीक है, एक सच में एक पढ़ने वाले बच्चों के लिए है, जो पढ़ने वाला बच्चा होता है ये उसके लिए है। बोलो बोलो, मजा आया तो जल्दी से वहां पे टाइप करें कि यस सर मजा आया, ताकि मैं इस पे एक सवाल और कराऊं और फिर मैं आपको ब्रेक दूं।
अबे मजा, मजा तभी तो आता है यार, ऐसा तो ना फॉर्मूला रट लिए हैं, आपको पता कुछ है नहीं, लगे पड़े उनको लगाने के लिए है। ठीक है, अब सुन, जैसे एक क्वेश्चन और देख तू यहां पर, रुक एक मिनट, देख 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 देख, मजा आने वाला है इसके बाद तो। क्वेश्चन सेम सवाल, ध्यान से देख, मैंने लगा दिया साला स्प्रिंग यहां पर, अब ये JEE Advanced level है, ठीक, गैस भरी पड़ी है, लगा दिया हीटर हुआ, ठीक ठीक है सर, होले होले मूव कराया, ठीक, ये थी हवा हवाई, मतलब प्रेशर पी नॉट, और स्प्रिंग था नेचुरल लेंथ में। डरना बिल्कुल मत, मैं तेरे साथ हूं, मजा आएगा इस सवाल में। दोनों मेथड से करेंगे, वर्क नहीं थ्योरम से भी करेंगे और यहां से भी करेंगे। क्लियर है भाई साहब? ठीक है सर, ओके, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब हुआ ये कि सपोज इसको तुमने एक्स कंप्रेस कर दिया, ठीक, हीट दी, ये पिस्टन कंप्रेस हुआ, कंप्रेस होते सॉरी पिस्टन यहां पर एक्सपेंड हुआ और गैस और ये स्प्रिंग जो था बेचारा ऐसे कंप्रेस हो गया। डरना बिल्कुल मत। और सपोज ये एक्स इस तरीके से वहां पे एक्सपेंड कर गई गैस, तो स्प्रिंग कंप्रेस हो गया। यहां पे हमने लगा दिया हीटर, मैंने बोला ठीक है भाई साहब, हीटर वीटर लगा दिया। अब मैं जानना चाहता हूं कि what will be work done by gas. ध्यान से देख, तू बोलेगा सर देखो, मैं अगर वर्क, मेरी बात ध्यान से सुनना, तीन मिनट अगले बहुत काम किए, तीन से पांच मिनट, ठीक, कि सर देखो अगर आप चाहते हो ना वर्क नहीं थ्योरम लगाना, मैंने कहा ठीक है, तो सर वर्क नहीं थ्योरम के लिखते हैं work done by all the force equal to change in kinetic energy. मैंने बोला ठीक है सर, कितने फोर्स इसमें लग रहे हैं? एक लग रहा है यहां पर गैस ने फोर्स लगाया, एक हवा ने फोर्स लगाया बाहर की, एक स्प्रिंग ने फोर्स लगाया, बराबर चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। मैंने बोला करेक्ट, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है सर, ओके। तो सर एक बात बताओ, आपको चाहिए वर्क डन बाई गैस, ठीक है सर, अब मुझे क्या चाहिए सर यहां पर? सर वर्क डन बाई हवा, वर्क डन बाई स्प्रिंग। तो आप एक बात बताओ, क्या मैं ऐसा बोल दूं कि सर ये अगर आगे एक्स मूव किया तो पी नॉट इंटू ए पीछे की तरफ फोर्स लगा होगा, हवा ने फोर्स लगाया पीछे, इसका डिस्प्लेसमेंट है आगे, और फोर्स हवा के द्वारा कांस्टेंट है, इसका मतलब वर्क डन बाई हवा हो जाएगा minus P naught into A is the force into displacement, correct, ठीक ठीक है सर। और sir work done by spring force, work done by spring force का फॉर्मूला होता है माइनस हाफ के एक्स फाइनल का स्क्वायर माइनस एक्स इनिशियल का square equal to change in kinetic energy. होले होले के कारण क्या हो गई है जीरो, इसका मतलब एक ही लाइन में निकल के आ गया वर्क डन बाई गैस बराबर P naught A into X plus half K X square.
जो बच्चे थोड़े से भी एवरेज हैं उन्हें ये बात समझ में आ गई होगी। बहुत ही बढ़िया, जीनियस तेजश्री और युशु, और ये क्या है, एक है समृतांजल बाल। अरे भाई साहब बहुत ही बढ़िया, इन लोगों ने बिल्कुल अच्छा आंसर निकाल दिया, अप्रोक्सीमेटली सही आंसर निकाल दिया। अगर आपको ये बात समझ में आई है तो जल्दी से यहां पर हार्ट डालें, यहां पर जो हार्ट वाला साइन है वो जरूर यहां पर दिखाएं। मैं एक बात बता दूं यहां पर कि जो अच्छे बच्चे हैं आज उनको भी टाइप करना पड़ेगा, ऐसे नहीं रहेगा कि आप लैपटॉप बाहर रख के आराम से बैठ के पढ़ रहे हैं, आप सबकी भी जरूरत है। बोलो क्लियर है? ओके ओके। अबे यार ये कौन है, I love you baby, I love you baby लगा पड़ा है टाइप करने में, है? किसको प्रपोज मार रहा है भाई तू वहां पे? यहाँ कुछ नहीं होने वाला बेटा, बना बनाया रिलेशन साथ रहते हैं, वो साथ नहीं रह पाते हैं। तुझे क्या लग रहा है कि तू यहाँ पर ऑनलाइन में आके तू सेट कर लेगा? है जो बच्चे क्लास में होते हैं वो सेट नहीं कर पाते हैं, है? अबे तुम सोचते क्या अपना <laughs> समझ में नहीं आ रहा है। तुमने देखा होगा अपनी क्लास में, जब तुम क्लास में होते हो, ठीक है, लड़के होते हैं नब्बे, लड़कियां होती हैं दस, वहां इतना टफ कंपटीशन होता है, ठीक है, बात करने के लिए भी टाइम नहीं, मतलब बात करने का भी ऑप्शन नहीं मिलता है। बात कर भी लिया तो सेटिंग जमाना तो भाई साहब बहुत बड़ा टफ कंपटीशन है। जब सामने होते हो आप लोग उसके बाद, और तुम्हें लगता है कि यहाँ ऑनलाइन चैटिंग में तुम यहाँ पे टाइप करके किसी को सेट कर लोगे, है कितनी बड़ी, मतलब कितनी लॉजिकल सी बात है यार, है ऑब्वियसली यार, मतलब खुद सोच, <laughs> जब सामने जब होते हैं तब सेट करने में इतनी डिफिकल्टीज आती है, ठीक। तो तुझे लग रहा है कि टाइप करके जो इतनी चैटिंग चल रही है, एक सेकंड में पचास पचास सौ सौ मैसेज आ रहे हैं, वहां तो किसी से बात कर रहा है तो बात कर लेगा, है किसी को प्रपोज मार रहा है आई लव you, वो तुझे ते, तेरी बात सुन लेगी, है और तुझे रिप्लाई भी दे देगी, हद है, है? हाँ याद रखना भाई साहब, ये ये पॉसिबल नहीं है। और जो है, हाँ अरे सर क्यों याद दिला रहे हो, रहने दो रहने दो, बस दिल दुख जाता है। अरे भाई साहब तुझे देख के मुझे मेरा दोस्त याद आ गया, तो क्यों याद दिला रहे हो? पता है वो ऐसे ही था कॉलेज में, क्या हुआ कि स्टार्टिंग में नया नया जोश होता है, जल्दी जल्दी से कपल्स बन जाते हैं कॉलेज में। तो मेरा दोस्त था ऐसे ही, तो उसका वो होगी सेटिंग उसकी बढ़िया से अचानक से। तो जब सेटिंग हो जाती है तो सबसे ज़्यादा दुख दोस्तों को ही होता है, तो सब लोग खूब उसको कोसा करते थे, साले जल्दी से तेरा ब्रेकअप हो, जल्दी जल्दी से तेरा जो है पत्ता कटे। और भाई साहब मा, मा, मतलब बात लग भी गई और एक दो महीने के अंदर मामला कट हो गया। हमारे सेक्शन में था वो, ठीक है। अब एक साल तक एक सेमेस्टर जो होता है, अब जो हमारे सेक्शन में है तो भाई साहब मुलाकात तो होनी है, तो ऐसा तो है नहीं कि भाई साहब बदल गई चीज़ें, सामने बदल गई का मतलब जो है सेक्शन बदल गया या क्लास बदल गई, ऐसे तो हुआ होता नहीं था। तो भैया जब भी कभी वो उनकी पुरानी मैडम आती थी, हम जितने कमीने लोग हुआ करते थे यूपी बिहार के, वो सारी उसकी हुटिंग करके उसकी ले लिया करते थे अच्छे से, मतलब समझ जा मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ठीक, मजाक बना दिया करते थे उसकी अच्छे से।
तो ऐसे ही अब वो भी क्या था भाई साहब, प्यार बेचारा सच्चे दिल से करता था, ये हम जानते थे, बहुत सच्चे दिल से प्यार करता था वो, ठीक। अब ठीक है नहीं चला रिलेशन, तो हम भी कभी नोटिस किया करते थे कि जब भी वो आती थी तो बेचारा चुपके से देख, देखता जरूर था वो, ठीक है, देखता जरूर था, हल्के से भी चुपके से फिर वो हो जाता, होता है ना दिल नहीं मानता है, देखना तो है ही। तो मुझे याद है कि वहां मुझे उसके लिए चार लाइन याद आई थी कि सोचा था इस कदर उनको भूल जाएंगे, ठीक, कि सोचा था इस कदर उनको भूल जाएंगे और देख के भी उनको अनदेखा कर जाएंगे, और जब जब सामने आया उनका मासूम सा चेहरा, सोचा चलो साला इस बार देख लेते हैं, अगली बार जरूर भूल जाएंगे। तो भाई साहब वो लड़का मुझे आज भी याद है, मेरा दोस्त था वो, आज उससे तो तुमने याद दिला दी है तो मैं उससे बात करूंगा, ठीक है, कि आज कॉलेज टाइम की याद आ गई है भाई। हाँ स्पीड अप, चलो भाई साहब। तो I hope ये चीज समझ में आई होगी। तो मैं अगर इसके बाद बात करूं कि sir work done by gas बताओ आप फॉर्मूले से, integration of P gas into dV से, ठीक। मैंने कहा ठीक है भाई साहब। तो अब तू एक बात बताओ, लॉजिकली जो अच्छे बच्चे हैं शायद वो ये समझ गए होंगे कि सर देखो अगर इसको हौले हौले मूव कराना है, हौले हौले मूव कराना है तो किसी भी टाइम पर आप ये बोल सकते हो इधर से फोर्स लग रहा होगा पी गैस इंटू एरिया, इधर से फोर्स लग रहा होगा स्प्रिंग फोर्स किसी टाइम पर के एक्स, अगर ये एक्स कंप्रेस है, और एक फोर्स और इधर से लग रहा होगा पी नॉट इंटू एरिया। बात समझ में आ रही है? ठीक, ओके सर। सर दुखती नस पे हाथ रख दिए हो सर। <laughs> कोई बात नहीं, होता है भाई, दुखती नस पे हाथ रख देते। ब्रेक, ब्रेक अभी मिलेगा बेटा, टेंशन ना ले, बस थोड़ी देर में ब्रेक मिलने वाला है, ठीक है। मैंने साढ़े आठ का टाइम दिया था, पंद्रह मिनट बच रहे हैं, ठीक, ठीक है सर। तो सर अगर आप इसको होले होले स्लोली स्लोली मूव कराना चाह रहे हो तो आप ये बोल सकते हो कि आगे वाला फोर्स बराबर पीछे वाला force, that means P gas into area बराबर P naught into A plus K X. तो यहां से तू लिख सकता है कि पी गैस बराबर आ जाएगा P naught plus K X by A, ठीक। इसको उठा के अगर मैं यहां रख दूं तो वर्क डन बाई गैस निकल के आ जाएगा integration of P naught plus K X upon A. और तुझे बात पता है कि डीवी का मतलब होता है चेंज इन वॉल्यूम, जिसको मैं यहां लिख सकता हूं ए इंटू डी एक्स। तुझे कुछ नहीं करना, तुझे बस इंटीग्रेट करना है यहां से लेके एक्स तक। अगर आपने इसको खींचा है तो इसका मतलब जीरो से लेके एक्स तक, क्लियर है। और अगर मैं इसको सॉल्व करूं, प्लीज ध्यान से देखना, पी नॉट इंटू ए का इंटीग्रेशन डीएक्स का इंटीग्रेशन एक्स प्लस ए से ए कट गया, एक्स का integration x square by two. This is your work done by gas.
बात समझ में आई? ध्यान से देख मेरी बात। Work done by gas P naught A X plus half K X square by the formula thermodynamics का, P naught A X plus half K X square by the work energy theorem. अच्छे बच्चों को अगर समझ में आ गई ये कहानी तो हार्ट में कोई कमी नहीं होनी चाहिए, जबरदस्त तरीके से आपके हार्ट यहां पर आने चाहिए। जल्दी से दिखा दे भाई साहब। एक बच्चा पूछा सर फोर्स इधर लग रहा है तो डिस्प्लेसमेंट इधर क्यों हो रहा है? भाई साहब फोर्स का डिस्प्लेसमेंट से कोई लेना देना नहीं होता बेटा, डिस्प्लेसमेंट उधर होता है जिधर बंदा जाना चाहता है। जैसे ब्लॉक तो आगे जाता है लेकिन फ्रिक्शन पीछे लगता है, तो उसको रिलेट ना करो। बोलो भाई, क्या ये बात समझ में आई या नहीं आई है? और अगर आई तो क्या मैं एक हाईफाई लेवल का एक बहुत ही धांसू सा सवाल तुमसे करवा लूं? बोलो। स्टार लेवल का सवाल रहेगा, स्टार वेस्ट टाइप के सवाल होते हैं वो। अगर तू ट्राई करे, तेरे अंदर दम है, तू अगर एक फाइट कर सकता है तो वो तू करके दिखा दे। और उसके बाद ठीक है, उसके बाद फिर अपन पंद्रह मिनट जो है थोड़ी सी एक चीज पढ़ के फिर दस मिनट का ब्रेक ले लेंगे। बोलो जल्दी से, है बोलो, देख ले। अच्छा सवाल है भाई साहब। सर आप किस कॉलेज से हो? अरे मेरे कॉलेज से कोई फर्क नहीं पड़ता दोस्त, तू किस कॉलेज में पहुंचेगा वो फर्क पड़ता है, ठीक है। चल ठीक है बता देता हूं, वरना तू कहेगा कि सर कॉलेज बताने में शर्म आ रही है क्या। मेरा कॉलेज है एनआईटी त्रिची, मेरी ब्रांच थी electronics and communication engineering, ECE। Okay चल भाई साहब जल्दी से एक क्वेश्चन तू ये करके दिखा, जस्ट गिव ए फाइट, एक ट्राई कर, ठीक है। पिस्टन का मास भी दे दिया इस बार मैंने एम, ठीक, यहां हीटर लगा दिया, ये एक्सपेंड किया और ऊपर की तरफ एच गया, लिख लें यहां पर गैस एक्सपेंड, ठीक है, और ये स्प्रिंग था नेचुरल लेंथ, ठीक है, और स्प्रिंग कंप्रेस बाय, घबराना मत, just try it. Work energy theorem से बताओ कि यहां पर वर्क डन बाय गैस क्या होगा। Just try work done by gas, जल्दी से फटाक से।
करो। मैं एक चैलेंजिंग क्वेश्चन दे रहा हूं, JEE Advanced level का है। इस बार एमजी भी लगेगा बेटा। सुन, एमजी जो होगा ना वो मास पे लगेगा, गैस पे एमजी नहीं लगेगा। ये मैंने एजम्पशन में शुरू में ही बता दिया था कि एजम्पशन में गैस मॉलिक्यूल्स पर एमजी नहीं लगना है, लेकिन मास पे जरूर लगेगा। जस्ट ट्राई it. बहुत बढ़िया, अरे शाबाश, ट्वेंटी टू, 22 जिसका नाम है उसने शायद यहां पर आंसर भी दे दिया। 22, बहुत ही बढ़िया। शबनम ने भी शायद आंसर दे दिया है। अरे बहुत ही बढ़िया यार, तुम तो बहुत अच्छे लोग हो यार, आंसर दे दे रहे हो भाई। राशन वाला बाबा, <laughs> राशन वाला बाबा ने भी आंसर दे दिया। अरे यार बहुत ही बढ़िया, शाबाश बेटा, दिल खुश कर दिया तुमने। बस अब दिखा दिया, जितने लोगों ने आंसर यहाँ पे टाइप किए हैं, मजा आ गया भाई, सही बात बताए तो। इसका मतलब you are sincerely attending the class. बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बस यही चाहिए मेरे को। हाँ जल्दी से, बहुत ही बढ़िया। तू बोलेगा सर देखो हम लगाएंगे सर वर्क डन बाई किस किसने काम किया? सर एक तो काम किया गैस ने, सर एक काम किया ग्रेविटी ने, ठीक सर एक काम किया किसने? स्प्रिंग ने, सर बराबर चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। मैंने कहा ठीक है भाई साहब। अब sir work done by gas आप निकालना चाह रहे हो, अगर ये पिस्टन, क्योंकि इस पिस्टन का मास m है, ये ऊपर की तरफ h गया है, तो work done by gravity will be minus M G H, और work done by spring force होता है माइनस हाफ के एक्स फाइनल का स्क्वायर माइनस एक्स इनिशियल का स्क्वायर बराबर चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, क्योंकि होले होले काम हुआ है, यहां पे लिख लेना तो स्लोली स्लोली, वैसे स्लोली स्लोली ही काम यहां पर होता है, तो change in kinetic energy will be zero. इसका मतलब वर्क डन बाई गैस निकल के आ जाएगा M G H plus half K H square. बोलो भाई साहब। अरे यार सॉरी, एटमॉस्फेरिक प्रेशर बिल्कुल करेक्ट बात है, सॉरी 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 मैं खुद भूल गया भैया, एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर भी तो होगा यहां पर, बिल्कुल करेक्ट बात है। यहां पर एक लग रहा होगा एटमॉस्फेरिक प्रेशर बराबर चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, और, और, और एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वजह से जो फोर्स आएगा वो आ जाएगा P naught into A into H, क्योंकि एटमॉस्फेरिक प्रेशर यहां पे मान ले हवा है तो फोर्स लगेगा नीचे, इसका डिस्प्लेसमेंट है ऊपर, that is equal to zero, तो इसका मतलब यहां पे टर्म आ जाएगा, उस टर्म की वैल्यू होगी प्लस पी नॉट ए। बोलो क्लियर है? क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है? हमने संभाल लिया, बहुत ही बढ़िया बेटा संभाल लिया, समझ गया मैं पीपीटी बैच का है तू, ठीक। तो मुझे इतना बता, देख ये मत समझना कि इतने मुश्किल सवाल आएंगे, इतने मुश्किल सवाल आएंगे तो JEE Advanced में आएंगे, jee mains में तो नहीं आएंगे। मैंने आपको पहली, पहले ही बोला था, डे वन क्लास के स्टार्टिंग में ही बोला था कि बेटा मैं पढ़ाऊंगा JEE Advanced level का, ठीक है, लेकिन उसमें तेरे jee mains बी मेंस सब हो जाएंगे, तू बस मस्त तरीके से क्लास अटेंड करता रहे। तो हमारी बात, एक कैंसिल हो गया क्या?
हैं? ये कैंसिल कहां हुआ है? सही तो है, फोर्स इंटू एच, सही है, सही है, सही है, सही है, सही है, सही है। सर ये मुश्किल थोड़ी ना है बहुत। अगर तुझे, अगर तू सच में ये बोल रहा है ना कि ये मुश्किल नहीं है, तो इसका मतलब बाकी तेरा लेवल राइज कर चुका है। ठीक, किसी उस बच्चे से पूछ, ठीक है, जो thermodynamics क्लास भी अटेंड कर चुका है, उसको उसका एक देख समझ रहा हूं, उसके पेंट गिली हो जाती है देखते के साथ ही, भैया ये क्या बवाल है भाई, स्प्रिंग भी लगा दिया साला, हम तो कुछ और ढूंढ रहे थे, स्प्रिंग भी लगा दिया, ग्रेविटी भी लगा दिया, कैसे करेंगे इसको, हीटर पीटर भी लगा दिया। That means तेरा लेवल जो है धीरे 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 काफी हद तक राइज करता चला जा रहा है। बहुत अच्छी बात है, क्लियर है। चल अब मैं चलता हूं भाई साहब मेजोरिटी पे, मेजोरिटी मतलब thermodynamics पे। तो यहां से मुझे एक निष्कर्ष निकला कि sir work done by gas होता है इंटीग्रेशन ऑफ पी डीवी। वो तकलीफ वर्क डन बाय गैस के साथ हमने खेल लिया है। अब मैं बात करता हूं इंटरनल एनर्जी की। इंटरनल एनर्जी मतलब अब क्योंकि स्टार्टिंग में मैंने बोला था, अब ध्यान से सुनना, अब मैं प्योरली thermodynamics हो जा रहा हूं, वर्क एनर्जी थ्योरम को पीछे छोड़ देते हैं, अब प्योरली thermodynamics होके थोड़ा सा चैप्टर को आगे बढ़ाते हैं। अब मैं थोड़ा स्पीड करता हूं, स्पीड अप करता हूं, दस मिनट के बाद मैं आपको ब्रेक दूंगा, ठीक। दस मिनट तक काम काम की चीजें जो है वो अभी अपन देख लेते हैं और फिर उसके बाद खेलेंगे अपन लोग, ठीक। नो ब्रेक प्लीज। ब्रेक का मतलब ये नहीं है मैं चला जाऊंगा, ब्रेक का मतलब है मैं यहीं पे रहूंगा, मैं पढ़ाऊंगा नहीं, बस आप लोगों से बात करूंगा, मेरी तरफ से ब्रेक नहीं होगा, ठीक है। ब्रेक वो आपके लिए होगा। आ रही बात समझ? किसी को खाना खाना है, खाना और कुछ चाय वाय पीनी है तो वो आप देख लीजिएगा। No break, no break, no break. चल ठीक है, शुरू करता हूं मैं, ध्यान से सुन, ठीक, ध्यान से सुना मेरी एक एक बात। अब मैं रिजल्ट ओरिएंटेड हो जा रहा हूं क्योंकि सारा प्रूफ कराने का वक्त मेरे पास है नहीं, आपके पास भी नहीं है, ठीक। सपोज एक बॉक्स है, बॉक्स के अंदर गैस भरी हुई है, टेम्परेचर है, गैस के मॉलिक्यूल्स इधर उधर भाग रहे हैं, ठीक। तो उनके बीच का इंट्रैक्शन पोटेंशियल एनर्जी तो जीरो है, क्योंकि मैंने एजम्पशन ही बोल दिया था कि we neglected the any interaction between the gas molecule. इसका मतलब ये हुआ कि पोटेंशियल एनर्जी वाला टर्म तो हो गया जीरो, बचा केवल काइनेटिक एनर्जी वाला टर्म। जब उस काइनेटिक एनर्जी वाले टर्म को, जब वो काइनेटिक एनर्जी हम निकालते हैं तो मैक्सवेल इक्विपार्टीशन लॉ आप लोगों ने पढ़ा होगा फिजिक्स में भी केमिस्ट्री में भी, वहां से जब हम लोग इस चीज को सॉल्व करते हैं तो जो total energy of the gas, total energy of the डब्बा जो निकल के आई गैस पार्टिकल्स की, वो in the form of kinetic energy आती है, जिसका फॉर्मूला सॉल्व करके आता है एन एफ आर टी बटे दो। आप समझ में आ रही है? यू बराबर एन एफ आर टी बटे दो, जहां पर एफ होता है डिग्री ऑफ फ्रीडम। बात समझ में आ रही है? मैं सीधा फॉर्मूला बता रहा हूं क्योंकि इसका डेरिवेशन सच में काम का नहीं है। और अगर मैं तुमसे पूछूंगा कि यार यहां पर डेल्टा यू कितना होगा, तो नंबर ऑफ मोल चेंज नहीं हो रहे, एफ चेंज नहीं हो रहा, are is a constant, तो वो होता है N F R delta T बटे दो।
इसको याद रखने का तरीका है नफरत बटे दो। कभी जिंदगी में आज के बाद कभी नहीं भूलेगा। क्या? नफरत बटे दो। You is नफरत बटे दो या डेल्टा you is नफरत बटे दो। बात समझ में आई मैं क्या कहना चाह रहा हूं? जल्दी से बोलो, जल्दी से बोलो। सर इतना धीरे धीरे क्यों बोल रहे हो? धीरे धीरे इसलिए बोल रहा हूं कि ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये क्या है इसी को मैं बोल देता हूं यू को, sir this is internal energy, ठीक। तो डेल्टा यू क्या हो जाएगा sir? This is change in internal energy. Internal, ओ भाई क्या हो रहा है? चेंज इन इंटरनल एनर्जी। बात समझ में आ रही है? और बात आई सर डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होता है, डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होता है, इसके बारे में भी शायद आपने केमिस्ट्री में अच्छे से पढ़ा होगा। मैं यहां पर जल्दी से बता के निकल जाता हूं। डिग्री ऑफ फ्रीडम होता है कि एक मॉलिक्यूल कितने तरह से अपने पास एनर्जी रख सकता है। अगर मैं ऐसा बोलूं कि हमारे पास है मोनोएटॉमिक गैस, ठीक है, जैसे हीलियम होता है, जैसे वो जो इनर्ट गैसेस होती है, मोनोएटॉमिक होए, तो इसका मतलब उनकी जो डिग्री ऑफ फ्रीडम होती है वो तीन होती है। सपोज एक छोटा सा पॉइंट पार्ट मान के चलो, छोटा मोनोएटॉमिक मॉलिक्यूल्स है, या तो उसके पास एक्स में वेलोसिटी होगी या वाई में होगी या जेड में होगी, तो तीन तरीके से वो रख सकता है। और अगर मैं बात करता हूं सपोज डायाटोमिक है, ठीक, अगर सपोज एग्जांपल के तौर पे मैं ऐसा बोलूं कि डायटोमिक गैस है, तो आप लोगों को पता होगा डिग्री ऑफ फ्रीडम डायटोमिक कितनी होती है। तो बोलेगा सर सपोज डायटोमिक का मतलब है ये पेन है, एक मॉलिक्यूल यहां पर, एक मॉलिक्यूल यहां पर, जैसे H2 होता है, जैसे O2 होता है, ठीक, ये डायटोमिक की कैटेगरी में आ जाते हैं। तो डायटोमिक के केस में अगर मैं बोलूं एक मॉलिक्यूल यहां पर है, एक मॉलिक्यूल यहां पर है, या सॉरी ये डायटोमिक मॉलिक्यूल है, तो तू बोलेगा सर एक बार तो हो सकता है कि आप उसको इधर वेलोसिटी दे दो, एक बार इधर वेलोसिटी दे दो, एक बार ऊपर वेलोसिटी दे दो, तो तीन तो होती है इसकी ट्रांसलेशन वेलोसिटी, ठीक। और इसके साथ अगर तू ध्यान से दे, इसको तू ऐसे भी घुमा सकता है, इसको तू ऐसे भी घुमा सकता है, इसका मतलब दो होती है इसके पास रोटेशन वाली, तो कुल मिला के इसके पास जो डिग्री ऑफ फ्रीडम की वैल्यू होती है कितनी होती है, पांच होती है। बात समझ में आ रही है सर? क्या मैं 2.5 लाख के अंदर आ सकता हूं? बेटा मेहनत करेगा तो 2.5 लाख नहीं 2,500 के अंदर भी आ सकता है। क्लियर है? ओके। उसके बाद एक होता है ट्राई एटॉमिक, ट्राई एटॉमिक में तीन, दो तरह के मॉलिक्यूल्स होते हैं, एक होते हैं जो लीनियर होते हैं और एक होते हैं जो नॉन लीनियर होते हैं। मैं सीधा मुद्दे पे बात कर लेता हूं, लीनियर की कहानी बिल्कुल डायटोमिक जैसी ही होगी, इसका मतलब उसके लिए तू बोलेगा degree of freedom 5, non linear के लिए 3 और 3 कितनी हो जाएगी भाई साहब 6। प्लीज चेक इट, क्या मैंने डिग्री ऑफ फ्रीडम जो लिखी है वो वही लिखी है जो आप लोगों ने पढ़ी है? जल्दी से, मैं वाइब्रेशन वाली चेक, मैं वाइब्रेशन के बारे में बात कर ही नहीं रहा हूं, मैं ये बात ही नहीं कर रहा हूं कि अगर हाई टेम्परेचर पे क्या होगा, अगर ऐसा होगा क्वेश्चन वाला अपने आप देगा, मुझे उसकी टेंशन नहीं लेनी। जितना मैंने लिखा है क्या मैंने सही लिखा है? जल्दी से, लीनियर में 7, कौन सी भाई 7, जल्दी बोलो। मैं नॉर्मल टेम्परेचर के बारे में बात कर रहा हूं बेटा, हाई टेम्परेचर के बारे में बात नहीं कर रहा हूं। आप जो बोल रहे हो, ठीक है, आप जो यहां पर बोल देते हो वो हाई टेम्परेचर पे हम लोग 2 ऐड कर देते हैं, ठीक है। ट्राई में 7, क्यों भाई ट्राई में 7 कौन कौन सी बोलो जल्दी से, बोलो बोलो बोलो। मैं बात कर रहा हूं नॉर्मल टेम्परेचर पर, नॉर्मल टेम्परेचर पर वाइब्रेशन वाली मैं काउंट नहीं कर रहा हूं, नेग्लेक्टेड। आपने शायद वाइब्रेशन वाली पढ़ रखी होगी। ओके चलो ठीक है भाई साहब। हाँ अबे तुम 7 कह रहे हो, 7 होता है क्या ट्राई के लिए? है 7 कैसे होता है बोलो? अरे वाइब्रेशन में नेग्लेक्ट कर रहा हूं भाई, मैं वाइब्रेशन चक्कर में नहीं पढ़ रहा हूं, समझ मेरी बात को, मैं फिजिक्स पढ़ रहा हूं, केमिस्ट्री नहीं पढ़ रहा हूं। हाँ अगर वाइब्रेशन को नेग्लेक्ट किया तो जो ट्राइएटॉमिक है, तू ऐसा समझ, ये रहा ट्राइएटॉमिक, देख समझ, ठीक, कोई एक मॉलिक्यूल ट्राइएटॉमिक है तो इसका मतलब कितने तरह से वो अपने पास एनर्जी रख सकता है। ध्यान से देख, तू बोलेगा सर एक तो हो गया ये एक्स में वेलोसिटी, एक हो गया वाई में वेलोसिटी, एक हो गया जेड में वेलोसिटी, ठीक, तो 3 तो हो गई इसकी क्या आपकी ट्रांसलेशन वेलोसिटी, एक हो गया ऐसे रोटेशन, ठीक, एक हो गया ऐसे रोटेशन, ठीक, और एक हो गया ऐसे रोटेशन, तो 3 हो गया भाई साहब इसमें रोटेशनल वाला। खैर मुझे इस पर डिस्कशन नहीं करना है, मैं वाइब्रेशन को भाई साहब हटा रहा हूं। मैंने बोला कि भाई साहब ये आ गई डिग्री ऑफ फ्रीडम। अब तुझे जो सीधा फॉर्मूला याद रखना है, सबसे पहले याद रखना है सर यू बराबर होता है एन एफ आर टी बटे दो और डेल्टा यू बराबर होता है N F R delta T बटे दो, और वर्क डन बाई गैस जो होता है वो होता है इंटीग्रेशन ऑफ पी डी वी। यहां से एक बात समझ में आ रही है, ध्यान से देखना कि इंटरनल एनर्जी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है टेम्परेचर पर। अगर तू टेम्परेचर को बढ़ाएगा इसका मतलब इंटरनल एनर्जी बढ़ेगी, इसका मतलब delta U will be positive.
क्या नोट करना है अभी थोड़ी देर के बाद बताऊंगा मैं, ठीक। नोट ये करना है जो मैं यहां पे लिखा रहा हूं। और अगर तू टेम्परेचर को घटाएगा तो इंटरनल एनर्जी घटेगी और delta U will be negative. अगर तू वॉल्यूम को बढ़ाएगा तो work done by gas is positive, और अगर तू वॉल्यूम को घटाएगा तो work done by gas is negative. ये है पूरा निचोड़ thermodynamics का जो तेरे सामने लिखा हुआ है। बात समझ में आ रही है? ये तुझे नहीं भूलना है। अगर तुझे ये याद है तो सवालों के साथ तू खेल सकता है, ठीक। डेढ़ घंटा हो, ढाई घंटा हो गया, मैं समझ रहा हूं, तू सवालों के साथ खेल सकता है। जितना तू सवालों के साथ खेलेगा उतना मजा आएगा। बोलो क्या बात समझ में आ रही है, मैं क्या कहना चाह रहा हूं? जल्दी से बोलो फटाक से। यू क्या है? अबे सो रहा था क्या? और यू क्या है? थोड़ी देर पहले बोला था यू क्या है। यू क्या है? U is internal energy. तो जल्दी से एक काम करो, खोपचा बनाओ फटाक से, ठीक है। ये सारी चीजें नोट करो जल्दी से, ब्रेक का वक्त नहीं है बेटा, अभी बहुत सेंसिटिव पॉइंट चल रहा है, जल्दी से लिख, खत्म हो गया लग रहा है, जल्दी से फटाक से लिखो जल्दी। प्लानिंग के हिसाब से मेरे को लग रहा है अभी अपन आधा घंटा पीछे चल रहे हैं जो सोचा था। जल्दी लिखो, लिखो इंटरनल एनर्जी। अबे देख सर ये पॉजिटिव क्यों है, क्या कर रहा है तू, है पॉजिटिव क्यों है ये पूछेगा तू, है यू बढ़ रहा है तो डेल्टा यू पॉजिटिव। कोई चीज अगर बढ़ती है ना, कोई चीज अगर बढ़ती है, ठीक है, तो कोई चीज अगर बढ़ती है तो जाहिर सी बात है उसमें चेंज पॉजिटिव आता है। कोई चीज अगर घटती है तो उसमें चेंज जो आता है वो क्या आता है, नेगेटिव आता है। एक काम कर, जो पॉइंट मैं लिखा रहा हूं वो लिखो जल्दी से, लिखो internal energy, internal energy only and only, love from P thirty one M B, बहुत बढ़िया बेटा। Internal energy only and only, लिखो जल्दी से, internal energy only and only temperature पर डिपेंड करती है। लिखो जल्दी से। सर आप भूत की कहानी बता दो। अबे भूत की कहानी सुनाऊं, जल्दी आओ, भूत की कहानी चाहिए तुझे। और निशांत कुमार कह रहा ब्रेक दे दो, गुस्से वाली इमेजी। क्यों बे, क्या कर लेगा गुस्सा करेगा तो, हैं? ब्रेक दे दो, हक ब्रेक चाहिए तुझे। मास्टर बोल रहा है, मास्टर तो नहीं बोल रहा है ब्रेक के लिए, तू बोल रहा है। लिख जल्दी, पहले काम की बात लिख, उसके बाद ब्रेक मिलेगा। लिख, internal energy only and only depends on, internal energy only and only depends on temperature. बेटा खोपचे की बात लिखा रहा हूं, लिख ले, बता रहा हूं मैं, बहुत काम देगा। Internal energy only and only depends on temperature. दूसरा पॉइंट लिख, दूसरा पॉइंट लिख, Change in internal energy, change in internal energy only depends on change in temperature, means initial and final temperature. समझना मेरी बात, क्या बोला? Means initial and final temperature. समझ में आ रही है बात? अब सारा खेल तेरा thermodynamics का जो है वो तेरा अब इन्हीं के साथ तेरे को खेलना है, डेल्टा यू के साथ, वर्क डन बाई के साथ, और इसी के साथ एक टर्म और है जिसका नाम है हीट। तो मुझे एक बात बताओ, अगर तुम्हें सच में आवश्यकता है ब्रेक की तो अपन 10 मिनट का ब्रेक ले सकते हैं, 10 मिनट का ब्रेक अपन ले सकते हैं, ठीक। लेकिन क्लास चलती रहेगी, मैं पढ़ाऊंगा नहीं, बस आप लोगों से बात करता रहूंगा, मैं ये कर सकता हूं। No break, no break, no break, no break. हाँ बोलो, चलो ठीक है, 10 मिनट का ब्रेक आप लोगों के लिए, मास्टर के लिए नहीं, मेरे लिए नहीं है, आप लोगों के लिए 10 मिनट का ब्रेक है, ठीक। 10 मिनट के बाद ठीक आप लोग जो है आठ बज के थर्टी थ्री हो रही है, एट फोर्टी थ्री पे हम लोग स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। इस रिगार्डिंग अभी तक किसी बच्चे को कोई भी डाउट पूछना हो, कुछ भी पूछना हो, वो यहां पे टाइप कर दे। thermodynamics में नहीं, तू चाहे तो पूरी फिजिक्स में कहीं से ही पूछ सकता है, ठीक है। Are you from Gujarat? नहीं बेटा, मैं यूपी से हूं, गुजरात से नहीं हूं, यूपी उत्तराखंड साइड। और सब पीबी ग्राफ में टेम्परेचर कभी कांस्टेंट नहीं हो सकता क्या? बिल्कुल हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, देखेंगे ना अभी, अभी प्रोसेस तो पड़ी नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट सर, आपकी क्रश के बारे में, टाइम का फंक्शन है, crush is a function of time. और सर आप हैदराबाद से हो? नहीं, मैं हैदराबाद से नहीं हूं। हाँ पूछना पूछना पूछना। सर आप मिर्जापुर आए हो क्या? नहीं भाई, वहाँ कालीन भैया रहते हैं, मुन्ना भैया भी रहते हैं, डर लगता है वहां जाने से। कह रहा होगा सर आओ मिर्जापुर बताते हैं फिर। है एक मिनट रुकना, तू ब्रेक है तो मैं भी जरा गर्म पानी का इलाज कर लेता हूँ थोड़ा सा। इसको गर्म पानी दे देना, जबरदस्त गर्म, जबरदस्त गर्म, इतना गर्म कि गला छिल जाए। हाँ भाई साहब अगला सही निराश्रित कोलिजन। अबे भाई निकल गया भाई। व्हाट इज नफरत? अबे नफरत कुछ नहीं होती है, सब कुछ प्यार ही प्यार होता है। अबे यार इतनी जल्दी कैसे मैसेज पढ़ू मैं? है?
जीरोथ लो, अच्छा हाँ ये बात किसने लिखी कि जो है जीरोथ लो। जीरोथ लो का मतलब कुछ नहीं यार, जीरोथ लो का मतलब ये है कि अगर एक बॉडी छुअन छुआई कर रही है दूसरी बॉडी के साथ, ठीक है, और छुअन छुआई के बाद दोनों तृप्त हो गए, that means दोनों का टेम्परेचर सेम हो गया है, ठीक। अगर दूसरी बॉडी तीसरी बॉडी के साथ छुअन छुआई कर रही है, मतलब they are in thermal contact to each other, अगर टेक्निकल लाइन में बोले तो अपन बोलेंगे कि दोनों का टेम्परेचर सेम हो जाएगा। ये जीरोथ लॉ है, सबको आता है यार, मैं इसको बढ़ा के मैं इसको टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता, समझना मेरी बात तू। हाँ, the love from PPT batch, PPT batch से मैं भी बहुत प्यार करता हूँ, बहुत बहुत, इतना तुम्हें पता भी नहीं है, वरना अगर मेरी थोड़ी सी हेल्थ भी डाउन होती है ना तो मैं अच्छा खासा ब्रेक ले लेता हूँ आपके लिए। आपके बैच में मैं नहीं ले पाया मेंटली, क्योंकि because I care for you all. और बोलो अगला, सर ड्रिफ्ट वेलोसिटी कहाँ काम आती है? बेटा फॉर्मूले में काम आती है, I equal to we ना याद कर ले बस, जहां we drift velocity होती है। सेकेंड लो लास्ट में पढ़ेंगे बेटा, JEE Advanced में है नहीं, jee mains में बस मर्ज हल्ला सा है थोड़ा बहुत। उसके बाद है, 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 है। सब वाई नहीं, निकल गया निकल गया निकल गया निकल गया। और क्या कह रहे हो सर, कौन सा चैप्टर सबसे हार्डेस्ट है फिजिक्स में? मेरे हिसाब से तो कोई भी नहीं है, ठीक है, मेरे हिसाब से तो कोई भी नहीं है। जो बच्चे मुझसे रेगुलरली पढ़ते हैं आप उनसे पूछो तो वो यही बात बोलेंगे, उनको वही चैप्टर हार्ड लगता है जो किसी कारणवश मैं उनको नहीं पढ़ा पाता हूँ, बाकी सब आसान लगता है। बशर्ते मुझे पढ़ाने का पूरा स्पेस मिले, मेंटल स्पेस भी मिले और टाइम का स्पेस भी मिले, ठीक है। कभी कभी ऐसा होता है कि यार एक लेक्चर है जिसकी वेटेज है पंद्रह लेक्चर और उसको ख़त्म कराना होता है पाँच लेक्चर में, तो ऑब्वियसली यार मैं तो पढ़ा दूँ लेकिन बच्चा डाइजेस्ट नहीं कर पाता है, तो इसलिए कभी कभी उन्नीस बीस हो जाती है। How to strong mechanics formula बिल्कुल मत रटो, जो जो आपके सर बोले वैसे वैसे फॉलो करते चले जाओ। सब बेसिक से ही पढ़ाना, बेसिक से ही पढ़ा रहा हूँ बेटा। सब पीपीटी वालों कुछ बोल दो, मैं मजे लो बैठ के। और सर आपकी कितनी रैंक आई थी? बेटा मेरी रैंक ठीक ठाक आई थी, इतनी आगे थी कि मैंने एनआईटी त्रिची का ईसी ऑप्शन भरा था फर्स्ट ऑप्शन, और इत्तेफाक से साला वही मिल गया था। हमारे टाइम पे JEE Advanced और jee mains की काउंसलिंग अलग अलग होती थी। उसके बाद सब बायोसेवर्ट्स लो, बेटा बायोसेवर्ट्स लो किसी छोटे से टुकड़े की वजह से मैग्नेटिक फील्ड निकालने के काम आता है, मैग्नेटिक फील्ड में आप पढ़िएगा उसको। हम्म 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 एक्सोथर्मिक रिएक्शन, केमिस्ट्री की कई चीजें पूछ रहा है भाई। एक होती थी एक्सोथर्मिक, एक होती थी एंडोथर्मिक, केमिस्ट्री में पढ़ते थे ना, है ना। हाँ, एक्सोथर्मिक रिएक्शन जिससे हीट निकलती थी, एंडोथर्मिक रिएक्शन जिसमें हीट एब्जॉर्ब होती थी, या जिस रिएक्शन को कराने के लिए हमें बाहर से हीट देनी पड़ती थी। याद है केमिस्ट्री इतनी भी याद है। सीपीसीबी क्या होता है बेटा, उसके लिए वेट कर पंद्रह बीस मिनट में वहीं पहुंचेंगे। आरसी सर्किट, आरसी सर्किट के बेटा फॉर्मूले याद कर लेना, रिजल्ट याद कर लेना बस, Q as a function of time याद कर लेना वहां पे, बस खत्म। बाकी चीजें उसको डिफरेंशिएट करेगा तो सब आ जाएगा, क्यू को डिफरेंशिएट करेगा तो करंट आ जाएगा, ठीक है। करंट एक बार आ गया तो दुनिया भर की सारी चीजें तू फोड़ सकता है। आरसी सर्किट ज्यादा सवाल भी नहीं आए, सात आठ सवाल आए पिछले कुछ सालों में। हो गया सर आपका विक्स का कितना खर्चा है? बस गुजारा हो जाता है बेटा। <laughs> विक्स का क्या करूँ यार, ठीक है। आप लोगों का जब एक बार ये सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा तो मैं लंबी छुट्टी लूंगा एक दस पंद्रह दिन के सुकून से, तब मैं अपने गले को ठीक करूंगा। अभी मेरे जितने ऑफलाइन वाले बच्चे हैं वो जानते हैं कि अभी मेरा गला ठीक है नहीं, तो इसलिए विक्स हाँ खा गए। ऑल तो मेरी क्लास आज थी नहीं, मैं सही बात बोलूँ तो कल सडनली कल रात मुझे मैसेज मिला कि किसी कारणवश आज की manzil का स्लॉट खाली था तो लेनी थी क्लास, तो कि मैंने सडनली फिर रात को क्लास लगा दी। मैंने कहा आपका ये स्पेस खाली नहीं जाना चाहिए, जब manzil सीरीज स्टार्ट हुई है तो चलती रहनी चाहिए। तब वॉइस रेस्ट ले लो थोड़ा सा, हाँ यार लेंगे थोड़ा सा। हम्म सेवेंटी फाइव परसेंट क्राइटेरिया, भैया मत पढ़ इस चक्कर में, बिल्कुल मत पढ़, ठीक है। मैं बोलूंगा भी चुपचाप पढ़ाई करते रहो, बाद में देखना, ठीक है। There are so many colleges जहाँ पे सेवेंटी फाइव परसेंट क्राइटेरिया नहीं है, बहुत अच्छे कॉलेज है, प्लेसमेंट भी उनका बहुत अच्छा है। लव फ्रॉम अमेरिका, हाँ भाई अमेरिका से प्यार भेज रहा है, हाँ यार बहुत ही बढ़िया यार, है अमेरिकन का भी भेज दे इसी बात पे, है? <laughs> है यू चालाक ब्रो, है? हम्म और यार इतने सारे मैं पढ़ नहीं पा रहा हूँ यार ये चीज। हाँ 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 लॉजिक गेट, हाँ बेटा लॉजिक गेट जरूर पढ़ के जाना, सवाल आता रहता है, उससे सवाल आता रहता है। और क्या बोले तो jee mains में डेढ़ सौ लाना इजी होगा क्या बेटा? तमीज से पढ़ो तो दो सौ लाना भी बहुत आसान है। देख मैं पहले जिन बच्चों को पढ़ाता था वो मैक्सिमम पढ़ने वाले हुआ करते थे क्लास में, तो वहाँ कोई बड़ी बात नहीं थी, कोई डेढ़ सौ ले आए, कोई दो सौ ले आए, कोई दो सौ बीस ले आए, ठीक है ना। मेरी पिछले आठ नौ साल की जो लाइफ रही है टीचिंग लाइफ, वो ऐसी रही है कि मैंने हर तरह के बच्चों को पढ़ाया है। मैंने उसको भी पढ़ाया है जो दस हज़ार रैंक लेके आता है, मैंने उसको भी पढ़ाया है जो हज़ार लेके आता है, मैंने उसको भी पढ़ाया है जो सौ के अंदर रैंक लेके आता है ऑल इंडिया।
और ऐसे भी पढ़ाया जो एक लाख लेके आता साला पढ़ता नहीं था। <laughs> टाइम हो रहा है क्या? Sir you are more than my expectation. नहीं बेटा, ऐसा नहीं सोचते हैं पागल, इस तरह कभी सोच नहीं रखना है, ठीक है। ऐसा करोगे तो you will be like spammers. जैसे शुरू में एक बहुत अच्छे बच्चे ने बात बोली थी कि हमें तो पढ़ने से मतलब है, आप पढ़ो बस खत्म, कोई भी पढ़ाए पढ़ो बस आप। जब आपने pw पे भरोसा किया है और भरोसा करके आप लोग यहाँ पे टिके हुए हो, तो ये बात क्यों नहीं मान लेता कि अगर pw system पे तूने भरोसा किया है और सिस्टम भी तेरी इतनी केयर कर रहा है, तो तू ये बात क्यों नहीं मान लेता कि इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे ऐसे ही थोड़ी ना किसी टीचर को भेज दिया जाएगा कि जाओ पढ़ा दो, ठीक। तू, तू खुद समझ, थोड़ी देर के लिए तू मान ले, ठीक है, थोड़ी देर के लिए तू मान ले कि भाई तू सपोज, अ, pw के मैनेजमेंट पार्ट में है, तूने बहुत मेहनत से इस सिस्टम को यहां तक लाके खड़ा किया है और अब सपोज एक क्लास लेनी है, तो क्या ऐसे ही तू किसी को भी भेज देगा क्या? नहीं भेजेगा ना। इसलिए मैं बोल रहा हूं कि यहां पर आके जितने भी सर लोग आपको पढ़ाते हैं बेटा, वो सब सारे लोग जितने लोग हैं सब मेहनती तो हैं ही, लेकिन सब बहुत वेल क्वालिफाइड और बहुत अच्छे हैं। बात समझ में आ रही है? सब लोग, सब लोग। वो बात सही है कि आप जिन सर से ज्यादा पढ़ते हो तो उनसे थोड़ा सा इमोशनल कनेक्ट हमारा जुड़ जाता है, ये बात सच है, ठीक। तो लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो ही सारी चीजें एक ही सर पढ़ा पाए, ये भी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि सर के पास और भी अपना लोड होता है। तो ये बात तो समझनी पड़ेगी कि तेरा काम पढ़ने का है, चाहे कोई भी सर पढ़ाए। मुझे इग्नोर कर रहे हैं सर, अबे नहीं बेटा इग्नोर नहीं कर रहा यार। हम्म, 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 स्टार्ट। हम्म, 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 हम्म। सर आपके कॉलेज की कहानी सुनाएंगे? हमारी कॉलेज की कहानी, मोहब्बत की कहानी है, दोस्ती की कहानी, फ्रेंडशिप की कहानी, रैगिंग की कहानी, ठीक है, सब कुछ हर जगह कहानी कहानी है। हम्म, बहुत ही बढ़िया। सेमीकंडक्टर पढ़ा दो। सेमीकंडक्टर बेटा राजमन सर ने सेशन ले लिया है, आप वहां से एक बार जरूर पढ़ें, ठीक है। manzil सीरीज का पहला जो था वो सेमीकंडक्टर ही था, तो आप जरूर वो लेक्चर जरूर देखें, राजमन सर ने पढ़ाया था, और वहां से अपना जो भी आपके डाउट्स हैं वो क्लियर करें, ठीक है। एसी सर्किट बता दो, एसी सर्किट का भी सीरीज आएगा, टेंशन ना ले, जरूर आएगा, वेट फॉर that. आप इग्नोर कर रहे हो, अरे भाई नहीं इग्नोर कर रहा हूं भाई, एक बंदे ने बहुत बहुत सारे मैसेज इस तरह करके भेजे हैं कि सर आप मुझे इग्नोर कर, नहीं कर रहा हूं, मेरे सामने बहुत सारे मैसेज गुजर रहे हैं। सर राजमन सर कैसे हैं? बहुत अच्छे सर हैं बेटा, बहुत शानदार सर हैं।
बहुत शानदार सर है, जितनी उनकी तारीफ कम करूं उतनी कम है। सबसे बड़ी बात, सबसे अच्छी बात जो मुझे उनकी लगती है, मैंने पहले भी बोला था, एक तो है उनका पेशेंस लेवल, ठीक है, वो लोग आप लोगों को झेल जाते हैं अच्छे से, ये बहुत बड़ी बात है। दूसरा जो है वो आपकी बहुत ज़्यादा केयर करते हैं, बच्चों की बहुत केयर करते हैं। तीसरा जो अपार्ट फ्रॉम स्टडीज़ है वो ये है कि उनका सेंस ऑफ ह्यूमर बहुत ही ज़बरदस्त है। सर एनआईटी त्रिची कैसा है? बहुत शानदार कॉलेज है बेटा, टॉप एनआईटीज़ में आता है, इनफैक्ट बहुत सारे आईआईटी से भी अच्छा है। त्रिची, सूरतकल, वारंगल तीनों कॉलेज बहुत अच्छे हैं, टॉप के हैं, नए आईआईटी से अच्छे हैं, आप चाहो तो उनको ब्लाइंडली उठा सकते हो। C S I T branch, C S E C branch मिले तो बिल्कुल उठा लीजिएगा। <laughs> सर आपका पूरा नाम क्या है? मेरा पूरा नाम सलीम अहमद है। अब नाम तो बताया ही नहीं मैंने आज हमने पूरे लेक्चर में यार, नाम नहीं बताया, बाकी सब हो गया है। कॉलेज फीस नहीं पता मेरे भाई, कॉलेज फीस का। सर इसके बाद रोटेशन ले लीजिएगा, मैनेजमेंट का डिसीजन है मेरे दोस्त। हो गया टाइम, हो गया नहीं हो गया है? पढ़ना स्टार्ट करें फिर? हाँ भाई एक बात और है बेटा, ठीक है, ये बात तो सही है कि तुम्हें शायद समझ में आ रहा हो, लेकिन सारी चीज जब लेक्चर समाप्त हो जाएगा तो एक बार ओवरव्यू जरूर आप लीजिएगा, जरूर पूरे लेक्चर का अच्छे से, ठीक है, पूरे लेक्चर अच्छे से रिवाइज कीजिएगा। और अगर आपको समझ में आ जाए, चीजें समझ में आई, आपको सच में लगाओ कि भाई साहब चार घंटा पांच घंटे का लेक्चर बहुत शानदार गया, आपको चीजें समझ में आ गई हैं, तो वहां पे कमेंट करना मत भूलिएगा, ताकि मैं, मुझे एक आइडिया लग जाए कि आप लोगों का बेसिकली लेवल क्या है, क्योंकि बीच बीच में मैं कभी वर्क नहीं थ्योरम उछेड़ देता हूँ उसमें, ठीक है, वो तो मैं थोड़ा कंट्रोल में हूँ ना, अभी तक रोटेशन भी ऐड कर दिया होता है इसमें, ठीक है, सेंटोमास भी ऐड कर दिया होता है इसमें, क्योंकि हम लोग कोटा में ऐसे ही खेलते हैं, ठीक है, हम लोग ऐसे नहीं कि भाई साहब केवल एक पीपीटी बना ली और पीपीटी के हिसाब से चले या एक रास्ते पे चले, ऐसा नहीं है। फिजिक्स का मजा तब है जब तू उसमें चीजें मिक्स करें, ठीक है, चीजें मिक्स करो, मैकेनिक्स आ गई है तो पूरी मैकेनिक्स घुसेड़ दो उसके अंदर तू, तब मजा आता है सवालों के साथ खेलने का। तो हम लोग तो वो तो यहाँ पे मैं बहुत कंट्रोल वे में पढ़ा रहा हूँ कि मुझे इधर की बात नहीं करनी, उधर की बात नहीं करनी, कम की बात की बात, काम काम की बात करनी है, ठीक है। ये थोड़ा सा मैं, क्योंकि मुझे नहीं पता कि आप में से कितने लोग कितने सिंसियर हैं, कितने लोग पहले कितना अच्छे से पढ़े हुए थे। किशन लाहा सर नहीं बेटा, इग्नोर बिल्कुल नहीं कर रहा हूं। चलो मेरे हिसाब से अपने क्वेश्चन स्टार्ट करता हूं। तो कायदे में तुम्हें एक काम करना है, पहली चीज तो मेरे भाई ये याद रखनी है, दूसरी चीज तुम्हें ये याद रखनी है, और फिर तुम्हें ये याद रखना है। क्लियर है? और अगर ये चीज समझ में आ गई है तो अब चलते हैं खेला खाली। आ जाओ भैया क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। मैं एक क्वेश्चन से बस ये जानना चाहता हूं कि क्या आप लोग इस चीज को अप्लाई कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं। मैंने बोला पी, ये बोला बी, और यहां पर सपोज एक बना दिया रेक्टेंगल, ये है ए, ये है बी, ये है सी, ये है डी।
दिख रहा है क्या? और एरो बना दिया मेरे भाई मैंने ऐसे ए बी सी डी। अब मैं एक एक चीज जानना चाहता हूं, सब लोग टाइपिंग पे लेके स्टार्ट करो, ए से लेके बी तक जल्दी से बताओ क्या कहानी है। ए से लेके बी तक वर्क डन बाई गैस के बारे में क्या कहना है, जल्दी से टाइप it. बातें बंद पढ़ाई शुरू, दस मिनट हो चुके हैं, बातें बंद पढ़ाई शुरू, बातें बंद पढ़ाई शुरू। ए से लेके बी तक वॉल्यूम क्या हो रहा है सर? बढ़ रहा है। वॉल्यूम बढ़ रहा है तो क्या होगा? वर्क डन बाई गैस क्या होगा सर? पॉजिटिव होगा। खत्म कहानी। ओके ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद सर ए से लेके बी वॉल्यूम तो बढ़ रहा है और देख वॉल्यूम बढ़ रहा है, प्रेशर कांस्टेंट है, पीवी इक्वल टू एनआरटी भी लिख, ठीक सर। वॉल्यूम क्या है सर? बढ़ रहा है और प्रेशर कांस्टेंट है, इसका मतलब टेम्परेचर भी बढ़ेगा और टेम्परेचर बढ़ेगा तो मेरे दोस्त डेल्टा यू भी पॉजिटिव हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? क्लियर है? बहुत ही बढ़िया। तो अगर ये चीज समझ में आई तो जल्दी से बता बी से लेके सी क्या होगा। अरे, नीचे बक, नीचे बक, नीचे बक, नहीं, हम्म, नीचे जाओ। ये कहा है, टाइमर नहीं चाहिए, जा ना, अरे यार जा, हाँ जा, क्या गया, गया, एक जाए तो दूसरा आए। हाँ ठीक, मैं बात करना चाह रहा हूं बी से लेके सी तक, मैं बात करना चाह रहा हूं सी से लेके डी तक, मैं बात करना चाह रहा हूं डी से लेके ए तक। प्लीज फिल करो जल्दी से, पता करो कि कौन पॉजिटिव कौन नेगेटिव, एक एक करके बात करते हैं। चलो सब लोग टाइप करना है सब लोगों को। बी से लेकर सी तक work done by gas zero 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 zero, शाबाश, बहुत ही बढ़िया। आगे बढ़ते हैं, बी से लेकर सी तक सब वॉल्यूम कांस्टेंट है, प्रेशर बढ़ रहा है, प्रेशर बढ़ रहा है, वॉल्यूम कांस्टेंट है। देख प्रेशर वॉल्यूम कांस्टेंट है, प्रेशर बढ़ रहा है, इसका मतलब टेम्परेचर बढ़ेगा और टेम्परेचर बढ़ेगा तो delta U will be positive, correct. Next आगे सर सी से लेकर डी तक के बारे में बताओ। सी से लेकर डी तक सब वॉल्यूम क्या हो रहा है? कम हो रहा है, इसका मतलब ये नेगेटिव। और सर सी से लेकर डी तक वॉल्यूम तो कम हो रहा है, प्रेशर कांस्टेंट है, टेम्परेचर घटेगा, इसका मतलब ये भी नेगेटिव। शाबाश, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। सी से डी नेगेटिव अमीषा, बहुत ही बढ़िया अमीषा। उसके बाद डी से लेकर ए तक सर वॉल्यूम कांस्टेंट है, इसका मतलब work done by gas is zero, और डी से लेकर ए तक प्रेशर कम हो रहा है, वॉल्यूम कांस्टेंट, प्रेशर का मतलब टेम्परेचर कांस्टेंट, मतलब डेल्टा नेगेटिव। खत्म कहानी। बोल हाँ या ना। कितने लोगों का पूरा का पूरा सही था? जितने लोगों का पूरा सही था please give a heart sign, जल्दी से, फटाक से, जल्दी। दिखा, all match, all match, all correct, शाबाश, बहुत ही बढ़िया। अगला चल इसी बात पे यह भी करके देखा, मैं बोलूं यहां पर पी और मैं बोलूं भैया ये एक ऐसा, एक ऐसा, एक ऐसा वॉल्यूम के साथ, ए बी सी, ऐसा ऐसा ऐसा, खेल सवाल के साथ जितना खेल सकता है तू। ए से बी, बी से सी, सी से ए, आ जाओ खेलते हैं।
work done by gas और डेल्टा यू, मुझे बस इन्हीं की प्रैक्टिस करानी है भाई तुझे। सबसे पहले ये कर लिया तो समझ लो JEE Advanced के 50% और jee mains के 50% क्वेश्चन हो गए। शुरू हो जाओ भाई साहब, बोलो ए से लेके B work done by gas क्या होगा? पॉजिटिव, शाबाश, बहुत ही बढ़िया। आगे बढ़ो, delta U, sir pressure is constant, volume बढ़ रहा है, लिख ले पहले पीवी बराबर एनआरटी, ठीक है, पीवी बराबर एनआरटी अगर तू लिख लेगा तो तू बोलेगा सर प्रेशर इज कांस्टेंट और वॉल्यूम जो है वो तुम्हारा बढ़ रहा है, ठीक है, तो टेम्परेचर बढ़ेगा, इसका मतलब delta U positive. Clear sir? सही है, बहुत ही बढ़िया, सही है। चल बी से लेकर सी के बारे में बात कर, बी से लेकर सी तक बोलो वॉल्यूम के बारे में क्या कहना है? बी से लेकर सी वॉल्यूम जीरो, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। राहुल कुमार, अंजू, कार्तिक, अरे बहुत ही शाबाश। तू बोलेगा कि सर वॉल्यूम यहाँ पे क्या हो गया है, कांस्टेंट, तो work done by gas is zero. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रेशर क्या होता जा रहा है? सब प्रेशर बढ़ता जा रहा है, वॉल्यूम क्या है तेरा कांस्टेंट है, टेम्परेचर बढ़ेगा तो डेल्टा यू इज पॉजिटिव। ठीक, मजा तो सी से ए में आए। सर सी से लेके ए तक क्या हो रहा है, ध्यान से देख, सब वॉल्यूम तो कम हो रहा है तो work done by gas is negative. मुझे डेल्टा यू के बारे में बताओ तुम, सी से लेके ए तक, अब आए मजा, अब आए मजा, जल्दी से बोलो, जल्दी। हाँ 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 हाँ, है जीरो। सोचो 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 सोचो, डेल्टा यू क्या होगा सी से लेके? नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं करो, नहीं ऐसा नहीं करो, ऐसा नहीं करो। कद्दू है, कद्दू नहीं है भाई, आंसर निकाल, सोच, सी से लेके ए। ओहो बहुत ही बढ़िया, इंप्रेशन, प्रभास, इन लोगों ने आंसर देना स्टार्ट कर दिया है, ऋषि ने आंसर देना शुरू कर दिया है, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। एस नवीन ने भी आंसर दे दिया है, बिल्कुल करेक्ट। और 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 कॉन्स्टेंट, स्तुति गौर, स्तुति बेटा गलत आंसर है, कॉन्स्टेंट तो नहीं होगा, ठीक है भैया, सही आंसर है नेगेटिव होगा। देख सुन, नेगेटिव क्यों होगा? क्योंकि हथियार नंबर एक खोपचे में लिखाया था, पीवी का प्रोडक्ट अगर कम हो जाएगा तो टेम्परेचर भी कम हो जाएगा। तो मैं यहां बोल सकता हूं सर यहां प्रेशर भी ज्यादा है और यहां वॉल्यूम भी ज्यादा है, यहां प्रेशर भी कम है, यहां वॉल्यूम भी कम है। ए पर प्रेशर भी कम हो गया, वॉल्यूम भी कम हो गया, तो पीवी का प्रोडक्ट भी कम हो गया, तो पीवी का प्रोडक्ट कम हो गया तो टेम्परेचर भी कम हो गया, और टेम्परेचर कम हो गया तो यू कम हो गया, और यू कम हो गया तो डेल्टा यू जीरो हो गया।
Clear है? जिन लोगों के आंसर मैच कर गए हो वो जल्दी से यहां पर हार्ट का साइन दे दो ताकि मैं समझ जाऊं कि तुम अब खेलना सीख गए हो। जल्दी से, हाँ, हार्ट का साइन अगर तुम इसके साथ खेलना सीख गए। देख सवाल की कोई लिमिट नहीं है, मेरे पास वक्त होता तो मैं खूब सवाल कराता तुमको, ठीक है, लेकिन I hope you understand किस तरीके से गेम यहाँ पे खेला जाता है। एक काम कर, एक क्वेश्चन और कर दे इसी बात पे। मैंने इस बार इधर पी और इधर टी दे दिया, मैं देखता हूं आज का लेक्चर सिंसियरली तू कितना अटेंड कर रहा है। ये ले, एरो ऐसा बना दिया इस बार, ए बी सी। अब आएगा मजा, आजा भाई साहब, ए से लेके बी तक के बारे में वर्क डन बाई गैस और डेल्टा यू। मेरे पास सिर्फ बोर्ड के ही नोट्स हैं, कोई बात नहीं बेटा, अभी तो पढ़, जो पढ़ रहा हूं मैं तेरे को मेंस और Advanced लेवल का पढ़ा रहा हूं। जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो। है क्या मैं ऐसा बोल दूं कि सर यहां से ये इससे पास कर रहा है तो इसका मतलब ये हम पढ़ चुके हैं, यहां पर इसका वॉल्यूम हो जाएगा तेरा कांस्टेंट। सर अगर PT graph passing through origin होता है तो y बराबर mx की लाइन हो जाएगी और वॉल्यूम कांस्टेंट हो जाएगा। वॉल्यूम अगर कांस्टेंट हो गया तो ना बढ़ रहा है ना घट रहा है, तो work done by gas is zero. लेकिन जैसे जैसे आगे जा रहा है टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है, टेम्परेचर बढ़ेगा तो यू बढ़ेगा और यू बढ़ेगा तो delta U will be positive. ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है। आगे मैंने कहा आगे अगर मैं बी से लेकर सी तक बात करूं, सब लोग ट्राई करो, बी से लेकर सी क्या होगा, सब लोग ट्राई करो। अब तू समझ रहा है क्यों मैंने कहां से लेक्चर स्टार्ट किया था, समझ रहा होगा तू, उसकी कीमत समझ रहा होगा, ठीक है ना। हाँ बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। बोल जल्दी से, क्या बोलेगा तू? बोलेगा सर देखो, सर देखो, सर देखो, सर बी से लेके सी तक जो है ना टेम्परेचर कांस्टेंट है, ना टेम्परेचर बढ़ रहा है ना टेम्परेचर घट रहा है, तो डेल्टा यू तो जीरो हो जाएगा, क्योंकि यहां से लेके यहां तक टेम्परेचर क्या है, कांस्टेंट है। सर टेम्परेचर कैसे कांस्टेंट है? मैंने कहा देख ना, ये देख टेम्परेचर कांस्टेंट है, ठीक। अच्छा तो लिखना एक बार पीबी बराबर एनआरटी, तू चेक करके देख, टेम्परेचर तेरा कांस्टेंट है, प्रेशर तेरा कम हो रहा है, प्रेशर अगर तेरा कम हो रहा है तो जाहिर सी बात है प्रेशर कम होना, टेम्परेचर कांस्टेंट का मतलब वॉल्यूम बढ़ना, और वॉल्यूम बढ़ेगा तो work done by gas is positive. बहुत ही बढ़िया। उसी के बाद अगर ये चीज समझ में आ गई तो सी से लेके ए तक की तो तू धज्जियां उड़ा देगा ऐसे ही। सर सी से लेके ए तक टेम्परेचर जो हो रहा है वो तेरा क्या है, कम होता चला जा रहा है, तो डेल्टा यू is negative. और सी से लेके ए तक जो प्रेशर है वो तेरा कांस्टेंट है, प्रेशर कांस्टेंट, टेम्परेचर घटना का मतलब वॉल्यूम घटना, तो work done by gas is negative.
बहुत अच्छा सवाल था बेटा, ऐसा सवाल JEE Advanced में भी आ चुका है, ऐसा सवाल JEE Advanced में भी आ चुका है। और अगर ये चीज तुझे अभी तक जितना मैंने पढ़ाई सब समझ में आ गई तो एक हार्ट का इमोजी सब लोग भेजे, सब लोग जल्दी से। मैच ओके। अब थोड़ा सा लेक्चर को एक्सेलरेट करते हैं, तीसरा चौथा गियर डालते हैं। Sir work done by gas आपने बोला था इंटीग्रेशन ऑफ पीडीवी, मैंने कहा हाँ। तो सर इसका मतलब ये है तब प्रेशर वर्सेस वॉल्यूम का जो ग्राफ होगा, अगर मैं सपोज ऐसा ग्राफ बना देता हूं तो सर इस ग्राफ का जो एरिया होगा ना सर, एरिया वो दे देगा वर्क डन बाई गैस। मैंने कहा बिल्कुल करेक्ट बात है, ठीक है सर। सर इसी बात पे क्वेश्चन कर लेते हैं कि अगर मैं सपोज, जाहिर सी बात है एरो अगर मैं ऐसे बनाऊंगा वॉल्यूम बढ़ रहा है तो work done by gas is positive, और एरो अगर दूसरी तरफ बनाऊंगा तो work done by gas is negative. तो मैं एरो को हटा देता हूं और इस पे एक क्वेश्चन करते हैं मजेदार वाला। जैसे पहला प्रश्न ध्यान से देखना सब लोग, ये है प्रेशर, ये है वॉल्यूम। मैंने बोला कि ऐसा डायग्राम सपोज मैंने बना दिया, ठीक ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है सर। एरो मैंने ऐसे बना दिया है मजेदार तरीके से। अब धीरे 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 हम लोग हम एग्जाम ओरिएंटेड होते चले जाएंगे, बेसिक हमारी क्लियर हो गए, फिर अपन PYQs पे चलेंगे, ठीक। मैंने बोला कि सपोज ये वॉल्यूम है बी नॉट, ये वॉल्यूम है सपोज फोर बी नॉट, ये वॉल्यूम है पी नॉट और ये वॉल्यूम मैंने दे दिया टू पी नॉट, ठीक ठीक है सर, ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। अब मैंने कहा अब एक एक करके मैं जानना चाहता हूं। पहला sir, what is work done by gas from A to B. अगर मैं ए टू बी मतलब ये रहा पॉइंट ए, ये रहा पॉइंट बी, ये रहा पॉइंट सी और ये रहा पॉइंट डी। सॉरी, इस क्वेश्चन से पहले मैं एक छोटी सी चीज यहां पर कराना चाह रहा हूं कि अगर मैं तुझे ऐसा बोलूं, कहां गया कहां गया कहां गया कहां गया, यहां से कि सर ये रहा, थोड़ा इधर बना देता हूं सर, ये रहा प्रेशर और ये रहा वॉल्यूम। बहुत माइन्यूट सी चीज है, शायद आपको पता हो, नहीं पता हो तो मैं बता देता हूं कि सर सपोज ये वॉल्यूम है we not और ये वॉल्यूम मैं कर देता हूं फोर we not, इस प्रेशर को मैं कर देता हूं पी नॉट, ये पॉइंट है ए और ये पॉइंट है बी। सपोज मैंने इसके बाद क्या लिया था भाई, हाँ फोर बी नॉट, ठीक है। तो मैं अगर यहां पर पूछूं कि what is work done by gas from A to B, तब आप बोलोगे कि सर ए से लेके बी तक अगर आपको वर्क डन बाय गैस चाहिए तो आपको चाहिए सर इसके नीचे का एरिया अंडर कर्व, ठीक। सर एरिया अंडर कर्व कितना है सर? सर अगर ये पी नॉट है और ये डिस्टेंस थ्री बी नॉट है तो P naught into three V naught, क्योंकि यहां पे वॉल्यूम बढ़ रहा है इसका मतलब work done by gas will be positive.
तो three P naught V naught. वहीं अगर मैं एक क्वेश्चन ये दे दूं यहां पर, ध्यान से देखना कि मैंने एरो ऐसे बना दिया, इसको मैंने बोल दिया थ्री we not, इसको मैंने बोल दिया we not, ये है वॉल्यूम, ये है प्रेशर, और मैंने यहां पे बोला कि सपोज यहां पर ये है फोर पी नॉट एग्जाम्पल के तौर पे, ठीक। इस बार ये पॉइंट दे दिया ए और ये पॉइंट दे दिया बी। मैं जानना चाहता हूं work done by gas from B to A. Please सब लोग यहां पे टाइप करके बताएं कि ये वाला एरिया आप कितना देख पा रहे हो, ये वाला एरिया, ये वाला एरिया, ये वाला, जल्दी से। अरे बहुत ही बढ़िया, अबे तुम तो मुझसे पहले लिख दे रहे हो भाई, शाबाश, बहुत ही बढ़िया। तू लिखेगा सर सबसे पहले तो माइनस लगा दो क्योंकि लगातार वॉल्यूम क्या हो रहा है, कम हो रहा है। मैंने बोला ठीक है भाई साहब। सर जैसे जैसे आप पीछे की तरफ जा रहे हो वॉल्यूम का तो माइनस लगा दो। इससे नीचे का जो एरिया सर ये है चार पी नॉट और ये डिस्टेंस है टू बी नॉट, इसका मतलब answer will be minus eight P naught P naught. बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। अब यार ये कोई तो गलत करो सर, है सर क्या ये नीट वाले देख सकते हैं क्या? हाँ बेटा नीट वाले देख तो सकते हो, something is better than nothing, आपको समझ में तो पूरा आ ही जाएगा, लेकिन जितने हाई फाई लेवल के सवाल मैं कराऊं उनको तो आप चाहो तो स्किन वो कर देना, ठीक है। हाई फाई लेवल के सवाल जो हो उनको आप छोड़ देना। जो मैंने स्प्रिंग बिस्प्रिंग लगाए थे थोड़ी देर पहले वो JEE Advanced के लिए है और वो उसके लिए नहीं है। सर एरिया मैग्नीट्यूड देगा, देख सुन, सबसे पहले तू एरिया निकाल ले और साइन तू वैसे लगा कि वॉल्यूम बढ़ रहा है तो पॉजिटिव, वॉल्यूम घट रहा है तो निगेटिव, ठीक। चल आगे बढ़ते हैं, अब इस सवाल के साथ खेलते हैं जो मैंने यहां पे लिखा था। मैं तुझसे पूछूं भैया ए से लेकर बी तक वर्क डन बता दे, तू बोलेगा कि सर ये जो हरियाला वाला एरिया ना, हरा वाला एरिया, ये वाला, कौन सा हरा वाला सर, ये वाला एरिया अगर बात करो, ये हरा वाला एरिया अगर बात करो तो सर ये हो जाएगा work done by A to B, जो कि हो जाएगा P naught into three V naught plus लगा के, क्योंकि वॉल्यूम बढ़ रहा है। ओके ठीक है सर। सर अगर बात करें बी से लेकर सी तक वर्क डन बाई गैस क्या होगा, तुम बोलोगे जीरो। सर बात करें ए से लेकर डी तक अगर वर्क डन बाई गैस क्या होगा, तुम बोलोगे जीरो। क्यों जीरो जीरो? क्योंकि वॉल्यूम यहां पर क्या है, कांस्टेंट। वॉल्यूम कांस्टेंट होता है तो आइसोकोरिक प्रोसेस होता है, इसलिए आइसोकोरिक प्रोसेस में तू बोल सकता है कि वर्क डन क्या होता है, जीरो होता है। बोलो कुछ गलती कर दी क्या मैंने? एक बच्चा बोला है रॉन्ग है, minus six P naught B naught, कुछ गलती कर दी क्या? अच्छा वो आप बात का आंसर दे रहा होगा शायद, कुछ यहां पे गलती कर दी क्या भाई? चेक कर लेता हूं, कुछ कह रहा है वो। ये चार है और ये दो है, चार दुनिया आठ, सही तो है भाई, सही चल रहा है, सही चल रहा है।
सही, अगर मैं सही लिख रहा हूं तो प्लीज सब लोग जो है यहां पर एक हार्ट का साइन भेजो। Sir C to D, C to D check कर ले। अच्छा सी टू डी का आंसर दे रहा है, ठीक है, मैं सी टू डी पहुंचा नहीं हूं। चल अगर मैं बात करूं work done by gas from C to D, तो ध्यान से देख, सी से डी जाएगा अगर तू, तो जाहिर सी बात है इसके नीचे का टोटल एरिया चाहिए। सर यहां पर सबसे पहले तो माइनस, क्योंकि वॉल्यूम कम होता चला जा रहा है। Sir two P naught into ये वाली डिस्टेंस, ये डिस्टेंस है भाई साहब थ्री we not, इसका मतलब minus six P naught V naught. बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। तो सर आपने किया क्या? सर आपने यहां पे ना ये पूरा वाला एरिया निकाल दिया सर, ये वाला एरिया, ये पूरा एरिया, ठीक। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि सर मुझे बता दो work done by gas net, तब आप बोलोगे sir work done by gas from A to B plus work done by gas from B to C plus work done by gas from C to D plus work done by gas from D to A. Sir A से बी, बी से सी, सी से डी और डी टू ए। मैंने कहा ठीक है भाई साहब, ओके, कोई दिक्कत नहीं है। क्या कुछ गलती हो रही है क्या? है कुछ कह रहे हैं रोंग, क्या गलती कर दी भाई? Three P naught P naught, अच्छा तुम लोग आंसर दे रहे हो क्या? है? अच्छा तुम लोग आंसर दे रहे हो, ओके, तुम लोग थोड़ा आगे चल रहे हो शायद, मजा आ रहा है सर, ओके ठीक है, ओके नेक्स्ट। तो अगर मैं बात करूं, ध्यान से दे, तो work done by A to B कितना आया सर? आगे की तरफ आया था plus three P naught B naught. Work done by B से सी कितना आ गया sir? Zero. Work done by C to D कितना आया sir? Minus six P naught B naught, और ये कितना आया सर? जीरो। जब इनको सॉल्व करोगे तो तीन में से ये गया, ये आ गया minus three P naught B naught. बात समझ में आ रही है? तो यहां से क्या सीख मिली कि मैं अगर तुझसे बात पूछूं कि मुझे इतना एरिया बता दे, गुलाबी वाला एरिया, ये एरिया कितना होगा, तो ध्यान से दे, ये area three P naught B naught ही है, क्योंकि तूने सफेद वाले एरिया में से ये वाला एरिया घटा दिया तो ये वाला एरिया आ गया बीच वाला। इसका मतलब, इसका मतलब ये हुआ, इस सवाल में ऐसी फर्जी मैं नहीं करा रहा हूं बेटा, इसका मतलब ये हुआ कि आज के बाद अगर तुझसे कोई भी साइक्लिक प्रोसेस पूछेगा, साइक्लिक प्रोसेस का मतलब घूम फिर के वहीं पे आ जाना कि सपोज उसने कुछ इस टाइप की साइक्लिक प्रोसेस पूछ ली, चाहे सर्कुलर बना दे या चाहे तू ऐसा बना दे, कोई फर्क नहीं पड़ता है। बस तुझे ये याद रखना है इस सवाल में, ध्यान से देखना कि साइक्लिक प्रोसेस में पीवी ग्राफ में एरिया अंडर कर्व जो होता है वो देता है वर्क डन बाय गैस। क्या सर? ये जो एरिया है ना, ये वाला एरिया, ठीक, ये इतना एरिया जो है ये देगा वर्क डन बाय गैस।
क्लियर है? Net work done by gas देगा। और मैं अगर ऐसा बोलूं सर ये बता दो कि इसका साइन अगर क्लॉकवाइज है, ठीक, तो वर्क डन बाय गैस होगा पॉजिटिव, और अगर इसका साइन अगर एंटी क्लॉकवाइज है तो वर्क डन बाय गैस होगा नेगेटिव। मतलब सर ये साइन तो हमको एंटी क्लॉकवाइज दिख रहा है, तो इसका मतलब ये हुआ कि वर्क डन बाय गैस होगा नेगेटिव। वहीं अगर मैं इसी सवाल में ऐसा डायग्राम बना देता इस टाइप का, ऐसा, ठीक, ये क्या था पी, ये क्या था वी, तो इसका मतलब तुम बोल देते कि सर यहां पर इसका जो एरिया होगा ये वाला एरिया, ये एरिया देगा वर्क डन बाय गैस, जो कि यहां पर हो जाएगा पॉजिटिव क्योंकि क्लॉकवाइज है। ठीक, तो क्लॉकवाइज हो तो याद रखना work done by gas is positive, negative अगर एंटी क्लॉकवाइज हो तो याद रखना work done by gas is negative. Sir ऐसा क्यों हुआ? ठीक, ऐसा क्यों हुआ? मैंने कहा इसका रीजन देख ये है, ये जो सवाल किया हम लोगों ने, देख नेट वर्क डन, देख नेट वर्क डन क्या निकल के आया, देख यहां से नेट वर्क डन आया minus three P naught B naught. अगर तू लॉजिकली बात करेगा तो खुद सोच, सी से लेके ए तक जब हम गए, क्या बोला मैंने, सी से लेके ए तक जब हम लोग गए तो नीचे ज्यादा एरिया था ना, और जब ए से लेके बी गए तो नीचे कम एरिया था, तो किसके किसके नीचे एरिया ज्यादा था सर, सी से लेके ए तक, और सी से लेके ए तक work done by gas negative था, तो इसका मतलब निगेटिव वाला एरिया ज्यादा है, इसका मतलब निगेटिव वर्क डन ज्यादा है, तो नेट वर्क डन निगेटिव आ गया। और यहां पर साइकिल कैसा साइन बना हुआ है सर, यहां पर एरो ऐसे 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 ऐसे, इसका मतलब यहां पर एक साइक्लिक प्रोसेस है, और ये साइक्लिक प्रोसेस में तो देख रहा है एंटी क्लॉकवाइज साइन है, तो नेट वर्क डन हमारा क्या आ गया है, निगेटिव आ गया है। सर ऐसे क्वेश्चन केमिस्ट्री में आईआईटी में पूछते हैं, कोई बात नहीं बेटा, केमिस्ट्री में तैयार हो जाएगी तेरी अच्छी, बस तू बस तू टिका रहे, बस तू टिका रहे। अब मुद्दे की बात ये सीधी बात, सीधी बात याद कर, ये याद कर फटाक से, ठीक है। साइक्लिक प्रोसेस में area under curve will give you the work done by the gas, खत्म कहानी, ठीक। जैसे मैं सवाल दूं तुझे, ये ले सर, ये मैंने एक स्क्वायर, ये सर्किल बना लिया, ले, ऐसे सवाल आते हैं, ठीक है। ये सर्किल बना दिया, ये प्रेशर है, ये वॉल्यूम है, एरो मैंने ऐसे बना दिया, ठीक। अब बोले सर अब बताओ वर्क डन बाय गैस क्या होगा, मैं लिख ले वर्क डन बाय गैस बराबर क्या होगा सर, ये क्या है, ये सर ये है एंटी क्लॉकवाइज, तो इसका मतलब निगेटिव हो जाएगा, और वर्क डन बाय गैस हो जाएगा माइनस लगा के पाई आर स्क्वायर, अगर इसकी रेडियस are है तो पाई आर स्क्वायर, खत्म हो गया खेल, सवाल के साथ मजा ले। क्लियर है? बोलो ओके। बस याद क्या, हाँ ये कंफ्यूज तो हो सकता है यहां पे, कब पॉजिटिव कब निगेटिव। तो याद रखने का तरीका मैंने ऐसे याद किया था जब मैं स्टूडेंट था कि यार घड़ी अगर सही चल रही है तो पॉजिटिव, और घड़ी अगर उल्टी चल रही है तो निगेटिव। खोपचा बना के लिख दे फटाक से, लिख ले जल्दी से इस चीज को। साइक्लिक प्रोसेस में।
साइक्लिक प्रोसेस में कर्व के अंदर का area will give you the work done by the gas. Cyclic process में कर्व का अंदर का area will give you work done by the gas. अब समझ में आ गया होगा तुझे कि मुझे पीपीटी की जरूरत क्यों नहीं है। <laughs> है ना? हाँ। हम्म, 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 हम्म। देख तू ना मेरे को आधा घंटा और दे, ठीक है? आधे घंटे में मैं थ्योरी खत्म कर लेता हूं काफी हद तक, फिर अपन क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है? बस थोड़ी देर और वेट कर ले तू मुझे, बस टिका रहे किसी तरीके से। देख वन शॉट है, जाहिर सी बात है, तो वन शॉट है तो इसका मतलब पढ़ना तो पूरा ही करेगा, पढ़ना, पढ़ना तो पूरा ही पड़ेगा तुझे। तो लिख ले, साइक्लिक प्रोसेस में एरिया के अंदर का area will give you the work done by the gas, ठीक। लिख, अगर क्लॉकवाइज है तो work done by gas is positive, और एंटी क्लॉकवाइज है तो work done by gas is negative. जल्दी लिखो, अगर क्लॉकवाइज है तो work done by gas is positive, और अगर एंटी क्लॉकवाइज है तो work done by gas is negative. Okay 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 okay. एक लड़का पूछा सर आप कौन से बैक, कौन से कॉलेज से हो, लग रहा है ये अभी है, पैराशूट लैंडिंग है, ये अभी अभी आया है। चलो ओके, ये वाला पार्ट समाप्त हुआ। अब बात करते हैं हम लोग किस पे, डेल्टा यू पे। एक बार डेल्टा यू के साथ और खेल लेते हैं। तो ये बता डेल्टा यू थी कितनी, N F R delta T बटे दो। मैं चाहता हूं पहले इसके साथ खेलना सीख, ठीक। मैंने वर्क डन के साथ तुझे मस्त खेलना सिखा दिया है, अब एक बार डेल्टा यू के साथ खेलना सीख। मैं अगर तुझे ऐसा बोलूं, ध्यान से दे कि सपोज ये प्रेशर है, ये वॉल्यूम है, मैंने ऐसा डायग्राम बना दिया, मैंने बोला भैया ये था एग्जाम्पल के तौर पे we not और ये था सपोज पी नॉट, और मैं कह दूं कि भाई साहब ये हो गया four V naught, then find delta U from A to B. बात समझ में आ रही है? मैं लिख देता हूं इफ टेम्परेचर एट ए बराबर टी नॉट, तो तू बड़े मजे से बोलेगा मैं तुझे सब कुछ पढ़ा चुका हूं। तू बोलेगा सर देखो यहां पे पीबी का product P naught B naught है, यहां पीबी का product four P naught B naught है, इसका मतलब यहां टेम्परेचर का टी नॉट है तो यहां टेम्परेचर फोर टी नॉट हो जाएगा, ठीक। तो अगर आप चाह रहे हो कि सर डेल्टा यू बता दो ए से लेके बी तक के लिए, तो आप बोलोगे सर ए से लेके बी तक के लिए अगर आप डेल्टा यू चाह रहे हो तो सीधा लिखो N F R delta T. Delta T कितना है भाई साहब, चार में से एक गया, चार में से ते-, अ, अ, एक गया तीन, थ्री टी नॉट बटे दो, खत्म सवाल, ठीक। अगर मैं ऐसा बोलूं इसके बाद कि सपोज इस ग्राफ को मैं ऊपर ले गया, चला जा ऊपर भी ले जा और यहां ले जा ऐसे, फिजिक्स का यही तो मजा है, खेलो सवालों के साथ, जितना खेल सकते हो खेलो। ये ले भाई, ठीक, यहां मैं ले गया सपोज टू पी नॉट पर, तो सर इस जगह पर ये फोर बी नॉट और ये two P B, two P naught, तो eight V naught P naught हो गया। इसका मतलब यहां टेम्परेचर हो जाएगा एट टी नॉट। ठीक, तो मैं अगर तुझसे पूछूं कि मुझे बताओ delta U from B to C, ठीक, तो जाहिर सी बात है टेम्परेचर बढ़ा है तो भैया पॉजिटिव आएगा। और मैं तुझसे पूछूं बता कितना आएगा, सर ये कितना है, सर ये है फोर टी नॉट। ठीक, तो सीधा तू लिखेगा sir N F R four T naught बटे दो। ये फोर टी नॉट क्यों? क्योंकि यहां से लेकर यहां तक चेंज इन टेम्परेचर कितना आया, फोर टी नॉट आया है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। सर मैंने आज तक ये पहले कभी नहीं पढ़ा तो क्या पढ़ सकता हूं क्या? बेटा पैराशूट लैंडिंग है अभी तो पढ़ने में दिक्कत आएगी, यही लेक्चर मेरा शुरू से देख रहा है तो बिल्कुल समझ में आएगा, अच्छे से समझ में आएगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अगला सर अगर मैं चल एक काम कर, इसको इधर लेके आ जा, ठीक, ए बी सी और इसको मैं कहता हूं डी, मैं बात करूं, चल बता दे मुझे यहां पर डेल्टा यू कहां से कहां तक, सर सी से लेकर डी तक के लिए बता दो कितना होगा। तो चेक करके बता कि इस जगह पर V naught two P naught, इसका मतलब ये हो जाएगा टू टी नॉट। क्लियर है? तो मैं अगर तुमसे पूछूं कि यहां से यहां तक के लिए बता दे क्या होगा डेल्टा यू, तो तू बोलेगा सर डेल्टा यू हो जाएगा N F R, sir temperature कम हो गया और माइनस सिक्स हुआ है तो इसका मतलब माइनस सिक्स टी नॉट बटे दो। समझ मेरी बात, मैं नफरत बटे दो ही लगा रहा हूं, N F R delta T बटे दो ही लगा रहा हूं। Sir we are with you, Baba ji बोल रहे हैं, बहुत बढ़िया बेटा, ठीक है बिल्कुल ठीक। तो क्योंकि यहां पे टेम्परेचर कम हुआ है और डेल्टा यू निगेटिव है, खोपचे में मैं लिखवा चुका हूं। एक चैप्टर के लास्ट में ना मैं सबका कंक्लूजन लिखवा दूंगा वन शॉट, ठीक है ना, वन शॉट कंक्लूजन लिखवा दूंगा, वो जरूर याद कर लेना सारे के सारे, ठीक। सर सी पे फिर से रिपीट करो, देख चेक कर, ये चार, चार बी नॉट है और यहां पर प्रेशर कितना टू पी नॉट है, तो पीबी नॉट कितना हो गया, पीबी का प्रोडक्ट आठ गुना हो गया तो एट टी नॉट। और अगर यहां बात करूंगा तो ये we not, ये टू पी नॉट, तो जाहिर सी बात है इस जगह पीबी का product two P naught B naught, तो टेम्परेचर हो गया टी नॉट। ठीक है भाई साहब, ये एट टी नॉट, ये टू टी नॉट, तो कितना टेम्परेचर कम हो गया, डेल्टा टी कितना हुआ, डेल्टा टी हुआ माइनस सिक्स। मैंने बस यहां पर वैल्यू पुट कर दी, खत्म कहानी। उसके बाद सर ठीक है सर, अगर एक काम और करो ना सर, यहां से लेके यहां तक के लिए और बात कर लो सर, डी से लेके ए तक के लिए। तो अगर मैं डेल्टा यू डी से लेके ए तक के लिए बात करूं तो चेक करके देख, ये टू टी नॉट, ये है टी नॉट, तो कम हो गया तो सीधा लिखेगा minus N F R T naught बटे दो, क्योंकि टी नॉट में से टू टी नॉट घटाएगा तो माइनस टी नॉट बचाएगा। बस तू मुझे ये बता दे, क्या ये सब बातें जो मैंने इंडिविजुअली कराई है, मैं चाहता तो हवा हवा में भी उड़ा देता, ये जो इंडिविजुअली कराई है, क्या ये बात समझ में आई है तेरी? अगर आई है तो हार्ट बना दे।
जल्दी से। और अगर ये बात समझ में आई है तो मेरे भाई तू डेल्टा यू नेट निकाल के दिखा। डेल्टा यू नेट मतलब ए से बी, बी से सी, सी से डी, डी से ए। जल्दी से सबको जोड़ के दिखा। किन सबको जोड़ के दिखा? इसको, इसको, इसको और इसको, और ये माइनस है यहां पर। जल्दी चेक करो, जोड़ो जरा, देखो सब लोग जोड़ो। अरे यार शाबाश यार, बहुत ही बढ़िया। सर इतना मत, इतना अच्छा मत पढ़ाओ, मेरी रैंक गिर जाएगी। अबे अच्छा पढ़ाने से रैंक कैसे गिरेगी बे? <laughs> अच्छा कंपटीशन हाई हो जाएगा। अगर ऐसी बात है then yes you must be very lucky कि आप और हम दोनों एक साथ मिलकर पढ़ रहे हैं। सब लोग चेक करो क्या ये जीरो आ रहा है, चेक करो क्या ये जीरो आ रहा है, है? हाँ जीरो आ रहा है, और जीरो आना चाहिए था, जीरो आना चाहिए था। क्यों जीरो आना चाहिए था? अब साला ग्राफ जहां से शुरू हुआ वहीं आ गया। ठीक, ये ए से शुरू हुआ और ए पर ही खत्म हो गया। और मैंने तुझे लिखाया था खोपचे में, जल्दी पलट के देख नोट्स, कि delta U only and only temperature पे डिपेंड करता है। हमारी बात only and only initial and final temperature पे डिपेंड करता है। तो फाइनल टेम्परेचर इनिशियल टेम्परेचर भाई मेरे सेम हो गए, तो इसका मतलब डेल्टा यू को तो जीरो होना ही होना है। इसका मतलब डेल्टा यू कभी प्रोसेस पे डिपेंड नहीं करता, वो इनिशियल और फाइनल पोजीशन पे ही डिपेंड करता है। अगर किसी ने नहीं लिखा हो तो खोपचा बना के दोबारा लिख, खोपचा बना और लिख, लिख कि डेल्टा यू प्रोसेस पर डिपेंड नहीं करता, डेल्टा यू प्रोसेस पर डिपेंड नहीं करता, ये इनिशियल और फाइनल टेम्परेचर पर ही डिपेंड करता है। ये इनिशियल और फाइनल टेम्परेचर पे ही डिपेंड करता है। समझ में आ रही बात? और अगर ये बात समझ में आ गई है तो इसका मतलब साइक्लिक प्रोसेस में, साइक्लिक प्रोसेस में अगर घूम फिर के बंदा वहीं आ गया, घूम फिर के पॉइंट वहीं आ गया, तो इनिशियल और फाइनल पॉइंट कोइंसाइड कर गए, तो इसका मतलब initial temperature final temperature same हो गया। इसका मतलब इन साइक्लिक प्रोसेस में तो ये बोल सकता है कि साइक्लिक प्रोसेस में delta U will be zero always.
समझ में आ रही है? अब तेरा ये नया खोपचा तैयार हुआ है, चाहे तो तू लिख ले, तो साला यहीं लिख ले इसी जगह। अगर जो लोग नोट्स बना रहे हैं ना वो लोग यहीं लिख लें किस for cyclic process delta U बराबर जीरो। बोलो क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? क्यों सर, क्यों हो गया जीरो? अबे सुन, साइक्लिक प्रोसेस का मतलब जहां शुरू हुआ वहीं खत्म हो गया ना। तो जो जो पीबी का प्रोडक्ट उस जगह पे था, फाइनल भी वो जब जहां से शुरू वहीं खत्म। सो अगर इनिशियल टेम्परेचर सौ था, फाइनली सौ पे ही आ गया, तो हो गया ना खत्म वहीं पर, ठीक। तो इसका मतलब क्या हो गया, जो जो शुरू में टेम्परेचर वही बाद में, तो इसका मतलब टेम्परेचर सेम हो गया, तो डेल्टा यू क्या हो गया, जीरो हो गया, खत्म कहानी। अब इसका मतलब देखिए, सवाल एक मैंने कराया था, कहां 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 कराया था, थोड़ा नीचे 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 नीचे, पता नहीं कहां कराया था। जैसे ये जितने सवाल है, जैसे ये सवाल है cyclic process, delta U net zero, ठीक, चल पीछे चल पीछे चल, ये cyclic process delta U net zero, पीछे चल सर, कहां गए कहां गए कहां गए, रहने दे। अच्छा इस, इसमें बता सर, इसमें देखो, इसमें देखो सर, इसमें टेम्परेचर बढ़ रहा है, टेम्परेचर बढ़ रहा है, तो इसका मतलब डेल्टा यू इज पॉजिटिव. पीछे चल पीछे चल पीछे चल पीछे चल सर, इसमें भी टेम्परेचर बढ़ रहा है, तो इसका मतलब डेल्टा यू इज पॉजिटिव. पीछे चल पीछे चल, इसमें देख, इसमें क्या हो रहा है सर, इसमें टेम्परेचर कांस्टेंट है, इसका मतलब डेल्टा यू इज जीरो. मेरे स्टार्टिंग के लेक्चर को, एक घंटे के लेक्चर को जिसने अंडर एस्टिमेट किया होगा वो निपट जाएगा। मेरी क्लास में अक्सर यही होता है, जब मैं चीजें बहुत सिंपल से स्टार्ट करता हूं तो बच्चे, कुछ बच्चे हवा में उड़ जाते हैं, अंडर एस्टिमेट करते हैं कि सर ये क्या है, सर ये चूरन चूरन पढ़ा रहे हो, सर ये क्या ऐसा थोड़ी ना। <laughs> और जब उसी चीज की जरूरत बाद में पड़ती है तो बम से निकल जाता है, और यार सर आप सही कह रहे थे सर। बात समझ में आ रही है? ठीक, चलो आगे बढ़ते हैं। अभी रुकना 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 रुकना, और देखना, और देख देख देख, और कहां पे पढ़ा था, पीछे देख पीछे देख पीछे देख पीछे देख। जैसे सवाल है सर, देखो टेम्परेचर चार गुना हो गया, इसका मतलब बढ़ गया, डेल्टा यू इज पॉजिटिव. ठीक, ये देख सर टेम्परेचर चार गुना हो गया, ठीक है भैया आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, पिछला प्रश्न सर, इसमें देखो टेम्परेचर दुगना हो गया, इसका मतलब डेल्टा यू इज पॉजिटिव. बस तो ये देख टेम्परेचर बढ़ा का मतलब डेल्टा यू पॉजिटिव, ठीक है, टेम्परेचर घटा का मतलब डेल्टा यू नेगेटिव. और देख और देख और देख और देख और देख और देख, और कहां गए कहां गए कहां छुपे, और ढूंढ ढूंढ कर बाहर निकालो भाई, कहां ये रहा, ये देख टेम्परेचर चार गुना हो गया, इसका मतलब डेल्टा यू इज पॉजिटिव.
जो बच्चे नए आए हैं, अभी अभी आए हैं, उन्हें समझ में नहीं आ रहा होगा, बेटा शुरू से लेक्चर देखो, बात समझ में आ रही है। जो बच्चे अभी जुड़े हुए हैं, मुझे पूरा भरोसा है कि एक एक चीज मैं डिटेल में एक्सप्लेन कर रहा हूं, उन्हें मस्त मजा भी आ रहा होगा और समझ में भी आ रहा होगा। एक बार फिर भी मुझे एक बार हार्ट का इमोजी दे के दे दो, मुझे समझा दो कि सर हम ये सवाल कर लेंगे, टेम्परेचर बढ़ेगा जहां तो डेल्टा यू पॉजिटिव होगा और उसकी वैल्यू नफरत बटे दो करके हम निकाल सकते हैं। हार्ट टाइप करने में कोई कंजूसी नहीं करनी है बेटा, क्योंकि जब तक मैं नहीं समझूंगा कि आप लोग कितना समझ पा रहे हो तब तक मजा नहीं आएगा। आप मुझे समझ रहे हो तो मैं भी तो आपको समझूं, मेरा भी हक है आपको समझना। सारे कंसेप्ट क्लियर, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। इन्फिनिटी के बराबर लव, अरे वाह, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। ठीक उसी प्रकार कहां गए भाई साहब, जैसे ये वाला इसमें भी देखना, जैसे ये देख, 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 टेम्परेचर चार गुना हो गया, तो इसका मतलब यहां पर delta U will be N F R three T बटे दो। अब तू बोलेगा सर सवाल कैसे आएंगे, मैंने कहा सवाल लिख लेना, ये देख इसी में सवाल लिख ले, देख लिख, लिखना मत कुछ भी, लिखना मत कुछ भी, बस देख, for two mole monoatomic gas under the process क्या T बराबर के we square, ठीक, find delta U if temperature increase from 100 degree Celsius to, या वॉल्यूम इंक्रीज फ्रॉम, या कुछ भी लिख लेना, टेम्परेचर इंक्रीज फ्रॉम 100 केल्विन टू 400 केल्विन। ठीक, खेल सवाल के साथ यार, जैसे उसने टू मोल दे दिया तो तू समझ जाना कि टू मोल का मतलब एन बराबर दो है, मोनोएटॉमिक दे दिया इसका मतलब डिग्री ऑफ फ्रीडम की वैल्यू तीन है। समझ में आ रही है? मैं फिर से बोल रहा हूं, रट मत, रट मत, अप्लाई कर और मस्त रह। ऐसा नहीं है कि मैंने रट रखा है ये सवाल कराना है, अगर रट रखा होता ना तो पीपीटी में बना के लाता मैं यहाँ पे। ठीक है, मेरी तरह कोशिश कर, जिस तरह मैं फिजिक्स को देखता हूं उसी तरह देखने की कोशिश कर। हाँ सर, आपने डेल्टा यू बता दिया, आपने डिग्री ऑफ फ्रीडम बता दिया, आप साला कैसा सवाल दे दे, पेल देंगे साले को, उधेड़ देंगे तबीयत से। आप दो तो सही है, ठीक करेंगे सवाल उसके लिए, वेट कर, वेट कर, ठीक पीपीटी वाले सवाल भी करेंगे। समझ में आ रही है बात? कोई सा भी सवाल हो सकता है, जैसे यहां पे देख ले, इसमें देख।
ठीक, 5 mole of diatomic gas undergo the process TB square बराबर constant such that pressure of the gas become 8 times. Find change in internal energy. खेल सवाल के साथ निकाल ले। ऐसा नहीं है मैं सवाल नहीं कराऊंगा बेटा, मैं सवाल कराऊंगा, ठीक है। मैंने तुझे डेल्टा यू के साथ खेलना सिखा दिया, वर्क डन के साथ खेलना सिखा दिया, बस एक टर्म और बचा हुआ है, एक बार उसके साथ और सिखा के खेलना सिखा दूं जिसका नाम है ऊष्मा, गर्माहट, ठीक है, डेल्टा क्यू। और तूने जैसे डेल्टा क्यू के साथ खेलना सीख गया फिर तो मजा ही आ जाएगा उसके बाद तू देख। तो खैर मुझे उम्मीद है ये सारी चीज तू समझ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, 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 आगे बढ़ते हैं। अब ओए आराम से, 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 चलो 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 चलो। पीपीटी है, देख रहा है, क्वेश्चन क्वेश्चन भरे पड़े हैं, बाद में देखेंगे इनको सालों को, पहले हम लोग अपना कंसेप्ट क्लियर कर ले। नहीं नहीं नहीं, कहां पे चल लेते अपन लोग, यहां पे चल लेते, ठीक। इसके बाद ध्यान से देख, तो यहां से हमने ये देखा कि साइक्लिक प्रोसेस के लिए डेल्टा यू होता है जीरो, वर्क डन निकालना हो एरिया निकाल ले, क्लॉकवाइज में पॉजिटिव, एंटी क्लॉकवाइज में नेगेटिव, ठीक है। अब इसके बाद अब हम चलते हैं first law, first law of thermodynamics. क्या होता है फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics? ठीक, ध्यान से देखो, फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics का मतलब है, शायद आपने पढ़ा हो कि सर डेल्टा क्यू बराबर delta U plus delta W. ठीक, मैं इसको ऐसा लिख रहा हूं, कहीं और कुछ और लिखा हो तो मुझे नहीं पता। ठीक, एक एक चीज मैं यहां पर एक्सप्लेन कर देता हूं। डेल्टा डब्ल्यू है वर्क डन बाय गैस, ठीक, डेल्टा यू है चेंज इन इंटरनल एनर्जी, ठीक, और डेल्टा क्यू है हीट गिवन और टेकन टू द और फ्रॉम द सिस्टम। बात समझ में आ रही है कि ये फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics है कि सिस्टम को कुछ अगर मैंने हीट एनर्जी दी तो उसका कुछ पार्ट चला जाएगा इंटरनल एनर्जी में और कुछ पार्ट चला जाएगा work done by the gas में। तो मैंने तुझे जो है सारी चीजें यहां पर, अबे बी से सी क्या था इसमें, एक बच्चा कह रहा है सर बी से सी समझ में नहीं आया, कहां था बी से सी? यार ये दो बार तो बता दिया मैं, क्या मुझे फिर से एक्सप्लेन करना चाहिए क्या प्लीज? अगर मेजोरिटी बोलेगी कि बी से सी एक्सप्लेन कर दो तो मैं कर दूंगा एक्सप्लेन, और अगर कोई बोलेगा कि नहीं मत करो एक्सप्लेन, से समझ में आ गया तो मैं नहीं करूंगा। अरे तहरीम फातिमा मैडम यहां भी आ गई, बहुत ही बढ़िया।
हम्म, नो नो नो, ठीक है भाई साहब, ओके नेक्स्ट आगे बढ़ता हूं। तो ध्यान से तू देख यहां पर कि डेल्टा क्यू बराबर delta U plus delta W. Delta U के साथ मैंने तुझे खेलना सिखा दिया है, डेल्टा डब्ल्यू के साथ मैंने तुझे खेलना सिखा दिया है, अब बचा है डेल्टा क्यू। डेल्टा क्यू में सारी चीजें बढ़िया है, परफेक्ट है, बस इसमें एक बात का ध्यान रखना है कि इसका साइन, ठीक है, क्योंकि ये साइन जो है यही केमिस्ट्री और फिजिक्स के thermodynamics को अलग कर देता है, ठीक है। यहां तक तो सारी चीजें सेम थी केमिस्ट्री में और फिजिक्स में, इसका साइन जो है वो थोड़ा सा अलग है हमारे फिजिक्स में और हमारे केमिस्ट्री में। तो मैं यहाँ पे सारी बातें बता देता हूँ। डेल्टा क्यू मुझे एक्सप्लेन नहीं करना है, ये भी मुझे एक्सप्लेन नहीं करना है, क्योंकि इतनी देर से हम यही पढ़ रहे हैं। डेल्टा क्यू होता है हीट गिवन या हीट टेकन। तो बस ये याद रखना कि फिजिक्स में क्या अगर ऊष्मा आ रही है, समझ आ रही है बात, अगर ऊष्मा आ रही है तो भैया जो डेल्टा क्यू होगा उसका साइन होगा पॉजिटिव, और अगर ऊष्मा जा रही है तो उसका साइन होगा नेगेटिव। मैं ऐसा लिख देता हूं, if heat is, if heat is given to the system, ठीक है, सिस्टम मतलब हमारे लिए गैस है, if heat is given to the gas, ठीक, या if heat is absorb by the gas, तो समझ जाना कि डेल्टा क्यू का साइन होगा पॉजिटिव। बात समझ में आ रही है? और if heat is rejected by the system, if heat is rejected by the system, तो डेल्टा क्यू हो जाएगा मेरे भाई नेगेटिव। क्लियर है? मैं याद रखने का तरीका बता देता हूं बेटा, भैया तू ऐसी समझ ले, कैसे समझ ले, जब रिजेक्शन होता है ना तो बड़ी निगेटिविटी आती है, ठीक, या जब आ रही होती है ना हीट एब्जॉर्ब होना, मतलब सिस्टम को हीट मिल रही है, मतलब गैस को मिल रही है, अगर हीट आ रही है, गर्माहट बढ़ रही है, आ रही है बात, तो बड़ा मजा आता है, तो इसका मतलब ऊष्मा आ रही है, बड़ा मजा आ रहा है, मतलब पॉजिटिविटी है। और जब ऊष्मा छोड़ के जा रही है तो इसका मतलब समझ जाना कि डेल्टा क्यू का साइन नेगेटिव है। क्लियर है? साइन में कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो जल्दी से मैं किनारे हो जाता हूं, मैं स्क्रीनशॉट ले ले इसका, ठीक है, या इसको लिख ले, ठीक है, और लिखने के बाद मैं चाहता हूं कि यह बात तू जरूर लिख जल्दी से, ठीक। हाँ, सब छोड़ के चली गई है तो निगेटिव और आ रही है तो पॉजिटिव, जल्दी से, ठीक। ये जो टर्म मैंने लिखा है, मैं चाहता हूं कि देसी भाषा में अब तू चारों जो काम की लाइन है ना, अब मैंने सब कुछ तेरे को बता दिया है। जैसे, जैसे एक सवाल मैं तुझे, तुझे दूं ना, मैं तुझे बोलूं क्वेश्चन में लिखूं कि 100 joule of heat is.
given to the system isothermally. देख एक लाइन का क्या मतलब निकल के आएगा, तू बोलेगा अच्छा isothermally, temperature constant, temperature constant तो डेल्टा यू क्या हो जाएगा जीरो। अच्छा, और 100 जूल ऊष्मा दी जा रही है, गिवन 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 सिस्टम को दी जा रही है, तो डेल्टा क्यू बराबर प्लस 100, और वहां से तू बोलेगा सर डेल्टा यू बराबर जीरो। अरे सर फर्स्ट लो लगा लो, डेल्टा क्यू बराबर delta U plus delta W, इसका मतलब डेल्टा डब्ल्यू भी बराबर क्या हो जाएगा सर प्लस 100। अरे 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 वर्क डन बाई गैस जो है वो पॉजिटिव आ गया, इसका मतलब जो वॉल्यूम हो रहा होगा वो वॉल्यूम इंक्रीज कर रहा होगा और जो गैस होगी वो एक्सपेंड कर रही होगी। एक छोटी सी लाइन से देख क्या क्या इंफॉर्मेशन निकाल ली, अगर तमीज से पढ़ाई करिए तो। समझ में आ रही है बात, आ रही है बात, ठीक। ये है गे, अगर तुझे तुझे सारा खेल समझ में आ रहा है तो ये है दे, ठीक। अब अभी अभी तो स्टार्ट हुआ है, ठीक है, अभी तो स्टार्ट हुआ है। वो तो मुझे यार इतना कम स्पेस दिया है कि 4 घंटे के अंदर पूरा खत्म करा दो, मुझे पूरा खत्म कराना अच्छा खासा टाइम होता तो मजा ही आ जाता। लेकिन ये है खेल कि सारी चीजों के साथ ऐसे खेलना है। इसका मतलब डेल्टा क्यू पॉजिटिव का मतलब ऊष्मा आ रही है और डेल्टा क्यू का मतलब ऊष्मा जा रही है। अबे क्यों जीरो लो जीरो लो के पीछे लगा पड़ा है, है? लल्लू बना दो गुणा दो बराबर चार पूछ रहा है। जीरो लो क्या होता है भाई? बोला तो था मैंने, जब दो बॉडी में छुअन छुआई होती है, ठीक है, और थर्मल कॉन्टेक्ट में आ जाते हैं, दोनों का टेम्परेचर सेम हो जाता है, खत्म कहानी। बोलो सर एक्स्ट्रा क्लास ले लो सर, टेक माय नेम जर्फ, ओके एक का नाम ले लिया मैंने, ठीक है, सब मजा आ गया। अभी तो शुरू हुआ है, तो एक काम कर, तू पहले यहां पे सारी बातें लिख, सारी लिख। अगर ऊष्मा आ रही है, तब तक मैं पानी पी लेता हूं। अगर ऊष्मा आ रही है तो, तो delta Q is, delta Q is positive. बुलाती है मगर जाने का नहीं। <laughs> तो फिजिक्स की क्लास आप ले लो। अगर ऊष्मा आ रही है तो, तो डेल्टा क्यू इज पॉजिटिव, और अगर ऊष्मा छोड़ के जा रही है, लिखो लिखो लिखो, और अगर ऊष्मा छोड़ के जा रही है तो डेल्टा क्यू इज नेगेटिव। अगर ऊष्मा छोड़ के जा रही है तो डेल्टा क्यू इज नेगेटिव।
Delta Q is negative. Clear है? एक पॉइंट और लिख, अगर फिर से लिख ले, देख ये सारी चीज ना एक जगह लिख ले ताकि कोई कंफ्यूजन नहीं रहे। लिख, अगर वॉल्यूम बढ़ा तो work done by gas is positive, अगर वॉल्यूम बढ़ा तो work done by gas is positive, और अगर वॉल्यूम घटा तो work done by gas is negative. अगर वॉल्यूम घटा तो work done by gas is negative. ये क्या बेवफा टाइप कर रहा है कोई? ऐसे मत बोल, अगर बेवफा बोलेगा तो जवान पे मेरी कोई ना कोई शायरी वाली लाइन आ जाएगी फिर। मैं ऐसा नहीं, मैं शायरी याद करके आता हूँ, मुझे जो जो अल्फाज दिख जाते हैं बस वहीं से शायरी निकल जाती है। हैं, शर्म नहीं आ रही है तुम्हें जरा सी भी? हैं, मास्टर पढ़ा रहा है वहां पे लिख रहा है शायरी बेवफा, ये क्या नाम बेवफा वाले लोटे का है? अबे नाम क्या है? निकल गया, देख फिर निकल गया, फिर टाइप करा, फिर से मास्टर कंट्रोल भी, बेवफा बेवफा अभिषेक, हाँ हाँ, शर्म नहीं आ रही है? वो सुना ना, बेवफा क्या तुझे जरा सी भी शर्म नहीं आती है, घड़ी मुझे गिफ्ट करके वक्त किसी और के साथ बिताती है। वाह वाह, छाप ले जल्दी। <laughs> हाँ इरशाद हो गया, ओ, ओ, ओ। <laughs> लिख लिया? ओके चलो भाई साहब। हाँ मैं मैं ऐसा नहीं है कि मैं शायरी याद रख रखी है मैं फिर वो बोलूंगा, ये सब नहीं है। तू तू एक अल्फाज बोल, ठीक है, ये इसका वक्त नहीं है, फिर कभी खेलेंगे ये चीज। तू एक अल्फाज बोलना और फिर मैं उस पर शायरी सुनाऊंगा, ठीक है। <laughs> ये होता है तरीका। चल खैर आगे बढ़ते हैं। तो अगर ये बात तुझे समझ में आ गई है भाई साहब, तो अब तू इस पर क्वेश्चन देख। जैसे कि मैं पुराने सवाल ही देख लेता हूं, ध्यान से देख, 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 चलो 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 चलो, पीछे चलो, पीछे चलो, पीछे चलो। सपोज जैसे ये बात कर, ठीक, मैं यहीं पे तुझसे पूछ लूं कि यार तू मुझे डेल्टा क्यू बता क्या होगा, ठीक है। तो डेल्टा क्यू क्या होता है sir? Work done by the gas plus delta U. Delta Q is work done, यही तो पढ़ा था हम लोगों ने, क्या पढ़ा था फर्स्ट लॉ के हिसाब से सर? डेल्टा क्यू बराबर delta U plus delta W. मैं चाहता हूं कि तू इस बात के कॉन्फिडेंस में रहे कि सर देखो ये पॉजिटिव, ये पॉजिटिव, तो ये भी पॉजिटिव, इसका मतलब ऊष्मा आ रही है, ए से लेके बी में ऊष्मा आ रही है। उसी तरह ये जीरो, ये पॉजिटिव, तो ये भी पॉजिटिव, ये जीरो, ये निगेटिव, ये निगेटिव, तो ये भी निगेटिव। अब तू देख, मजा आया हो तो भाई साहब एक हार्ट का साइज दे ले कि जो बच्चे सिंसियरली अटेंड कर रहे हैं, <clears throat> पर दिमाग पर <clears throat> दिमाग पर लोड मत रख, जो खोपचे में लिखा है बस वो याद कर, ठीक। तो क्या तू खेल सकता है सवालों के साथ ऐसे ही?
ठीक, हाँ, और, और देख, और देख, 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 आगे चल, आगे चल, और बता यहां पे देख, बोल यहां डेल्टा क्यू, बोल सर ये पॉजिटिव, ये पॉजिटिव तो ये भी पॉजिटिव, ये जीरो, ये पॉजिटिव तो ये भी पॉजिटिव, ये निगेटिव है, सवाल के साथ। इसका मतलब यहां पर ऊष्मा आ रही है, यहां ऊष्मा आ रही है, यहां ऊष्मा छोड़ के जा रही है, यहां ऊष्मा छोड़ के जा रही है। सवाल एक, और देख कितने सारे डिटेल में हम लोग उसके पर निकल गए यहां पर बिना पीपीटी के। ठीक है, शायद मैं पीपीटी बना के लाता तो ये सब नहीं हो पाता। ठीक है, हाँ, और आगे बढ़, नेक्स्ट, और देखना, चल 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 चल, ये सब तो हो ही गया। ठीक, यहां भी लिखना है ना तीसरा, डेल्टा क्यू बराबर delta U plus delta W. देख पीछे चल, और देख, और देख, और देख, और देख, और देख, कहां है, कहां है, कहां है, कहां है, कहां है, पीछे चलो, पीछे चलो, पीछे चलो, पीछे चलो, पीछे चलो, हाँ हाँ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। किसी पे भी खेल सकता है यार, तू यहां खेल ले, आजा इस पे खेल ले, ठीक, इस सवाल पे खेल ले, जहां खेल सकता है। तो एक काम करते हैं, इत्मीनान से ना एक क्वेश्चन करते हैं, क्या बोलता है, ठीक, ताकि एक बार एक सवाल में हम सब कुछ निकालना सीख जाएं, डेल्टा क्यू भी, डेल्टा यू भी और डेल्टा डब्ल्यू भी। क्या बोलता है बोलो। बार बार पीछे देखने से अच्छा है, सब मेंस बेवफा है। अबे नहीं बेवफा नहीं, छोड़, डिस्ट्रैक्ट नहीं करो, ठीक है। चलो हाँ, एक एक सवाल देखते हैं, आ जाओ। मैं चाहता हूं कि अब ये क्वेश्चन आप करो, मैं बस इसका आंसर वेरीफाई कराऊं, ठीक है। आप लोग सब सिंसियर तरीके से इसका आंसर दो, ठीक है। चल भाई साहब, हमें कंसेप्ट क्लियर करना है, इसलिए मैं डाटा बहुत ही प्यार मोहब्बत वाला मान ले रहा हूं, जिसमें कोई भी दिक्कत, कोई भी इश्यू ना हो। ऐसा डाटा जो बार-बार आता रहता है, लाइक this. Thank you भैया चाय के लिए। ठीक, ए बी सी डी, और यहां मैंने दे दिया वॉल्यूम, यहां दे दिया मैंने प्रेशर, और मैं यहां पर वैल्यूज आपको दे दे रहा हूं भाई सिंसियर तरीके से सब लोग। मैं लिख देता हूं यहां पर टू मोल मोनोएटॉमिक गैस, इसका मतलब n बराबर टू है और डिग्री ऑफ फ्रीडम जो है वो तेरा तीन है, ठीक है। एरो बना दिया है मैंने ऐसे, ठीक, इसको मैंने बोल दिया मेरे भाई we not, इसको मैंने बोल दिया सपोज एग्जाम्पल के तौर पे कुछ भी मान ले थ्री we not, ठीक, इसको मैंने बोल दिया पी नॉट, इसको मैंने बोल दिया थोड़ी देर के लिए फाइव पी नॉट। मैंने डाटा बदल दिया है, पुराना वाला डाटा नहीं है। अब एक काम करो, जल्दी से दुनिया भर की सारी बातें निकाल के बता दो। Work done by A to B, delta Q, delta U A to B.
ठीक है, delta Q A to B, उसी तरह सब कुछ। जस्ट ट्राई। मैं यहां ना तुम लोगों के लिए टेबल बना देता हूं जिसको अपन भरेंगे, यहां बना लेता हूं। बोलो जल्दी से। ये चालाक ब्रो, चालाक bro, best teacher on planet of earth. नहीं दोस्त, बहुत सारे टीचर बहुत बहुत अच्छे हैं, मुझसे भी अच्छे हैं, थोड़े से, ज्यादा नहीं। <laughs> मजाक कर रहा हूँ, इट्स नॉट ए कंपटीशन। हर टीचर का मकसद यही होता है कि अच्छे से अच्छा पढ़ाएं। जल्दी साहब और क्वेश्चन कर ले, मैं किनारे हो जा रहा हूँ, सब मजा आ रहा है सर, मैं ले मैं इधर हो जा रहा हूँ, किनारे हो जा रहा हूँ, ठीक है, जल्दी से कर। सब please teach on JEE Mains only. मेरे भाई मुझे jee mains का पढ़ाना नहीं आता, मैं JEE Mains plus JEE Advanced के हिसाब से पढ़ाता हूँ। मैं सामने आगे कमेंट पढ़ रहा हूँ तुम्हारे, बिल्कुल ये इधर ही हूँ मैं, टीवी के सामने ही है, इधर ही हूँ। सर क्या साइक्लिक प्रोसेस में डेल्टा यू जीरो होगा? बिल्कुल करेक्ट है, देख साइक्लिक प्रोसेस है, डेल्टा यू नेट तो जीरो ही होगा। Sir change in kinetic energy हमेशा जीरो होगी। देख अगर स्लोली स्लोली लिखा है तो चेंज इन काइनेटिक एनर्जी हमेशा जीरो होगी, ठीक है। हम जो पढ़ते हैं thermodynamics में वो पढ़ते हैं क्वाजिस्टैटिक प्रोसेस, बहुत स्लोली स्लोली प्रोसेस, होले होले वाले प्रोसेस, उसमें change in kinetic energy yes always zero. तो चांद सितारे बनाओ ना, बना रहा आता ही ना बनाना मुझे तो कैसे बनाऊंगा, <laughs> ठीक है, है व्हाइट बोर्ड का मास्टर हूँ साला, पीपीटी के सामने खड़ा कर दिया तुमने मुझे, है टीवी पर लिख ले रहा हूँ, यही बहुत बड़ी, बहुत बड़ी बात है। चांद सितारा, चांद सितारा पे तो याद आ रहा है बहुत कुछ, नहीं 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 कुछ नहीं, पढ़ाई कर जल्दी। मुझे लगता है आज सबसे अच्छी क्लास रही क्योंकि आज जो स्पैमर्स थे वो क्लास में नहीं है, और सबसे बड़ी बात यह है कि आप लोग लास्ट तक टिके हुए हो, ठीक है। एक डेढ़ घंटे में क्लास हमारी समाप्त हो जाएगी, टेंशन ना ले। अब यार जब पढ़ रहे पढ़ ही रहे हो तो अच्छे से पढ़ो ना। देख मैं भी ये सोच के चल रहा हूँ कि दोबारा मौका, अब मैं आऊँगा नहीं दोबारा thermodynamics one shot पे, ठीक है, पहली बात, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि thermodynamics टू शॉट लेके आ गया मैं, ना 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 बिल्कुल नहीं। JEE Advanced सीरीज के लिए बाद में अगर हुआ तो हुआ, लेकिन ये this is the first and last from my side, ठीक है, मेरी साइड से। इसलिए मैं नहीं चाहता हूं कि मैं इसमें कोई भी चीज़ ऐसी छोड़ के चला जाऊं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए मैं तो कराऊंगा यार।
हो गया। चल सर देखो जल्दी जल्दी लिख रहा हूं सर, ए से लेके बी तक ये टू पी नॉट है, टू बी नॉट है, तो two P naught V naught plus लगा के यहां पे लिख लो plus two P naught V naught. अगर आप यहां से यहां जा रहे हो, यहां टेम्परेचर मान लो टी नॉट, तो यहां टेम्परेचर हो जाएगा सर थ्री टी नॉट, ठीक। तो यहां पर डेल्टा यू हो जाएगा N F R two T naught बटे दो। बस ध्यान रहे टी नॉट की तू वैल्यू लिख लेना, पी नॉट वी नॉट बराबर N R T naught. P V equal to N R T मैंने ए पॉइंट पे लगा दी, तो यहां से तू बोल सकता है कि टी नॉट बराबर हो जाएगा पी नॉट वी नॉट बटे एन आर। इस टी नॉट को उठा के यहां चिपका देना, जो भी आंसर आएगा तेरा सही है। और अगर मैं डेल्टा क्यू पूछूंगा तो इनको तो चुपचाप ऐड कर देना, दिस प्लस दिस, ठीक। तो तू मुझे ये बता, मैं यहां पर टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता कि दोनों को जोड़ूं, लेकिन क्या क्वेश्चन तू कर सकता है, बस तू मुझे बता दे अपने आप से पूछ के, चाहे मैं ए से बी पूछूं चाहे मैं बी से सी पूछूं। मैं अगर सपोज बात कर रहा हूं चल बी से सी की, ठीक, तो बी से सी अगर तू देखेगा वॉल्यूम इज कांस्टेंट, तो इसका मतलब work done by gas is zero, ठीक, ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। और उसके बाद अगर मैं बात कर रहा हूं डेल्टा यू की, तो यहां चेक करके देख, पांच तिया पंद्रह, ये फिफ्टीन टी नॉट हो जाएगा, तो तू लिखेगा एन एफ आर, पंद्रह में से तीन गया बारह टी नॉट बटे दो, ठीक। तो जितना ये उतना ये, तो इसका मतलब ये हो जाएगा एन एफ आर बारह टी नॉट बटे दो, ठीक। तू मुझे यहां पर कंफर्मेशन दे, अगर समझ में आ गया तू मुझे बता क्या तू कर सकता है, जल्दी बता दे मिनट से पहले, जल्दी से कर सकता है। एक धांसू सा सवाल दूं मैं तुझे, धांसू सा सवाल मेरे दिमाग में अभी अभी आया है, अभी अभी आया है, बोल तू क्या करेगा, है कोशिश करे, बोल। सच सच में अच्छा सवाल होगा, मजाक नहीं, उसमें सारा रिवीजन हो जाएगा तेरा, डेल्टा क्यू डेल्टा यू सब कुछ है। चला जा देख, अभी अभी मेरे दिमाग में आया, देख मैं बोलूं two mole monoatomic gas undergo process, ऐसी प्रोसेस P बराबर सपोज मैंने दे दिया फाइव वी स्क्वायर, ठीक है, फाइव नहीं कुछ और ले लिया, थ्री वी स्क्वायर, ठीक है। If ठीक है, initial volume equal to 2 metre cube और final volume equal to, suppose मैंने बोल दिया एग्जाम्पल के तौर पे 6 मीटर क्यूब। डाटा आसान देना चाह रहा हूं मैं, तो तू 3 मीटर क्यूब ले ले। ठीक है, मैं ऐसा लिख देता हूं, इफ गैस एक्सपेंड, हो सके तो मेरे साथ साथ लिखना क्वेश्चन को, if gas expand from initial volume 2 metre cube to 3 metre cube. ठीक है, पहला प्रश्न, find work done by gas. ठीक, दूसरा प्रश्न, फाइंड डेल्टा यू। तीसरा प्रश्न, फाइंड क्या, डेल्टा क्यू। ठीक है, और मैं लिख देता हूं टी इनिशियल है 100 kelvin, PV equal to NRT में प्रेशर वॉल्यूम दे दिया, प्रेशर के साथ मत खेल, जल्दी से हो सके तो क्वेश्चन ही करके दिखा अभी के अभी, जस्ट ट्राई इट नाउ, जल्दी से, मजा आएगा। देख सही बात बता रहा हूं मैं, जितना मैंने तुझे सिखाया देख, ठीक, कोई प्रोसेस प्रोसेस भी नहीं है, देख ऐसा नहीं है कि तू इसमें ढूंढेगा हमने तो फॉर्मूला याद होता था आइसोकोरिक प्रोसेस का, आइसोथर्मल का होता था, N R T L N B two, ये सब तो कुछ पता ही नहीं है काल। जितना मैंने तुझे सिखाया उतने बेस पे तू कर लेगा, जस्ट ट्राई, मैं यहीं पर हूं। ज्यादा कंफ्यूजन हो, work done by gas is integration of P D V. ले हिंट भी दे दिया मैंने तुझे, <laughs> कर जरा जल्दी से, मैं एक मिनट गर्म पानी लेके आया, जल्दी से। अरे बहुत ही बढ़िया, आंसर देना शुरू कर दिया, 19, शाबाश।
अरे वाह, अरे चलेंगे PYQ पे भी चलेंगे लोंडो, PYQ पे भी चलेंगे, परेशान कहीं हो रहा है तू? मैं बैठे ही बैठे तुझे कम से कम पांच छह JEE Advanced के सवाल ही करा सकता हूं अभी, ठीक है, अभी करा सकता हूं तू। चल देखेगा क्या, चल रुक जा अभी देख, अब मुझे थोड़ा वर्क डन बताने थे और फिर देख PYQ देख, बैठे बैठे तू करेगा, तू हंसेगा PYQ के ऊपर। चलो सर देखो, इंटीग्रेशन ऑफ प्रेशर कितना है, three V square into D V, कहां से कहां तक सर, दो से लेके तीन तक। सर इसका इंटीग्रेशन होगा, तीन बाहर आ गया बी क्यू बाई थ्री, तो इसका मतलब तीन से तीन कट गया, तो इसका मतलब तीन का क्यू माइनस दो का क्यू, तीन का क्यू होता है सत्ताईस, दो का क्यू होता है आठ, बराबर उन्नीस। ठीक sir, delta U is N F R delta T बटे दो इक्वल टू, आओ जरा गेम खेलते हैं। सर ये बताओ जो वॉल्यूम था वो इतना हो गया, तो मुझे टेम्परेचर निकालना पड़ेगा कि कितना हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? यहां पे थोड़ा गेम रह गया क्योंकि फिर तुझे तुझे थोड़ा सा टेम्परेचर के साथ खेलना पड़ेगा, तो तू आराम से चल, कोई जल्दबाजी नहीं है। तू देख सब प्रेशर बराबर है थ्री we square, P की जगह लिख दे सब पीवी बराबर हमने पढ़ा था एन आर टी, तो इसका मतलब पी की जगह रख सकता है तू एन आर टी बटे बी बराबर थ्री we square. ठीक है, ठीक है सर। तो यहां से तुझे पता चला कि सर एन आर, या सीधा लिख दे टेम्परेचर लिख दे, सर टेम्परेचर बराबर थ्री, देख चेक कर यहां पर, by N R into V Q. ठीक, तो तू यहां से तू बोलेगा sir T one by T two बराबर V one by V two का होल क्यू। थोड़ा सा मैथ्स खराब हो गया क्योंकि देख मुझे सवाल रटे हुए नहीं है, मैंने ऐसा नहीं है किसी बुक से कॉपी पेस्ट मार दिया हो, सवाल यहीं कहीं बनाया है, तो थोड़ी कैलकुलेशन ऊपर नीचे हो सकती है। ठीक, तो अगर मैं बोलूं सर टी वन कितना था, सर टी वन था सौ, टी टू मुझे पता नहीं, बराबर ये वाला टर्म कांस्टेंट आ गया है तो ये आ जाएगा V one by V two, मतलब टू बटे तीन का होल क्यू। ये समझ गया हो क्यों लिख रहा हूं मैं? तो ऐसे समझ कि सर टू क्यू बटे तीन का क्यू। ठीक है, टू क्यू कितना है, आठ बटे सत्ताईस। इसका मतलब तू बस टी टू निकाल ले, जैसे ही तूने टी टू निकाल लिया, just put the value, N है दो, एफ की वैल्यू है कितनी, मोनोएटॉमिक की कितनी वैल्यू होती है भाई साहब, मोनोएटॉमिक के लिए कितनी होती है तीन, आर की वैल्यू तुमको पता है, बाद में पुट कर देना पच्चीस बटा तीन, डेल्टा टी मतलब T final minus T initial जो कि हंड्रेड था बटे दो, आर की जगह पच्चीस बटा तीन रख देना, टी फाइनल उठा के यहां पुट कर देना, सॉल्व करके आंसर निकाल सकता है। और ये तूने निकाल लिया तो डेल्टा क्यू में इन दोनों को जोड़ दे। बोलो कंसेप्चुअली, कंसेप्चुअली बात कर, क्या कंसेप्चुअली बात समझ में आई या नहीं, जल्दी से।
सर मैं नीट का स्टूडेंट हूं पर आपके सारे लेक्चर देखता हूं प्रयास 2.0 में, बहुत मजा आता है। बहुत ही बढ़िया बेटा, ऐसे ही पढ़ता रहे, मगर बड़े बड़े सवाल को मत पढ़ना, ठीक है। बोल, अब ये अगर हो गया तो अब चलते हैं हम लोग उन चीजों पे जो चीज तेरे को आती है। हम चलते हैं work done by gas in different process. मैं नहीं चाहता कि मैं तुझे पढ़ाऊं, मैं चाहता हूं कि तुम सब लोग टाइप करो। जैसे कि पहला हम बोलते थे आइसोकोरिक प्रोसेस, आइसोकोरिक नहीं सॉरी आइसोचोरिक प्रोसेस। तो तू इतना बता दे, क्या आइसोचोरिक प्रोसेस में जो वर्क, जो वॉल्यूम होता था वो कांस्टेंट होता था? तो सब लोग बताओ ना वॉल्यूम बढ़ रहा है ना घट रहा है, तो वर्क डन बाय गैस क्या होगा? Please type. हाँ बोल, बिल्कुल बिंदास बोल, है? बहुत ही बढ़िया। कितना हो जाएगा भाई साहब वर्क डन बाय गैस क्या हो जाएगा सर? जीरो हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट है। अच्छा तू ये बता, इसका मतलब डेल्टा क्यू बराबर delta U plus delta W. तो अगर मैं कह दूं कि सर ये वाला टर्म जीरो है डेल्टा डब्ल्यू, ठीक, तो क्या मैं स्टाइल मार के ऐसा बोल दूं कि सर आइसोकोरिक प्रोसेस में जो भी ऊष्मा दोगे आप सिस्टम को वो इंटरनल एनर्जी के अंदर चली जाएगी। गेम खेल, बोल। मेरा सेंटेंस अगर समझ में आया तो सब लोग हार्ट बना के बोलो। Whatever heat is given to the system, ठीक है, इन आइसोकोरिक प्रोसेस, ठीक, everything goes into the internal energy of the system. रटना नहीं है, मैं फिर से बोल रहा हूं, ऐसे मैं कम से कम 100 सेंटेंस बना सकता हूं। और हमारी बात 100 सेंटेंस बना के मैं एक बढ़िया सा चैप्टर, बढ़िया किताब लिख सकता हूं ऐसे तो मैं, ठीक। मैं चाह रहा हूं उसको खेलो सवालों के साथ, खेलो सवालों के साथ। मैं बोलूं उष्मा, अब चल खुद बता दूं, सब, सब लोग सब, इस सवाल का जवाब देना। वॉल्यूम कांस्टेंट है, तो वॉल्यूम कांस्टेंट और पिस्टन को पिस्टन को फिक्स कर दिया तूने, volume is constant in isochoric process. If ऊष्मा जा रही है छोड़ के तो टेम्परेचर के साथ क्या होगा? जवाब दे। आइसोचोरिक प्रोसेस में अगर ऊष्मा जा रही है सिस्टम को छोड़ के तो टेम्परेचर के साथ क्या होगा? नेगेटिव। बहुत ही बढ़िया, रौनक ने सबसे पहले जवाब दिया, बहुत ही बढ़िया। टेम्परेचर नेगेटिव नहीं बेटा, टेम्परेचर डिक्रीज होगा, बिल्कुल करेक्ट बात है। क्यों सर? देखो आइसोकोरिक है तो ये तो जीरो हो गया, आप कह रहे हो कि ऊष्मा छोड़ के जा रही है तो डेल्टा क्यू नेगेटिव हो गया, और डेल्टा क्यू नेगेटिव हो गया तो सर डेल्टा यू भी नेगेटिव हो गया, और डेल्टा यू भी नेगेटिव हो गया तो सर इंटरनल एनर्जी कम हो रही है तो टेम्परेचर घटा होगा, टेम्परेचर is decreasing. बेटा मुझे पूरा स्पेस मिल जाए ना, तुम्हारा दिमाग खोल के रख दूं मैं, ठीक है, ठीक, ओके, बहुत ही सही है, ठीक है सर। इसके साथ अब से दूसरा और बता, और क्या होता था? एक तूने पढ़ा था आइसोबारिक, क्या पढ़ा था भाई साहब? आइसोबारिक। क्या आइसोबारिक में जो प्रेशर होता था वो कांस्टेंट होता था? ठीक, तो मैं अगर तुझसे पूछूं what is work done by gas, तू बोलेगा P into dV। और अगर मैं ऐसा बोलूं कि आप B1 से लेके B2 जा रहे हो तो क्या प्रेशर कांस्टेंट है, तो इंटीग्रेशन से बाहर निकाल लूं, और मैं इंटीग्रेशन से अगर बाहर निकालूंगा तो यह बन जाएगा P into integration of dV V1 से लेके V2, I hope you understand कि वर्क डन बाय गैस आ जाएगा P डेल्टा V, और इसी को हम लोग लिख देते हैं एन आर डेल्टा टी। रटना बिल्कुल नहीं है। इंटीग्रेशन ऑफ पीडीवी की फील ले रखी है, आइसोबैरिक है, प्रेशर को बाहर निकाल दे और डीवी का इंटीग्रेशन डेल्टा वी, फटाक से लिमिट पुट करके पी डेल्टा बी या एन आर डेल्टा टी। ठीक, और ऐसा नहीं है किया नहीं है, देख किया था ना, देख आजा इसी सवाल में देख, तू इसी में देख, इसी में देख, ए से लेके बी आइसोबैरिक था, ए से लेके बी कैसा था, आइसोबैरिक था, प्रेशर कितना था, पी नॉट, ठीक, और डेल्टा बी कितने हुआ, डेल्टा बी कितना हुआ, टू बी नॉट, कितना आ गया, टू पी नॉट बी नॉट। अरे वही तो चल रहा है यार, ठीक, वही तो चल रहा है ना एक तरीके से, वही है, कोई नया नहीं है। अगर ये बात समझ में आई है तो प्लीज हार्ट टाइप करो, कमेंट रुकने नहीं चाहिए बेटा, कमेंट रुकने नहीं चाहिए। अगर ये बात समझ में आ रही है, लव यू सर दिल से, बहुत बढ़िया, जल्दी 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 जल्दी। अगर ये चीज समझ में आ रही है कि मैं किस तरीके से यहाँ पे गेम खेल रहा हूं, तो वो तुम्हें सारी चीजें तू जल्दी से यहां पर बता कि क्या यहां पर पी डेल्टा बी बराबर N R delta T work done by isobaric process में कैसे आया, क्या क्लियर हुआ? ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। उसी प्रकार एक होता है तीसरा आइसोथर्मल। ठीक, आइसोथर्मल का मतलब क्या होता है सर, टेम्परेचर क्या है, कांस्टेंट है। मैंने कहा ठीक है भाई, टेम्परेचर कांस्टेंट है, इसका मतलब अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है, प्लीज टेल डेल्टा यू के साथ क्या करेंगे सब लोग। अब मुझे पढ़ाना ना पड़े दोस्त, मैं चाहता हूं कि तुम सब मास्टर की तरह बन गए हो, तुम टाइप करो, तुम खेलो सवालों के साथ, बोल क्या बोलेगा इसके साथ, टेम्परेचर कांस्टेंट है तो क्या बोलेगा, जीरो। बहुत ही बढ़िया, इसका मतलब सर डेल्टा यू क्या हो गया, जीरो। तो क्या मैं ऐसा बोल दूं डेल्टा क्यू बराबर sir delta U plus delta W. इसका मतलब ये हुआ कि यहां पर तू बोलेगा सर डेल्टा यू जीरो हो गया है तो डेल्टा क्यू बराबर delta U, sorry delta W. और अगर ये समझ में आया तो मेरे अगले सवाल का जवाब देना, ठीक है। सवाल क्या है, सवाल ये है, ध्यान से सुनना, क्वेश्चन ये है कि अगर सिस्टम से ऊष्मा छोड़ के जा रही है इन आइसोथर्मल प्रोसेस तो वॉल्यूम क्या हो रहा होगा, ये बताओ जल्दी से आप लोग। अगर सिस्टम को छोड़ के जा रही है ऊष्मा तो वॉल्यूम क्या होगा, जल्दी से जल्दी से।
बोलो डिक्रीज। बहुत ही बढ़िया, क्योंकि उसमें जा रही है, उसमें जा रही है तो डेल्टा क्यू क्या हो गया, निगेटिव हो गया, और डेल्टा क्यू निगेटिव हो गया तो डेल्टा डब्ल्यू निगेटिव हो गया, डेल्टा डब्ल्यू निगेटिव हो गया तो इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब सर वॉल्यूम कम हो रहा है, इसका मतलब गैस कंप्रेस हो रही है, इसका मतलब यहां तू बोल सकता है कि गैस क्या हो रही होगी भाई साहब, कंप्रेस हो रही होगी। <laughs> समझ में आ रहा है? क्या तू खेल पा रहा है इन चीजों के साथ, या ऐसे ही बस फॉर्मूला रट्टा मार लिया, आइसोथर्मल का ये होता है, हमको बस फॉर्मूला पुट करके वैल्यू निकालना आता है, बस खत्म। ये स्टेट नहीं होना चाहिए भाई। देख मैं चाहता हूं खेलो सवालों के साथ, वॉल्यूम के साथ खेल, टेम्परेचर के साथ खेल, प्रेशर के साथ खेल, बात समझ में आ रही है बात, और जो है इंटरनल एनर्जी के साथ खेल, वर्क डन बाय गैस के साथ खेल, हीट के साथ खेल, और इसके बाद अभी एक चीज और बच रही है, मोलर स्पेसिफिक हीट, जो थोड़ी देर के बाद आएगी, उसके साथ भी खेल। जब खेलेगा तभी तो मजा आएगा thermodynamics में। खेलो सवालों के साथ है। चल आजा, चलो अब मैं वर्क डन के बारे में बात करता हूं। तो अगर मैं तुझसे पूछूं what is work done by gas, तू बोलेगा इंटीग्रेशन ऑफ पीडीवी। मैंने कहा ठीक है यार, अब ये बता क्या प्रेशर कांस्टेंट है? नहीं। बाहर निकाल सकता हूं? नहीं। इंटीग्रेट कर सकता हूं यहां पर? नहीं। फिर क्या करूं? अरे सर कोई तो कुछ भी नहीं करते, अटक गई कहानी। क्या मैं प्रेशर की जगह, यार ये इंटीग्रेशन पीडीवी तो मैंने पढ़ा था, क्या प्रेशर की जगह मैं ये लिख दूं nRT by V into dV? क्यों pressure PV equal to nRT से लिख सकता हूं। और ये लिखने का फायदा क्या है सर? लिखने का फायदा क्या है, NV constant, RV constant, TB constant, तो अंदर रह गया डीवी बाई we, आपको बस इंटीग्रेट करना है, चुपचाप निकल के आ जाएगा work done by the gas V1 से लेके। क्या बात समझ में आई? तो अगर मैं इसको इंटीग्रेट करूंगा तो क्या मैं ऐसा बोल दूं सर ये आ जाएगा nRT ln V2 by, ठीक, बिल्कुल उसी प्रकार, क्योंकि जो टेम्परेचर है मेरे भाई वो कांस्टेंट है, इसका मतलब पीवी बराबर कांस्टेंट हो जाएगा। जैसे मैंने बोला था पीवी का प्रोडक्ट, ठीक है, टेम्परेचर हम लोग खेल लेते हैं, अब टेम्परेचर कांस्टेंट तो पीवी का प्रोडक्ट भी कांस्टेंट हो जाएगा। तो, तो ये बोल सकता है यहां से कि सर V2 by V1 हो जाएगा P1 by P2 के बराबर, क्योंकि पीवी का प्रोडक्ट कांस्टेंट होता है। तो इसका एक फॉर्मूला और तुझे कहीं कहीं देखने के लिए मिल जाता है, nRT ln P1 by P2। ये V2 by V1 से फील कम आ रही हो ना, तो तू ये लिख लेना V final बटे V initial, यहां से ज्यादा अच्छा फील आता, ठीक। और ये P initial से P final. बोलो क्लियर हुआ? क्लियर हुआ? क्लियर हुआ? सर अभी हमको खेलना नहीं है। राव यश राज बेटा नहीं खेलना है तो मत पढ़ो यार, चले जाओ, मुझे ऐसा फॉर्मूला फॉर्मूला पढ़ाना नहीं आता है मुझे, सॉरी, खेलना नहीं है तो। मुझे इतना पता है कि अगर खेलोगे तो निश्चिंत रहोगे, टेंशन फ्री रहोगे, सवाल साला कहीं से भी आए उसको पेल दोगे तुम, चाहे मेंस का हो चाहे एडवांस का हो, ठीक है। फॉर्मूला फॉर्मूला खेलोगे तो निपट जाओगे, मुझे इतना पता है। This is not your twelfth class, ये JEE Advanced JEE Mains का पेपर है।
अगर मेरी बात से एग्री कर रहे हो तो प्लीज टाइप हार्ट इमोजी जल्दी से जल्दी से, फुल्ली क्लियर। ठीक है भाई साहब, तो आइसोकोरिक हो गया, आइसोबारिक हो गया, आइसोथर्मल हो गया। एक और होता है चौथा एडियाबैटिक। मेरे पास देख वक्त नहीं है, ठीक है, कि मैं इसका पूरा डेरिवेशन कराऊं। सुन मेरी बात, मेरे पास वक्त नहीं है पूरा डेरिवेशन कराऊं, वरना क्लास एक दो बजे तक चली आएगी, तो मैं इसका डायरेक्ट रिजल्ट लिख देता हूं, ठीक है, जो तुम्हें याद रखना है और रिजल्ट इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले सर एडियाबैटिक का मतलब है डेल्टा क्यू बराबर जीरो, क्लियर है। एडियाबैटिक का मतलब है कि there is no heat exchange, ऊष्मा का लेन देन नहीं हो रहा है। जैसे कि मैं थर्मस बोलूं, ये मिल्टन की बोतल बोलूं, इसमें मैं गर्म पानी भर के लाया हूं, ठीक है। अगर मैं इसको बंद कर देता हूं और सपोज आइडियल केस में मैं मान के चलूं कि यार ये एडियाबैटिक है, इसका मतलब इसका कोई भी हीट एक्सचेंज नहीं हो रहा है सराउंडिंग के साथ। रियल लाइफ में ऐसा नहीं होता है, क्योंकि मैं भले ही इसमें गर्म पानी भर के रख दूं, लेकिन वो पांच छह सात आठ दिन के बाद ठंडा हो ही जाएगा। लेकिन अगर मैं बहुत छोटे से टाइम इंटरवल के लिए बोलूं तो आप एग्री करोगे कि हाँ सर ठीक है, आपकी बात सही है। तो ये अप्रोक्सीमेटली एडियाबैटिक बोल सकता है वो शॉर्ट टाइम इंटरवल। अब मैंने ढक्कन खोल दिया तो भैया अब तो एडियाबैटिक नहीं है, क्योंकि अब हीट का क्या होगा, एक्सचेंज होगा। और अगर मैंने ऐसे पानी भरना निकाल कर दिया तो भैया अब तो मैटर का भी एक्सचेंज हो गया, पानी जो भरा हुआ था वो यहां पे चला गया। और अगर मैंने इसको पीना शुरू कर दिया तो भैया पानी यहां चला गया। तो अभी पानी गया है, थोड़ी देर के बाद निकलेगा भी कहीं और जाके, ठीक। तो I hope तू एडियाबैटिक का मतलब समझ रहा होगा। एडियाबैटिक का मतलब है delta Q zero, there is no heat exchange. इसका मतलब तू इसके साथ अब तू खेल सकता है, डेल्टा क्यू बराबर delta U plus delta W. अगर डेल्टा क्यू जीरो है तो डेल्टा यू बराबर हो जाएगा माइनस डेल्टा डब्ल्यू। ये है देख खेल, यू चालाक ब्रो, ए, चालाक ब्रो, तरीका होता है पानी पीने का। <laughs> है ठीक है सर, ओके, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो डेल्टा यू बराबर कितना हो गया भाई साहब, माइनस डेल्टा डब्ल्यू। जैसे क्वेश्चन मैं तुझे दूं, ठीक, मैं तुझे ऐसा बोलूं, अब तू सोच के जवाब दे कि यार एडियाबैटिक प्रोसेस में अगर वॉल्यूम इंक्रीज कर गया क्या होगा। जैसे मैं लिखूं कि एक गैस एक्सपेंड एडियाबैटिकली, इतनी छोटी लाइन का मतलब एक गैस एक्सपेंड एडियाबैटिकली, सोच क्या क्या मतलब निकलेगा, सोच सर एक गैस एक्सपेंड एडियाबैटिकली, तो तू बोलेगा सर देखो गैस तो एक्सपेंड कर गई एडियाबैटिकली, तो डेल्टा क्यू क्या हो गया सर, डेल्टा क्यू तो हो गया जीरो, और सर एक्सपेंड किया है तो इसका मतलब वर्क डन बाई तो गैस आया है वो क्या हो गया भाई साहब, पॉजिटिव। एक्सपेंड में बताया था पॉजिटिव होता है, और sir work done by gas अगर पॉजिटिव है, सर फर्स्ट लॉ लगाओ सर, डेल्टा क्यू बराबर delta U plus delta W, delta Q zero, ठीक है, एक्सपेंड कर गया, work done by gas positive, ठीक है, तो इसका मतलब डेल्टा यू क्या हो जाएगा, नेगेटिव। अच्छा डेल्टा यू नेगेटिव हो गया, इसका मतलब टेम्परेचर डिक्रीज करेगा, इसका मतलब गैस कूल कूल हो जाएगी, ठंडी ठंडी कूल कूल। समझ में आ रही है बात?
बोलो बोलो बोलो, हाँ कि ना? क्या फील आई ये वाली जो मैं फील दिलाना चाह रहा हूं मैं तुमको? ठीक, एक बच्चे ने बोला sir work done by gas जो है ना वो इंटरनल एनर्जी के साथ खेल खेल रही है। बिल्कुल करेक्ट बोला उस बंदे ने जिसने भी ये बात बोली। Yes, work done by gas equal to minus delta U, whatever work done is done, सारा का सारा इंटरनल एनर्जी के साथ ही खेलेगा वो। सर मजा ही आ गया सर। <laughs> ठीक, अच्छा रू, जब मैं अच्छा एडियाबैटिक प्रोसेस का प्रोसेस का जो रिलेशन होता है वो मैं यहां बता देता हूं कि पीवी की पावर गामा बराबर होता है कांस्टेंट। सॉरी यार, यहां मैं गामा मैं अभी तक पढ़ाया नहीं हूं तेरे को, लेकिन I hope तूने पढ़ रखा होगा इलेवेंथ क्लास में या ट्वेल्थ क्लास में कभी ना कभी। यहां पर जो गामा होता है वो गामा होता है सीपी बाई सीवी, जिसको मैं थोड़ी देर के बाद पढ़ाऊंगा। तो ऐसे समझ, गामा होता है कांस्टेंट जिसको बोल देते हैं एडियाबैटिक कांस्टेंट। क्लियर है? I hope तूने केमिस्ट्री में पढ़ रखा होगा, अगर पढ़ रखा है तो गिव मी सपोर्ट, थोड़ा सा मुझे यहां पे सपोर्ट कर। अगर तूने सच में पढ़ रखा है गामा तो प्लीज हाथ टाइप करके यहां जरूर लिख कि हाँ सर आप निश्चिंत हो जाओ, इतना हमको बेसिक आता है, आप यहां पे इसको रोको मत, इसको कंटिन्यू चलने दो। यहां मुझे तेरा सपोर्ट की आवश्यकता है कि तूने अगर गामा पढ़ रखा है, देख रखा है, ठीक है, तो तू बोल दे यहां पर कि हाँ सर ये इतना तो हमको आता है कि गामा जो होता है वो बिल्कुल हमको पता है गामा के बारे में, एडियाबैटिक कांस्टेंट है। और अगर बेटा नहीं पता तुझे तो तू मान ले this is a constant, PB की पावर गामा बराबर कांस्टेंट। बोलो, ठीक। अगर नहीं पढ़ा है तो जस्ट वेट करो, नहीं पढ़ा है तो बेटा पढ़ना चाहिए था, फिर तुम्हारी हालत सच में बहुत खराब है। अगर तुमने गामा नहीं पढ़ा है तो तुम्हारी हालत सच में बहुत खराब है, ठीक है, पढ़ना चाहिए था। मैं गामा पढ़ाऊंगा थोड़ी देर के बाद, अभी के लिए मान ले it is a constant. और जब इसका मैं वर्क डन निकालता हूं सॉल्व करके वर्क डन बाई गैस, तो निकल के आता है एनआर। कैसे सर निकालोगे कैसे? मैंने कहा निकालना कुछ नहीं है, ये काम करूंगा सब वर्क डन बराबर मैं लिखूंगा सर इंटीग्रेशन ऑफ पीडीवी, इसको यहां पुट करूंगा, कुटर पुटर करूंगा, कुटर पुटर करूंगा, और पूरा इंटीग्रेट करने के बाद जो वर्क डन का फॉर्मूला आता है that is important, NR delta T बटे वन माइनस गामा। ये है कहानी, क्लियर है? गामा थोड़ी देर के लिए भूल जा, गामा को मैं थोड़ी देर के बाद पढ़ाऊंगा। मैं अभी ये चाहता हूं कि क्या तुझे ये सारी बातें जो हैं, ये बात बोल दो यार, तेरे को गामा आना चाहिए था यार, यार तूने मेरा दिल तोड़ दिया भाई, ठीक है सर। यहाँ तो स्पैमर भी आपके फैन हो जाएंगे। अबे नहीं होंगे भाई स्पैमर फैन, उनको तो भगा दिया ना शुरू में, मैंने बोला भागो यहाँ से। <laughs> ठीक है, ये ठीक। तो ये एडियाबैटिक प्रोसेस का वर्क डन तेरे को याद रखना है। वो देख, सुन मेरी बात, ये तुझे याद करना पड़ेगा, ठीक। क्यों याद करना पड़ेगा? क्योंकि अगर नहीं याद करेगा तो इंटीग्रेट करने में आती है दिक्कत, ठीक है। और अगर इंटीग्रेट करने में दिक्कत आएगी, इतना लंबा चौड़ा तो वहां इंटीग्रेट नहीं करेगा। मैं चाहता हूं ये फॉर्मूला सीधा याद रखो सब लोग कि एडियाबैटिक प्रोसेस में वर्क डन बाय गैस होता है एनआर डेल्टा टी बटे वन माइनस गामा। बोलो क्या क्लियर हुआ?
क्लियर है? मैंने सबके वर्क डन बता दिए, ठीक है, सबका डेल्टा यू के साथ खेल लिया, सबका जो है सबका। अब एक काम करें, थोड़ा PYQ खेल लेंगे, तू बोले तो थोड़ा रेस्ट मिल जाएगा मुझे भी वॉइस के लिए। बोलो थोड़ा PYQ खेल लें क्या? आजा चल चल भाई साहब, अब शुरू करते हैं PYQ। PYQ कहाँ छुपे हैं, बाहर निकल ले भाई। सवाल पढ़ो और देख के जवाब दो। jee Advanced का सवाल, पीएम बराबर रो आरटी, तूने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा, ठीक है। अब थोड़ा सा PYQ खेल लेते हैं, सब लोग पेन नीचे रखो, ठीक है। अब सब लोग देखो कॉन्फिडेंस में, देख पूरा का पूरा क्वेश्चन सॉल्व कराने का वक्त मेरे पास नहीं है, तुम्हारे पास भी नहीं है I hope, लेकिन मुझे आपको यह दिखाना है, यह एहसास दिलाना है कि yes you can solve the questions, आप सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। उन्होंने बोला two non reactive monoatomic gas है, their atomic mass in the ratio two is to three, इसका मतलब M one by M two उसने दे दिया है दो बटा तीन। आगे बढ़ते हैं, ratio of the partial pressure when enclose in a vessel is constant, temperature is four is to three, इसका मतलब P one by P two बराबर उसने दे दिया चार बटे थ्री, और टेम्परेचर को उसने दे दिया है कॉन्स्टेंट, इसका मतलब टेम्परेचर कॉन्स्टेंट है, समझ जा मेरी बात। अब उसने बोला ratio of their density, check करके बता क्या यहां से सॉल्व करके निकाल सकता है। सब P one by P two into, सही चल रहा है ना भाई साहब, है M one by M two बराबर rho one by rho, please check it. अगर आंसर मैच करो तो जल्दी टाइप करो। बहुत ही बढ़िया, लोगों ने आंसर टाइप कर दिया डी, करेक्ट। बोलो भैया, ओके, क्या सवाल होने वाला है? jee Advanced का सवाल है, है? आगे बढ़, नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, सॉरी सेम सवाल है शायद ये भी। अगला क्वेश्चन, ये jee mains का क्वेश्चन है, ठीक है, एक बार चेक कर ले एक बार, ठीक। उसने बोला है, सवाल देखो कि 1 KG of diatomic gas is at a pressure of इतना, भैया प्रेशर दे दिया, डेंसिटी दे दी, उसने बोला है कि what is the energy of the thermal motion. ओ भैया मुझे पता है कि भाई साहब जो भी एनर्जी होती थी यू, वो हम लोगों ने पढ़ा था कि यू बराबर होती थी नफरत बटे दो एन एफ आर टी बटे दो। उसने क्यों नहीं पता नहीं यार, डायटोमिक गैस ने प्रेशर के साथ और डेंसिटी के साथ गेम खेल लिया। इसका मतलब पीएम बराबर रो आर टी, अगर मैं मास से डिवाइड कर दूं तो प्रेशर बाई रो बराबर R T by M. Check करके बता क्या सवाल सॉल्वेबल। अरे काफी बच्चों ने तो सॉल्व भी कर लिया, डी, काफी बच्चों ने तो सॉल्व भी कर लिया।
स्पैमर को सन्ने पेल दिया। <laughs> चेक करके बता, क्या यहां से ये आर टी बाई एम की एन को तू लिख सकता है, एन क्या होगा भाई साहब, सर स्मॉल एम बटे कैपिटल एम, केमिस्ट्री में तूने पढ़ा होगा, ठीक, into F into R T by two. Check करके बता यहां पर ये इसको मैं इसको इसको थोड़ा सा ऐसे टू एम लिख देता हूं नीचे, तो अगर मैं इसको ऐसा लिख दूं तो क्या इसकी वैल्यू यहां से उठाकर जब यहां पुट कर दोगे तो m into F by two into P by rho, सब कुछ गिवन है। I think you have just put the value and get the answer. ठीक है, मैं एक बार कर ही देता हूं। बता मास कितना है sir, one kilogram, degree of freedom sir diatomic के लिए कितनी होती है पांच, सर प्रेशर, प्रेशर उसने दे दिया यहां पर सर एट इंटू टेन टू की पावर फोर बटे टू, रो क्या है, रो, रो भी उसने दे दिया चार, चार दूनी आठ, ये पांच into something something, D option is correct. Next question, जल्दी से शक्ल देख के बता, क्या ये बता <laughs> क्या ये तू कर लेगा? Two mole of helium gas ऐसे ऐसे है, बता दो, पीटी ग्राफ में दे दिया उसने। सवाल देख लो पहले आप लोग सब लोग है, क्या मैं ऐसा बोलूं? अगला प्रश्न क्या पूछा उसने, उसने बोला है वर्क डन गैस, हाँ gas to be ideal, work done on the gas taking from A to B. भैया ए से लेके बी तक का वर्क डन बता दे। वैसे उसने work done on the gas पूछा है, लेकिन क्या यहां से यहां तक का वर्क डन बता सकता है? कैसे? सब प्रेशर तो कांस्टेंट है, ठीक, प्रेशर कांस्टेंट होता है तो आइसोबारिक, आइसोबारिक में वर्क डन क्या होता है, पी डेल्टा बी या एन आर डेल्टा टी, इसका मतलब आंसर हो जाएगा एन आर डेल्टा टी। खत्म सवाल। टी वन टी टू सब दे रखे हैं, put the value get the answer. सब लोगों का टाइपिंग रुकनी नहीं चाहिए मेरे भाई। सुनो, अभी थ्योरी बाकी है, अभी एक घंटे का थ्योरी एक, एक घंटे की थ्योरी बाकी है, ठीक है। मैं ये चाहता हूं कि क्वेश्चंस देख के इन क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस तुम्हें हर किताब में मिल जाएंगे। मैं कर रहा हूं उस क्वेश्चंस को पूरे तरीके से, that doesn't matter, वो मैटर नहीं करता है। मैं तुम्हें इस लायक बना दूं कि तुम ये सारे सवाल फोड़ दो, वो मैटर करता है। तो आप लोगों के यहाँ पे कमेंट्स आते रहने चाहिए। जब आपको रियलाइज हो जाए यस सर फिजिक्स में हम सवाल समझ गए हैं, फिजिक्स में सवाल को हम फोड़ देंगे, तब फटाक से तुम्हारा वहां पे हार्ट का मोशन आ जाना चाहिए, क्योंकि कैलकुलेशन का वक्त ना तेरे पास है ना मेरे पास है। क्लियर है? ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। अगला नेक्स्ट, अगला पार्ट। अच्छा, तो सॉल्व करके आंसर तो निकाल ही लोगे ना, यहाँ पे जितना भी आ रहा है, ठीक, यहाँ पे निकाल ही लो, कितना आ गया सर, 500 में 300 गया सर, डेल्टा जी आ गया 200 और एन दे रखा है 2, आर से मल्टीप्लाई कर दो, सॉल्व करके जो भी होगा आंसर निकल के आ जाएगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। और क्या पूछा उसने, उसने अच्छा एक, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, सही निकाला ना मैंने, चेक कर एक बार। इसका एरिया तो नहीं निकालोगे ना आप? कुछ बच्चे इसका एरिया निकाल देते हैं, एरिया तो नहीं निकालोगे ना, है?
एरिया नहीं निकालना है क्योंकि ये पीवी ग्राफ नहीं है। पीवी ग्राफ का एरिया अंडर कर्व देता है work done by the gas, ठीक है। इसका एरिया कुछ भी ना देगा, इसका एरिया कद्दू देगा, याद रखना मेरी बात, ठीक है। यहां तुमको इंडिविजुअली गेम खेलना पड़ेगा कि आप ए से लेके बी जा तो रहे हो, प्रेशर इज कांस्टेंट, ठीक, आइसोबैरिक है, एन आर डेल्टा टी होता है, एन उसने बता दिया, आर रहने दो, डेल्टा टी यहां से निकाल दो, खत्म कहानी। तो क्या लिखेगा, देख एन कितना है सर दो, आर को आर रहने दे, डेल्टा टी कितना है सर दो सौ, खत्म, चार सौ आर हो जाएगा। जो भी आंसर आ रहा है कोई मैच करेगा तो कर जाएगा साला यहाँ पर, ठीक। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न, अगला work done on the gas taking from D to A. Check करो सब लोग यहां पर, डी से लेके ए तक के लिए मैं अगर बात कर रहा हूं, डी से लेके ए तक के लिए क्या मैं ऐसा बोल दूं सर टेम्परेचर कांस्टेंट है, तो टेम्परेचर कांस्टेंट होता है तो वर्क डन बाय गैस होता है N R T L N V two by V one या P initial by P final. Just put the value, get the answer. Isothermal है इसलिए। एग्री? ओके ओके, ठीक है भाई साहब, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। जो भी होगा सॉल्व करके आप वहां पर आंसर लगा दीजिएगा अपना। उसके बाद और क्या पूछा है उसने, net work done on the gas cycle. मेरे हिसाब से नेट वर्क डन भी आप निकाल सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। सब इतनी देर से मैं यही सब सिखा रहा हूं तुम्हें, खेलना सवाल के साथ जब भी आप कभी घर पे सवाल करो। अगला क्वेश्चन, ये jee mains का सवाल है, तू पहले खुद से बता, ये रहा प्रेशर, ये रहा वॉल्यूम, सब जगह टेम्परेचर दे दिया है, तुझसे पूछा गया है कि चेंज इन इंटरनल एनर्जी बता दे, मतलब डेल्टा यू बता दे। क्या बता सकते हो डेल्टा यू? सपोज एग्जांपल के तौर पे मैं ए से लेके बी तक का डेल्टा यू तुझसे जानना चाहूं, ए से लेके बी तक का डेल्टा यू, तो तू बोलेगा सर देखो ए कहां पर है सर ये, बी कहां पर है ये, सर ये हो जाएगा N F R delta T will be चार सौ बटे दो, खत्म कहानी, हो गया काम। सर ए से बी, अरे सर वॉल्यूम क्वेश्चन प्रेशर बढ़ा तो इसका टेम्परेचर बढ़ेगा, तो ये नेगेटिव तो साला हो ही नहीं सकता, ये तो गलत हो गया। मतलब सवाल को तू ऐसा भी हो सकता है कि साइन से ही कर दे कि प्लस होगा या माइनस होगा, ठीक, उसने डायरेक्ट तुझे दे दिया है, यहां का टेम्परेचर चार सौ, यहां का टेम्परेचर आठ सौ, बस वैल्यू पुट करते सॉल्व करके निकाल ले। और जैसे change in internal energy process B से लेके सी, बी से लेके सी तक के बारे में बात करेगा तो बी से लेके सी तक के लिए डेल्टा यू बराबर क्या लिखेगा, N F R delta T, छह सौ में से चार सौ गया माइनस दो सौ बटे दो, just put the value get the answer. जो भी है मेरे हिसाब से निकाल सकता है अब तो, ठीक। वन मोल दे रखा है तो इसका मतलब एन की वैल्यू वन है और डायटोमिक है, इसका मतलब डिग्री ऑफ फ्रीडम तेरी पांच है। वन पांच, पांच पुट कर दे, पांच सौ आर जाएगा, माइनस लगा के बी ऑप्शन करेक्ट। बोलो समझ में आया? मुझे इतना बताते मैं कुछ भी पूछ लूं एबीसीडी में, क्या धज्जियां उधेड़ देगा सवाल की तू? ये बात बता जल्दी से, अगर हां तो हार्ट का साइन भेजो फटाक से।
है? ठीक है, चल आगे चल आगे चल आगे चल आगे चल। और देख ये क्या है, सीपीसीबी मैंने अभी पढ़ाया नहीं है, अभी वेट करो थोड़ा सा। सीपी, अच्छा ये देख, ये क्या मजाक चल रहा है यार, देख रहा है तू, है? ये देख रहा है तू क्या है, देख सर देखो एक एक करके <laughs> मतलब ये क्वेश्चन तो तू कर सकता है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। उसने एक एक करके ऑप्शन, जैसे प्रोसेस ए टू बी, भाई साहब ए टू बी, क्या ए टू बी का प्रोसेस, ये तुझे आइसोथर्मल दिखाई दे रहा है क्या? नहीं यार, मैं शायद ये बताना भूल गया तुझे कि आइसोथर्मल में टेम्परेचर होता है कांस्टेंट, तो पीबी बराबर एनआरटी, टेम्परेचर इज कांस्टेंट तो पीबी बराबर कांस्टेंट। तो मैं अगर तुझसे ग्राफ पूछूँगा तो पीबी का जो ग्राफ है वो हाइपरबोलिक ऐसा होता है आइसोथर्मल के लिए। तो इसका मतलब ये तो मुझे ना दिखाई दे रहा आइसोथर्मल, ये आइसोथर्मल थोड़ी है, ये ऑप्शन गलत। ये सर JEE Advanced का सवाल है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। Sir heat flows out of the gas during the B C D. भैया चेक कर पहले, बी से सी गए, सी से डी गए, ठीक, तो हीट जाएगी आएगी, ये गए भाड़ में। पहले तू समझ कि work done by the gas क्या है, तो तू ये बता, चेक करके बता, वॉल्यूम कम हो रहा है तो इसका मतलब work done by gas is negative. तो मैं यहां पे लिख सकता हूं इस वाले पार्ट के लिए कि sir work done by gas तो हो गया है नेगेटिव, ठीक। अच्छा सर ये बताओ, इस जगह पर मैं यहां पे पॉइंट मार्क कर रहा हूं, यहां पीबी का प्रोडक्ट ज्यादा है हरे वाले पे या लाल वाले पे ज्यादा है? तो बोलेगा सर प्रेशर तो दोनों जगह सेम है, प्रेशर यहां भी इतना ही है यहां भी इतना ही, मगर बी पे वॉल्यूम ज्यादा है। तो याद कर खोपचा नंबर वन, पीवी का प्रोडक्ट ज्यादा है तो टेम्परेचर ज्यादा, तो यहां टेम्परेचर ज्यादा यहां टेम्परेचर कम, इसका मतलब टेम्परेचर कम हुआ है, तो इसका मतलब डेल्टा यू निगेटिव है, तो delta Q will be negative, that means ऊष्मा जा रही है गैस को छोड़ के, बी इज करेक्ट ऑप्शन। ये JEE Advanced के सवाल है बेटा, मेरे पास समय नहीं है, ठीक है ना, मैं JEE Advanced के एक एक सवाल की धज्जियां उड़ा देता तेरे सामने यही। तुम पता नहीं क्यों इतना डरते हो jee main JEE Advanced को लेके, ठीक है। तमीज से अगर पढ़ोगे ना, सब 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 होने वाले सवाल होते हैं, सब होने वाले सवाल होते हैं, ठीक। अच्छा आगे बढ़ते हैं आगे, और क्या बोला उसने, सब work done doing the path A B C zero. अच्छा ए बी सी, चाहे तू खुद बता, क्या यहां से लेके यहां तक वर्क डन जीरो आ रहा है क्या, एरिया जीरो हो रहा है क्या? नहीं, कुछ ना कुछ तो आएगा ही ना नीचे। अगला, सब positive work done by the gas cyclic A B C D A. तो ये बता ए से B, A B C D A, सब लोग टाइप करना A B C D A, ये कैसा बना साइकिल, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज? प्लीज टाइप, मैं तभी आगे बढ़ूंगा।
हैं? मैं तभी आगे बढ़ूंगा। हैं? क्लॉकवाइज, और क्लॉकवाइज का मतलब क्या? पीबी ग्राफ में क्लॉकवाइज का मतलब क्या होता है? वर्क डन बाय गैस क्या होगा? पॉजिटिव होगा, निगेटिव होगा? पॉजिटिव, पॉजिटिव, करेक्ट ऑप्शन। खेल सवाल के साथ समझ में आ रही है बातें, ठीक है। मेरे पास समय नहीं है, वरना मैं एक एक सवाल को इस तरीके से मैं क्या बताऊं, भर भर के मैं तेरे को सवाल कराऊं। और ये तो तुझे पता ही होगा भाई, ये रियल गैस कब आइडियल गैस की तरह बिहेव करती है, <laughs> ये तो तू केमिस्ट्री में ही पढ़ता है, at high temperature and low pressure. कहाँ है बे, खुद ही देख लेना, ये JEE Advanced के सवाल है, ठीक। आगे देख, नेक्स्ट अगला और सवाल देखना भी। ये बता, क्या वीटी ग्राफ के साथ मैं तुझे खेलना सिखा दिया हूं, वीटी ग्राफ के साथ, ठीक। जैसे sir internal energy A and B are same, भाई तू ये बता ए पर और बी पर क्या टेम्परेचर कांस्टेंट है? और अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है तो इसका मतलब इंटरनल एनर्जी सेम हो जाएगी, इसका मतलब ए ऑप्शन तेरा करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ रही है बात? बोल, समझ में आ रही है? उसके बाद थोड़ी सी मैथमेटिक्स होगी। सब work done by the gas A से बी, अरे भैया ए से बी जो वर्क डन है तो खुद बता, ए से लेके बी तक जो वर्क डन होगा ये आइसोथर्मल है। आइसोथर्मल में क्या लिखते थे? N R T L N V two by V one four V naught बटे we not. खत्म सवाल। वो पी नॉट बी नॉट में पूछ रहा है तो इस जगह पे तू लगा दे फॉर्मूला भाई साहब। उसने बोला ए पर प्रेशर पी नॉट है तो ए के लिए तू लिख सकता है पी नॉट बी नॉट बराबर एन आर टी नॉट, तो इसका मतलब ये टी नॉट है, एन आर टी नॉट की value P naught B naught है, that means P naught B naught L N four. ओ क्या मजाक चल रहा है, गुलाबी दिल गुलाबी दिल गुलाबी दिल, बोलो बोलो बोलो। ये भी कर लोगे, ऐसी बात नहीं है, ये थोड़ी मैथ्स है। अगर एक समझदार बच्चा है वो समझ जाएगा कि ये, ये मैथ्स है, ये काम आपका है ढूंढने का। इसके बाद फिजिक्स खत्म हो जाती है, ये मैथ्स है। अगर समझ में आया तो सब लोग हार्ट भेजो। एक चीज नोटिस कर रहा है, एक समझदार बच्चा जरूर नोटिस करेगा, JEE Advanced और jee mains में सारा खेल अब अच्छे टीचर का तो है ही देख, लेकिन स्टूडेंट लेवल पर टिके रहने का है, ठीक है। मैं एग्री करता हूं कि ये लेक्चर बहुत लंबा चला गया है, साढ़े दस हो गए हैं, छह बजे से स्टार्ट हुए, साढ़े चार घंटे हो गए, मैं एग्री कर रहा हूं, ठीक। लेकिन जो बच्चे अभी तक टिके हैं उनके अंदर जबरदस्त एक इंप्रूवमेंट दिखा होगा, उन्हें सच में लगा होगा यार ये क्या है यार, JEE Advanced तमीज से पढ़ लो तो कुछ भी नहीं है, सवाल होने वाले होते हैं। और जिन बच्चों ने एक घंटे में गिव अप कर दिया होगा उनसे नहीं बनेंगे। जिन बच्चों ने दो घंटे में गिव अप कर दिया उनसे नहीं बनेंगे। जिन बच्चों ने तीन घंटे में गिव अप कर दिया उनसे भी शायद कुछ दो चार सवाल बन जाए। जिन बच्चों ने चार घंटे टिके रहे उनसे हो सकता है कुछ ज़्यादा बन जाए। लेकिन जिन बच्चे लास्ट तक टिके रहते हैं वो सारे सवाल कर लेते हैं। यही खेल है सारा। जो बच्चे एक महीना पढ़ के छोड़ देते हैं आउट हो जाते हैं कंपटीशन से। जो तीन चार महीना पढ़ते हैं फिर वो भी आउट हो जाते हैं एक तरीके से। जो लास्ट तक टिका रहता है वो जीतता है। तो तुम पूछते हो ना सिलेक्शन कैसे लें, बस एक ही मंत्र है सिलेक्शन का, लास्ट तक टिके रहना है, लास्ट तक टिके रहना है। ठीक, तो जो बीच में छोड़ के गया वो गया। ये मैं आज की क्लास के लिए नहीं बोल रहा हूं, ये मैं आपकी हर क्लास के लिए बोल रहा हूं। जो भी सर आपको पढ़ा रहे हैं उनको लेके मैं बोल रहा हूं, जो भी सर पढ़ाते हैं, यही खेल है लास्ट तक। क्योंकि क्या पता कि उस आर्टिकल से कितना सिंपल सवाल आ जाए और तू करके ले जाए। ठीक, और देख, और देख कहां है, ले देख, ले भाई। ठीक, ये भी खैर सवाल बहुत आसान है। ठीक है, हम लोगों ने अभी एडियाबैटिक प्रोसेस पढ़ा नहीं है, फिर मैं बताया तो diatomic gas compress adiabatically to एक बटा बत्तीस टू इट्स इनिशियल वॉल्यूम। ले इनिशियल टेम्परेचर दे दिया, फाइनल टेम्परेचर पूछ रहा है। पीबी की पावर गामा बराबर कांस्टेंट होता है, एडियाबैटिक के लिए टीबी की पावर गामा माइनस वन भी कांस्टेंट होता है। ये अभी मैं बताऊंगा, बताया नहीं है मैंने। ठीक, वॉल्यूम उसने बोल दिया इतना, टेम्परेचर उसने पूछा कितना, just put the value. Gamma तुम्हें नहीं आता है, मैं अभी थोड़ी देर के बाद बताऊंगा, जब बताऊंगा तब तुम इस सवाल पे हंसोगे कि लल्लू सवाल है। उसी प्रकार आगे देख ले, ये सवाल देख ले भाई, ले इसका वॉल्यूम दे दिया एडियाबैटिकली कंप्रेस टू इतना, टेकिंग द इनिशियल टेम्परेचर इतना, work done by the process. समय नहीं है, जब आप सॉल्व करोगे तो एडियाबैटिक प्रोसेस में वर्क डन बाय गैस कितना होता है, एन आर डेल्टा टी बटे वन माइनस गामा। खत्म सवाल। समझ में आ रही है बात? ठीक, इस टाइप के छोटे ये एक सवाल कभी करेंगे, अभी रुक जा, अभी समय नहीं है। फॉर्मूला बेस ओरिएंटेड सवाल है, मैंने एडियाबैटिक पढ़ाया नहीं है, बार बार एडियाबैटिक आ रहा है। ले ये, ये देख, देख बता, ले हद दे बता, प्रोसेस ए टू बी, आजा बोल, ए से बी, ए से बी कहां जा रहा है, ए से बी, देखिए है ए से बी। ठीक, ए से बी क्या है, सब प्रेशर कांस्टेंट है, वॉल्यूम कम हो रहा है, मैं यहां लिख देता हूं, ए से बी प्रेशर कांस्टेंट है, वॉल्यूम कम हो रहा है, तो पीवी बराबर एनआरटी से टेम्परेचर कम होगा, इंटरनल एनर्जी डिक्रीजेस। हाँ भैया बिल्कुल सही बात है, तो इंटरनल एनर्जी डिक्रीज कर जाएगी, इंटरनल एनर्जी इंक्रीजेस गलत, हीट इज लॉस्ट। अबे देख वॉल्यूम कम हो रहा है तो work done by gas is negative, temperature कम हो रहा है, डेल्टा यू इज नेगेटिव, साला डब्ल्यू भी नेगेटिव, डेल्टा यू भी नेगेटिव, इसका मतलब डेल्टा क्यू भी नेगेटिव, इसका मतलब उसमें छोड़ के जा रही है, यस हीट इज लॉस।
आर भी आ गया, ठीक। उसके बाद वर्क इज डन, मैं क्यों मतलब समझ रहा होगा मैं क्या कहना चाह रहा हूं। हाँ, इस बात का ध्यान रखना है कि सर ए से भी work done by gas negative आया है तो हम ऐसा बोलेंगे कि work is done on the gas. यहां दो केस हैं, इस सवाल से बहुत अच्छी चीज सीखने को मिली हमें। दो टर्म होते हैं, एक होता है work done by the gas, एक होता है work done on the gas. अगर मैं ऐसा बोलूं कि work done by the gas minus hundred है, that means work done on the gas plus hundred है। खत्म कहानी, क्लियर है? ठीक। खैर मेरा मन तो कर रहा है यार सवाल पे सवाल ही करा, ये सारे ऐसे हैं यार, इनमें कुछ ऐसा कोई दम नहीं है। ऐसा ले आजा क्वेश्चन नंबर सात देख, देख mixture of two mole of helium gas atomic mass इतना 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 इतना, ratio of RMS that B RMS बराबर होता है under root gamma R T by M. उसने बोला भैया एक है हीलियम और दूसरा क्या होता है भाई साहब, अबे गामा आर टी बाई एम क्यों लिख रहा हूं भाई, three R T by M होता है ना, sorry three R T by M, यही पढ़ा था ना। तो क्या बोला उसने, एक हीलियम गैस है और दूसरा क्या है भाई साहब, आर्गन है, तो इसका मतलब टेम्परेचर सेम, ये सेम, ये सेम, इसका मतलब V1 by V2 बराबर under root M two by M one. उसने साफ साफ कह दिया भैया एक का कितना है, एक का कितना है चालीस, एक का कितना है दस। उसने हीलियम बटे आर्गन बोला है तो आर्गन का चालीस, इसका दस, चालीस बटे ये root ten. What is root ten? Three point one six. खत्म सवाल। सीखो नालायकों, सीखो, टिके रहना सीखो, टिके रहना सीखो, ठीक है, ये है। आगे बढ़ और देख लेना, <laughs> सवाल तो बहुत है यार, लेकिन खैर हमारे पास समय ये सार, सारे क्वेश्चन करने का वक्त तो नहीं है, तो एक काम करता हूं मैं वापस थ्योरी पे चलता हूं, क्योंकि अभी वहां पर थोड़ी सी चीजें और बाकी हैं। मजा तो आ रहा है वहां पर। कहाँ गई, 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 यहाँ गई। क्लियर है? तो तुम एक काम करो जल्दी से, सारे लोग जो लोग सिंसियर तरीके से अटेंड कर रहे हैं, ठीक है, मैं चाहो तो अभी पांच मिनट का ब्रेक अपन ले लेते हैं, इसके बाद हम लोग इनके साथ खेलेंगे, सीपी के साथ खेलेंगे, सीबी के साथ खेलेंगे, गामा के साथ खेलेंगे, क्योंकि सीपी सीपी गामा हमारा अभी थोड़ा बच रहा है, इससे दो तीन सवाल आगे थे, लेकिन शायद इस बात का तुझे एहसास हो गया हो गया होगा कि तू क्लास अटेंड करता रहेगा, मस्त सवाल बनेंगे। ये तो JEE Advanced है, jee mains तो इससे भी चूरन होते हैं, ठीक है। तो JEE Advanced को देख के कह रहा है क्या मजाक है, तो jee mains देख के तो सरी पकड़ लेगा क्या है यार ये, <laughs> ये क्या है। बस हाँ, तेरी मेहनत चाहिए और टीचर की मेहनत चाहिए, दोनों चीजें चाहिए। क्लियर है? चल मैं काम करता हूं, ये पानी खत्म हो गया यार, मैं इसको भर के लेके आता हूं, ठीक है। पांच मिनट का ब्रेक अपन लेते हैं, दस बज के थर्टी थ्री मिनट पर अपन स्टार्ट करेंगे, इसके आगे की चीजें शुरू करेंगे और अगले एक घंटे में उसको समाप्त कर देंगे, ठीक है। चल मैं जल्दी से पानी लेके आता हूं, खत्म हो गया यार ये, ठीक है। चलो भैया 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 इस पानी को भर दो, गर्म बिल्कुल।
हाँ भैया आवाज़ आ रही है? चलो थोड़ी सी दो चार बात कर लेते हैं, कुछ और बोलना हो तो बोल सकते हो। सर करवाओ क्वेश्चन, कराऊंगा बेटा, टेंशन ना ले, पहले थ्योरी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ले मैं तेरे कैमरे के सामने आ गया हूँ, सारी चीज़ें एक एक चीज़ें से पढ़ ले रहा हूँ, ठीक है। सर कब तक, ये क्या कहना चाह रहा है सर, डिनर करना है, दस मिनट दे दो। अबे डिनर करना है, देख मैंने भी डिनर नहीं किया, मैं भी तेरे सामने ऐसे ही पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। इनफैक्ट मैं तो सुबह से कुछ खाया ही नहीं हूँ, सच बात ये है, ठीक है। रीज़न is that कि संडे का दिन था, हालांकि संडे को सोने की आदत होती है, सबको सोने की आदत, तो मैं भी सो गया, ठीक है। आराम से उठा शाम को मैं दो तीन बजे के आसपास, फिर सोया, सो उठा फिर सो गया। होता ही है संडे को सब लोग सोते हैं। मैं टिफिन लेके ही आ गया हूँ, मैं खा ही लेता हूँ तेरे सामने ही, ठीक है। तुम लोग भी चाहो तो तू कैमरे के उधर खा सकता है हल्का फुल्का, मैं इधर खा लेता हूँ, टेंशन ना ले, ठीक है। ले भाई नहीं यार, खाएंगे थोड़ा सा मज़ा बिगड़ेगा पढ़ाने का। हम्म, तो खाना पीना बाद में हो जाएगा। तो मैं तो कहना चाह रहा हूँ, जब मास्टर बोल रहा है इतनी देर से, है मास्टर बिना खाए पढ़ा सकता है, तो बेटा तू भी तो पढ़ सकता है ना। हम्म, और हम्म, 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 और क्या क्या मैसेज है? सर अपना नंबर बता दो। वह नया नंबर मेरा खुद याद नहीं है मेरे को, but you can reach me, आप मुझे कभी भी रीच कर सकते हो। तो तीन चार घंटे और पढ़ाओ, <laughs> ठीक है, तीन चार घंटे और पढ़ाओ, ठीक है, देखते भाई। हम्म, सर आईआईटी मद्रास जाने की स्कीम बता दो। कोई स्कीम नहीं है बेटा, किसी भी कॉलेज जाने की कोई स्कीम नहीं होती, किसी भी कोई भी रैंक लाने की कोई स्कीम नहीं होती, ठीक है। बस एक ही तरीका होता है, डू योर बेस्ट, ठीक है, डू योर बेस्ट। मैं फिर से बोलता हूं, तुझे यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी, how to get IIT Madras in 1 month, how to get IIT in 2 month, how to get IIT in 1 month. जैसे जैसे टाइम बढ़ता चला जाएगा वो चीजें बढ़ती चली जाएगी। और आईआईटी से पहले तुझे ऐसी वीडियो भी मिल जाएगी, how to select in IIT in हाँ 10 घंटे या 2 दिन या 2 मिनट, ऐसे भी होगा, ठीक है। इन चीज़ों से कुछ नहीं होता बेटा। सच्चाई ये है किसी बच्चे से पूछो आईआईटी में सेलेक्ट हो चुका है, वो यही बात बोलेगा, there is only and only and only single चीज जो है इस रास्ते में जो चाहिए होती है सिलेक्शन के लिए, वो होती है तुम्हारा बेस्ट देना और तुम्हारा पेशेंस। बात समझ में आ रही है? तुम्हें अपना बेस्ट देना पड़ेगा और तुम्हें अपना पेशेंस रखना पड़ेगा। बस तू इतना काम कर, पेशेंस रख, खुश रह, मस्त रह, बिंदास रह, ठीक है। जितना ज्यादा खुश रहेगा उतना ही मजेदार रहेगा। और फिर उसके बाद जो है पेपर फोड़, ठीक, अपना बेस्ट दे, बस तू खत्म। जो रिजल्ट आनी होती है ना वो अपना आप आती है। कोई ऐसे, कोई ऐसे, ऐसे नहीं है कि मैं ऐसे करूं तो आएगी, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है भैया। एक ही तरीका है, मेहनत करो, there is no any other option for that, सीधी बात है, ठीक है। हम्म सर क्या मैं आज से पढ़ना स्टार्ट करूंगा तो JEE Advanced निकाल सकता हूं क्या? नहीं, बिल्कुल नहीं। जो 2 साल से पढ़ रहे हैं वो बेवकूफ नहीं है, ठीक है। हाँ, तू आज से पढ़ेगा तो जो रिजल्ट तेरा आना चाहिए उससे बेटर आएगा, इसलिए अपने बेटरमेंट के लिए जरूर पढ़। पानी में आ गया भैया, एकदम गर्म, ठीक है। चलो खैर मैं इसके बाद आगे चलता हूं। मुझे लगता है मैं टाइम जितना दिया था उतना हो गया ना। तुम में से कितने लोग टिके हुए हैं भाई? कितने लोग टिके हुए हैं? अरे वाह, टिके हैं काफी, चलो अच्छी बात है, टिके हुए हैं तो। चलो तो मैं स्टार्ट कर रहा हूं अब इसके आगे, ठीक। अब इसके बाद हमारा टर्म है, एक है मोलर स्पेसिफिक हीट, ठीक है, ध्यान से देखो, एक होता है मोलर स्पेसिफिक हीट। क्या होता है ये हमने डिफाइन किया है C बराबर डेल्टा Q बटे N delta T, ठीक। कैलोरीमेट्री में तू एक पढ़ता था ग्राम स्पेसिफिक हीट, उसी तरह हम लोग यहां पे पढ़ते हैं मोलर स्पेसिफिक हीट। ये होता है delta Q by N delta T, हमने इसको ऐसे डिफाइन किया है। इट इज द, कोई स्टाइल मार के पूछे कि सर क्या होगा मोलर स्पेसिफिक हीट, अगर मैं एन की वैल्यू को 1 और डेल्टा टी की वैल्यू को 1 रख देता हूं तो सी बराबर डेल्टा क्यू के बराबर आ जाएगा। तो तू बोल देगा sir molar specific heat is equal to the, ये क्या था sir, amount of heat given to the gas of 1 mole of substance, 1 mole of gas by increasing its temperature by 1 degree Celsius.
I hope तू समझ में आया होगा। मैंने थोड़ा सा गेम क्या खेला, मैंने बोला भाई तू एन की वैल्यू वन लिख दे और डेल्टा टी की वैल्यू तू वन रख दे, तो तू सी बराबर क्या लिखेगा, डेल्टा क्यू लिख लेगा मैथमेटिकली, मैथ्स में लिख देगा तू। तो स्टाइल मार के मैं लिख सकता हूं कि molar specific heat C is defined at it is equal to the delta Q means amount of heat given to the gas by increasing its temperature by 1 degree Celsius of 1 mole gas. तो ये बेसिकली एक फॉर्मूला है अगला जो तेरे को याद रखना है बेटा। लास्ट में मैं सारे फॉर्मूले तुझे लिखवा दूंगा, टेंशन मत ले, अभी के लिए तू समझता हुआ सर। तो ये तेरे को फॉर्मूला यहां पे याद रखना है, सी बराबर डेल्टा क्यू बटे एन डेल्टा टी। बात समझ में आ रही है? अब डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेस के लिए सारी चीजें निकालते हैं। जैसे पहला मैं तुझे बोलूं प्रोसेस इज एडियाबैटिक, ठीक, ये तू रट्टा मान ले थोड़ी देर के लिए, ये तो याद रखना ही पड़ेगा तुझे। अब अगर प्रोसेस एडियाबैटिक है तो जल्दी से बता डेल्टा क्यू क्या होगा, बोलो जल्दी से सारे लोग, जल्दी से, ये चार्जिंग पे बोलो। रट, अब इत, सारी चीजें नहीं रटनी है, जो रटने वाली चीजें याद करने वाली चीजें बता दूंगा, पहले बता, ये तुझे याद होगा, बता एडियाबैटिक डेल्टा क्यू क्या होगा, जीरो। तो इसका मतलब सी क्या हो जाएगा, जीरो। ठीक, अरे सर लॉजिक समझ में नहीं आया, सर सी जीरो हो गया। मैंने कहा तू खुद बता, ठीक है, सी था क्या, अमाउंट ऑफ हीट, ठीक है, गिवन टू द गैस, ठीक, by increasing its temperature by 1 degree Celsius of 1 mole gas. तो तू खुद बता अमाउंट ऑफ हीट गिवन, अबे साला जब एडियाबैटिक में हीट देते ही नहीं है तो इसका मतलब खत्म कहानी, उसमें तो हीट देने का सवाल ही नहीं है। एडियाबैटिक में तो ना हीट देते हैं ना हीट लेते हैं, कुछ भी नहीं होता है। ठीक, ठीक है सर। दूसरा सोच के बता, अगर मैं आइसोथर्मल के लिए बात करूं, रटना मत कुछ भी, आइसोथर्मल में अगर मैं बात करूं टेम्परेचर कांस्टेंट है तो सी की वैल्यू क्या तुझे फील आ रही है यहां से, बता जल्दी से बोलो। इंफिनिटी, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार। इसका मतलब सी की वैल्यू क्या हो जाएगी भाई साहब, इंफिनिटी। आ रही है बात समझ में? आ रही है बात समझ में? है नॉट डिफाइंड नहीं, नॉट डिफाइंड मत बोलो, फिजिक्स में नॉट डिफाइंड कुछ नहीं होता है, फिजिक्स में या तो बहुत छोटा या बहुत बड़ा होता है, ठीक है, तू बोल सकता है इंफिनिटी, ठीक है, बहुत ज्यादा, बहुत ही ज्यादा है, बहुत ही ज्यादा है। मतलब फिजिक्स में पता है हम इसको भी इंफिनिटी बोल देते हैं। बोलेगा ये क्या है, ये तो वन है, इंफिनिटी कहां है? मैंने कहा yes it is, it will behave like infinity if you are comparing it with ten to की पावर। <laughs> समझ में आ रही है? फिर कहेगा चालाक ब्रो, ठीक, चालाक ब्रो, हाँ ऑब्वियसली फिजिक्स का खेल अलग है, ठीक, मैं मैथ्स नहीं कह रहा हूँ, फिजिक्स का खेल अलग है यहाँ पर, ठीक है। खैर मैं इधर नहीं जाता हूँ, इस पर चर्चा कहीं बाद में करेंगे, अभी इतना समय नहीं है, ठीक है। लेकिन हाँ यहाँ का खेल थोड़ा सा अलग है, ठीक, फिजिक्स में खेल अलग है थोड़ा सा। जैसे मैं तुझसे बोलूँ ना, तेरे पास एक पचास करोड़ रुपए हैं तो तू अमीर है गरीब है, तो खुश मत हो जाना कि मैं अमीर हूं पचास करोड़ है, नहीं, हो सकता है कि हम सब लोगों के पास पचास लाख करोड़ हो, अब तू गरीब हो गया, ठीक है ना। और हो सकता है कि हम में से किसी के पास कुछ भी ना हो और तेरे पास दस रुपए है तो तू अमीर हो गया, ठीक। फिजिक्स में हम लोग जो है रिलेटिवली, मतलब रिलेटिव में खेलते हैं काफी हद तक, काफी फिजिकल पैरामीटर के साथ। खैर आगे बढ़ते हैं, दूसरे के बाद तीसरा। अगर मैं तुझसे अगला पूछूं यहां पर, सर ये ठीक है सर, अगला ही वाला पार्ट हो गया, एडियाबैटिक हो गया। अगर मैं बात करूं सर आइसोकोरिक प्रोसेस के लिए, ठीक, तो आइसोकोरिक प्रोसेस के लिए तुझे पता है कि सर डेल्टा क्यू बराबर delta U plus delta W, और आइसोकोरिक प्रोसेस में सर डेल्टा डब्ल्यू तो हो जाता है जीरो। मैंने कहा ठीक है सर, तो सर डेल्टा क्यू जो भी है इसको मैं निकालूंगा तो ये हो जाएगा N F R delta T बटे दो, ये निकल के आ गया डेल्टा क्यू। तो अगर आप सी निकालना चाहते हो तो सी हो जाएगा डेल्टा क्यू बटे N delta T. That means अगर तू यहां पर इसकी वैल्यू पुट करेगा तो देख N F R delta T बटे दो और नीचे है N delta T, N delta T N delta T cancel out हो जाएगा, सी बराबर निकल के आ गया एफ आर बाई टू। कायदे में यह है कि सी को, इसी सी को मैं लिख देता हूं C V which is F R F R by two. कोई बोलेगा what is C B, तो बोलेगा it is molar specific heat at constant volume. बात समझ में आ रही है? तो सी जो आया है यहां पर, ये आ गया है molar specific heat at constant volume, जिसकी वैल्यू किसके बराबर हो गई है मेरे दोस्त, एफ आर बाई टू के बराबर हो रही है। एफ है यहां पर डिग्री ऑफ फ्रीडम। क्लियर है? ओके। ये जो सीवी है, ठीक है, इसकी value F R by two आई है, ये किस पे डिपेंड कर रही है तो चेक करके बता, ये डिग्री ऑफ फ्रीडम पे डिपेंड कर रही है। इसको मैं सीवी बोलूंगा आज के बाद, मतलब अगर कोई बोले डेल्टा क्यू बराबर N F R delta T by two, तो चेक करके बता ये वाला टर्म क्या है, ये वाला टर्म हमारा सीवी है, तो मैं लिख सकता हूं कि डेल्टा क्यू बराबर एन सीवी डेल्टा टी। अगला one of the most important formula कि डेल्टा क्यू बराबर होता है एन सीवी डेल्टा। बात समझ में आ रही है? ठीक। अब मेरा प्रश्न, छोटा सा प्रश्न यह है कि एन सीवी डेल्टा टी जो मैंने लिखा है ये किस प्रोसेस के लिए है, किस प्रोसेस के लिए है, बोलो जल्दी से, सब लोग टाइप करो, सब लोग टाइप करो। आइसोकोरिक, बहुत ही बढ़िया, आइसोचोरिक, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। नहीं, ये होता है फॉर ऑल द प्रोसेस।
समझ में आ रही बात? ऐसा नहीं बोलेगा कि तू आइसो, आइसो, आइसोकोरिक के लिए सबके लिए होता है, ठीक सर, सबके लिए क्यों? मैं तुझसे एक सवाल पूछता हूं, ये किसके लिए प्रोसेस, ये जो नीचे वाला फॉर्मूला लिखा है ये किसके लिए है? आइसोकोरिक, एडियाबैटिक, आइसोबैरिक या सबके लिए है? तो ये बता पहले, नीचे वाला फॉर्मूला है, बोल सबके लिए। तो बिल्कुल उसी प्रकार जैसे ये सबके लिए तो ये भी तो सबके लिए। अब ये जो था सीबी, ये एफ आर बाई टू, बस इसी की जगह मैंने सीबी रख दिया, खत्म। सीबी इज ए कांस्टेंट, ये तुझे समझना पड़ेगा। सीबी एक गैस का होगा, समझ। सीबी की वैल्यू है कितनी? सीबी बराबर है मेरे भाई एफ आर बाई टू। मतलब अगर मैं तुझसे बोलूं गैस इज मोनोएटॉमिक तो सीबी कितना आ जाएगा? थ्री आर बाई टू। तो क्या फर्क पड़ रहा है उसको, क्या फर्क पड़ रहा है कि आइसोथर्मल है, एडियाबैटिक है, फलाना है, ढिंगाना है? समझ में आ रही मैं क्या कहना चाह रहा हूं? इट इज लाइक मैं तुझसे एक प्रश्न पूछूं, बड़ा प्यारा सा प्रश्न पूछूं कि कुछ टाइम पहले, ठीक है, इंडियन क्रिकेट टीम का कैप्टन कौन था? विराट कोहली। समझ में आ रही बात? फिर मैं तुझसे पूछूं कि अनुष्का का, अनुष्का शर्मा के हस्बैंड का नाम क्या है, तो आप क्या बोलोगे? विराट कोहली। उसी सवाल को मैं घुमा के पूछूं कि कौन, कौन सा प्लेयर ऐसा है जो सबसे ज्यादा सेंचुरी इस बार बना रहा है और लग रहा है कि सचिन तेंदुलकर का रिकॉर्ड तोड़ सकता है? विराट कोहली। समझ में आ रही बात? हाँ, दूसरी साइड भी बोल सकते हैं कि भैया कौन सा ऐसा प्लेयर है जो बहुत, जो ग्राउंड में बहुत ही जो है अग्रेसिव में या बहुत ज्यादा, अ, खूब अच्छी अच्छी बातें जवान से निकालता है, तो तुम बोलोगे विराट कोहली। तो बात एक ही है, कहने की बात अलग है, ठीक, बात एक ही है, एक ही बंदे को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। बिल्कुल उसी तरीके से मैं बोल रहा हूं यहां पर कि सीबी इज ए कांस्टेंट, तू चाहे उसको उधर से देख, तू चाहे उसको इधर से देख, तो है तो वो एफ आर बाई टू ही ना, खत्म कहानी। तो याद रखना it is for all the process, तू चाहे एडियाबैटिक के लिए बात कर, तू चाहे किसी के लिए बात कर, ठीक। चलो अब मैं बात कर रहा हूं दूसरा और लास्ट वाला फॉर आइसोबैरिक। अगर मैं बात कर रहा हूं मेरे भाई आइसोबैरिक प्रोसेस के लिए, तू बोलेगा सर डेल्टा क्यू बराबर हमको पता है क्या होता है sir, delta U plus delta W. मैंने बोला ठीक है भाई, हमको क्या चाहिए सर? सी डिफाइन क्या किया था सर? डेल्टा क्यू बटे क्या था भाई साहब? N delta T. मैंने कहा ठीक है भाई साहब, तो आइसोबैरिक प्रोसेस के लिए ध्यान से देख, मैं यहां लिख सकता हूं सर डेल्टा यू तो sir N C B delta T है, और डेल्टा डब्ल्यू तुझे पता है कि आइसोबैरिक के लिए एन आर डेल्टा टी होता है, तो इस डेल्टा क्यू को उठा के अगर मैं यहां टिपका दूं तो तू बोलेगा सर ये हो जाएगा N C B delta T plus N R delta T बटे नीचे आ जाएगा एन डेल्टा टी। ध्यान से देख ये कितना आया, N delta T, N delta T cancel out हो गया, CB plus N delta T, N delta T cancel out हो गया, ये निकल के आ गया सी। इसी सी को मैं बोल देता हूं CP, molar specific heat at constant volume. बात समझ में आ रही है? तो यहां से पता चला कि सीपी माइनस सीबी बराबर निकल के आ गया आर। मैं सबको समराइज कर रहा हूं। अब तेरे सामने दो फॉर्मूले मेरे भाई और आ गए हैं। पहला सीबी बराबर एफ आर बाई टू, दूसरा सीपी माइनस सीबी बराबर आर, तीसरा जो कि यही है सीपी बराबर सीपी माइनस सीबी, सीपी बराबर सीबी प्लस आर, मतलब sir F R by two plus R. जैसे मैं खेल रहा हूं वैसे तू खेल, मैं नहीं चाहता कि ज्यादा चीजें याद रख, कम से कम चीजें याद रख, बस तू इसमें यह याद रख ले कि सर एक ये है और एक ये है। याद रखना ये मोलर स्पेसिफिक हीट है, ये ग्राम स्पेसिफिक हीट नहीं है। मैं बोल देता हूं ये जो है ये क्या है, ये मोलर स्पेसिफिक हीट है, ये ग्राम स्पेसिफिक हीट नहीं है। सर ये ग्राम स्पेसिफिक हीट, ये क्या कह रहे हो तुम? जिन बच्चों ने कैलोरीमेट्री पढ़ा है वो समझ गए होंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं, ठीक। जिन बच्चों ने नहीं पढ़ा है तुम ये पढ़ लो, क्योंकि कैलोरीमेट्री तो हमने पढ़ा नहीं है, मैंने पढ़ाया नहीं है, तो अभी के लिए याद कर लो, बाद में ध्यान रखना। और इनका जो रेशियो होता है ना गामा, उसको हम लोग बोल देते हैं गामा, ठीक। तो सर गामा क्या हुआ? मैंने कहा सीपी क्या था मेरे दोस्त, सीबी प्लस आर बटे सीबी, तो गामा हो गया one plus R by CB. और सीबी तुझे पता है किसके बराबर होता है सर, सीबी होता है एफ आर बाई टू, तो गामा जो है वो निकल के आ गया वन प्लस टू बाई। यही वो गामा था जो एडियाबैटिक प्रोसेस में तेरे सामने आया था, इसी गामा को बोलते थे हम लोग सीपी बाई सीबी। क्लियर है? ठीक। तो बस अब कुछ नहीं है, तो आप जो है बस तुझे कुछ नहीं करना। तू कहे सर इतने सारे फॉर्मूले तो बता दिए, अब ये क्या कह रहे हो सर, एक ही बात को तुम आप जो है अपनी बात को कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हो, साला इतने फॉर्मूले बता दिए फिर कह रहे हो कुछ नहीं याद रखना। <laughs> मैंने तरीके से याद रखना है। देख, देख सबसे पहले फॉर्मूला तो तू याद रख, डेफिनेशन का ये वाला, ये, ये वाला कौन सा, ये वाला, ठीक। मैं स्टार डाल देता हूं, देख ये वाला, ठीक है। पहले तो तू ये फॉर्मूला याद रख ले बिंदास तरीके से, ठीक। सपोज तूने फॉर्मूला याद कर लिया, ये फॉर्मूला तुझे बचाएगा सब जगह से, क्योंकि बेसिक डेफिनेशन है, this is not the formula, it is the definition. अब फिजिक्स में डेफिनेशन तो पढ़नी पड़ेगी ना तुझसे। अब तू कह रहा है कि मैं मोमेंटम का फॉर्मूला भी याद नहीं रखना चाहता, मास इंटू वेलोसिटी होती है, अब मैं मैकेनिक्स सीखूंगा तो कैसे सीखेगा भाई, डेफिनेशन तो पढ़नी पड़ेगी ना तुझे। अब इसके बाद अब सीपीसीबी का तू ज्यादा खेल मत खेल ज्यादा, बस चुपचाप ये, ये जो मैं लिख रहा हूं सर, सीबी बराबर एफ आर बाई टू।
सीपी बराबर सीबी प्लस आर और गामा बराबर सीपी बाई सीबी। बस इतना याद कर ले, बस ये तीन याद कर ले, मस्त हो जा। ठीक, जैसे मैं तुझे बोलूं कि गैस है मोनोएटॉमिक, देख इसके बाद जो मैं टेबल बना रहा हूं, कसम से बोल रहा हूं मुझे रटी हुई नहीं है, कसम तो झूठी नहीं खाऊंगा, जाहिर सी बात है, ठीक है, प्यार मोहब्बत में खा लेते हैं लेकिन यहां तो नहीं खाऊंगा मैं, ठीक। मुझे सच में याद नहीं है किसका गामा क्या आने वाला, मैं अक्सर भूल जाता हूं, जो मेरे बैच के बच्चे हैं ऑफलाइन वाले वो सब जानते हैं इस बात को कि सर फॉर्मूलेज इस टाइप के भूल जाते हैं, तो मुझे याद नहीं है कि क्या आने वाला है, लेकिन जो मुझे याद है ना वो मुझे तीन फॉर्मूले याद है जो मैंने तेरे सामने लिख दिए हैं, और मैं चाहता हूं कि तू वो तीन फॉर्मूले याद रख के तो सब कुछ खुद से तू निकाल ले। जैसे कि मैं अगर तुझसे ऐसा बोलूं कि यार मोनोएटॉमिक के लिए तू मुझे बता सीवी क्या होगा, तू बोलेगा CB F R by two, monoatomic का मतलब है एफ की वैल्यू तीन है तो इसका मतलब थ्री आर बाई, ठीक। मैं बोलूं सीपी बता, अरे सर सीपी होता है सीबी प्लस आर, इसमें वन जोड़ दो, वन जोड़ेगा तो फाइव आर बाई टू। मैं बोलूं गामा बता, gamma sir gamma CP by CB five by three. मैं बोलूं चल डायटोमिक के लिए बता तू मुझे, ठीक, डायटोमिक के लिए एफ की वैल्यू कितनी होती है, पांच होती है, तुझे कुछ नहीं करना, पांच पुट करेगा तो सीबी बराबर आ जाएगा फाइव आर बाई टू, एक जोड़ देगा तो seven R by two, ratio ले लेगा तो seven by five and so. बोलो, पानी पी लेता हूं मैं। स्पैमर आ गए सर, तो पेलो ना सालों को, स्पैमर आ गए तो पेलो, बोलो भागो, बोलो स्पैमर छू, स्पैमर जाओ। <laughs> बोलो बोलो स्पैमर तुम्हारा जल्दी से जल्दी ब्रेकअप हो जाएगा। ये बात, ये हार्ट भेजो, ये हुई ना बात। स्पैमर छू, ठीक है, स्पैमर जाओ। हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल, डेढ़ सौ किलो, डेढ़ सौ किलो की मिलेगी स्पैमर को जब भी मिलेगी। स्पैमर की शादी भी डेढ़ सौ किलो वाले से होगी। ए, जिंदगी भर याद रखेंगे क्यों वहां पर जाके कमेंट कर दिया था कि सर का शाप लग गया हमको, डेढ़ सौ किलो मिली है। <laughs> ठीक, तो इस तरीके से जो है यहां पर सीपी सीबी वगैरह के साथ क्या खेला जाता है भाई साहब, यहां पर गेम खेला जाता है। बात समझ में आ रही है? ठीक, तो तू एक काम कर, मैं चाहता हूं इसको नोट कर ले, या तू नोट तो कुछ कर ही नहीं रहा है, स्क्रीनशॉट ले ले, चल स्क्रीनशॉट ले ले, ठीक है। तो तुम्हें काफी लोग बाद में परेशान है तो पीडीएफ मिली नहीं मिली, पीपीटी मिली नहीं मिली, ठीक है। तो एक काम करो, चाहो तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले ले, टेक स्क्रीन, अब तो निकाल लोगे ना, अब तो गामा तुम्हें पता चल गया, अब तो निकाल ही लोगे, ठीक। जैसे यहीं पर देख, मैं ऐसे बोलूं ए गैस की जगह लिख दूंगा मोनोएटॉमिक गैस, तो गामा की वैल्यू पुट कर देगा, ठीक। जैसे एक सवाल देखना, रुकना एक मिनट, ये यही सवाल लिख लेना, रुक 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 रुक, यही सवाल देख, ठीक। देख क्वेश्चन ए Two mole of monoatomic gas is expand, ठीक है, क्या एक्सपेंड, क्या एडियाबेटिकली, ले भाई साहब, ठीक है, एक्सपेंड करेगा तो टेम्परेचर ये, ये, ये positive such that temperature is decrease by, ठीक है, सौ kelvin. Find work done by gas. Please जल्दी से नोट करो, जल्दी से सवाल करके दिखाओ फटाक से, जल्दी से बोलो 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 बोलो। देखो क्या आंसर आ रहा है। Sir why one add in CP, purely mathematics आया बेटा, वन ऐड नहीं किया है, प्योरली मैथमेटिक्स आया। जल्दी से विनायक जोशी बेटा पढ़ाई पे ध्यान दो, भीड़ इज गोइंग डाउन, जाने दो भीड़ को, भीड़ को जाने दो, भीड़ की चिंता मत करो, सब लोगों का सिलेक्शन नहीं होता है, जल्दी साफ करो सारे लोग मिनट से पहले, जल्दी आंसर निकालो। बहुत ही बढ़िया, एक बच्चे ने आंसर निकाला, यू पता नहीं नाम, साक्षी गुप्ता, साक्षी गुप्ता ने आंसर दे दिया, शाबाश साक्षी। और किस किस ने आंसर दिया यहाँ पर, मैं ये पास आगे पढ़ लेता हूँ, अ, र-, नाम पढ़े नहीं आ रही थी में। अभिषेक ने भी आंसर दे दिया है, बहुत ही बढ़िया। केदार ने भी आंसर दे दिया है, आयुष ने भी आंसर दे दिया है, डीएस, अरे भाई साहब अभिजीत ने भी आंसर दे दिया है, प्रीत, प्रतीक, प्रीत, तेजस, देवांश, पार्थ, अरे भाई साहब बहुत सारे लोगों ने आंसर दे दिया है। तो बोलेगा सर कुछ मत करो सर, देखो ये फॉर्मूला लगा दो, एन, एन कितना है दो, ठीक है, आर को आर एन दो, डेल्टा टी कितना है सर सौ, सर डिक्रीज हुआ है तो कायदे में ना सर ये माइनस सौ जाना चाहिए। मैंने कहा ठीक है माइनस सौ लिख ले, कोई फर्क नहीं पड़ रहा, ठीक है। Upon sir one minus gamma, gamma कितना है सर, सर मोनोएटॉमिक के लिए अभी देखा था गामा हम लोगों ने फाइव बाई थ्री आया था, ठीक, इसको सॉल्व कर लो, जो भी आंसर आएगा दैट इज करेक्ट। क्लियर है क्या? इसके बाद जो भी है सवाल कर सकते हो तुम, मैं यहीं पे सवाल को छोड़ देता हूं, बोलो जल्दी से। स्पैमर आया भाई साहब, कूटो स्पैमर को, कूटो। एक स्पैमर बोला सर आप बहुत गंदे हो, मैं बहुत गंदा हूं, मैं बहुत ही हूं, ठीक है, बहुत ज्यादा हूं मैं, तू मिल मत जाना सामने वरना फिर पता चलेगा तुझे मैं कितना खराब हूं। <laughs> ठीक है, कूटो इसको, स्पैमर को कूटो, जो भी निकल गया है, बारह सालों को पकड़ के।
<laughs> जो पढ़ाई के अलावा बात करता है आलतू फालतू की, वो हमारे लिए स्पैमर है। बात समझ में आ रही है? मैं गंदा हूं या अच्छा हूं इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं यहां पढ़ा रहा हूं, आप लोग यहां पढ़ रहे हो, वो फर्क पड़ता है। क्लियर है भाई साहब? हाँ ठीक है भाई, ठीक। तो चलो भाई, यहां पर मुझे उम्मीद है ये तुझे सीपीसीबी के साथ तो यहां पर खेल चुका है। एक छोटा सा फॉर्मूला और बता दे रहा हूं मैं तुझे, वो jee mains के लिए अच्छा है, jee mains के लिए अच्छा है। वो फॉर्मूला ये है कि अगर मिक्सर ऑफ गैस हो, मिक्सर ऑफ गैस हो तो याद रखना कोई तुमसे सीवी मिक्सर पूछे तो आप जवाब देना N one C V one, मैं यहां पे लिख देता हूं proper formula, N one C V one plus N two C V two plus N three C V three बटे N one plus N two plus N three. और अगर आपसे कोई सीपी मिक्सर पूछे तो उसका फॉर्मूला सॉल्व करके आता है N one C P one plus N two C P two plus N three C P three बटे N one plus N two plus N three. अबे तुमने वेव पढ़ा, sound wave, velocity of sound is under root gamma R T by M, ये गामा वही है। और हमारी बात तुमने पढ़ा होगा, यहां पे भी लिख देता हूं मैं, वेलोसिटी ऑफ साउंड तुम लोगों ने वेव में पढ़ा होगा, उसका फॉर्मूला होता है under root gamma R T by M. इस पे भी सवाल आए हैं JEE Advanced और jee mains में आए हैं। वो जो गामा था वो गामा यही है। अबे ओ अभिषेक, बड़ी निशा जान कर रहा है, अभी समझाया था थोड़ी देर पहले, कुछ हासिल नहीं होगा, टाइम वेस्ट कर रहा है तू। हैं? समझ में आ रही बात ना? साले तुझे ही गर्लफ्रेंड बना देंगे सबकी, फिर सोच तेरी क्या हालत होगी इसके बाद। ठीक है, <laughs> भाग गया साला, इतनी देर में आया, बस थोड़ी देर प्यार का इजहार किया, भाग गया है। हाँ हाँ, लैपलेस करेक्शन बहुत ही बढ़िया। एक बहुत अच्छे बच्चे ने बोला कि सर ये तो लैपलेस करेक्शन है, बिल्कुल करेक्ट है। वेलोसिटी ऑफ साउंड में पहले न्यूटन जी आए थे, न्यूटन जी ने बोला था कि भाई साहब एक जगह से दूसरी जगह जब साउंड ट्रेवल करता है तो जो है वो एक आइसोथर्मल प्रोसेस होता है। तो उन्होंने दिया था formula under root R T by M, जिसमें सोलह पंद्रह पंद्रह सोलह परसेंट की एरर आई थी, मगर उनसे पंगा कोई ले नहीं सकता था उस टाइम पे। बोला भैया तुम ही हो सब कुछ, जो हो तुमने जो बोला तुमने सच बोला, तुम झूठ बोल ही नहीं सकते कभी, आप ही हो सब कुछ। तो उनकी बात सच मान ली गई। लेकिन बाद में लेपलेस आया, उसने बोला कि नहीं, एक जगह से दूसरी जगह साउंड जब ट्रेवल करता है तो ये कंप्रेशन और रिफ्रैक्शन के फॉर्म में जो साउंड ट्रेवल करता है, ये बहुत सडन प्रोसेस होते हैं, फास्ट प्रोसेस होते हैं, रेडियाबैटिक प्रोसेस होते हैं। तो वहां पर उसने फिर करेक्शन करके बोला कि आंसर जो होगा ना ये होगा under root gamma R T by M. ठीक, तो वो जो गामा है ना वो यही गामा है। ठीक, तो वहां पे सवाल आ जाता है, देख इसमें भी आता है कि what will be the ratio of, सवाल ऐसा आएगा कि भाई साहब ऑक्सीजन में साउंड की वेलोसिटी 100 मीटर पर सेकंड है तो हीलियम में कितनी होगी। तो वहां ये गेम खेल देगा, एक बार गामा बदल देगा और एक बार मॉलिक्यूलर मास बदल देगा, उनका रेशियो दे देगा। I hope you understand. और मुझे भी समझ में आ गया कि मुझे अपने ऊपर बहुत कंट्रोल रख के पढ़ाना है, ठीक है, क्योंकि अगर अभी मैं साउंड में जाते जाते बच गया, मैं घुस अंदर जाने वाला था और तुरंत बाहर आ गया, साउंड में चला जाता तो दिक्कत हो जाती, फिर टाइम निकल जाता। बस तुम ये बता दो, अगर ये चीज समझ में आ गई तो तुम गामा मिक्सर का फॉर्मूला बता दो बस।
बोलो जल्दी से। सर कितना बच्चा है? अब मुझे मतलब नहीं है कितने बच्चे हैं, 50 बच्चे भी देखेंगे ना और सिंसियर 50 पढ़ने वाले हैं, मुझे बस वही 50 चाहिए। सिलेक्शन थोड़ी ना सबका होता है, मुझे बस वही चाहिए, खत्म। जो लास्ट तक टिके रहेंगे वो इस सेशन के समाप्त होने के बाद जब अपने शीट के क्वेश्चंस लगाएंगे, PYQs लगाएंगे, जब वो jee mains लगाएंगे, then they will realise कि what they achieved in last 4 to 5 hours. और बिलीव मी, तू इमोशनल हो जाएगा जब तुझसे सवाल बनेंगे ना सारे, और तू देखेगा कि हाँ सवाल बन रहे हैं, इमोशनल हो जाएगा तू उस केस में। हाँ तब तू बोलेगा ऐसे पहले क्यों नहीं मिले आप। हाँ, बहुत ही बढ़िया। एक बच्चे ने बोला कि सर कुछ नहीं सर, ये हो जाएगा N one gamma one plus N two gamma two plus N three gamma three बटे N one plus N two plus N three plus N four. इसकी और इसकी भोली शक्ल पे जाके ये काम मत कर देना, क्योंकि ये नहीं होता है। याद रखना मेरी बात, ठीक है, याद रखना। Gamma is CP by CV, तो तुम बोलोगे sir gamma will be CP mixture by CV mixture. Clear है? ये होता है कायदे में। अगर जैसे कि मैं क्वेश्चन दे दूं कि 2 मोल हीलियम को आपने मिलाया है 1 मोल O2 के साथ, मिक्स कर दिया है, और मैं जानना चाहूं कि सीवी मिक्सचर बता दो कितना होगा, तो आप बोलोगे N1 into helium का सीवी, जो कि कितना होता है three R by two plus N two into इसका सीवी, जो कि कितना होगा फाइव आर बाई टू, क्योंकि डायटोमिक है, ठीक। N one C V one plus N two C V two बटे N one plus N two. उसी तरीके से आपको सारी चीजें निकालनी है। एक क्वेश्चन मैंने तुझे यहां पे करवा दिया ताकि कुछ आज क्रिसमस पे मस्त गिफ्ट मिल गया, due to you sir, thank you, love you. बहुत बढ़िया। एट डी सॉन्ग, शाबाश बेटा, ऐसे ही बस टिके रहो, ठीक है, ओके। एक, एक लोंडा ऐसा कौन सी क्लास चल रही है ये हमारी, ठीक है, चलने तो जो भी चल रही है, ठीक। तो बेसिकली मुझे उम्मीद है कि यहाँ पे सीपी मिक्सर और सीवी मिक्सर जो है, अगर मैं आपसे पूछता तो बड़े आराम से आप यहाँ पे निकाल लेते। बोलो क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है? सर कितना बचा है? देख बचा तो है मात्र 30 मिनट का, कहे तो खत्म कर दूं, पंद्रह, पंद्रह बीस मिनट का बचा हुआ है। क्वेश्चन की तो लिमिट नहीं है, क्वेश्चन तो कितने ही लगा लो, है बोल दे अगर ऐसी बात तो खत्म कर लेते हैं, ठीक है, हम्म, ठीक है, ओके ओके, ठीक ठीक है, ऐसा खत्म कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। फिर, फिर थ्योरी देख, फिर क्वेश्चन देख लेंगे दो चार। देख मैं तुझे क्वेश्चन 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 कराऊं, वो तुझे किसी भी दीवार किसी भी किताब में मिल जाएंगे, उससे वो पर्टिकुलर क्वेश्चन ही रटेगा। मैं तुझे तैयार कर रहा हूं कि कोई सा भी सवाल आ जाए साला, jee mains का हो, JEE Advanced का हो, किसी भी शीट का हो, तोड़ के निकल जाए तो मैं तुझे उसके लिए तैयार कर रहा हूं। हमारी बात। और I hope ये तू पढ़ रहा है, this material जो whatever I am giving to you is sufficient, is more than sufficient. याद रखना मेरी बात, ठीक है। चल आगे बढ़ते हैं, बिना पीपीटी के क्लास जा रही है भाई, ठीक। चल एक छोटा सा आर्टिकल इसके बाद आता है। हाँ यार एक बहुत ही शानदार चीज है, उससे बहुत सवाल आए हैं, ध्यान से देखो। अगर मैं बोलूं कि आइसोथर्मल प्रोसेस है सर, पीबी बराबर एनआरटी, मैं कहूंगा ठीक है भाई। सर इसका ग्राफ प्लॉट करो, सर ये कांस्टेंट है, मैं कहूंगा ठीक है भाई कांस्टेंट है। सर इसका जो ग्राफ होगा ना, वो ग्राफ पीबी ऐसे बनेगा, प्रेशर वर्सेस वॉल्यूम का, इस टाइप का। मैंने कहा ठीक है, क्लियर है, पढ़ाते जाओ सर। श्रेया केसरी बहुत बढ़िया। ओए इसको कूटो साले को, फिर से आया कौन है, तूफान छू, मारो उसको सालो, पकड़ को, मारो मारो, कूटो इसको जल्दी से। हाँ वो इधर कूटो इसको, तूफान का तूफान निकल जाना चाहिए, आगे से भी है पीछे से भी। <laughs> हाँ ठीक, चलो आगे बढ़ते हैं। अगला बेटा तूफान, तू ये मत समझना कि, अ, जस्ट फेम के लिए, क्योंकि तेरा नाम तूफान है, तुझे बस ये दिखाना है कि मैं, मैं भी हूं, तो इसके लिए तू ऐसी हरकत कर रहा है। तेरी हरकत से हम सबको दिक्कत हो रही है, अच्छी बात नहीं है। सुना ना मनोज बाजपेयी का डायलॉग, अच्छा बात नहीं है ये, ठीक है। चलो आ जाओ। सर को टू एक्स में देखना मुश्किल है बेटा, टू एक्स का छोड़ वन एक्स पे देखना ही मुश्किल हो जाता है। वो तो मैं अपनी नेचुरल टोन में पढ़ा नहीं रहा हूँ, उनसे पूछ प्रयास टू पॉइंट ओ वालों से, जब कभी मोड में आ जाता हूँ, ठीक है, तो वन एक्स को भी वो पॉइंट फाइव एक्स या पॉइंट टू फाइव एक्स करके देखते हैं वो, ठीक है। चल आगे बढ़ता हूँ। मैं अगर तुझसे पूछूं कि सर मुझे बताओ, मुझे, मुझे चाहिए यहां पर सर स्लोप, मतलब डीपी वर्सेस डीवी का मुझे एक तरीके से स्लोप में इंटरेस्टेड है कि पीबी ग्राफ का स्लोप क्या होगा, ठीक। तो बोलेगा सर सिंपल सी चीज है, अगर आप ये गेम खेलना चाह रहे हो तो खेल लो, चलो सर पीवी बराबर है कांस्टेंट, अगर मैं इसको डिफरेंशिएट कर दूं वॉल्यूम के रेस्पेक्ट में तो आप लिखोगे पहला फंक्शन इंटू डिफरेंशिएशन ऑफ दूसरा फंक्शन प्लस दूसरा फंक्शन इंटू डिफरेंशिएशन ऑफ पहला फंक्शन बराबर कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो, तो डीपी बाई डीबी बराबर निकल के आ गया माइनस पी बाई। मैंने कहा ठीक है भाई साहब। अब अगर मैं ऐसा बोलूं कि सर आइसोथर्मल प्रोसेस के अलावा अगर मैं एडियाबैटिक प्रोसेस बोलता हूं ठीक, तो वहां पीबी की पावर गामा बराबर कांस्टेंट होता है, तो उसका भी शक्ल सूरत ग्राफ का ऐसा ही आता है। सर ये पी है और ये वी है, उसकी भी शक्ल, उसका भी ग्राफ ऐसे ही बनता है। तो मैं जानना चाहता हूं कि यार ये बता दे कि इसका, इसमें अंतर क्या है दोनों में, मुझे दोनों का अंतर एक साथ खेलना है। तो अगर मैं यहां तुझसे स्लोप पूछता हूं कि भैया मुझे तो ये बता दे कि डीपी बाई डीबी कितना होगा, तू बोलेगा चुपचाप डिफरेंशिएट कर दो इसको। तो अगर मैं इसको डिफरेंशिएट करूं, सब लोग ध्यान से देख रहा, सब पहला फंक्शन इंटू डिफरेंशिएशन ऑफ दूसरा फंक्शन, बी की पावर गामा का डिफरेंशिएशन गामा इंटू बी की power gamma minus one plus दूसरा function into DP by DV बराबर जीरो। देखना कितने कितने, सॉरी यहां बी की पावर गामा होगा, ठीक, बी की power gamma into DP by DV बराबर जीरो। तो अगर मैं इसको सपोज चेक करूं तो ध्यान से देखिए हो गया गामा पी इंटू बी की पावर गामा बटे बी प्लस बी की power gamma into DB by DP बराबर जीरो। सर क्या चल रहा है मैथ सर? मैंने कहा यार तुझे बस एक चीज दिखाना चाह रहा हूं, ये कॉमन ने लेकर उधर चला गया तो डीपी बाई डीबी बराबर आ गया minus gamma times of P by B. Sir क्या मतलब क्या है ये? मैंने कहा ये, ये है कि आइसोथर्मल के लिए डीपी बाई डीबी आया था माइनस पी बाई बी और एडियाबैटिक प्रोसेस के लिए डीपी बाई डीबी आया है minus gamma P by B. यहां से बहुत सवाल आते हैं, बात समझ में आ रही है? It is purely mathematical article, बहुत सवाल आते हैं। मैं अपना सेंटेंस रिपीट कर रहा हूं कि एडियाबैटिक प्रोसेस में पीबी ग्राफ का slope magnitude wise gamma times ज्यादा होता है आइसोथर्मल प्रोसेस के लिए। बात समझ में आ रही है? तो तुम एक काम करो, जल्दी से जल्दी से फटाक से खोपचा बनाओ और ये लाइन लिखो, बहुत ही काम की लाइन में तेरे को बोल रहा हूं, इसमें बहुत सारे सवाल आते हैं, लिख ले जल्दी से, लिख। एडियाबैटिक प्रोसेस में, एडियाबैटिक प्रोसेस में, एडियाबैटिक प्रोसेस में पीबी ग्राफ का स्लोप का मैग्नीट्यूड, एडियाबैटिक प्रोसेस में पीबी ग्राफ के स्लोप का मैग्नीट्यूड, एडियाबैटिक प्रोसेस में पीबी ग्राफ के स्लोप का मैग्नीट्यूड, जो बच्चे मुझसे पढ़ते हैं कह रहे हैं सर पॉइंट फाइव एक्स में ही पढ़ा रहे हैं। <laughs> एडियाबैटिक प्रोसेस में पीबी ग्राफ के स्लोप का मैग्नीट्यूड आइसोथर्मल से गामा टाइम्स ज्यादा होता है।
आइसोथर्मल से गामा टाइम्स, आइसोथर्मल से गामा टाइम्स ज्यादा होता है, आइसोथर्मल से गामा टाइम्स ज्यादा होता है। मतलब मैंने कहा सुन, अगर मैंने पीबी ग्राफ दोनों में बनवाया, ठीक है, दोनों में, देख तेरे को लग रहा होगा सर इतना ज्यादा क्यों पढ़ा रहे हैं, चैप्टर बड़ा है मैं कुछ नहीं कर सकता, पढ़ाना तो पड़ेगा ही, मेरी एक एक चीज तो इंपॉर्टेंट लग रही होगी, ये बात भी सच है, मगर इस बात की मैं गारंटी लेता हूँ चैप्टर जब समाप्त होगा मैं एक बार ओवरव्यू कर दूंगा, सबकी चीजें एक बार तो ये रिवाइज करा दूंगा सारी की सारी काम काम की, ठीक, उतना तो कर लेना बस, और काम चाहे तो वो ला उतना करके वो लास्ट के जो पांच दस मिनट होंगे अच्छे से उसको सुन लेना ध्यान से, that is more than sufficient, ठीक। तो कायदे में कहानी यह है कि अगर मैं ऐसे दो ग्राफ बना दूं, एक हरा वाला और एक पीला वाला, और मैं तुझसे पूछूं कि बता कौन सा एडियाबैटिक है, कौन सा इसमें आइसोथर्मल है, तो याद रखना आइसोथर्मल का स्लोप ज्यादा होता है तो इसमें इसका स्लोप ज्यादा है, सॉरी एडियाबैटिक का स्लोप ज्यादा होता है तो इसका मतलब ये हो जाएगा तेरा एडियाबैटिक और ये तेरा हो जाएगा आइसोथर्मल। इस पे सवाल आते हैं, ठीक। सर ये क्यों हुआ, मैंने कहा देख तो ये समझ, इस जगह पे स्लोप मतलब ये, ठीक, और इसी जगह पे स्लोप मतलब ये, तो बता किस लाइन का स्लोप ज्यादा है, इसका या इसका, मतलब सफेद वाली का या लाल वाली का। तो बोलेगा सर सफेद वाली का ज्यादा है, लाल वाली का कम है, तो इसका मतलब याद रखना एडियाबैटिक। यहां पे सवाल आ जाता है कि कौन, इस पे सवाल आए हुए हैं काफी ज्यादा कि सर कौन सा ज्यादा, मतलब कौन सा एडियाबैटिक है कौन सा आइसोथर्मल है, क्योंकि दोनों का ही पीवी ग्राफ इस टाइप के बनते हैं। तो ये जो इंटरसेक्शन पॉइंट आता है उसके नीचे याद रखना आइसोथर्मल ऊपर होता है और एडियाबैटिक नीचे होता है। क्लियर है? तो मैं सारे सवालों को एक साथ ले लूं क्या, सारे सवालों को जरा एक सवाल करके दिखा दूं। तो ये बता, इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत कॉमन क्वेश्चन है, तो ये देखने के लिए मिलेगा यहां पर। देख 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 देख, प्रेशर वॉल्यूम, इस सवाल में मजा ही आ जाएगा तेरे को, सही बात बता रहा हूं मैं। एक पॉइंट था ये B naught, two B naught, ठीक ठीक है सर। एक प्रोसेस, प्रोसेस नंबर हरी वाली, दूसरी प्रोसेस पीली वाली, कौन सी पीली वाली, तीसरी प्रोसेस हरी वाली, समझ आ रही है? तीनों प्रोसेस मैंने तुझे दे दी है, ओके ठीक है। और एक चौथी प्रोसेस और ले ले यार, चल ये ले, ठीक है। मैंने बोला कि सर या चौथी प्रोसेस रहने दे यार, चीजें डाइल्यूट नहीं करना मुझे, ठीक है, फोकस करना है काम पे। पहली प्रोसेस, दूसरी प्रोसेस, तीसरी प्रोसेस, सब लोग टाइप करके बताओ, सब लोग अच्छे बच्चे जितने पढ़ने वाले हैं, जिनको अपने सिलेक्शन से लेना देना है, जो लोग यहाँ पे jee mains की प्रिपरेशन कर रहे हैं, ये jee mains का आर्टिकल है, Advanced में भी आया हुआ है, jee mains में भी आया हुआ है, बार बार आता रहता है, रिपीट होता हुआ रहता है, इसलिए बहुत ध्यान से जो लोग सिंसियर तरीके से पढ़ रहे हैं, please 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 मेरे सवालों का जवाब देना। मेरा पहला प्रश्न ये है कि पहले ये बता दे प्रोसेस नंबर वन कौन सी है, बोल, सब लोग टाइप करो कौन सी प्रोसेस है। आइसोबैरिक, बहुत ही बढ़िया, आइसोबैरिक। प्रोसेस नंबर टू कौन सी है? अगर मैं बोलूं एक एडियाबैटिक है और एक आइसोथर्मल है, तो दोनों में से कौन सी आइसोथर्मल है कौन सी एडियाबैटिक है? है सर देखो, ऊपर वाली आइसोथर्मल थी, इसका मतलब यह है अगर इनमें से एक आइसोथर्मल एक एडियाबैटिक है तो एक हो जाएगी आइसोथर्मल, एक हो जाएगी एडियाबैटिक, ठीक, ओके। मेरा पहला सवाल सुन, क्वेश्चन देख, क्वेश्चन कैसा होगा, क्वेश्चन ऐसे लैंग्वेज ऐसे लिखा होगा, एक गैस एक्सपेंड, ठीक है, from V naught to two V naught in three different process. ये सवाल मिलेगा बहुत जगह तुझे, कौन कौन सा, आइसोबैरिकली, आइसोथर्मली और एडियाबैटिकली, ठीक है सर। इसके बाद बोले अब तू मुझे एक बात बता दो, इन तीनों प्रोसेस में फाइनल प्रेशर किसमें सबसे ज्यादा होगा? बोलो भाई साहब, बोलो। मेरा पहला प्रश्न, फाइनल प्रेशर किसमें सबसे ज्यादा होगा? ये क्वेश्चन बहुत अच्छे लोगों के लिए, अच्छे लोगों का मतलब जो सिंसियर तरीके से पढ़ते हैं उनके लिए है। फाइनल प्रेशर का ऑर्डर लिख के बताओ सर। सबसे ज्यादा तो सर इसका होगा, सर उसके बाद इसका होगा, सर उसके बाद इसका होगा, ठीक है। ग्राफ से ही तू देख के बता सकता है P1 is greater than P2 is greater than P3। बोल, क्लियर है? ये JEE Advanced के लिए बहुत one of the most expected question है, अभी तक आया नहीं है, आ सकता है। बात समझ में आ रही है? मल्टीपल चॉइस में ये आ सकता है और मल्टीपल चॉइस का कोई भी एक ऑप्शन बना के jee mains में भी आ सकता है, इसलिए ध्यान से देखना। बात समझ में आ रही है? ओके। अबे कौन है तूफान ओपी यार, मार सालों को यार, इसको पकड़ के साले को। क्यों अबे तूफान, औकात है तो सामने आना साले, हैं? ये क्या पीठ पीछे बार कर रहा है, अपने असली नाम से आ। क्या माँ बाप ने सिखाया नहीं है थोड़ा बहुत भी तुझे? हम्म, ओए पेलो साले को इसको सब लोग। अबे इतने, इतनी इज्जत नहीं देनी है, तूफान तू उड़ जा। बोल तो कुछ ऐसा बोल कि साला नींद में रहे तो उसको अकल ठिकाने आ जाए कि उसने किन लोगों से पंगा लिया था। हाँ। नहीं नहीं, दो चार बातें बोल भी सकते हो तूफान को, जो भी तूफान है बोलो सालों को इसको। अरे भाई साहब <laughs> ये बोला, देखो साइलेंट किलर ने बोला है भाई साहब। चलो ध्यान से देख, पहला प्रश्न, दूसरा प्रश्न ध्यान से देखना। ये तो हो गया सर एक चीज मैंने प्रेशर की पूछ ली, मैं जानना चाहता हूं वर्क डन किसमें ज्यादा होगा, बताओ। डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू या डब्ल्यू थ्री, बताओ किसमें वर्क डन ज्यादा होगा। बस बस छोड़ो तूफान को रहने दो, अब निपट गया, काफी हो गई उसकी, ठीक है। हाँ अच्छे से निपटा दिया तुमने उसको, ठीक है। बेशरम अगर होगा तो फिर छोड़ो उसको, ठीक है। चलो बताओ जल्दी, W one, W two, W किसमें ज्यादा होगा, किसमें कम होगा, बोलो। है सर डब्ल्यू वन, सर ये तो पीवी ग्राफ है ना, जिसके नीचे का एरिया ज्यादा होगा, जाहिर सी बात है तो यहां बोल सकता है कि सर ये वाला एरिया सबसे ज्यादा है, वन के नीचे वाला एरिया सबसे ज्यादा है, और उसके बाद सर ये वाला एरिया है, और उसके बाद सर ये वाला एरिया है। तो जाहिर सी बात है तो ये पता चल गया होगा सर पीवी ग्राफ का एरिया जो होता था वो वर्क डन देता था। इसका मतलब ये है कि sir W one is greater than W two is greater than W three, हाँ कि ना? ठीक है सर। मजेदार सवाल तो ये आए, मैं तुझसे पूछूं T one, T two, T three कौन ज्यादा कौन कम, प्लीज कोशिश करो जल्दी से, जल्दी से, जल्दी से। तो प्लीज एक्सप्लेन अगेन, जिसके नीचे जितना ज्यादा एरिया उसका वर्क डन उतना ज्यादा। बोलो टी वन सबसे ज्यादा किसका? खोपचा नंबर वन, हथियार नंबर वन, पन्ने पलटो देखो मैंने लिखा रखा है क्या, पीवी का प्रोडक्ट जिसका ज्यादा होगा उसका टेम्परेचर ज्यादा होगा। इन तीनों पॉइंट पर वॉल्यूम तो सेम है, पीवी का प्रोडक्ट, इसका मतलब जहां प्रेशर ज्यादा वहां पीवी का प्रोडक्ट ज्यादा, तो वहां टेम्परेचर ज्यादा, इसका मतलब टेम्परेचर ज्यादा वन पर, फिर टू पर, फिर थ्री पर। बोलो क्या बात समझ में आई? ठीक, अगर ये समझ में आई तो चलो एक बात और बताओ इसी बात पे कि delta U one, delta U two, delta U three में क्या ख्याल है, किसमें चेंज इन इंटरनल एनर्जी? सोचो, अब आएगा मजा देख इसमें। <laughs> मैग्नीट्यूड वाइज बता दो।
बोलो। हम्म, देख ये मुझे भी नहीं पता क्या होगा, लेकिन मुझे तरीका पता है, ठीक है। तरीका ये है सर, देखो इनिशियल वॉल्यूम सबका सेम था, फाइनल वॉल्यूम सबका सेम है, ठीक है सर। जिसका प्रेशर ज्यादा होगा, सुनना मेरी बात को, जिसका प्रेशर ज्यादा होगा उसका पीवी का प्रोडक्ट ज्यादा होगा, तो उसका फाइनल टेम्परेचर ज्यादा होगा, और जिसका फाइनल टेम्परेचर ज्यादा होगा उसका चेंज इन टेम्परेचर कम होगा, तो उसमें डेल्टा यू कम होगा। समझ में आया मैंने क्या बोला? चेंज समझ में आई? ठीक, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं मैं यहां पर, ठीक, क्या मैं फिर से स्टार्ट कर रहा हूं यहां पर, क्या कि सर जिसका प्रेशर ज्यादा होगा, प्रेशर ज्यादा किसका है? सब वन का ज्यादा है, ठीक है, जिसका प्रेशर ज्यादा होगा, ठीक है, जिसका प्रेशर ज्यादा होगा उसका पीवी का प्रोडक्ट ज्यादा होगा, जिसका पीवी का प्रोडक्ट ज्यादा होगा तो उसका टेम्परेचर ज्यादा होगा, जिसका टेम्परेचर फाइनल ज्यादा होगा, इसका मतलब सपोज 100 था, 100 में से कोई 70 पे आ गया, कोई 40 पे आ गया, तो जो ज्यादा टेम्परेचर है वो कम, मतलब 100 से 70 का मतलब वो कम, चेंज इन टेम्परेचर कम हुआ है ना उसमें, तो इसका उसका चेंज इन टेम्परेचर कम हो जाएगा, तो डेल्टा यू उसका कम हो जाएगा। तो अगर मैं मैग्नीट्यूड के बारे में बात करूं तो तू बोलेगा सब मैग्नीट्यूड सबसे कम इसका होगा, उसके बाद इसका हो जाएगा। I hope तुम समझ गए होंगे, क्लियर है? ओके। ये पता है, मतलब इतना इतना घटिया, इतना नीच इंसान है ये, मतलब जस्ट फेम पाने के लिए कि इसका नाम जो है हम इसका नाम लें जिसका नाम तूफान है, ठीक है, ये बस जो है <laughs> ऐसे ही बस कंट्रोल भी कंट्रोल भी कंट्रोल भी करके परेशान किए जा रहा है, ठीक है। अगर ये सच में स्टूडेंट है तो जाहिर सी बात है jee mains 1 और 2 के बाद, ठीक है, ये साले शाप है हम सब लोगों का कि तेरी ऐसी औकात हो जाएगी कि तू साले सड़क पे चलने लायक भी नहीं रहेगा, अगर तू सच में स्टूडेंट है तो। प्राइवेट कॉलेज में जब तू पहुंचेगा ना तब तुझे पता चल जाएगा घटिया से घटिया कॉलेज में कि तू कौन है। और अगर तू, मैंने ऐसा सुना है कि स्पैमर्स दूसरी कोचिंग्स के से भी भेजे जाते हैं, दूसरे लोगों से भी भेजे जाते हैं, पेड स्पैमर्स भी होते हैं। तो बेटा अगर तू ऐसा है तो तू एक बहुत गलत काम कर रहा है, और गलत काम करने का पता नहीं तेरे को कहाँ जो है भगवान तेरे को दे दे, तब तू इस बात को याद रखना कि तू स्पैमिंग करने, अच्छे खासे भोले वाले बच्चों को परेशान करने के लिए तू आया था, ठीक है। I hope this sentence is sufficient. और मैं तो बोलता हूं if God is really exist तो वो तेरे को जरूर सबक सिखाए, ठीक है, तुझे तेरी औकात भी दिखा दे, और तू किस तरीके से यहाँ बेचारे भोले वाले बच्चे जो यहाँ चार चार पाँच पाँच छः छः घंटे से पढ़ रहे हैं बेचारे यहाँ पर इतने सुकून से यहाँ पे पढ़ रहे हैं, मेरे एक एक सवाल का जवाब दे रहे हैं, तो उनको यहाँ पे आके परेशान कर रहा है, ठीक है, ठीक, तुझे ज़रूर <laughs> जो है सबक, अ, जो है मिल जाएगा, तब तुझे समझ में आ जाएगा कि हाँ ये था। चलो खैर, क्या तुम्हें ये, मैं इसको मिटा देता हूं, क्या ये वाली बात समझ में आ गई जो मैं यहाँ पे गेम इस तरह का जो भी सवाल था, सब लोग जरा हार्ट के साथ बोलो, बोलो जल्दी से, बोलो जल्दी से सारे लोग। हो गया? एक बार हार्ट से जवाब देना अगर इस तरह के सवाल के साथ आप खेल के तैयार हो सकते हो तो। क्लियर है? ठीक है। मुझे एक सवाल और याद आया, एक क्वेश्चन और लिखो। सर कितने सवाल याद आ रहे हैं आपको? मैंने कहा यार इसीलिए तो पीपीटी बना के नहीं लाया मैं, ठीक है ठीक, इसीलिए पीपीटी बना के। एक क्वेश्चन बहुत शानदार लिखो सब लोग। टिंग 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 टिंग। चलो मैंने बोला तीन प्रोसेस है, पहली प्रोसेस, दूसरी प्रोसेस, तीसरी प्रोसेस। ठीक है, बहुत शानदार सवाल है। मुझे बताओ किस में वर्क डन ज्यादा, किस में डेल्टा यू ज्यादा और किस में जो है क्या बोलते हैं इसको, तीसरा कौन है भाई, तीसरा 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 डेल्टा क्यू, इनका रेशियो क्या होगा? जल्दी से प्लीज ट्राई सारे लोग। बस थ्योरी खत्म होने वाली भाई। देख एक पॉलीट्रोपिक प्रोसेस बचा है, पंद्रह मिनट का फ्री एक्सपेंशन बचा है और फिर हमारा वो बचा है कार्नोट साइकिल और रेफ्रिजरेटर बचा है, बस इतना सा बचा है। मैं दस दस मिनट में उनको समाप्त कर दूंगा क्योंकि दस दस मिनट के ही है वो। ठीक है, थ्योरी इतने में कंप्लीट हो जाएगी तेरी। क्वेश्चन की बेटा कोई लिमिट नहीं है, मैं दस सवाल कराऊं, सौ सवाल कराऊं, हजार सवाल कराऊं, मैं ऐसे ही पढ़ाता रहूंगा, साला सवाल दिमाग में आता रहेगा। आठ साल में ऐसे थोड़ी ना घास काटी है <laughs> दिमाग में बहुत कुछ भरी पड़ी है। देख तू बोलेगा सर देखो सर डब्ल्यू, सर इसके नीचे जितना, जिसके नीचे जितना ज्यादा एरिया उसका वर्क डन उतना ज्यादा। W one is greater than W two. मुझे बता डेल्टा यू के बारे में क्या ख्याल है सारे लोग, डेल्टा यू के बारे में सब लोग है सेम होगा। बहुत ही बढ़िया भैया, डेल्टा यू क्या हो जाएगा भाई साहब, सेम हो जाएगा, क्योंकि इनिशियल टेम्परेचर दोनों, तो इनिशियल और फाइनल टेम्परेचर ना दोनों के लिए एक है, और अगर एक है तो इसका मतलब जो इनिशियल टेम्परेचर वही फाइनल टेम्परेचर, दोनों के लिए डेल्टा टी, तीनों के लिए डेल्टा टी सेम है, इसका मतलब डेल्टा यू बराबर हो जाएगा। और मैं डेल्टा क्यू पूछूं तो, तो सर डेल्टा क्यू बराबर होता है delta U plus delta W, इसका मतलब इनको अगर जोड़ेगा तो तू बोलेगा this one is greater than this one is greater than this one. खत्म सवाल। सवाल समझ में आया हो तो प्लीज सब लोग टाइप करें, प्लीज सब लोग टाइप करें जल्दी से टाइप करें, मतलब दिल टाइप करें। चोमू सवाल, अरे बहुत ही बढ़िया, मुझे यही तो सुनना था। तुम्हें अगर सच में चोमू सवाल लग रहा है that means बढ़िया चल रहे हो तुम, शानदार, बढ़िया चल रहे हो, शानदार। रेडी? यस सर, क्लियर। चलो अब थोड़ा सिलेबस को मैं आगे बढ़ाता हूं क्योंकि बहुत खेल लिया हम लोगों ने इसके साथ, ठीक। अब थोड़ा सा एक तो ये बता, पीवी की पावर गामा बराबर कांस्टेंट, ये कौन सा प्रोसेस था?
ये कौन सा प्रोसेस था? बोलो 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 बोलो, है? लव you to बेटा, एडियाबैटिक। अच्छा, इसके वर्क डन का फॉर्मूला क्या आया था? एन आर डेल्टा टी बटे वन माइनस गामा। बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना, जल्दी से। बहुत ही बढ़िया। आप लोगों के फेवरेट सर जो है, one of the favourite sir जो है मैथमेटिक्स में, वो कौन से हैं? I hope Sachin sir. बोलो जल्दी से, जल्दी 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 जल्दी। सचिन सर, सचिन सर, बहुत ही बढ़िया। अब तू मुझे एक बात बता कि अगर मैं, क्या ये गामा कांस्टेंट था? हाँ सर गामा कांस्टेंट था। अगर मैंने चुपके से गामा की जगह कद्दू लिख दिया, सचिन सर को पता चलेगा क्या? बस गामा की जगह तो यहां भी कद्दू लिख देगा। Constant is a constant. Sachin sir को कुछ पता नहीं चलेगा, मैथमेटिक्स को कुछ पता नहीं चलेगा, मैथमेटिक्स तो वही आंसर देगी। या चल कद्दू तो थोड़ा ज्यादा हो गया, अगर मैं v की जगह x put कर देता हूं तो यहां कद्दू की जगह तो यहां भी x put कर देगा, कोई फर्क पड़ेगा क्या उसको? मैथमेटिक्स को तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सचिन सर को तो पता ही नहीं चलेगा कि भाई साहब ने काम कर दिया है। तो इसी प्रोसेस को हम लोग बोल देते हैं poly, P O L Y, polytropic process. मतलब इसके अंदर सब कुछ आ गया। मैं बोलूंगा x की वैल्यू जीरो पुट करेगा तो प्रेशर कांस्टेंट आइसोबैरिक, मैं बोलूंगा x की वैल्यू वन पुट करेगा तो पीबी बराबर कांस्टेंट आ जाएगा बेसिकली, तो वो आइसोथर्मल हो गया है। x की वैल्यू गामा पुट करेगा तो एडियाबैटिक हो जाएगा। ऐसा बोलते नहीं है x की वैल्यू, बेसिकली पॉलीट्रोपिक प्रोसेस को हमने अलग रखा है। हमने बोला कि कोई भी ऐसी प्रोसेस, कोई भी ऐसी प्रोसेस जिसमें जो है जो पीबी की पावर x के फॉर्म में आ जाए तो हम उसको बोल देंगे पॉलीट्रोपिक प्रोसेस। इसका मतलब कितना बढ़िया है, तुझे इसका वर्क डन याद भी नहीं रखना, तुझे आइसोथर्मल, तूने एडियाबैटिक का वर्क डन तुझे याद है एनआर डेल्टा टी बटे वन माइनस गामा होता है, बस यहां पर भी वही हो जाएगा, एनआर डेल्टा टी बटे वन माइनस एक्स होता है। समझ में आई बात? और इसमें सी निकालना भी बहुत काम, अगर जो आपको याद होगा सी बराबर डेल्टा क्यू बटे एन डेल्टा टी। इसमें बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है जो मैं अभी बताने वाला हूं। जो मोलर स्पेसिफिक हीट था, डेल्टा क्यू को तू रख देगा delta U plus delta W बटे एन डेल्टा टी। ध्यान से देखना, सी बराबर हो जाएगा delta U is N C V delta T plus delta W क्या है भाई साहब, एन आर डेल्टा टी बटे one minus X. N delta T से दोनों साइड डिवाइड कर दे, N delta T N delta T, तो मेक श्योर तो यहां बड़े आराम से बोल सकता है N delta T N delta T cancel out, N delta T N delta T cancel out, C बराबर सी बी प्लस आर बटे one minus X. Polytropic process के लिए ये रिजल्ट, यस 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 मेरे भाई आपको याद होना चाहिए।
समझ में आ रही है बात? ये रिजल्ट तेरे को याद होना चाहिए। What is x? Sir x कुछ भी लिख ले, ठीक है, एक्स की वैल्यू वन, यार एक्स की, हाँ अब तू बोलेगा सर यहाँ एक्स की वैल्यू वन पुट करे, अबे तो वन पुट कर देना, ये क्या इंफिनिटी हो जाएगी मैथमेटिकली। तो x equal to one isothermal था, चेक कर आइसोथर्मल के लिए वो इंफिनिटी की तरफ ही तो गई थी। उम्मीद है तू ये समझ में आई होगी। ये रिजल्ट सीधा तुझे याद रखना है। तू बोलेगा सर पॉलीट्रोपिक प्रोसेस मतलब, मैंने कहा जैसे क्वेश्चन में मैं ऐसा कह दूं, ध्यान से देख, पीवी की पावर थ्री बराबर कांस्टेंट है। याद कर आज का लेक्चर यहीं से स्टार्ट किया था मैंने, ठीक है। हम ऐसे टहले, ऐसे टहले, ऐसे घूमे, ऐसे घूमे, ऐसे घूमे, ऐसे घूमे, ऐसे घूमे और वहीं लौट के वापस आ गए हैं। तो सपोज मैं ऐसा बोल दूं पीवी की पावर क्यू बराबर कांस्टेंट है, मैं ऐसा कहूं कि यार टी इनिशियल बराबर सौ है और टी फाइनल बराबर मान के चल दो सौ केल्विन है, ठीक, टू मोल मोनोएटॉमिक गैस है, ठीक। सबसे पहला प्रश्न मैं पूछूं इसका सी बता दे कितना होगा इसका, तू बोलेगा पीबी की पावर x बराबर कांस्टेंट, x की वैल्यू तीन है, तू लिखेगा सर C बराबर सीबी, सीबी क्या है मोनोएटॉमिक के लिए होता है एफ आर बाई टू, मतलब three R by two plus R बटे वन माइनस एक्स की वैल्यू कितनी है सर तीन है, खत्म। ऐसे सवाल आते हैं, ठीक। दूसरा तुझसे पूछा जाएगा सर ठीक है सर मुझे बता दो कि वर्क डन क्या होगा, मैं बोलूंगा वर्क डन लिख ले, वर्क डन बराबर क्या था सर एन आर, एन कितना है दो, आर को आर ही रहने दे, N R delta T, delta T कितना है भाई साहब दो सौ में से सौ गया, सौ बटे वन माइनस एक्स, और एक्स कहां कहां मर गया एक्स तीन, सॉरी वन माइनस थ्री, तो सॉल्व करेगा तो डायरेक्टली तू work done by the gas निकाल सकता है। समझ में आ रही है मैं क्या कहना चाह रहा हूं? क्लियर है? एंड कब होगा बेटा? एंड होने में भी लगेगा पंद्रह बीस पच्चीस मिनट लगेंगे। क्लियर है? Feel OP, feel OP, feel OP, बहुत ही बढ़िया, जो भी आंसर आए, मतलब अब तो तू किसी भी प्रोसेस का वर्क डन निकाल सकता है। जैसे क्वेश्चन करके दिखाओ, लिखो लिखो, मैं बोलूं प्रेशर इंटू वॉल्यूम की पावर फाइव बराबर कांस्टेंट, ठीक है। पहले तो इसका सी निकालो, टू मोल डायटोमिक गैस, ठीक है। दूसरा, if temperature is increase by so kelvin, ठीक है, फाइंड, ठीक, मजा ही आ जाएगा इस सवाल में। Work done by gas, delta U delta Q. सब लोग पढ़ने वाले जितने बच्चे हैं सब लोग इस क्वेश्चन को ट्राई करें फटाक से, अभी ट्राई कर। मैं पानी लेकर आया हूं।
हाँ भाई साहब देख, अच्छा बच्चा बोलेगा, बहुत अच्छा सवाल है सच में, इससे तेरा सारा फॉर्मूला रिवाइज हो जा रहा है, ठीक है, सब कुछ। आजा बोल क्या करेगा सर। देखो C बराबर CB plus R upon one minus X. CB कितना होगा डायटोमिक के लिए five R by two plus R बटे वन माइनस एक्स, एक्स कितना है पांच, सॉल्व कर लो, आंसर निकाल दो, पहला पार्ट, ठीक है। अब चलते हैं sir work done by gas पर। सर आपने बोला था आपकी बातों पे भरोसा करके हमने सीधा रिजल्ट याद रख लिया था, एन आर डेल्टा टी बटे वन माइनस एक्स, एन की वैल्यू है सर दो, आर को आर रहने दो, डेल्टा टी कितना है सर, डेल्टा टी है, डेल्टा टी है, कहाँ गया डेल्टा टी, अरे सर बोला तो था इंक्रीज बाई सौ, इसका मतलब delta T is plus hundred बटे वन माइनस एक्स की वैल्यू कितनी है सर पांच, खत्म सवाल। दूसरा, अगर सर डेल्टा यू चेक करना चाह रहा है तो delta U will be N F R delta T बटे दो, पुट द वैल्यू, एन की वैल्यू दो है, डिग्री ऑफ फ्रीडम डायटोमिक के लिए पांच हो जाएगा, आर को आर रहने दे, डेल्टा टी सौ है बटे दो को दो रहने दे, ये आ जाएगा फाइव हंड्रेड आर, ठीक। अगर डेल्टा यू डेल्टा क्यू पूछा जाएगा, डेल्टा क्यू इसको भी सॉल्व कर ही ले यार, ये कितना हो गया भाई, ये हो गया माइनस चार ना, तो दो सौ, दो सौ बटे चार कितना होता है, दो सौ बटे चार इस माइनस फिफ्टी आर, ठीक। तो सर यहां से निकल के आ जाएगा डेल्टा क्यू बराबर डेल्टा यू प्लस मतलब माइनस फिफ्टी इंटू आर, साढ़े चार सौ आर। अगर मैंने कोई कैलकुलेशन मिस्टेक कर दी हो प्लीज आप लोग संभाल लेना, आप मुझे बताओ, शायद आप लोगों का भी आंसर ये मैच कर रहा है डेढ़ सौ आर। देख कितना बढ़िया सवाल है, सब कुछ रिवाइज हो जा रहा है इससे, समझ में आ रही बात, ठीक, सब कुछ रिवाइज हो जा रहा है इससे। मैं पता है इसी सवाल को घुमा के मैं वहां भी ला सकता हूं जहां से मैंने आज का लेक्चर स्टार्ट किया था। ये आज का लेक्चर याद है ना, मैंने बोला था कि तुझे पहले पीबी इक्वल टू एनआरटी के साथ खेलना आना चाहिए। मैं वो तुझे सिखा चुका हूं किस तरह खेलते हैं, ग्राफ के साथ भी खेल चुके हैं। अब तो तुझे चोमूर सवाल लगेंगे, तुझे लगेगा क्या फर्जी चीज है, जस्ट वैल्यू पुट करो, सॉल्व करके आंसर निकाल दो। बोलो एग्री कर रहे हो? हैं? ठीक है सर। अब मैं चलता हूं अगले आर्टिकल की तरफ, चैप्टर समाप्ति की तरफ चलते हैं हम लोग। अब धीरे धीरे चैप्टर समाप्त होने वाला है। एक होता है फ्री एक्सपेंशन।
फ्री एक्सपेंशन का मतलब समझना, फ्री एक्सपेंशन का मतलब होता है कि मैंने अगर बोला कि यार ये एक डब्बा है, यहां पे तूने पिस्टन लगाया, यहां तूने भर दी है गैस, और यहां पर हमने बोल दिया वैक्यूम। जैसे ही मैं इसको छोड़ता हूं, जैसे ही मैं इसको छोड़ता हूं तो तुरंत जाहिर सी बात है, अगर तुझे सारी कहानी समझ में आई है जहां से मैंने स्टार्ट किया था, याद कर मैंने तेरे को वर्क डन बाय गैस का फॉर्मूला बाद में बताया, मैकेनिक्स पहले इंट्रोड्यूस की अगर तुझे याद हो तो। तो ये बता कि पहले जब मैंने वर्क डन बाय गैस निकाला तो हवा थी, हवा एटमॉस्फेरिक प्रेशर था एक तरीके से। यहां पे ऐसा कोई खेल नहीं है, यहां पर यहां पर वैक्यूम है, कोई अपोजिशन पार्टी ही नहीं है। तो जैसे ही तू यहां से इसको छोड़ेगा वो तुरंत फटाक से पहुंच जाएगा इस जगह पर, और जैसे ही यहां पर पहुंच जाएगा, अब मैं तुझसे इस सवाल में अगर तुझसे पूछूं कि what is work done by gas, free expansion का मतलब याद रखना कि work done by gas will be equal to zero, क्योंकि यहां पर कोई अपोजिशन है ही नहीं। इट इज लाइक कि तूने 50 न्यूटन का फोर्स तो लगाया, लेकिन किस पे लगाया वो वो है ही नहीं। मैं हवा में बोलूं 50 न्यूटन का फोर्स लगाया, बता वर्क डन बता कितना होगा, तो क्या कह रहा है 50 न्यूटन फोर्स लगाया तो है ही नहीं, तो क्या लगाया, तो क्या उसमें वर्क डन के बारे में बात करें। तो आगे से याद रखना, जब भी तुझे फ्री एक्सपेंशन मिले तो मतलब समझ जाना there is no any opposition party, work done by gas will be zero. हां, अगर मैं ऐसा बोल दूं कि सर ये एडियाबैटिक वॉल है, इफ, ठीक है, अगर मैं ऐसा बोल दूं कि यार ये बॉल भी एडियाबैटिक है, ठीक है, इसका मतलब इनके थ्रू कुछ भी हीट नहीं जा रही है, ये भी एडियाबैटिक है एक तरीके से, तब बड़ी मजेदार चीज आ जाएगी। तो बोलेगा सर एडियाबैटिक बॉल है तो इसका मतलब यहां डेल्टा क्यू भी जीरो हो जाएगा, और सर डेल्टा क्यू जीरो है इसका मतलब वर्क डन बाय गैस भी जीरो है, तो डेल्टा डब्ल्यू भी जीरो है, इसका मतलब डेल्टा यू भी जीरो हो जाएगा, और डेल्टा यू जीरो है तो टेम्परेचर क्या रहेगा भाई साहब, कॉन्स्टेंट रहेगा। I hope शायद मैं यहाँ पे चीजें ठीक लिख रहा हूं, ये बहुत अच्छी बात है यहां पर, ठीक है। और अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है सर, अब मैंने कहा सुनना सुनना सुनना, इसका मतलब यह है यहां वॉल्यूम, इसका वॉल्यूम अगर we not था, इसका वॉल्यूम भी we not था, तो जैसे ये चिपक गया तो इसका वॉल्यूम हो जाएगा टू we not, ठीक। इसका टेम्परेचर टी था तो इसका टेम्परेचर भी टी रहेगा, टी नॉट था तो टी नॉट रहेगा, लेकिन PV equal to NRT तो चलता ही है भाई साहब, तो PV equal to NRT से ध्यान से दे तो यहां बोल सकता है कि सर टेम्परेचर सेम है, नंबर सॉरी टेम्परेचर सेम है, नंबर ऑफ मोल्स चेंज नहीं हुए, वॉल्यूम अगर दुगना हो गया इसका मतलब अब यहां का जो प्रेशर हुआ होगा वो तेरा आधा हो गया होगा, अगर ये पी नॉट है तो ये पी नॉट बाई टू हो गया।
बोलो बात समझ में आ रही है? ठीक, तो ये है बेसिकली इसके पीछे की कहानी। तुझे बस ये सब चीजें छोड़, तू तो बस सीधा याद रख सर फ्री एक्सपेंशन का मतलब क्या होता है। मैं बोलूंगा फ्री एक्सपेंशन का मतलब सीधा ये सब समझ कि सर ये अगर एक डब्बा है, यहां से मैंने गैस था और मैंने भैया इसको छोड़ दिया, ये है vacuum. Work done against the vacuum, कोई वर्क डन ही नहीं हुआ ना, पहले एटमॉस्फेरिक प्रेशर था तो वर्क डन था, तो सीधी सच्ची बात है छोड़ोगे तो जाके चिपक जाएगा यहां पर। तो in that case work done by gas will be zero. इसी सवाल को देने का तरीका एक ये भी होता है, ध्यान से देखना। एक बार आईआईटी ने यह सवाल पूछ लिया था कि यहां पर एक दीवार लगा दी, ऐसी दीवार को फिक्स कर दिया उसने और यहां पर गैस भर दी और बोला भैया ये है वैक्यूम, ठीक। और यहां पर उसने क्या किया, हल्का सा छेद कर दिया, हल्का सा छेद कर दिया और हल्का सा छेद करके छोड़ दिया। तो जैसे ही छेद करेगा जाहिर सी बात है यहां की जो गैस है वो गैस यहां से ऐसे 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 बाहर निकलेगी। इन that case याद रखना यहां भी वर्क डन बाई गैस बराबर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। सवाल इस पे बहुत सारे बनते हैं, ठीक है, सवाल कराने का वक्त है नहीं, पहले थ्योरी अच्छे से समझ लो। अगर ये चीज समझ में आया तुम्हारी कि work done by gas zero होता है तो भाई साहब एक हार्ट दे दो और जल्दी से इसको याद रखना इस पॉइंट को कि वर्क डन फ्री एक्सपेंशन में वर्क डन बाई गैस क्या होता है, जीरो होता है। जल्दी से बोलो, अभी इंपॉर्टेंट चीज बाकी है, क्लास छोड़ना मत बीच में, कार्नोट बाकी है, कार्नोट से बहुत सवाल आते हैं बेटा, बात समझ में आ रही है, कार्नोट बाकी है, कार्नोट से बहुत क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, इसके बाद कार्नोट आएगा थोड़ी देर पहले, ठीक ठीक है, ओके ओके ओके। अच्छा अगर समझ में आया तो चल एक बात बता, यहां से यहां तक कोई वर्क डन होगा? है? बोलो, नहीं होगा, है? नहीं होगा, ठीक है। लेकिन अब ये आईआईटी लेवल है, ध्यान से सुन, अगर इस पिस्टन को मैं धक्का देके उधर लेके जाऊंगा तो क्या है, गैस भरी पड़ी है, वो क्या कहेगी, वो कहेगी मैं गैस हूं, मेरे पास प्रेशर है, ठीक, मैं फोर्स लगाऊंगी, ठीक, मैं इधर फोर्स लगाऊंगी। तो क्या अगर मैं अब इस पिस्टन को वापस ऐसे लेके जाऊं तो क्या अब वर्क डन बाई गैस आएगा? बहुत ही बढ़िया, स्टूडेंट अकाउंट वॉल्यूम कंप्रेस, अरे उसने बरजानी, अरे यार बहुत ही अच्छी बात बोली थी, एक बच्चा बार बार पता नहीं कोई दूसरी बात कर रहा है, वो हटा, यस सर अब आई ना बात, बहुत ही बढ़िया। तो इसके अब वर्क डन आएगा, क्योंकि अब अगर मैं ऐसे इसको ऐसे प्रेस करूंगा ना, ऐसे इस तरीके से, तो मैं फोर्स आगे लगाऊंगा, डिस्प्लेसमेंट आगे, मेरा वर्क डन आगे। तो मैंने जो वर्क डन किया पॉजिटिव, मैंने सिस्टम को एनर्जी दी। समझ में आ रही है बात मैं क्या कहना चाह रहा हूं, ठीक। तो in that case gas work done करेगी। अगर गैस के बारे में बात करूंगा तो गैस, गैस कहेगी मैं नहीं आन दूंगी, तो गैस इस तरफ फोर्स लगाएगी, डिस्प्लेसमेंट इधर है, वॉल्यूम कम होगा, work done by gas will be negative.
समझ में आया? तो अगर मैं इसको वापस लेके जाता, मैं तुझे कहूं इसको तुम वापस लेके यहां लेके आ गए कोई फोर्स वोर्स लगा के, तो in that case work done by gas will be negative, क्योंकि ये एडियाबैटिक वॉल है तो delta Q will be zero, delta Q zero, work done by gas negative, तो इसका मतलब delta U will be positive, इसका मतलब टेम्परेचर विल राइज। ऐसा नहीं है मैंने रट रखा है, मैं तो खेल रहा हूं सवाल के साथ, <laughs> मैं चाहता हूं तू भी खेलना सीख इस तरीके से, तू खेलेगा सवाल के साथ तो मजा आएगा इस तरीके से। मैं तुझे एक दिशा दिखाना चाह रहा हूं फिजिक्स को पढ़ने की बेटा, बात समझ में आ रही है? जो चीज पढ़ा है उसको अप्लाई करो, मस्त रहो एकदम। बिल्कुल ऐसा नहीं है किसी किताब में ये लिखा होगा, नहीं, तुम खेलो सवालों के साथ। फिजिक्स यही तो है ना, डिफाइन कर देती है चीजों को, मस्त हो जाओ उसके बाद। ठीक, तो इसका मतलब ये होगा कि जो भी तूने यहां पे फोर्स लगाया तो उसके कारण क्या होगा, एक तरीके इसका टेम्परेचर क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। क्लियर है? ओके, चलो भाई साहब क्लियर है। अब चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। ठीक है, एक चीज और है, सपोज मैं बोलूं पीवी ग्राफ मैंने ले लिया ऐसा ही, ठीक है, मैंने बोला ये साइक्लिक प्रोसेस है, प्लीज सब लोग जवाब देना, साइक्लिक प्रोसेस के लिए डेल्टा यू जीरो होता है, डेल्टा यू नेट, ठीक है सर, डेल्टा नेट जीरो होता है। मैं अगर एक प्रश्न पूछूं, सब लोग जवाब देना, ए बी सी डी, क्या मैं वर्क डन नेट अगर तुमसे पूछूं तो work done net work done आप निकाल सकते हो? निकाल सकते हो तो कुछ भी टाइप करके मुझे बताओ कैसे निकालोगे। क्लास खत्म होने वाली बेटा, कोई टेंशन नहीं, 15 20 25 मिनट की क्लास बची है बस, 15 मिनट का, 10 मिनट का थ्योरी बचा है, 15 मिनट का, और 10-5 मिनट में क्वेश्चंस करा दूंगा जो टाइपिंग ऑलरेडी मेरे पास है, तो जल्दी क्लास खत्म हो जाएगी, टेंशन ना ले। बस जिस रिदम के साथ तू टिका हुआ है, मैं तो अभी 4 घंटे और क्लास ले सकता हूं, तू मेरा गला भी देख रहा है, तू मेरी आवाज भी देख रहा है, तू मेरी एनर्जी भी देख रहा है, मैं बिल्कुल नहीं थका हुआ। तू मुझसे पूरी रात क्लास लेने के लिए बोलेगा, पूरी रात क्लास ले लूंगा। <laughs> ठीक है, कितने घंटे हो गए क्लास लेते लेते भाई? 6 बजे क्लास हुई थी, 5.5 घंटे तो हो ही गए। ठीक है, तू मुझे बोलेगा मैं पूरी रात क्लास ले लूंगा। ठीक है, हाँ, एरिया बहुत ही बढ़िया। एरिया कौन सा area sir? Area under curve. मैंने कहा ठीक है ओके, तो ये वर्क डन बाय नेट, मुझे पूरा भरोसा है अब तू निकाल लेगा, करेक्ट। अच्छा सर अगर एक बात बताओ, ए से लेके बी वर्क डन पॉजिटिव, मैंने कहा ठीक है सर। प्रेशर क्या है? कांस्टेंट, वॉल्यूम बढ़ रहा है, टेम्परेचर बढ़ेगा, इसका मतलब डेल्टा यू पॉजिटिव। तो मैं यहां पे लिख रहा हूं, ध्यान से देख, डेल्टा यू इज पॉजिटिव, दोनों पॉजिटिव है तो डेल्टा क्यू पॉजिटिव। बहुत काम की चीज बताने वाला हूं मैं, बोल समझ में आया या नहीं? अगर ये समझ में आया हो सब लोग हाथ फेंको, दिल निकाल के रख दो अपने आगे।
बोलो सर आपका लेक्चर देखने के बाद किसी के लेक्चर देखने की जरूरत नहीं है। हाँ बस लेक्चर देखने के बाद देख, मैं क्वेश्चन PYQs में जितने हो पाए उतने करा पाया हूँ, ठीक है। थ्योरी मैंने तो सारी करा दी है, फिर तू क्वेश्चन अप्लाई करेगा, जितने काम काम के क्वेश्चन है वो मैंने सारे करा दिए हैं तुझे, बस उन्हीं के साथ तेरे को खेलना है बस। अभी दो चार सवाल और करा दूंगा, that will be the complete lecture. मस्त तरीके से तू उसको रिवाइज करना, मस्त तरीके से पढ़ना, जो भी सवाल आएगा तू वहां से करके ले जाएगा, ठीक है। हार्ट से समझ में आया, ठीक है सर। अब मैं अगर एक चीज पूछूं यहां पर क्या कि यार इसमें बता, इसमें क्या है, वर्क डन बाई गैस क्या है, जीरो, टेम्परेचर बढ़ रहा है तो डेल्टा यू क्या है, पॉजिटिव, डेल्टा क्यू क्या है, नेगेटिव, सॉरी पॉजिटिव। तकलीफ, please check it, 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 check it. हाँ हाँ, जितने भी विद्यापीठ के लौंडे हैं भैया, विद्यापीठ की जितनी लड़कियां हैं वो मुझसे मिल सकती हैं, ठीक है, जहां मेरी क्लास लगती है, ठीक है, सीपी टावर में लगती है, आप चाहो मुझसे बिल्कुल मिल सकते हो, बिंदास मिल सकते हो। एक बार पूछ लीजिएगा, मॉर्निंग में क्लास लगती है, सलीम सर की क्लास किस जगह पर है, किस फ्लोर पर है, फिर फ्लोर पर लगती है, आप बिल्कुल पूछ सक-, मिल सकते हो, मिलने में कोई बाउंड्री, बाउंडेशन नहीं है। सीपी टावर, विद्यापीठ, ठीक है, जो भी है। खैर मुद्दे पर लौट के वापस भटका रहा है मुझे तू, है इधर आ, बोलो, ठीक है, इसमें कोई तकलीफ, ठीक है। मैं अगर यहां बात करूं, इसमें सब प्रेशर is constant, वॉल्यूम घट रहा है, ठीक है सर, वॉल्यूम घट रहा है, ठीक है, प्रेशर कांस्टेंट है, work done by gas is negative, delta U is negative, delta Q is negative. उसी प्रकार यहां पर भी डेल्टा क्यू इज नेगेटिव, ठीक। हमने साइक्लिक प्रोसेस के लिए एफिशिएंसी डिफाइन की है, ये सब मैं क्यों बता रहा हूं, याद रखना, इस पे सवाल आ जाते हैं कि efficiency of a cyclic process is given by delta W net बटे क्यू पॉजिटिव। मतलब सर डेल्टा डब्ल्यू नेट बटे क्यू पॉजिटिव। क्यू पॉजिटिव मतलब आने वाली ऊष्मा, जो भी आने वाली ऊष्मा होती है, जो कि आने वाली ऊष्मा मतलब सिस्टम को ऊष्मा तू दे रहा है। तो बेसिकली अब हम जो है jee mains टू की तरफ शिफ्ट, jee mains की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। तूने हीट दी और तूने उससे कुछ वर्क डन लिया, तो नेट वर्क डन बटे पॉजिटिव वाली जो क्यू होती है उसको हमने बोला है एफिशिएंसी। पॉजिटिव का मतलब मैंने कहा तू ये बता दे यहां पर वर्क डन नेट, तो तुझे समझ में आ गया होगा नेट वर्क डन क्या है। पॉजिटिव मतलब सिस्टम के लिए पॉजिटिव, तू बोलेगा सर एक तो क्यू ए से बी और एक क्यू बी से सी, इसको हम लोग बोलते हैं एफिशिएंसी ऑफ साइकिल। तुझे सवाल jee mains में देखने के लिए मिलते हैं, साइक्लिक प्रोसेस की एफिशिएंसी का सवाल आता है और तेरे सामने जब भी साइक्लिक प्रोसेस की एफिशिएंसी का सवाल आए बेटा उसको छोड़ देना और उसको लास्ट में करना। वो इसलिए लास्ट में करना क्योंकि तुझे एक तो नेट वर्क डन निकालना पड़ेगा उसके लिए ये पीबी ग्राफ है तो तो तूने एकदम बोल दिया इसका एरिया। मान ले मैं पीटी ग्राफ दे देता तो तुझे इंडिविजुअल वर्क डन निकालने पड़ता, तो तुझे वो मेहनत करनी पड़ती, प्लस नेट वर्क डन निकालना पड़ता और मेहनत करनी पड़ती, फिर तुझे इंडिविजुअल प्रोसेस में देखना पड़ता कि कहां डेल्टा क्यू पॉजिटिव है, फिर तू वो निकालता और डेल्टा क्यू पॉजिटिव सबको निकाल के तू यहां पुट करता और फिर डिवाइड करता। तो ये एक सच में एक बहुत लेंथी प्रोसेस है। अक्सर ये सवाल मैंने देखा है बच्चों के टाइम खा जाते हैं, सवाल ललचाते हैं कि आजा तू आजा आजा आजा, कर ले कर ले, मुझे आता है कर ले, और छोटी सी सिली मिस्टेक, कैलकुलेशन मिस्टेक तूने बीच में कर दी, और जब बेटा दो तीन चार मिनट देने के बाद एग्जाम में आंसर मैच नहीं करता है तो बहुत फ्रस्ट्रेशन होता है। तो ऐसे सवालों को तुझे आखिरी में करना है। क्या आप मेरी बात समझ रहे हो जो मैंने इतनी देर से बात बोली है? मैंने तुझे फॉर्मूला बता दिया है, फॉर्मूला तेरे को पता होना चाहिए, लेकिन बेटा आगे से याद <laughs> एग्जाम में ऐसे सवालों से थोड़ा दूर रहना है। अगर समझ में आया हो तो सब लोग हार्ट बना के जरूर यहाँ पे बता दें। मेरी बात लॉजिकली करेक्ट है, तू मेरी बात को डिनाई नहीं कर सकता जो मैं बोल रहा हूं। अगर समझ में आया हो तो जल्दी से यहां पर सब लोग टाइप करके बोलो। क्लियर है? ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। तो अब अपन चलते हैं अपने कार्नोट साइकिल पर या हीट इंजन पर। क्लियर है? ठीक है भाई साहब, तो मैं सीधा मुद्दे पे आता हूं, मैं सीधा रिजल्ट पे आता हूं भाई साहब, क्योंकि कार्नोट साइकिल तेरे को पता है बहुत लंबा चौड़ा इसका आर्टिकल्स है, बहुत लंबे चौड़े इसके डेरिवेशंस है। ठीक है, मैं सीधा बात करता हूं मुद्दे पे कि भाई साहब सपोज मैं हीट इंजन के बारे में बात करूं। हीट इंजन आपने पढ़ा होगा, ये दोनों एक ही तरह से हैं। इसमें एक होता है सोर्स, एक होता है वर्किंग सबस्टेंस, एक होता है यहां पर सिंक। ठीक, ठीक है सर, ध्यान से देखो। सपोज इसको बोला मैंने सोर्स है, इसका टेम्परेचर है T1, ये सिंक है, इसका टेम्परेचर है T2। ठीक, हीट इंजन का काम क्या होता है कोई बताएगा यहां पर टाइप करके, किसी को पता हो तो जल्दी से, अगर किसी को पता हो तो बोलो, टाइप करो जल्दी से। अबे गर्ल्स ओनली नहीं, बॉयज गर्ल्स सबके लिए बोल रहा हूं, नालायक हो, इसी इसी बात को टाइप कर रहे हो। जितने भी लोग यहां पर हैं, लड़का लड़की जो भी हो, ठीक है, अगर मेरी टाइमिंग मैच हुई, आपकी टाइमिंग मैच हुई, आप क्लास मत छोड़िएगा, बिल्कुल भी, बिल्कुल भी क्लास नहीं छोड़नी आपको। अगर आप मिलना चाहते हो, बहुत शिद्दत अगर आपको है कि सर एक बार आपसे मिलना है तो आप मिल सकते हो आके, लेकिन गारंटी नहीं है कि मैं वहां पे मिलूंगा। एक बार आप टाइमिंग्स वगैरह पता कर लीजिएगा, मैं वहां रहूंगा तो मैं डेफिनेटली आपसे मिलूंगा, मैं ऐसा किसी को इग्नोर नहीं करता हूं मैं। बोलो पहले तुम हीट इंजन बताओ, तुम लोगों ने अगर हल्का फुल्का पढ़ा हो कि यार इसका क्या काम होता था, बोलो।
बोलो बोलो बोलो। बहुत ही बढ़िया, convert heat energy into work, बहुत ही बढ़िया। तो होता क्या है, ध्यान से सुन, यहां पर हम लोग जो है एक सोर्स होता है T1, इधर एक सोर्स होता है T2, T1 is greater than T2, हम इसको हाई टेम्परेचर पे रखते हैं, इसको लो टेम्परेचर पे रखते हैं। यह है हमारा वर्किंग सबस्टेंस, क्योंकि मेरे पास बोलने के लिए, बात करने के लिए तो इसमें बहुत ज्यादा है मेरे पास एग्जाम्पल्स हैं, लेकिन मैं वो बोलूंगा नहीं, ठीक है, क्योंकि फिर वो क्लास एक घंटे तक निकल जाएगी। बस तू इतना समझ कि हमने सपोज किसी सबस्टेंस को हीट दी Q1, clear है, हमने हीट दी, हम उससे वर्क कराना चाहते हैं, और तुमने सपोज कुछ वर्क कराया, तुमने वर्क कराया W2 और हीट का कुछ पार्ट चला गया, आपने सपोज जो इस्तेमाल नहीं हो पाया वर्क में, उसको मैंने बोल दिया W2। Clear है? तो एनर्जी कंजर्वेशन से मैं यहां से एक बात बोल सकता हूं कि Q1 बराबर W2 plus Q2, that means W2 बराबर Q1 minus Q2। ठीक सर, ये बिल्कुल सही बात है। हम हम जो पेट्रोल हम जो पेट्रोल वाली बाइक वगैरह चलाते हैं, बाइक या स्कूटी वगैरह चलाते हैं, वहां भी एक तरीके से यही काम होता है। ठीक, वहां भी एक तरीके से यही काम होता है। पेट्रोल से कंबशन वगैरह चीजें होती है, हीट होती है, फिर मैकेनिकल एनर्जी में हमको कन्वर्जन मिलता है। ठीक, वो भी वही खेल है, लेकिन यहां उस खेल में जाने से अच्छा है कि तू फॉर्मूला ओरिएंटेड हो जा। तो अगर मैं बोलूं कि भैया यहां पे एफिशिएंसी बता दो कितनी होगी, तो मैंने अभी एफिशिएंसी का फॉर्मूला बताया था कि एफिशिएंसी will be, यार ये W2 क्यों लिख रहा हूं, मेरे को W लिखना चाहिए ना, केवल केवल W लिखो उसको, काहे इतना W2 लिख रहे हो, दो वर्क डन थोड़ी ना है, W W W। ठीक, तो वर्क डन एफिशिएंसी बताओ, हम लोगों ने क्या बोला था सर, एफिशिएंसी होती है वर्क डन, पढ़ा था हम लोगों ने अभी थोड़ी देर पहले, वर्क डन बटे क्यू पॉजिटिव आने वाली ऊष्मा, जो कि कितनी है सर Q1। बात समझ में आ रही है? क्योंकि जाहिर सी बात है अगर तू कम से कम कम से कम हीट में ज्यादा से ज्यादा वर्क डन ले पाया तो मैं बोलूंगा कि एफिशिएंसी ज्यादा है। बात समझ में आ रही है? इसका फंडा तो समझ रहा होगा कि कम से कम हीट देने से तो ज्यादा से ज्यादा वर्क डन ले पा रहा है, तो इसका मतलब बोलूंगा एफिशिएंसी क्या है, ज्यादा है। तो यहां से मैं लिख सकता हूं वर्क डन कितना है भाई साहब, वहां से चेक करो सर, वर्क डन है Q1 one minus Q two बटे Q1, that means efficiency बराबर one minus Q two by Q one. तो जाहिर सी बात है अलग अलग साइक्लिक प्रोसेस के लिए एफिशिएंसी अलग अलग आती है, लेकिन कार्नोट साइकिल ऐसा होता है जिसमें हमको एफिशिएंसी मैक्सिमम मिलती है। क्लियर है? इस कार्नोट साइकिल में तूने पढ़े होंगे चार तरीके का साइकिल्स होते हैं, तूने पढ़ा होगा, एक एडियाबैटिक एक्सपेंशन, एडियाबैटिक जो है आइसोथर्मल एक्सपेंशन, उसके बाद कंप्रेशन, उस पर मैं नहीं जा रहा हूं, उतना टाइम हमारे पास नहीं है। मैं बस इतना चाहता हूं तो सीधा फॉर्मूला याद रख कि सर एफिशिएंसी बराबर होता है One minus Q two by Q one. और ये जो Q two by Q one होता है, बहुत लंबी चौड़ी मैथमेटिक्स को सॉल्व करने के बाद ये निकल के आता है T two by T one के। तो तू सीधा याद रख one minus T two by T one. और मैं इसका शॉर्टकट तरीका तुझे बता रहा हूं, तू चाहे तो तू सीधा याद रख ले, एफिशिएंसी बराबर वन माइनस टी छोटा बटे टी बड़ा, खत्म कहानी। ये ले, इसको याद रखना कितना आसान है, टी छोटा बटे टी बड़ा, क्योंकि एफिशिएंसी पॉजिटिव ही होनी है। इसको तुझे क्या करना है, इसको तुझे बेसिकली एक से छोटा रखना है, तो जाहिर सी बात है वहां पर अगर ये एक से बड़ा हो गया तो एफिशिएंसी नेगेटिव हो जाएगी। क्लियर है? सारे काम के फॉर्मूले मैंने तेरे सामने रख दिए हैं within time boundaries. This is more than sufficient. लेकिन इसका मजा तभी आता है जब हम लोग जो है इस पे बेस सवाल करते हैं। तो मैं अभी तेरे को क्वेश्चन कराऊंगा तीन चार, उसके बाद मैं तेरी क्लास यहाँ पे छोड़ दूंगा। बस ये याद रखना, टी छोटा बटे टी बड़ा, कभी देख वन माइनस समथिंग है ना, तो समथिंग को कम रखना है, तो छोटा बटे बड़ा, खत्म कहानी। वैसे छोटा बड़ा तू समझ रहा होगा, वैसे T two by T two मतलब समझ रहा है टेम्परेचर ये वाला, ये छोटा ये बड़ा, ठीक। इसको कहीं ना कहीं ऐसे भी लिखा होता है टी लो बटे टी हाई, ठीक है। लेकिन तू बस यही याद रखना, business one by T two by T one. काम के फॉर्मूले बेटा यही है, एक ये वाला एक ये वाला। अब तू मुझसे ये पूछे कि सर ये कैसे आया, ये Q two by Q one बराबर T two by T one ये कैसे आया, तो बेटा इसके पीछे की मैथमेटिक्स बहुत बड़ी है, शायद आप लोगों ने पढ़ी होगी, नहीं पढ़ी हो, लेकिन वो छोड़ सकते हो, सीधा ये फॉर्मूला याद कर लो फटाक से, कभी नहीं भूलोगे जिंदगी में। बोलो क्लियर है? क्लियर है? रेफ्रिजरेटर, रेफ्रिजरेटर भी पढ़ाऊंगा बेटा, वो भी पढ़ाऊंगा। पहले इस पे मैं क्या दो तीन सवाल करा दूं जो लिखे हुए हैं मेरे पास पीपीटी में है, देख मेरे पास है सवाल इस पे। चलो चलो सर इतने सवाल लाए थे आप, अबे लाया ही था बे। चलो हाँ कार्नोट इंजन ये ले इतने क्वेश्चन, एक Carnot engine whose source temperature is 400, ये ले भाई साहब, ठीक, takes 100 calorie of heat at this temperature, ठीक है, कितनी हीट ले रहा है भाई साहब, 100 कैलोरी एक साइकिल में, ठीक है सर। और सिंक में भेज दी उसने, ये ले सिंक में कितनी, 70 कैलोरी, और उसका टेम्परेचर कितना है बे, कहां गया, नहीं दिया, अच्छा पूछा है टेम्परेचर, ठीक, इधर चला गया वर्क डन। वर्किंग अगर तुझे याद है, 100 आई 70 इधर चली गई, मतलब वर्क डन इज 30।
ठीक सर, एफिशिएंसी, एफिशिएंसी बराबर वर्क डन बटे आने वाली ऊष्मा सौ, तीस परसेंट। इतने सिंपल सवाल आते हैं jee mains में, जस्ट अप्लाई द फॉर्मूला। बात समझ में आ रही है मैं क्या कहना चाह रहा हूं? जस्ट अप्लाई द फॉर्मूला। तो सोच, सौ कैलोरी हीट देके हम केवल तीस कैलोरी का इस्तेमाल कर पाए, वर्क में कन्वर्ट कर पाए, तो एफिशिएंसी तो सौ तीस ही हो गई ना। तू बोलता है ना कि सर फिजिक्स में ना मैं सौ नंबर में से ना सत्तर ला सकता था, मगर मेरे पच्चीस ही आए, सॉरी पैंतीस ही आए, मतलब तू अपनी एफिशिएंसी का आधा काम कर पाया। वो ही खेल यहां पर है। ठीक, अच्छा sir temperature of the sink कुछ नहीं, मैंने बोला था एक फॉर्मूला बस वो याद रख लेना, एफिशिएंसी बराबर वन माइनस है टी छोटा बटे टी बड़ा, टी बटे चार सौ। कितना भाई साहब एफिशिएंसी कितनी आई थी वहां सर? सर तीस। खत्म, सॉल्व कर लेना इसके बाद। बात समझ में आ रही है मैं क्या कहना चाह रहा हूं? या ये सब चीजें छोड़, शायद यहां पर मैं एक मिनट रुक जा, इससे भी आसान मुझे दिख रहा है क्या sir, Q two by Q one बराबर T two by T one, efficiency से भी आ जाएगा। इसमें कुछ गलती कर रहा हूं क्या मैं? एफिशिएंसी इज नॉट थर्टी, यही रहेगी। हाँ थर्टी परसेंट सही है ना, परसेंटेज बाई तो थर्टी बोलोगे। जस्ट अप्लाई द फॉर्मूला, ठीक, जस्ट यहां पर फॉर्मूला पुट कर दे, यहां पर एक दे सत्तर बटे सौ बराबर T two by T one, solve करके आंसर निकाल। क्या कर सकते हो सब? हाँ पीपीटी में दे दूंगा दोस्त, पीपीटी में दे दूंगा, टेंशन मत लेना। क्या सवाल समझ में आया? ठीक है, एक मिनट रुक, एक सवाल और देख, ये सवाल करो। देखो ये jee mains में आया सवाल है। Carnot engine operating between temperature T1 T2 has efficiency one by six, efficiency one by six, one minus T2 by T. When T2 is lowered by बासठ, अच्छा एफिशिएंसी हो गई वन बाई थ्री। तब लो एक हार्ट का इमेज देख के बताओ क्या दो इक्वेशन दो अननोन, सवाल कर लोगे प्लीज सारे लोग जल्दी से। पीपीटी वाले नेवर गिव अप, बहुत ही बढ़िया पीपीटी वालों। क्या सवाल होने वाला है कार्नोट इंजन का? Just put the value get the answer है, जो भी है लोअर बाय लोअर कम कर, मैंने कम कर दिया, बस खत्म। उसके बाद सॉल्व कर लो, उसको और देख लेता हूं यार एक आध सवाल। अगला सवाल, ये मैं क्या करूं, तुम करो बे, जस्ट ट्राई करो, इक्वेशन लिखो सब लोग। Carnot engine whose efficiency is 40% takes the heat from a source to maintain a temperature of 500 Kelvin. It is desired to have an engine of efficiency 60%, then intake temperature for the same sink. मतलब ये कहना चाह रहा है कि सिंक का टेम्परेचर, मतलब समझ रहा है टी छोटा को तो रखना है सेम, तो कह रहा है टी बड़ा बता दो क्या होगा, मतलब समझ रहा है एफिशिएंसी बराबर one minus T two by T one, ठीक। तो टी वन जो है टी छोटे को, sorry T two by T one, ठीक। तो वो ये कहना चाह रहा है छोटा वाला तो सेम रखो, एक बार एफिशिएंसी 40% है, एक बार एफिशिएंसी 60% है, तो बताओ किसमें टेम्परेचर कितना चेंज करना पड़ेगा। I think just formula based सवाल है, तुम वैल्यू पुट करके सॉल्व करके आंसर निकाल सकते हो। बोलो समझ में आ रही है? वो ये कहना चाह रहा है देखो जी छोटा वाला टेम्परेचर तो मान लो टी है, मैंने कहा ठीक है, पहले एफिशिएंसी 40 थी, ठीक है भाई साहब, तो बड़े वाला टेम्परेचर तो था 500 था, मैंने कहा ठीक है, तू फॉर्मूला वैल्यू पुट कर देगा, एफिशिएंसी 40% मतलब समझ रहा होगा वन माइनस पांच सौ बटे टी, बोले अब, अब, अब इसको 60 कर दिया, ठीक, मतलब तो सीधा लिख देगा, मैं यहां पे लिख ही देता हूं, ठीक, एफिशिएंसी 1 बटे एफिशिएंसी 2 बराबर 1 माइनस ये क्या है टी टू, शुरू में कितना था भाई साहब 500 बटे टी, 1 माइनस टी टू बटे T, solve and get. Clear है? ओके ठीक है भाई साहब, अरे हो गए, करिए जल्दी से, जल्दी से करो ये सवाल करो जल्दी से, इसके बाद मैं छोड़ दूंगा। चलो कार्नोट का एक सवाल और करो, इसके बाद रेफ्रिजरेटर पढ़ाऊंगा फिर छोड़ दूंगा, जल्दी से फटाक से, बस छोड़ने वाला हूं क्लास में, टेंशन ना ले, 5 मिनट में छोड़ दूंगा बस। फॉर्मूला बेस, हाँ बिल्कुल सही बात है। देखिए क्या बोला उसने, सर डब्ल्यू बराबर 1200, सर एफिशिएंसी बराबर 1 माइनस सर टी छोटा बटे टी बड़ा 400 बटे 800, पूछेगा तो एफिशिएंसी निकाल दो। पूछा गया उसने what is the amount of heat energy supply to the engine per cycle, per cycle छोड़, सब पर साइकिल है, इसका मतलब सप्लाई टू द इंजन पूछा जा रहा है, मतलब क्यू वन तुमसे पूछा जा रहा है, खत्म कहानी। डब्ल्यू दे रखा है, तुम्हें पता है W is Q one minus Q two, पहली क्वेश्चन। दूसरी क्वेश्चन तुम्हें पता है Q two by Q one बराबर T two by T one, एक यहां से एक यहां से, सॉल्व एंड गेट, खत्म सवाल। फॉर्मूला भी सवाल है यार, ठीक है। चल निकलता हूं यहां से मैं, बस अब क्लास छोड़ रहा हूं मैं। लास्ट एक छोटा सा आर्टिकल रह गया है, वो मैं एक बार और करा देता हूं, जिसका नाम है रेफ्रिजरेटर थ्योरी। कहां गई थ्योरी, कहां गई? ये मत सोचना कि सर आपने थ्योरी थ्योरी पढ़ाई, क्वेश्चन नहीं कराए। बहुत सारे क्वेश्चन कराए बेटा मैंने, बहुत सारे कराए, ठीक है, ध्यान से देख। अबे कॉपी कैसे होता है?
सुन, ठीक, रेफ्रिजरेटर है जो हम पढ़ते हैं, जो सॉरी जो हम घर में इस्तेमाल करते हैं, ठीक। रेफ्रिजरेटर का मतलब है it is just the reverse process of heat engine, ठीक। मतलब कि सर यहां पर भी यही काम होता है कि एक होता है यहां पे सोर्स, एक होता है सिंक, और ये होता है हमारा वर्किंग सबस्टेंस। यहां पे उल्टा काम होता है, हम हीट, ये होता है सपोज टी लो, ये होता है टी हाई। बहुत सिंपल सा एक फॉर्मूला है बस, इसमें और कुछ भी नहीं है, ठीक। रेफ्रिजरेटर का मतलब होता है जो फ्रिज हम लोग घर में इस्तेमाल करते हैं, ठीक। फ्रिज किस काम आता है? ठंडा करने के काम आता है, जाहिर सी बात है। तो ये भी ठंडा करने के ही काम आता है, ये इसी पे बेस्ड है। आप इलेक्ट्रिसिटी लगाते हो, इसका मतलब आप बाहर से एनर्जी देते हो, ठीक। आप बाहर से एनर्जी देते हो तो बेसिकली आप बाहर से वर्क डन करते हो। बात समझ में आ रही है? और यहां पर क्या है, लो से हाई की तरफ हीट फ्लो करती है। सपोज इस हीट को मैं Q1 बोल दूं या QL बोल दूं, इसको मैं QH बोल दूं। तो बेसिकली मैं बहुत शॉर्ट में निकल रहा हूं क्योंकि उतना वक्त अब हमारे पास है नहीं, बारह बजने वाले हैं यहां पर, ठीक है। तो बेसिकली कहानी ये है कि यहां पर जो हीट का फ्लो है वो लो से हाई की तरफ होता है। और तुझे भी पता है कि लो से हाई की तरफ हीट अपने आप फ्लो नहीं करती है, तो हमें बाहर से एनर्जी देनी पड़ती है, यहां पर बाहर से बिजली से सप्लाई देनी पड़ती है। और इसी वर्किंग को मैं बोल देता हूं रेफ्रिजरेटर। इतना आसान है, अगर मैं एनर्जी कंजर्वेशन वाला फंडा भी लगाऊं तो बोलेगा सर क्यूएल प्लस डब्ल्यू बराबर क्यू एच, खत्म कहानी। बात समझ में आ रही है? परंतु अब यहां पर दो बातें हैं। तो क्या बात है सर? पहले साइक्लिक प्रोसेस, इसमें यहां पर लिख देता हूं, it is reverse process of reverse process of heat engine. देख ध्यान से देख, हीट इंजन में ये नीचे था, इस, इसको सपोज मैं क्यूएच बोल देता हूं, इसको तो सपोज क्यूएल बोल दे, ठीक। इसमें एरो नीचे नीचे, इसमें एरो उधर, इसका जस्ट रिवर्स प्रोसेस है। एरो भी यहां पर चेक करके देख ले, सारे के सारे अलग हो गए, ठीक, सारे के सारे रिवर्स होते हैं। Just reverse process of the heat engine. तो यहां पर अगर मैं स्टेटमेंट पूछूं कि भैया क्या बनेगा, तो बोलेगा सर डब्ल्यू हीट दी, सपोज डब्ल्यू आपने वर्क डन किया है, तो suppose that is equal to, check करके देख ले सर डब्ल्यू प्लस क्यूएल बराबर, सही लिखा मैंने, बराबर क्यूएच। तो यार जब हम लोगों ने हीट इंजन पढ़ा था तो वहां एफिशिएंसी के बारे में बात करना अच्छी बात थी। एफिशिएंसी क्या बोलती थी? एफिशिएंसी ये बोलती थी कि यार इतनी हीट दे रहे हो तो कितना काम कर रहे हो, है ना। आपने अगर 100 जूल हीट दी तो कितना काम किया ना जी, 30 काम किया, तो भाई साहब एफिशिएंसी 30% के हिसाब से बता दी। लेकिन यहां पर एफिशिएंसी के बारे में तो बात करनी ही नहीं चाहिए एक तरीके से, क्योंकि हीट थोड़ी ना दे रहे हैं, ठीक, यहां पे हीट नहीं दे रहे हैं। तो हम लोग जो है रेफ्रिजरेटर में हम एफिशिएंसी के बारे में बात नहीं करते हैं, हम बात करते हैं कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस पे।
इसको बोलते हैं सीओपी। अब तू बोलेगा सर कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस क्या होगा? मुझे बस एक सवाल का जवाब दो कि मैं तुमसे बोलूं कि कौन सा जो तुम्हारा फ्रिज है, कौन सा फ्रिज ज्यादा अच्छा होता है, जो ज्यादा बिजली खाता है वो या जो कम बिजली खाता है वो? जल्दी बोलो फटाक से, टाइप करो। गुड मॉर्निंग बेटा, गुड मॉर्निंग। अब अरे नई नई क्लास शुरू हुई है मेरी। Yes good morning, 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 good morning. जो कम बिजली खाता है, ठीक है भाई साहब। तो दूसरा, और तू चाहता है कि ज्यादा से ज्यादा काम लेना, तो कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस हमने लोगों ने डिफाइन किया है क्यूएल बटे डब्ल्यू, मतलब डब्ल्यू के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, ठीक। तो खुद सोच, कम से कम हम चाहते हैं कि कम से कम एनर्जी देनी पड़े, बिजली का बिल कम से कम आए, तो बेसिक इसका मतलब कम से कम W मुझे कम से कम देना है और ज्यादा से ज्यादा काम लेना है, तो इसका मतलब W के तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है और QL इससे हीट मुझे छीननी है, ज्यादा से ज्यादा हीट छीननी है, तो इसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। बस सीधा ही फॉर्मूला याद रखना, जब भी कभी कोई सवाल आएगा इस पर बेस्ड आएगा, आइदर इस पे या अब स्टाइल मार के भले ही तू लिख दे this is equal to QL बटे डब्ल्यू बराबर Q H minus Q L, इस टाइप से जो भी गेम खेलना है तो उसके साथ खेल, बस केवल ये डायग्राम, ये केवल ये डायग्राम तो याद कर ले। क्लियर है भाई साहब? तो बेसिकली आज का जो लेक्चर था, ठीक है, वो हमारा एक तरह से यहाँ पे, हाँ ठीक, समाप्त तो हुआ है। मुझे अब तो ये बता दे, क्या मैं एक आध सवाल, एक सवाल फर्स्ट लो पे करवा दूं? मेरे दिमाग में एक सवाल बहुत देर से घूम रहा है, तू अगर बोलेगा तो बस एक क्वेश्चन। अब वो मुझे ढूंढना बड़ा मुश्किल काम है, ठीक है। समरी डेफिनेटली मैं समरी कराऊंगा, मैं एक राउंड मार के देख लेता हूं, अगर मुझे क्वेश्चन मिल जाएगा तो मैं डेफिनेटली तुझे अभी कराऊंगा, क्योंकि वो अच्छा सवाल है, बहुत देर से मेरे दिमाग में घूम रहा है। अब रुक बे, आराम से चलो चलो, कहाँ छुपा है, बाहर निकल, कहाँ छुपा है सवाल, कहाँ है तू, कहाँ है तू? अबे ये देखिए, ये सब तो कर लेगा ना तू, जैसे सवाल है work done by the gas D two E two F, इसका वर्क डन बता दो, चुपचाप एरिया निकाल लो, हो गया सवाल। इस टाइप का सवाल है, देख ले भैया, average molar speed of the gas, इसका मतलब टेम्परेचर जानना चाह रहा है तुमसे, ठीक है। ये पी नॉट पी नॉट है, ये फोर पी बी नॉट, इसका मतलब यहाँ टेम्परेचर टी नॉट, तो यहाँ टेम्परेचर फोर टी नॉट, यहाँ भी टेम्परेचर फोर टी नॉट, खेल सवाल के साथ, ठीक, टेम्परेचर के साथ खेला है इसने, वही एवरेज स्पीड के साथ खेल दिया। चलने दे, चलने दे, चलने दे, चलने दे, चलने दे, चलने दे, कहाँ छुपी है, कहाँ छुपा है? अबे मिलेगा नहीं मिलेगा, मिलना पड़ेगा, मिलना पड़ेगा, मिलना पड़ेगा।
जैसा ये सवाल है, ठीक है, delta Q versus delta T कहता है find the value of gamma for the mixture. ले तुम्हें पता है कि भाई साहब कौन सा प्रोसेस है यहाँ पर, one of mixture the heat and the constant pressure. बात समझ में आ रही है? कांस्टेंट प्रेशर के सारी कहानी तेरे को पता है। कांस्टेंट प्रेशर क्या होता है भाई साहब? सर डेल्टा क्यू, शायद ये तुम्हें बताया नहीं मैंने, अरे यार सॉरी यार मैं एक बात बताना भूल गया। कांस्टेंट प्रेशर के लिए डेल्टा क्यू बराबर N C P delta T होता है, ठीक है ना। तो यहां पर कुल मिला के बस delta Q by delta T, तो यहां से स्लोप से निकाल लेगा बराबर एन सी पी, सी पी निकल के आ जाएगा। और सीपी का और गामा का रिलेशन तुझे पता है, ये कैसा है, सॉरी टू से शायद मैं बताना भूल गया था, मैं एक बार फिर से बता देता हूं। डेल्टा क्यू बराबर delta U plus delta W. अगर मैं कांस्टेंट प्रेशर के बारे में बात बोलता हूं सर, ये तो N C B delta T ही होगा, ठीक है। लेकिन प्रेशर अगर कांस्टेंट होता है तो वर्क डन होता है एन आर डेल्टा टी, ठीक। तो अगर मैं यहां पर एन डेल्टा टी कॉमन निकाल लूं तो ये हो जाता है सीबी प्लस are, और सीबी प्लस are होता है सीपी, तो ये एन सीपी डेल्टा टी होता है। प्लीज इसको नोट कर लो, सॉरी मैं शायद बना, बताना भूल गया, चाहो तो खूब चाहे बता लिए बना के लिख लो कि कांस्टेंट प्रेशर पर डेल्टा क्यू बराबर एन सीपी डेल्टा टी होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, मुझसे छूट गई थी बताना, लिख लो। कांस्टेंट प्रेशर पर delta Q NCP delta T होता है। छोड़ो यार, सवाल नहीं मिल रहा वो मुझे, ठीक है, मिल गया। This is the last question, last question है। सब लोग एक क्वेश्चन लिखो, उसके बाद मैं क्लास छोड़ूंगा, दो मिनट में समरी ले लूंगा और फिर मैं क्लास छोड़ूंगा। सब लोग, दिस इज लास्ट क्वेश्चन, जल्दी से। बहुत अच्छा सवाल है, ध्यान से देखो। Sir, in changing the state of a gas adiabatically from equilibrium state A to another equilibrium state B, adiabatically है मतलब सवाल देख के समझ में आना चाहिए कि डेल्टा क्यू जीरो है। Amount of work equal to the इतना joule is done on the system, इसका मतलब वर्क डन बराबर माइनस में बाईस दशमलव तीन जूल है। मेरा फर्ज है आपको इससे बताना, आप प्लीज वहां से गलती मत कर देना। Work done by gas given होता तो आप ऐसे कर लेते, work done by on given होता है तो भाई साहब यहां पर नेगेटिव लेना होता है, ठीक है भाई साहब। तो यहां से गिवन है तो यहां से आप डेल्टा यू निकाल लोगे।
ठीक, उसने बोला gas is taken from A to B by a process in which net heat absorb by the system is इतना कैलोरी। इसका मतलब किसी दूसरे प्रोसेस में डेल्टा क्यू नेट उसने बोला है 9.35 कैलोरी। मेक श्योर यहां पर एक कैलोरी है और यहां पर ये जूल है। सवाल बेटा यहां भी गलत करवा देता है, तो यूनिट कन्वर्जन का विशेष ध्यान देना। ठीक, उसके बाद how much net work is done by the system इस केस में, तो डेल्टा यू जो रहेगा वो आपका सेम रहेगा, इतना ही रहेगा जितना आपने निकाला है, और फर्स्ट लॉ से आप वर्क डन बाय गैस निकाल लो। बहुत अच्छा सवाल था ये, ठीक। इन सवालों में मैं, अ, डेफिनेटली कराता ही कराता। ये सवाल एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छा है क्योंकि इसमें तीन तीन गलतियां करवा रहा है वो। पहली गलती, पहली गलती ये है कि यूनिट के साथ खेल रहा है, कभी वो कैलोरी कभी वो ग्राम, तो हमेशा कैलोरी में ही गेम खेलना, ठीक, पहली गलती। दूसरी गलती, उसने work done on the, on the system दे दिया है, तो भैया हमारे लिए work done by the gas positive होता है, तो ऑन the system अगर बात करेगा तो मुझे निगेटिव में रखना पड़ेगा, दूसरी गलती। तीसरी गलती, ए से बी जा रहा है तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि डेल्टा यू क्या होगा। अब ए से बी जा रहा है तो किसी भी प्रोसेस से जा, तो डेल्टा यू तो सेम ही होने वाला है। क्लियर क्लियर है भाई साहब? सेकंड लॉ ऑफ thermodynamics बेटा हो गया। वो जो कार्नोट इंजन है ना, और हीट इंजन और रेफ्रिजरेटर इंजन है, वो based on the second law of thermodynamics ही होता है। थ्योरी व्योरी आप पढ़ लीजिएगा किसी भी किताब से, तुम्हारा मन करे तो। तो मेरे हिसाब से चैप्टर समाप्त हुआ, ठीक है। मैं पांच मिनट की अब समरी दे रहा हूं, सब लोग पेन कॉपी तैयार रखें, जो जो मैं बोलता जा रहा हूं वो वो आप लोग लिखते जाएं, ठीक है। चैप्टर ये समाप्त हुआ, जितना एट बेस्ट हो सकता था छह घंटे में, क्योंकि चैप्टर तो यार वैसे तो बहुत बड़ा है, लेकिन मैंने सारी बातें तुम्हें बता दी हैं, काम काम की जितनी थी अच्छे से एक्सप्लेन की है, हर एक चीज़ का जहां एक्सप्लेनेशन पॉसिबल था बेटा मैंने दिया है। मैं अब एक बार जल्दी से एक्सप्लेन कर रहा हूं, अभी क्लास कोई मत छोड़ना, तीन से चार मिनट के अंदर पूरा thermodynamics को रिवाइज करा रहा हूं, ठीक है। हम्म, पहले खा लेता हूं पहले मैं, ठीक है, रुक जा। एंट्रोपी बेटा नहीं है, एंट्रोपी का कभी सवाल नहीं आया, 2005 में बस jee mains में सवाल आया था, jee Advanced में तो है ही नहीं, ठीक है। एंट्रोपी चाहो तो आप छोड़ सकते हो, ठीक, अपना केमिस्ट्री से पढ़ लेना। देख सुन, thermodynamics में क्या क्या इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देख। सबसे पहले, सबसे पहले तो पीवी इक्वल टू एनआरटी के साथ खेलना, जो मैं तुझे सिखा, सिखा चुका हूं। उसके बाद ग्राफ के साथ खेलना, जो मैं तुझे सिखा चुका हूं, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सब लोग अब हार्ड टाइप करते जाना, अगर मेरी बात समझ में आती जाए तो हार्ड टाइप करते जाना। मैं चाहता हूं कि अब जब छह घंटे से मैं क्लास ले रहा हूं तो एक बार एक हैप्पी फेस के साथ मैं भी जाऊं, मुझे भी लगे कि यार बच्चों का चलो फायदा हुआ है। क्लियर है? ठीक, ओके।
उसके बाद एक तो इस बात का ध्यान रखना, जितने मैंने हथियार दिए हैं तुम्हें, बहुत सारे हथियार दिए, मैं एक एक करके सारे हथियार रिवाइज करा रहा हूं। पहला हथियार पीवी का प्रोडक्ट चार गुना तो टेम्परेचर चार गुना। दूसरा हथियार डेल्टा यू इस नफरत बटे दो। तीसरा हथियार टेम्परेचर बढ़ाओगे तो यू बढ़ेगा तो डेल्टा यू पॉजिटिव, वॉल्यूम बढ़ाओगे तो work done by gas is positive. ठीक, ये गेम हो गया सारा का सारा। वॉल्यूम घटा घटाओगे तो डेल्टा यू क्या हो जाए, वॉल्यूम घटाओगे तो work done by gas is negative. ठीक है भाई, ये खेल हो गया। साइक्लिक प्रोसेस के लिए delta U always zero, cyclic process के लिए delta U always zero. Cyclic process में अगर पीवी ग्राफ, अगर पीवी ग्राफ दे रखा है तो बीच वाला जो टोटल एरिया है that will give you the work done by the gas. Clear है। फर्स्ट लॉ बोलता है डेल्टा क्यू बराबर delta U plus delta W, खत्म। सबके साइन तुझे क्लियर रखने हैं। Delta U is N F R delta T बटे दो, टेम्परेचर बढ़ाओगे तो यू बढ़ेगा तो delta U is positive. Work done by gas होता है, ये तुझे बताया कि इंटीग्रेशन ऑफ पीडीवी, अगर वॉल्यूम बढ़ाएगा तो work done by gas is positive, ठीक, वॉल्यूम घटाएगा work done by gas is negative. अब आते हैं डेल्टा क्यू पे। अगर ऊष्मा आ रही है, ऊष्मा आ रही है that means तू बोलेगा कि सर डेल, जो डेल्टा क्यू है उसका साइन पॉजिटिव है, और अगर छोड़ के जा रही है तो डेल्टा क्यू का साइन निगेटिव है। परफेक्ट। साइक्लिक प्रोसेस की एफिशिएंसी क्या होता है? नेट वर्क डन बटे क्यू पॉजिटिव। क्लियर, खत्म। उसके बाद इन सबके साथ खेलने के बाद फिर अपन चलते हैं भाई साहब प्रोसेस पे। जितनी प्रोसेस हमने पढ़ी है सबके फॉर्मूले मैं बोलूंगा तो याद होने चाहिए। सबसे पहले isochoric process, volume constant, work done zero. फिर isothermal process, temperature constant, work done होता है nRT L N V two by V one. फिर होता है isobaric process, volume sorry isobaric process, pressure is constant, और अगर प्रेशर कांस्टेंट है तो वर्क डन निकलता है एनआर डेल्टा टी या पी डेल्टा we. ये तुझे दोनों याद होने चाहिए। उसके बाद फिर हम लोगों ने पढ़ा था एक एडियाबैटिक प्रोसेस, उसमें डेल्टा क्यू जीरो होता है और वर्क डन बाई गैस का फॉर्मूला आया था एन आर डेल्टा टी बटे वन माइनस गामा। गामा होता है सीपी बाई सीबी, सीबी होता है एफ आर बाई टू और सीपी होता है सीबी प्लस आर. यहां पर सीपी और सीबी ये मोलर हीट कैपेसिटीज हैं, ग्राम, समझ गया हूं मैं क्या कहना चाह रहा हूं, ये मोलर हीट कैपेसिटी से ग्राम वाली नहीं है जो थर्मोडायनेमिक्स उसमें पड़ता है तू क्या कहते हैं उसको कैलोरीमेट्री, ये वो नहीं है। गामा तुझे बेसिक गामा याद ही कर ले क्योंकि वेलोसिटी ऑफ साउंड में भी उसकी आवश्यकता पड़ती है। गामा मोनोटॉमिक के लिए फाइव बाई थ्री होता है और डायटोमिक के लिए सेवन बाई फाइव होता है। मुझे अभी अभी याद है, कल सुबह तक मैं भूल जाऊंगा। <laughs> ठीक है, ठीक है, ये सारी चीजें हो गई है काम की। फिर इसमें जो है अब सी का बेसिक फॉर्मूला होता है डेल्टा क्यू बटे एन डेल्टा टी, सी बराबर होता है CB plus R upon one minus X, जहां एक्स टू पॉलीट्रोपिक कोई सी प्रोसेस दे पॉलीट्रोपिक प्रोसेस से तू निकाल सकता है। जब मैंने पॉलीट्रोपिक प्रोसेस बोला तो पॉलीट्रोपिक प्रोसेस is PB की पावर एक्स बराबर कांस्टेंट। यहां पर तू बोलेगा कि सर जो एक्स जो भी मैथमेटिकल निकल के आएगा वो तो सॉल्व कर सकता है, सचिन सर को पता नहीं चलेगा, तो एडियाबैटिक प्रोसेस के वर्क डन के फॉर्मूले में तू एक्स की वैल्यू पुट कर दे। तो एडियाबैटिक प्रोसेस में तूने बोला था कि सर वर्क डन बाई जो गैस होता है वो एनआर डेल्टा टी बटे वन माइनस गामा होता है, तो पॉलीट्रोपिक प्रोसेस में वर्क डन बाई गैस हो जाएगा एनआर डेल्टा टी बटे one minus X, NR delta T बटे वन माइनस एक्स। और जब हम लोगों ने सी, अब मैं टू एक्स स्पीड पर आ जाता हूं, जब हम लोगों ने सी निकाला तो सी बराबर आया था CB plus R upon one minus X. कुछ भी उटपटांग सवाल दे रखा हो चुपचाप एक्स की वैल्यू पुट कर देना, पीवी की पावर एक्स के फॉर्म में लेके आ जाओ, कभी तुझसे वर्क डन पूछेगा इंटीग्रेशन ऑफ पीडीवी के साथ खेलो। फिर उसके बाद हम लोगों ने देखा था कार्नोट इंजन, कार्नोट इंजन का एक ही फॉर्मूला बड़े काम करता है, एफिशिएंसी बराबर one minus T two by T one या वन माइनस टी छोटा बटे टी बड़ा।
या एफिशिएंसी बराबर वन माइनस जो है Q two by Q one. खत्म। इतना याद रख ले और उसके बाद मस्त रहे। क्लियर है? आई होप मजा आया होगा। अभी मैंने टू एक्स स्पीड पे गया नहीं हूं, नेक्स्ट क्लास में आई होप अपन टू एक्स क्लास पे चलेंगे। मस्त होके पढ़िए, पढ़ते रहिए। टेक केयर, बाय बाय। और सब लोग जाते टाइम एक बार जरा जरूर टाइप करें। हाँ। शायरी शायरी नेक्स्ट क्लास में होगी।